जल्वायू आपदा से कैसे बचें? बिल गेट्स की किताब परिचह 51 अरब से शून जल्वायू परिवर्तन के बारे में जानने के लिए आपको दो नमबर चाहिए एनिस पहला 51 अरब है दूसरा शून है 51 अरब दुनिया में कितने टन ग्रीन हाउस कैसे है आम तोर पर हर साल वातावरन में जोड़ता है हाला कि यह आंकड़ा साल दरसाल थोड़ा उपर या नीचे जा सकता है यह आम तोर पर बढ़ रहा है हम आज यहीं है वन शून में वह है जिसके लिए हमें लक्षे बनाने की आवशेकता है वार्मिंग को रोकने और जलवायू परिवर्तन के सबसे बुरे प्रभावों से बचने के लिए और यह प्रभाव बहुत बुरे होंगे मनुशियों को वातावरण में ग्रीन हाउस कैसों को जोड़ना बंद करना होगा यह मुश्किल लगता है क्योंकि यह होगा दुनिया ने इतना बड़ा कभी कुछ नहीं किया हर देश को अपने तरीके बदलने होंगे आधुनिक जीवन में लगभग हर गति विधिब्धती चीजें चीजें बनाना एक जगह से दूसरी जगह जाना में ग्रीन हाउस कैसों को छोड़ना शामिल है और जैसे जैसे समय बीटता जाएगा अधिक लोग इस आधुनिक जीवन शैली को जी रहे होंगे यह अच्छा है क्योंकि इसका मतलब है कि उनका जीवन बेहतर हो रहा है फिर भी अगर कुछ और नहीं बदलता है तो दुनिया ग्रीन हाउस कैसों का उत्पादन जारी रखेगी जलवायू परिवर्तन खराब होता रहेगा और मनुश्यों पर प्रभाव पूरी तरह से विनाशकारी होगा लेकिन अगर और कुछ नहीं बदलता है एक बड़ा अगर है मेरा मानना है कि चीजें बदल सकती है हमारे पास पहले से ही कुछ उपकरण है जिनकी हमें आवश्यक्ता है और जहां तक हमारे पास अभी तक नहीं है जलवायू और प्रोध्योगिकी के बारे में मैंने जो कुछ भी सीखा है वह मुझे आशावादी बनाता है कि हम उनका आविशकार कर सकते हैं उन्हें तैनात कर सकते हैं और यदि हम पर्याप्त तेजी से कारे करते हैं एक जलवायू आपदा से बचें यह पुस्तक इस बारे में है कि इसमें क्या लगेगा और मुझे क्यों लगता है कि हम ऐसा कर सकते हैं दो दशक पहले मैंने कभी यह भविश्यवानी नहीं की होगी कि एक दिन मैं सारवजनिक रूप से जलवायू परिवर्तन के बारे में बात करूंगा इसके बारे में एक किताब लिखना तो दूर मेरी प्रिष्ठ भूमी सोफ्टवेर में है नकी जलवायू विज्यान में और इन दिनों मेरी पूर्ण कालिक नौकरी गेट्स फाउंडेशन में मेरी पतनी मेलिंडा के साथ काम कर रही है जहां हम वैश्विक स्वास्थे विकास और यूएस शिक्षा पर अत्यधिक के इंद्रित है मैं अपरत्यक्ष रूप से कम आये वाले देशों की यात्रा शुरू की ताकि मैं बाल्म रित्यूदर, HIV और अन्य बड़ी समस्याओं के बारे में और जान सकूँ जिन पर हम काम कर रहे थे लेकिन मेरा दिमाग हमेशा बीमारियों पर नहीं था मैं बड़े शहरों में उड़ जाता खिड़की से बाहर देखता और सोचता वहा इतना अंधेरा क्यों है वे सभी लाइटें कहा हैं जो मैं देख सकता हूँ कि यह नियू योर्क, पेरिस या बीजिंग थी नाइजीरिया के लागोस में मैंने उन सड़कों पर यात्रा की जहां लोग पुराने तेल के बैरल में बनाई गई आग के इर्दगिर्द मंदरा रहे थे सुदूर गावों में मेलिंडा और मैं उन महिलाओं और लड़कियों से मिले जो हर दिन घंटों जलाओं लकडी इकठा करने में बिताती थी ताकि वे अपने घरों में खुली लौ में खाना बना सकें हम उन बच्चों से मिले जिन्होंने मौमबत्ती की रोशनी में अपना होमवर्ट किया क्योंकि उनके घरों में बिजली नहीं थी मुझे पता चलाग की लगभग एक अरब लोगों के पास बिजली की विश्वसनिये पहुंच नहीं थी और उनमें से आधे उप सहारा अफरीका में रहते थे तब से तस्वीर में थोड़ा सुधार हुआ है आज लगभग 860 मिलियन लोगों के पास बिजली नहीं है मैंने अपने फाउंडेशन के आधर श्वाके के बारे में सोचा हर कोई स्वस्थ और उत्पादक जीवन जीने का मौका पाने का हकदार है और स्वस्थ रहना कितना कठिन है यदि आपका स्थानिय चिकितसा क्लिनिक टीकों को ठंडा नहीं रख सकता है क्योंकि रेफ्रिजरेटर काम नहीं करते हैं यदि आपके पास पढ़ने के लिए रोशनी नहीं है तो उत्पादक होना कठिन है और ऐसी अर्थ वेवस्था का निर्मान करना असंभव है जहां सभी के पास नौकरी के अवसर हों यदि आपके पास कार्यालियों कारखानों और कॉल सेंटरों के लिए भारी मात्रा में विश्वसनीय सस्ती बिजली नहीं है मेलिंडा और मैं अकसर 9 साल के ओवुलूब चिनाची जैसे बच्चों से मिलते हैं जो नाइजीरिया के लागोस में रहता है और मोंबत्ती की रोशनी में अपना होमवर्ट करता है लगभग उसी समय कैम्बरिज विश्वविद्याले के एक प्रोफेसर दिवंगत वैग्यानिक डेविड मैके ने मेरे साथ एक ग्राफ साज़ा किया जिसमें आय और उर्जा के उप्योग के बीच संबंद दिखाया गया था एक देश की प्रती व्यक्ति आय और उसके लोगों द्वारा उप्योग की जाने वाली बिजली की मात्रा चार्ट ने विभिन देशों की प्रती व्यक्ति आय को एक दुरी पर और दूसरी और उर्जा की खपत को चित्रित किया और मुझे यह स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया कि दोनों एक साथ चलते हैं जैसे जैसे यह सारी जानकारी आती गई मैंने यह सोचना शुरू किया कि कैसे दुनिया उर्जा को गरीबों के लिए सस्ती और विश्वसनिये बना सकती है हमारी नीम के लिए इस बड़ी समस्या को लेने का कोई मतलब नहीं था हमें इसके मूल मिशन पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए इसकी आवश्यक्ता थी लेकिन मैंने अपने कुछ आवश्कारक मित्रों के साथ विचारों को लात मारना शुरू कर दिया मैंने इस विशे पर और अधिक गहराई से पढ़ा जिसमें वैग्यानिक और इतिहासकार वैकलेव स्मिल की कई आंखें खोलने वाली किताबें शामिल हैं जिन्होंने मुझे यह समझने में मदद की की आधुनिक सभेता के लिए कितनी महत्व पूर्ण उर्जा है आय और उर्जा का उप्योग साथ साथ चलते हैं डेविड मैके ने मुझे इस तरह का एक चार्ट दिखाया जिसमें प्रती व्यक्ती उर्जा खपत और आय की साजिश रची गई थी कनेक्शन अचूक है आई ये विश्व बेन उस समय मुझे समझ नहीं आया कि हमें शूनि पर जाना है सबसे अधिक उत्सरजन के लिए जिम्मेदार अमीर देश जलवायू परिवर्तन पर ध्यान देना शुरू कर रहे थे और मैंने सोचा कि यह परियाप्त होगा मेरा मानना था कि मेरा योगदान गरीबों के लिए विश्वसनी उर्जा को वहनिय बनाने की वकालत करना होगा एक बात तो यह है कि इससे उन्हें सबसे ज्यादा फाइदा होता है सस्ती उर्जा का मतलब न केवल रात में रोशनी बलकी उनके खेतों के लिए सस्ता उर्वरक और उनके घरों के लिए सीमेंट भी होगा और जब जलवायू परिवर्तन की बात आती है तो सबसे ज़्यादा नुकसान गरीबों के पास होता है उनमें से अधिकांश किसान हैं जो पहले से ही किनारे पर रहते हैं और अधिक सुखे और बाढ़ का सामना नहीं कर सकते हैं 2006 के अंत में मेरे लिए चीजें बदल गई जब मैं दो पूर्व माइक्रोसोफ्ट सहयोगियों से मिला जो उर्जा और जलवायू पर केंद्रित कर लाभकारी संस्थाओं को शुरू कर रहे थे वे दो जलवायू वैग्यानिकों को साथ लाए जो मुद्दों से अच्छी तरह वाकिफ थे और उनमें से चार ने मुझे ग्रीन हाउस कैस उत्सर्जन को जलवायू परिवर्तन से जोडने वाला डेटा दिखाया मुझे पता था कि ग्रीन हाउस कैसे तापमान में वृद्धी कर रही हैं लेकिन मैंने यह मान लिया था कि चक्रिय भिन्नताय या अन्यकारक हैं जो स्वाभाविक रूप से एक वास्तविक जलवायू आपदा को रोकेंगे और यह स्वीकार करना कठिन था कि जब तक मनुशे किसी भी मात्रा में ग्रीन हाउस कैसों का उत्सर्जन करता रहेगा तापमान बढ़ता रहेगा मैं अनुवर्ती प्रशनों के साथ कई बार समुह में वापस गया आखिर में यह ढूब गया दुनिया को और अधिक उर्जा प्रदान करने की आवशेकता है ताकि सबसे गरीब फलफूल सकें लेकिन हमें और अधिक ग्रीन हाउस कैसों को जारी किये बिना वह उर्जा प्रदान करने की आवशेकता है अब समस्या और भी कठिन लग रही थी यह गरीबों के लिए सस्ती, विश्वसनी उर्जा देने के लिए परियाप्त नहीं था इसे भी साफ करना था मैं जलवायू परिवर्तन के बारे में सब कुछ सीखता रहा मैं जलवायू और उर्जा, क्रिशी, महासागरों, समुद्र के स्तर, ग्लेशीरों, बिजली लाइनों और बहुत कुछ के विशेशग्यों से मिला मैंने Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, द्वारा जारी रिपोर्टे पढ़ी, सन्युक्त राष्ट्र पैनल जो इस विशेश पर वैग्यानिक सहमती स्थापित करता है मैंने प्रित्वी की बदलती जलवायू देखी, प्रोफेसर रिचर्ड वोलफसन द्वारा शांदार वीडियो व्याख्यानों की एक श्रिंखला, जो Great Course श्रिंखला के माध्यम से उपलब्ध है मैंने डमी के लिए मौसम पढ़ा, अभी भी मौसम पर सबसे अच्छी किताबों में से एक है, जो मुझे मिली है एक बात जो मेरे लिए स्पष्ट हो गई वह यह थी कि नवी क्रणी उर्जा के हमारे वर्तमान स्रोत पवन और सौर, ज्यादातर समस्या में एक बड़ा सेंध लगा सकते हैं, लेकिन हम उन्हें तैनात करने के लिए परियाप्त नहीं कर रहे थे दो यह भी स्पष्ट हो गया कि क्यों, अपने आप में, वे हमे शूने तक पहुँचाने के लिए परियाप्त नहीं है हवा हमेशा नहीं चलती है, और सूरज हमेशा चमकता नहीं है, और हमारे पास सस्ती बैटरी नहीं है, जो शहर के आकार की मात्रा में उर्जा को लंबे समय तक संग्रहीत कर सकी इसके अलावा, सभी ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन में बिजली का योगदान केवल 27 प्रतिशत है भले ही हमें बैटरियों में बहुत बड़ी सफलता मिली हो, फिर भी हमें अन 73 प्रतिशत से छुटकारा पाने की आवशेकता होगी कुछ ही वर्षों में मुझे तीन बातों का यकीन हो गया था वन जलवाईू आपदा से बचने के लिए हमें शुन्य पर पहुँचना होगा तु हमें सौर और पवन जैसे पहले से मौझूद उपकरनों को तेज और स्मार्ट तरीके से तैनाद करने की आवशेकता है और है जब तक हम वातावरण में ग्रीन हाउस कैसों को जोड़ना बंद नहीं करते तापमान बढ़ता रहेगा यहाँ एक सादरिश है जो विशेश रूप से सहायक है जलवाईू एक बात तब की तरह है जो धीरे धीरे पानी से भर रहा है यहाँ तक कि अगर हम पानी के प्रवाह को धीमा कर देते हैं तो तब अन्ततह भर जाएगा और पानी फर्ष पर गिर जाएगा यही वह आपदा है जिसे हमें रोकना है केवल हमारे उत्सरजन को कम करने का लक्ष निरधारित करना लेकिन उन्हें समाप्त नहीं करना ऐसा नहीं होगा एक मात्र समझ्य दार लक्ष शून्य है शून्य के बारे में अधिक जानने के लिए मेरा इससे क्या मतलब है और जलवायू परिवर्तन के प्रभाव के लिए अध्यायवन देखें लेकिन जिस समय मैंने यह सब सीखा मैं किसी और मुद्दे की तलाश में नहीं था मेलिंडा और मैंने वैश्विक स्वास्थे और विकास और यूएस शिक्षा को दो क्षेत्रों के रूप में चुना था जहां हम बहुत कुछ सीखेंगे विशेशग्यों की टीमों को किराय पर लेंगे और अपने संसाधनों को खर्च करेंगे मैंने यह भी देखा कि कई जाने माने लोग जलवायू परिवर्तन को एजेंडे में रख रहे थे इसलिए हालां कि मैं और अधिक शामिल हुआ मैंने इसे सर्वोच प्राथमिकता नहीं दी जब मैं कर सकता था मैंने पढ़ह और विशेशग्यों से मिला मैंने कुछ स्वच्च उर्जा कंपनियों में निवेश किया और मैंने अगली पीडी के परमानु सहंत्र को डिजाइन करने के लिए एक कंपनी शुरू करने में कई सो मिलियन डॉलर लगाए जो स्वच्च बिजली और बहुत कंपरमानु अप्शिष्ट उत्पन करेगा मैंने इनोवेटिंग 2-0 नामक एक टेड़ टॉक दी लेकिन ज्यादात्तर मैंने अपना ध्यान गेट्स फाउंडेशन के काम पर रखा फिर 2-0-1-5 के वसंत में मैंने फैसला किया कि मुझे और अधिक करने और अधिक बोलने की आवश्यक्ता है मैं सन्युक्त राज्य भर में कॉलेज के छात्रों के बारे में समाचार रिपोर्ट देख रहा था जो यह मांग करने के लिए धरना दे रहे थे कि उनके स्कूलों की बंदोबस्ती जीवाश्म इंधन से अलग हो जाए उस आंदोलन के हिस्से के रूप में ब्रिटिश अखबार्धगार जियर ने एक अभियान शुरू किया जिसमें हमारी नीम को जीवाश्म इंधन कमपनियों में निवेश किये गए अपने बंदोबस्ती के छोटे से हिस्से को बेचने का आहवान किया गया था उन्होंने एक वेडियो बनाया जिसमें दुनिया भर के लोग मुझसे विनिवेश के लिए कह रहे थे मैं समझ गया की धगार जीवन ने हमारी नीम और मुझे क्यों चुना था मैंने कारे करताओं के जुनून की भी प्रशंसा की मैंने छात्रों को वियतनाम युद्ध और बाद में दक्षिन अफरीका में रंगभेद शासन का विरोध करते देखा था और मुझे पता था उन्होंने एक वास्तविक अंतर बनाया था जलवायू परिवर्तन पर निर्देशित इस तरह की उर्जा को देखना प्रेरना दायक था दूसरी और मैं सोचता रहा कि मैंने अपनी यात्रा में क्या देखा है उदाहरन के लिए भारत की आबादी 1.4 अरब है जिन में से कई दुनिया के सबसे गरीब लोगों में से हैं मुझे नहीं लगा कि किसी के लिए भारतियों को यह बताना उचित होगा कि उनके बच्चों के पास पढ़ने के लिए रोशनी नहीं हो सकती है या कि हजारों भारतियों को गर्मी की लहरों में मरना चाहिए क्योंकि एर कंडीशनर लगाना पर्यावरन के लिए बुरा है एक मात्र उपाय जिसकी मैं कलपना कर सकता था वह था स्वच उर्जा को इतना सस्ता बनाना की हर देश इसे जीवाश्म इंधन के बजाय चुन ले जितना मैंने प्रदर्शनकारियों के जुनून की सराहना की मैंने नहीं देखा कि अकेले विभाजन से जलवायू परिवर्तन को कैसे रोका जा सकता है या गरीब देशों में लोगों की मदद की जा सकती है रंगभेद से लड़ने के लिए कमपनियों से अलग होना एक बात थी एक राजनीतिक संस्था जो आर्थिक दबाव का जवाब देती और करती थी यह दुनिया की उर्जा प्रणाली को बदलने के लिए एक और बात है लगभग 5 ट्रिलियन डॉलर का उद्योग और आधुनिक अर्थवेवस्था का आधार केवल जीवाश मेंधन कमपनियों के शेरों को बेच कर मुझे आज भी ऐसा लगता है लेकिन मुझे पता चला है कि मेरे लिए जीवाश मेंधन कमपनियों के शेरों के मालिक नहीं होने के अन्य कारण है अर्थात अगर उनके स्टॉक की कीमते बढ़ती हैं तो मैं लाब नहीं लेना चाहता क्योंकि हम शूने कार्बन विकल्प विकसित नहीं करते हैं मुझे बुरा लगेगा अगर मुझे शूने पर पहुचने में देरी से फाइदा हुआ इसलिए 2019 में मैंने तेल और गैस कमपनियों में अपनी सारी प्रत्यक्ष हिस्सेदारी बेच दी जैसा कि Gates Foundation के बंदोबस्ती का प्रबंधन करने वाले ट्रस्ट ने किया था मेरे पास कई वर्षों में कोईला कमपनियों में पैसा नहीं था यह एक व्यक्तिगत पसंद है जिसे बनाने में सक्षम होने के लिए मैं भागयशाली हूँ लेकिन मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि उत्सरजन कम करने पर इसका वास्तविक प्रभाव नहीं पड़ेगा शून में तक पहुँचने के लिए एक व्यापक द्रिष्टिकों की आवश्यक्ता होती है सरकारी नीतियों, वर्तमान प्रोध्योगी की नए आविशकारों और बड़ी संख्या में लोगों को उत्पाद वित्रित करने के लिए निजी बाजारों की क्षमता सहित हमारे निप्टान में सभी उपकरनों का उप्योग करके थोक परिवर्तन चलाना बाद में 2015 में नवाचार और नए निवेश के लिए मामला बनाने का अवसर आया COP21, संयुक्त राष्ट्र द्वारा पेरिस में नवंबर और दिसंबर में आयोजित होने वाला एक प्रमुख जलवायू परिवर्तन सम्मेलन सम्मेलन से कुछ महीने पहले मैं फ्रास्वा ओलांद से मिला जो उस समय फ्रांस के राष्ट्र पती थे ओलांद की दिलचस्पी निजी निवेश को को आकरशित करने में थी सम्मेलन में शामिल हूँ और मुझे एजेंडा में नवाचार प्राप्त करने में दिल चस्पी थी हम दोनों ने एक मौका देखा उन्होंने सोचा कि मैं निवेशकों को मिजपर लाने में मदद कर सकता हूँ मैंने कहा कि यह समझ में आता है हालांकि यह करना आसान होगा यदि सरकारे भी उर्जा अनुसंधान पर अधिक खर्च करने के लिए प्रतिबद हूँ यह जरूरी नहीं कि एक आसान बिक्री होने वाली थी यहां तक कि उर्जा अनुसंधान में अमेरिका का निवेश स्वास्थे और रक्षा जैसे अन्य आवशे क्षेतरों की तुलना में बहुत कम था और अभी भी है हालांकि कुछ देश अपने शोध प्रयासों को मामूली रूप से बढ़ा रहे थे फिर भी स्थर बहुत कम थे और वे और अधिक करने के लिए अनिच्चुक थे जब तक कि वे नहीं जानते थे कि निजी शेतर से उनके विचारों को प्रयोगशाला से बाहर निकालने और उन्हें ऐसे उत्पादों में बदलने के लिए परियाप्त धन होगा जो वास्तव में उनके लोगों की मदद कर रहते हैं लेकिन 2015 तक निजी फंडिंग सूख रही थी कई उद्यम पूंजी फर्म जिन्होंने ग्रीन टेक में निवेश किया था वे उद्योग से बाहर निकल रहे थे क्योंकि रिटर्न बहुत कम था वे जैव प्रोध्योगी की और सूचना प्रोध्योगी की में आती है और इससे निपटने के लिए कम सरकारी नियम होते हैं स्वच उर्जा एक अंग गेंद का खेल था और वे आउट हो रहे थे जाहिर है हमें नए पैसे और एक अलग द्रिष्टी कोंग लाने की जरूरत है जो विशेश रूप से स्वच उर्जा के लिए तयार किया ग कारों के नए धन के पूरक के लिए उद्यम वित्त पोशन करने के लिए राजी करने की उमीद थी उनके निवेश को दीर घकालिक होने की आवश्यक्ता होगी उर्जा की सफलताओं को विक्सित होने में दशकों लग सकते हैं और उन्हें बहुत अधिक जोखिम सहन करना उन गर्ड़ों से बचने के लिए जो उद्यम पूंजी इप्तियों ने भागे थे मैंने विशेशग्यों की एक केंद्रित टीम बनाने में मदद करने के लिए प्रतिबद्ध किया जो कमपनियों की जांच करेंगे और उन्हें उर्जा उद्योग की जटिलताओं को नेवि लन शुरू हुआ तब तक 26 और शामिल हो चुके थे और हमने इसे ब्रेक कत्रू एनर्जी कोईलिशन नाम दिया था आज संगठन जिसे अब ब्रेक कत्रू एनर्जी के रूप में जाना जाता है में परोपकारी कारेक्रम, वकालत के प्रयास और निजी फंड शामिल हैं अनुसंधान के लिए अपने वित्व पोशन को दो गुना करने के लिए प्रतिबध हुए अध्यक्ष ओलांद, अमेरिकी राष्ट्रपती बराक ओबामा और भारतिय प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने इसे एक साथ खींचने में महत्व पूर्ण भूमी का निभाई थी, वास्तव में, प्रधान मंत्री मोदी नाम के साथ आए, मिशन इनोवेशन आज मिशन इनोवेशन में 24 देश और यूरोपी आयोग शामिल हैं, और स्वच्च उर्जा अनुसंधान के लिए 4.6 अरब डॉलर प्रती वर्ष के नए धन का खुलासा किया है, जो कुछ ही वर्षों में 50 प्रतिशत से अधिक की वृद्धी है इस कहानी का अगला महत्वपूर्ण मोड इस पुस्तक को पढ़ने वाले प्रतेक व्यक्ती के लिए गंभीर रूप से परिचित होगा पेरिस में 2015 संयुक तराष्ट्र जलवायो सम्मेलन में विश्वनेताओं के साथ मिशन इनोवेशन का शुभारंब फोटो खिंचवाने वालों के नाम के लिए यह पेज देखें 2020 में आपदा तब आई जब एक उपन्यास कोरोनवाइरस दुनिया भर में फैल गया जो कोई भी महामारी के इतिहास को जानता है उसके लिए C.O.V.I.D.19 के कारण हुई तबाही कोई आश्चरे की बात नहीं थी मैं वैश्विक स्वास्थे में अपनी रुची के हिस्से के रूप में वर्षों से बीमारी के प्रकोप का अधेयन कर रहा था और मुझे इस बात की गहरी चिंता हो गई थी कि दुनिया 1918 के फ्लू जैसी महामारी से निपटने के लिए तयार नहीं थी जिसमें लाखों लोग मारे गए थे 2015 में मैंने एक टेड टॉक और कई साक्षात कार दिये थे जिसमें मैंने यह मामला बनाया था कि हमें बड़ी बीमारी के प्रकोपों का पता लगाने और प्रतिक्रिया देने के लिए एक प्रणाली बनाने की जरूरत है पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपती जोर्ज डबल्यू बुश सहित अन्य लोगों ने भी इसी तरह के तर्क दिये थे दुर्भाग्य से दुनिया ने तैयारी करने के लिए बहुत कम किया और जब नोवेल कोरोना वाइरस ने दस्तक दी तो इसने जीवन और आर्थिक पीडा का भारी नुकसान किया जैसा कि हमने महामंदी के बाद से नहीं देखा था हालांकि मैंने अपना अधिकांश काम जलवायू परिवर्तन पर जारी रखा मेलिंडा और मैंने गेट्स फाउंडेशन के लिए CEO VID19 को सर्वोच प्राथमिक्ता दी और अपने काम का मुख्य फोकस बनाया हर दिन मैं विश्वविद्यालियों और छोटी कमपनियों के वैग्यानिकों फार्मासियोटिकल कमपनियों के CEO या सरकार के प्रमुखों से बात करता था कि यह देखने के लिए कि कैसे परीक्षन, उपचार और टीकों पर काम में तेजी लाने में फाउंडेशन मदद कर सक नवंबर 2020 तक हमने बीमारी से लड़ने के लिए अनुदान में 445 मिलियन से अधिक और विभिन वित्तिय निवेशों के माध्यम से कम आये वाले देशों को टीके, परीक्षन और अन्यमहत्वपूर्ण उतपादों को तेजी से प्राप्त करने के लिए प्रतिबद किया था चुँकि आर्थिक गतिविधिया इतनी धीमी हो गई हैं, इसलिए दुनिया पिछले साल की तुलना में इस साल कम ग्रीन हाउस कैसों का उत्सरजन करेगी जैसा कि मैंने पहले बताया, कटवती करीब 5 फिस्दी होगी वास्तविक रूप में, इसका मतलब है, कि हम 51 बिलियन के बजाए 48 या 49 बिलियन तन कार्बन के बराबर छोड़ेंगे यह एक सार्थक कमी है, और अगर हम हर साल कमी की दर को जारी रख सकते हैं, तो हम बहुत अच्छी स्थिती में होंगी दुर्भाग्य से हम नहीं कर सकते गौर कीजिए कि इस 5 प्रतिशत की कमी को हासिल करने में क्या लगा एक लाख लोग मारे गए और दसियों लाख लोगों को काम से निकाल दिया गया हलके शब्दों में कहें तो यह ऐसी स्थिती नहीं थी कि कोई इसे जारी रखना चाहेगा या दोहराना चाहेगा और फिर भी दुनिया का ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन शायद केवल 5 प्रतिशत गिरा और संभवतह उससे भी कम मेरे लिए उलेखनी बात यह नहीं है कि महामारी के कारण उत्सर्जन में कितना कमी आई है लेकिन यह कितना कम है उत्सर्जन में यह छोटी सी गिरावट इस बात का सबूत है कि हम उडान भरकर और कम ड्राइविंग करके शूने उत्सर्जन तक नहीं पहुंच सकते जिस तरह हमें नए कोरोनावाइरस के लिए नए परीक्षनों, उपचारों और टीकों की आवशेक्ता थी हमें जलवायू परिवर्तन से लड़ने के लिए नए उपकरनों की आवशेक्ता है बिजली पैदा करने, चीजे बनाने, भोजन उगाने, अपनी इमारतों को ठंडा और गर्म रखने और लोगों को स्थानान तरित करने के लिए शूने कार्बन तरीके दुनिया भर में माल और हमें दुनिया के सबसे गरीब लोगों की मदद करने के लिए नए बीजों और अन्य नवाचारों की आवशेक्ता है जिनमें से कई छोटे किसान हैं, एक गर्म जलवायू के अनुकूल बेशक अन्य बाधाएं भी हैं और उनका विज्ञान या वित्व पोशन से कोई लेना देना नहीं है सन्युक्त राजे अमेरिका में विशेश रूप से बात चीत जलवायू परिवर्तन के बारे में राजनीती से दूर किया गया है कुछ दिनों में ऐसा लग सकता है कि हमें कुछ करने की उम्मीद बहुत कम है मैं एक राजनीतिक वैग्यानिक की तुलना में एक इंजीनियर की तरह अधिक सोचता हूँ और मेरे पास जलवायू परिवर्तन की राजनीती का कोई समाधान नहीं है इसके बजाए मैं जो करने की आशा करता हूँ वह इस बात पर ध्यान के इंद्रित करना है किशून्य के लिए क्या आवशेक है हमें दुनिया के जुनून और इसके वैग्यानिक आईक्यू को अब हमारे पास मौजूद स्वच्च उर्जा समाधानों को तैनात करने और नए आवशकार करने की आवशेकता है इसलिए हम ग्रीन हाउस कैसों को जोड़ना बंद कर देते हैं वातावरन को मुझे पता है कि मैं जलवायू परिवर्तन पर एक अपूर्ण संदेश वाहक हूँ दुनिया में अमीर लोगों की कमी नहीं है जिनके बारे में बड़े विचार हैं कि दूसरे लोगों को क्या करना चाहिए या जो सोचते हैं कि तकनीक किसी भी समस्या को ठीक कर सकती है और मेरे पास बड़े घर हैं और मैं निजी विमानों में उड़ता हूं वास्तव में मैं जलवायू सम्मेलन के लिए पेरिस ले गया तो मैं परियावरन पर किसी को व्याख्यान देने वाला कौन हूँ मैं तीनों आरोपों के लिए दोशी हूँ मैं एक राय के साथ एक अमीर आदमी होने से इनकार नहीं कर सकता हालांकि मुझे विश्वास है कि यह एक सूचित राय है और मैं हमेशा और जानने की कोशिश कर रहा हूँ मैं भी एक टेकनोफाइल हूँ मुझे कोई समस्या दिखाएं और मैं इसे ठीक करने के लिए तकनीक की तलाश करूँगा जब जलवायू परिवर्तन की बात आती है तो मुझे पता है कि नवाचार केवल एक चीज नहीं है जिसकी हमें आवशेकता है लेकिन हम इसके बिना प्रित्वी को रहने योगे नहीं रख सकते तकनीकी सुधार परियाप्त नहीं है लेकिन वे आवशेक है अन्त में यह सथ है कि मेरा कार्बन फुट प्रिंट बेत्तु का अधिक है मैं लंबे समय से इसके लिए दोशी महसूस कर रहा हूँ मुझे पता है कि मेरा उट्सर्जन कितना अधिक है लेकिन इस पुस्तक पर काम करने से मैं उन्हें कम करने की अपनी जिम्मेदारी के प्रती और भी अधिक जागरूख हो गया हूँ मेरे कार्बन पद्चिहन को कम करना मेरी स्थिती में किसी से कम से कम उम्मीद की जा सकती है जो जलवायू परिवर्तन के बारे में चिंतित है और सारवजनिक रूप से कारवाई के लिए बुला रहा है 2020 में मैंने टिकाउजेट इंधन खरीदना शुरू किया और 2021 में अपने परिवार के विमानन उत्सर्जन को पूरी तरह से ओफसेट कर दूँगा हमारे गैर विमानन उत्सर्जन के लिए मैं एक ऐसी कमपनी के माध्यम से ओफसेट खरीद रहा हूँ जो हवा से कार्बन डाइ ओकसाइड को हटाती है अधिक के लिए यह तकनीक जिसे डाइरेक्ट एयर कैप्चर कहा जाता है अध्याय फोर, हाउवी ब्लग इन, देखें मैं एक गैरलाबकारी संस्था का भी समर्थन कर रहा रही हूँ जो शिकागो में किफायती आवास इकायों में स्वच्च उर्जा उन्नें स्थापित करता है और मैं अपने व्यक्तिगत पद्चिहन को कम करने के अन्य तरीकों की तलाश करता रहूंगा मैं शून्य कार्बन प्रोध्योगिकियों में भी निवेश कर रहा हूँ मैं इन्हें अपने उत्सर्जन के लिए एक अन्य प्रकार की ओफसेट के रूप में सोचना पसंद करता हूँ मैंने वन बिलियन डॉलर से अधिक का निवेश किया है मुझे आशा है कि इससे दुनिया को शूने तक पहुंचने में मदद मिलेगी जिसमें सस्ती और विश्वस्निय स्वच्च उर्जा और कम उत्सर्जन वाला सीमेंट, स्टील, मांस और बहुत कुछ शामिल है और मुझे किसी ऐसे व्यक्ती के बारे में पता नहीं है जो प्रत्यक्ष हवाई कैप्चर तकनीकों में अधिक निवेश कर रहा है बेशक, कमपनियों में निवेश करने से मेरा कार्बन फुट प्रिंट छोटा नहीं हो जाता लेकिन अगर मैंने किसी भी विजेता को चुना है तो वे मुझसे या मेरे परिवार की तुलना में बहुत अधिक कार्बन हटाने के लिए जिम्मेदार होंगी इसके अलावा लक्षे केवल किसी एक व्यक्ति के लिए अपने उत्सरजन की भरपाई करना नहीं है यह एक जलवायू आपदा से बचने के लिए है इसलिए मैं शुरुआती चरण के स्वच्च उर्जा अनुसंधान का समर्थन कर रहा हूँ हुनहार स्वच्च उर्जा कमपनियों में निवेश कर रहा हूँ उन नीतियों की वकालत कर रहा हूँ जो दुनिया भर में सफलताओं को गती देंगी और अन्य लोगों को भी ऐसा करने के लिए प्रोथसाहित कर रही हैं जिनके पास ऐसा करने के लिए संसाधन है यहां मुख्य बिंदु है हालांकि मेरे जैसे भारी उत्सर्जक को कम उर्जा का उप्योग करना चाहिए कुल मिलाकर दुनिया को उर्जा प्रदान करने वाली वस्तों और सेवाओं का अधिक उप्योग करना चाहिए जब तक यह कार्बन मुक्त है तब तक अधिक उर्जा का उप्योग करने में कुछ भी गलत नहीं है जलवायू परिवर्तन को संबोधित करने की कुझी स्वच्च उर्जा को उतना ही सस्ता और विश्वस्निय बनाना है जितना हमें जीवाश्म इंधन से मिलता है मैं बहुत प्रयास कर रहा हूँ जो मुझे लगता है कि हमें उस मुकाम तक पहुचाएगा और 51 बिलियन तन प्रती वर्ष से शूनिय तक जाने में सार्थक अंतर लाएगा यह पुस्तक आगे बढ़ने का मार्ग सुझाती है जलवायू आपदा से बचने के लिए हम स्वयम को सर्वोत्तम अवसर देने के लिए कई कदम उठा सकते हैं यह पांच भागों में तूट जाता है शूनिय क्यों? अध्याएवन में मैं इस बारे में अधिक बताऊंगा कि हमें शूनिय पर पहुँचने की आवश्यक्ता क्यों है जिसमें हम जो जानते हैं और जो हम नहीं करते हैं के बारे में बताते हैं कि बढ़ते तापमान का दुनिया भर के लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा बुरी खबर शूनिय पर पहुँचना वाकई मुश्किल होगा क्योंकि कुछ भी हासिल करने की हर योजना बाधाओं के यथार्थवादी आकलन से शुरू होती है जो आपके रास्ते में आते हैं अध्याय टू में हम उन चुनोतियों पर विचार करने के लिए कुछ समय लेंगे जिनका हम सामना कर रहे हैं जलवायू परिवर्तन के बारे में सूचित बातचीत कैसे करें अध्याय तीन में मैं आपके द्वारा सुने गए कुछ भ्रमित करने वाले आकड़ों को काटूगा और जलवायू परिवर्तन के बारे में मेरे द्वारा की जाने वाली हर बातचीत में मेरे द्वारा ध्यान में रखे गए मुठी भर सवालों को साज़ा करूगा उन्होंने मुझे जितनी बार गिन सकते हैं उससे अधिक गलत होने से रोका है और मुझे आशा है कि वे आपके लिए भी ऐसा ही करेंगे अच्छी खबर हम यह कर सकते हैं अध्याय चार से नौ में मैं उन क्षेतरों का वर्णन करूगा जहां आज की तकनीक मदद कर सकती है और जहां हमें सफलताओं की आवश्यक्ता है यह किताब का सबसे लंबा हिस्सा होगा क्योंकि इसमें कवर करने के लिए बहुत कुछ है हमारे पास कुछ समाधान हैं जिन्हें हमें अभी बड़े पैमाने पर लागू करने की आवश्यक्ता है और हमें अगले कुछ दशकों में दुनिया भर में विक्सित और फैलाने के लिए बहुत सारे नवाचारों की भी आवश्यक्ता है हाला की मैं आपको कुछ ऐसी तकनीकों से परिचित कराऊगा जिनके बारे में मैं विशेश रूप से उत्साहित हूँ मैं कई विशिष्ट कमपनियों का नाम नहीं लेने जा रहा हूँ आशिक रूप से ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं उनमें से कुछ में निवेश कर रहा हूँ और मैं यह नहीं देखना चाहता कि मैं उन कमपनियों का पक्ष ले रहा हूँ जिन में मेरी वित्तिय रुची है लेकिन इससे भी महत्व पूर्ण बात यह है कि मैं विचारों और नवाचारों पर ध्यान के इंद्रित करना चाहता हूँ विशेश व्यवसायों पर नहीं आने वाले वर्षों में कुछ कमपनिया नीचे जा सकती हैं यह उस शेत्र के साथ आता है जब आप अत्यादूनिक कारे कर रहे होते हैं हालांकि यह आवशेक रूप से विफलता का संकेत नहीं है मुखे बात यह है कि विफलता से सीखना और अगले उद्यम में सबक शामिल करना जैसा कि हमने माइक्रोसॉफ्ट में किया था और जैसा कि मैं जानता हूँ कि हर दूसरे नवप्रवर्तनक करता है कदम हम अभी उठा सकते हैं मैंने यह पुस्तक इसलिए लिखी है क्योंकि मुझे नकेवल जलवायू परिवर्तन की समस्या दिखाई देती है मुझे इसे हल करने का अवसर भी दिखाई देता है यह पाई इंदसकाई आशावाद नहीं है हमारे पास पहले से ही तीन मेंसे दो चीजे हैं जो आपको किसी भी बड़े उपक्रम को पूरा करने के लिए चाहिए सबसे पहले हमारे पास महत्वा कांक्षा है युवा लोगों के नेत्रित्व में बढ़ते वैश्विक आंदोलन के जुनून के लिए धन्यवाद जो जलवायू परिवर्तन के बारे में गहराई से चिंतित हैं दूसरा, समस्या को हल करने के लिए हमारे पास बड़े लक्षे हैं क्योंकि दुनिया भर में अधिक राष्ट्रिय और स्थानिय नेता अपनी भूमिका निभाने के लिए प्रतिबध हैं अब हमें तीसरे घटक की आवशेकता है अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए एक थोस योजना जिस तरह हमारी महत्वा कांक्षाय जलवायू विज्ञान की सराहना से प्रेरित हैं उसी तरह उत्सर्जन को कम करने के लिए किसी भी व्यावहारिक योजना को अन्य लोगों द्वारा संचालित किया जाना चाहिए विशय, भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, इंजीनीरिंग, राजनीती विज्ञान, अर्थशास्त्र, वित्थ और बहुत कुछ इसलिए इस पुस्तक के अंतिम अध्यायों में, मैं इन सभी विश्यों के विशेशग्यों से प्राप्तमार्गदर्शन के आधार पर एक योजना प्रस्तावित करूगा अध्याए 10 और 11 में मैं उन नीतियों पर ध्यान केंद्रित करूगा जिन्हें सरकारे अपना सकती हैं अध्याए 12 में मैं उन कदमों का सुझाव दूँगा जो हम में से प्रतेक दुनिया को शुने पर लाने में मदद करने के लिए उठा सकते हैं चाहे आप एक सरकारी नेता हों एक उद्यमी हों या एक वेस्ट जीवन वाले मत दाता हों और बहुत कम खाली समय या उप्रोक्त सभी ऐसी चीजे हैं जो आप जलवाईू आपदा से बचने में मदद के लिए कर सकते हैं इतना ही आए शुरू करें नोट छोड़ें वन इक्यावन अरब्तन नवीनतम उपलब्ध आंकडों पर आधारित है 2020 में वैश्विक उत्सर्जन में थोड़ी गिरावट आई शायद लगभग 5 प्रतिशत क्योंकि C.O.V.I.D.19 महामारी ने अर्थवेवस्था को इतना नाटकिय रूप से धीमा कर दिया लेकिन चुंकि हम 2020 के लिए सटीक आंकडे नहीं जानते हैं इसलिए मैं कुल 51 बिलियन तन का उप्योग करूंगा हम इस पूरी किताब में समयस्मे पर C.O.V.I.D.19 के विशे पर लोटेंगे टू हाइड्रो पावर, बांध से पानी डालने से पैदा होने वाली बिजली, एक और अक्षे स्रूत है वास्तव में सन्युक्त राजे अमेरिका में अक्षे उर्जा का सबसे बड़ा स्रूत है लेकिन हमने पहले ही उपलब्ध जल्विद्यूत का अधिकांश उप्योग कर लिया है वहां बढ़ने के लिए बहुत जगह नहीं है हम जो अतिरिक्त स्वच्च उर्जा चाहते हैं, उसका अधिकांश भाग किसी अनिस रोट से आना होगा अध्यायवन, शून्य क्यों, ठी वह कारण है कि हमें शून्य तक पहुंचने की आवश्यक्ता है सरल है ग्रीन हाउस गैसों का जाल, गर्मी, जिससे प्रित्वी की सतह का औसत तापमान बढ़ जाता है जितनी अधिक गैसे होती हैं, तापमान उतना ही अधिक होता है आज उत्सरजित कार्बन डाई ओक्साइड का पांचवा हिस्सा टेन जीरो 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 वर्षों में भी रहेगा ऐसा कोई परिद्रिशे नहीं है, जिसमें हम वातावरण में कार्बन जोडते रहे और दुनिया गर्म होना बंध हो जाए और यह जितना गर्म होगा, मनुशियों के लिए जीवित रहना उतना ही कठिन होगा, बहुत कम पनपेगा हम नहीं जानते की तापमान में व्रिद्धी से कितना नुकसान होगा, लेकिन हमारे पास चिंता करने का हर कारण है और क्योंकि ग्रीन हाउस कैसे इतने लंबे समय तक वातावरण में रहती हैं, हमारे शूनिय पर पहुँचने के बाद भी ग्रह लंबे समय तक गर्म रहेगा बेशक मैं शूनि का सटीक रूप से उपयोग कर रहा हूँ और मुझे अपने मतलब के बारे में सपश्ट होना चाहिए पूर्व अध्योगिक काल में अठारहवी शताब्दी के मध्य से या उससे भी पहले पृत्वी का कार्बन चक्र शायद मोटे तोर पर संतुलन में था यानि पौधे और अन्य चीजे उतनी ही कार्बन डाय ओक्साइड अवशोशित करती हैं जितनी उत्सरजित होती हैं लेकिन फिर हमने जीवाश्म इंधन जलाना शुरू कर दिया ये इंधन कार्बन से बने होते हैं जो भूमिगत जमा होते हैं उन पौधों के लिए धन्यवाद जो सदियों पहले मर गए और लाखों वर्षों में तेल, कोईले या प्राकृतिक गैस में संकुचित हो गए जब हम उन इंधनों को खोदते हैं और उन्हें जलाते हैं तो हम अतिरिक्त कार्बन उत्सरजित करते हैं और वातावरण में कुल मात्रा में वृद्धी करते हैं शून्य के लिए कोई वास्तविक रास्ता नहीं है, जिसमें इन इंधनों को पूरी तरह से छोड़ना या अन्य सभी गतिविधियों को रोकना शामिल है, जो ग्रीन हाउस का उत्पादन भी करते हैं गैसें, जैसे सीमेंट बनाना, उर्वरक का उप्योग करना, या मीथिन को प्राकृतिक गैस बिजली संयंत्रों से बाहर निकलने देना इसके बजाए, सभी संभावना में, शूने कार्बन भविशे में हम अभी भी कुछ उत्सरजन का उत्पादन करेंगे, लेकिन हमारे पास उनके द्वारा उत्सरजित कार्बन को हटाने के तरीके होंगे दूसरे शब्दों में, शूने हो जाना का अर्थ वास्तव में, शूने नहीं है इसका मतलब है, नेट जीरो के पास यह एक पासफेल परीक्षा नहीं है, जहां 100 प्रतिशत की कमी होने पर सब कुछ बढ़िया है और अगर हमें केवल 99 प्रतिशत की कमी मिलती है, तो सब कुछ एक आपदा है लेकिन जितनी बड़ी कटोती, उतना बड़ा फाइदा उत्सरजन में 50 प्रतिशत की गिरावट तापमान में वृद्धी को नहीं रोकेगी यह केवल चीजों को धीमा कर देगा, कुछ हद तक स्थगित कर देगा लेकिन जलवायू आपदा को नहीं रोकेगा और मान लीजिए कि हम 99 प्रतिशत की कमी तक पहुच जाते हैं अर्थवेवस्था के किन देशों और क्षेतरों को शेशवन प्रतिशत का उप्योग करने को मिलेगा हम भी ऐसा कुछ कैसे तै करेंगे वास्तव में सबसे खराब जलवायू परिद्रिश्य से बचने के लिए किसी बिंदू पर हमें न केवल अधिक गैसों को जोड़ना बंद करना होगा बलकि वास्तव में कुछ गैसों को निकालना शुरू करना होगा जो हम पहले ही उत्सरजित कर चुके हैं आप इस चरण को नेटन कारात्मक उत्सरजन के रूप में संदर्भित देख सकते हैं इसका सीधा सा मतलब है कि अंतत हमें वातावरन से अधिक ग्रीन हाउस कैसों को बाहर निकालने की आवशेकता होगी ताकि हम तापमान में व्रिद्धी को सीमित कर सकें परिचे से बात तब सादरिशे पर लोटने के लिए हमने टब में पानी के प्रवाह को बंद नहीं किया हम नाला खोल देंगे और पानी भी बहने देंगे मुझे संदे है कि यह अध्याय वह पहला स्थान नहीं होगा जहां आपने शूने तक पहुंचने में विफल होने के जो खिमों के बारे में पढ़ा होगा आखिरकार जलवायू परिवर्तन लगभग हर दिन खबरों में है जैसा की होना चाहिए यह एक जरूरी समस्या है और यह हर शीर्शक का हकदार है लेकिन कवरेज भरामक और विरोधा भासी भी हो सकता है इस पुस्तक में मैं शोर को कम करने की कोशिश करूगा इन वर्षों में मुझे दुनिया के कुछ शीर्श जलवायू और उर्जा वैग्यानिकों से सीखने का मौका मिला है यह कभी नखत्म होने वाली बात चीत है क्योंकि शोधकरताओं की जलवायू की समझ हमेशा आगे बढ़ रही है क्योंकि वे नए डेटा को शामिल करते हैं और विभिन परिद्रिशियों का पूरवानुमान लगाने के लिए उप्योग किये जाने वाले कम्प्यूटर मोडल में सुधार करते हैं लेकिन मुझे यह पता लगाने में काफी मदद मिली है कि क्या संभव है लेकिन संभावित नहीं है और इसने मुझे आश्वस्त किया है कि विनाशकारी परिणामों से बचने का एक मात्र तरीका शून्य पर पहुँचना है इस अध्याय में मैंने जो कुछ सीखा है उसमें से कुछ साज़ा करना चाहता हूँ थोड़ा बहुत है मुझे आश्चरे हुआ जब मैंने सीखा कि वैश्विक तापमान में एक छोटी सी वृद्धी की तरह लग रहा था सिर्फ 1 या 2 डिग्री सेल्सियस जो की 1.8 से 3.6 डिग्री फारिन हाइट है वास्तव में बहुत परेशानी का कारण बन सकता है वन लेकिन यह सथ है जलवायू के संदर्भ में बस कुछ डिग्री का परिवर्तन एक बड़ी बात है पिछले हिम्यूग के दौरान औसत तापमान आज की तुलना में सिर्फ 6 डिग्री सेल्सियस कम था डायनासोर के युग के दौरान जब औसत तापमान आज की तुलना में शायद 4 डिग्री सेल्सियस अधिक था आर्कटिक सरकल के ऊपर मगरमच रहते थे यह याद रखना भी महत्व पूर्ण है कि यह उसत संख्या तापमान की एक बहुत बड़ी सीमा को असपश्ट कर सकती है भले ही पूर्व द्योगिक काल से वैश्विक उसत केवल 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा है कुछ स्थानों पर पहले से ही तापमान में 2 डिग्री सेल्सियस से अधिक की व्रिद्धी का अनुभव होना शुरू हो गया है इन क्षेत्रों में दुनिया की 20 प्रतिशत से 40 प्रतिशत आबादी रहती है तीन पंक्तिया जो आपको जाननी चाहिए ये रेखाए आपको दिखाती हैं कि यदि उत्सर्जन बहुत अधिक जो की उच्च रेखा है यदि वेकम निचले बढ़ते हैं और यदि हम उत्सर्जन नकारात्मक से अधिक कारबन निकालना शुरू करते हैं तो भविशे में तापमान कितना बढ़ सकता है कुछ स्थान दूसरों की तुलना में अधिक गर्म क्यों हो रहे हैं कुछ महादवीपों के आंतरिक भाग में मिट्टी अधिक शुश्क होती है जिसका अर्थ है कि भूमी उतनी ठंडी नहीं हो सकती जितनी पहले थी मूल रूप से महादवीपों को उतना पसीना नहीं आ रहा है जितना वे करते थे तो एक गर्म ग्रह का ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन से क्या लेना देना है आए ये मूल बातें शुरू करें कार्बन डाइ ओकसाइड सबसे आम ग्रीन हाउस गैस है लेकिन कुछ अन्य हैं जैसे नाइट्रस ओकसाइड और मीथिन आपने दंत चिकितसत के कार्याले में नाइट्रस ओकसाइड का आनंद लिया होगा इसे हंसी गैस के रूप में भी जाना जाता है और प्राकृतिक गैस में मीथिन मुखे घटक है जिसका उप्योग आप अपने स्टोव या वाटर हीटर को चलाने के लिए कर सकते हैं अन्य के लिए अन्यू इनमें से कई अन्य कैसे कार्बन डाइट्रस ओकसाइड की तुलना में अधिक वार्मिंग का कारण बनती हैं मीथिन के मामले में यह वातावरन में पहुंचने के क्षण में वन्तू जीरो गुना अधिक गर्म हो जाती है लेकिन मीथिन कार्बन डाइट्रस ओकसाइड के रूप में लंबे समय तक नहीं रहता है चीजों को सरल रखने के लिए अधिकांश लोग सभी अलग अलग ग्रीन हाउस कैसों को एक ही माप में मिलाते हैं जिसे कार्बन डाइट्रस ओकसाइड समकक्ष कहा जाता है आप संक्षिप्त शब्द को सी ओ टूई के रूप में देख सकते हैं हम कार्बन डाइट्रस ओकसाइड का उप्योग करते हैं इस तथे को ध्यान में रखते हुए कि कुछ गैसे कार्बन डाइट्रस ओकसाइड की तुलना में अधिक गर्मी में फनसती हैं लेकिन उतनी देर तक नहीं रहती हैं दुर्भाग्य से कार्बन डाय ओक्साइड समकक्ष एक अपूर्ण उपाय हैं। अंततह जो वास्तव में मायने रखता है वह ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन की मात्रा नहीं है। क्या मायने रखता है उच्छ तापमान और मनुशियों पर उनका प्रभाव। और उस मोर्चे प यह तापमान को तुरंत और काफी हद तक बढ़ा देता है। जब आप कार्बन डाय ओक्साइड समकक्षों का उप्योग करते हैं, तो आप इस महत्वपूर्ण अल्पकालिक प्रभाव के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार नहीं होते हैं। फिर भी, वे उत्सरजन की गर् मैं जिस 51 बिलियन तन का उलेक करता हूँ वह कार्बन डाय ओक्साइड समकक्षों में दुनिया का वार्षिक उत्सरजन है। आप कहीं और 37 बिलियन की संख्या देख सकते हैं, वह सिर्फ कार्बन डाय ओक्साइड है, अन्य ग्रीन हाउस गैसों के बिना, या 10 बिलियन, जो की केवल कार्बन ही है, विविदता के लिए और क्योंकि ग्रीन हाउस गैस को सव बार पढ़ने से आपकी आँखें चमक उठेंगी, मैं कभी कभी कार्बन डाय ओक्साइड और अन्य गैसों के पर्याय के रूप में कार्बन का उप्योग करूँगा, 1850 के दशक से मानव गत जैसे जीवाश्म इंधन जलाने के कारण ग्रीन हाउस गैस उठसर्जन में नाटकिय रूप से वृद्धी हुई है, इस प्रिष्ट पर चार्ट देखें, बाई और आप देख सकते हैं कि 1850 के बाद से हमारे कार्बन डाय ओक्साइड उठसर्जन में कितनी वृद्धी हु वे गर्मी को अवशोशित करते हैं और इसे वातावरण में फसाते हैं, वे उसी तरह काम करते हैं जैसे ग्रीन हाउस काम करता है, इसलिए नाम आपने वास्तव में ग्रीन हाउस प्रभाव को बहुत अलग पैमाने पर क्रिया में देखा है, जब भी आपकी कार बाहर धूप में बैठी होती है, आपकी विंदशील्ड सूरज की रोशनी को अंदर आने देती है, फिर उस उर्जा में से कुछ को फंसा देती है इसलिए आपकी कार का इंटीरियर बाहर के ताप मान से इतना अधिक गर्म हो सकता है, लेकिन वह स्पष्टी करण केवल और प्रशन उठाता है सूरे की गर्मी प्रित्वी के रास्ते में ग्रीन हाउस गैसों को कैसे पार कर सकती है, लेकिन फिर हमारे वायू मंदल में इनहीं गैसों में फंस जाती है क्या कार्बन डाई ओकसाइड किसी विशाल वनवे मिरर की तरह काम करता है उस मामले के लिए यदि कार्बन डाई ओकसाइड और मीथिन जाल गर्मी करते हैं, तो ओकसीजन क्यों नहीं उत्तर रसायन विज्ञान और भौतिकी के एक साफ सुथरे हिस्से में हैं जैसा कि आप भौतिकी वर्ग से याद कर सकते हैं, सभी अनु कमपन करते हैं, वे जितनी तेजी से कमपन करते हैं, वे उतने ही गर्म होते हैं जब कुछ प्रकार के अनु कुछ तरंग देर्धे पर विकिरन से टकराते हैं तो वे विकिरन को अवरुद्ध कर देते हैं इसकी उर्जा को सोक लेते हैं और तेजी से कमपन करते हैं लेकिन इस प्रभाव को पैदा करने के लिए सभी विकिरन सही तरंग देर्धे पर नहीं होते हैं। उदाहरन के लिए सूरे का प्रकाश अधिकांश ग्रीन हाउस कैसों में से बिना अवशोशित हुए ही गुजरता है। इसका अधिकांश भाग प्रित्वी तक पहुचता है और ग्रह को गर्म करता है जैसा की यह कलपों से करता आ रहा है। यहां समस्या है प्रित्वी उस सारी उर्जा को हमेशा के लिए धारन नहीं करती है अगर ऐसा होता तो ग्रह पहले से ही असहनिय रूप से गर्म होता। इसके बजाए यह कुछ उर्जा को वापस अंतरिक्ष की और विकीर्न करता है और इस उर्जा में से कुछ ग्रीन हाउस कैसों द्वारा अवशोशित होने के लिए तरंग देर्धे की सही सीमा में उत्सरजित होती है। शून्य में हानिरहित रूप से बाहर जाने के बजाए यह ग्रीन हाउस अंवों से टकराता है और वातावरन को गर्म करते हुए उन्हें तेजी से कमपन करता है। वैसे हमें ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए आभारी होना चाहिए इसके बिना ग्रह हमारे लिए बहुत ठंडा होगा। समस्य यह है कि ये सभी अतिरिक्त ग्रीन हाउस कैसे प्रभाव को ओवरड्राइव में भेज रही हैं। सभी गैसे इस तरह से कारे क्यों नहीं करतीं। क्योंकि एक ही पर्मानू की दो प्रतियों वाले अनू, उदाहरन के लिए नाइट्रोजन या ओक्सीजन के अनू, विकिरन को सीधे उनके माध्यम से गुजरने देते हैं। केवल विभिन पर्मानूं से बने अनू, जिस तरह से कार्बन डाइ ओक्साइड और मीथेन होते हैं, विकिरन को अवशोशित करने और गर्म होने के लिए सही संग्रचना होती है। तो यह इस प्रश्न के उत्तर का पहला भाग है, हमें शून पर क्यों जाना है। क्योंकि हम वातावरण में जो भी कार्बन डालते हैं, वह ग्रीन हाउस प्रभाव में जुड़ जाता है। भोतिकी के आसपास कोई नहीं हो रहा है। कार्बन डाइ ओक्साइड उत्सर्जन बढ़ रहा है, और ऐसा ही वैश्विक तापमान भी है। बाई और आप देखते हैं कि 1850 के बाद से अध्योगिक प्रक्रियाओं और जलने वाले जीवाश्म इंधन से हमारे कार्बन डाइ ओक्साइड उत्सर्जन में कैसे व्रिद्धी हुई है। दाई और आप देखते हैं कि उत्सर्जन के साथ साथ वैश्विक और सत्तापमान कैसे बढ़ रहा है। वैश्विक कार्बन बजट 2019 बरकले अर्थ उत्तर के अगले भाग में वह प्रभाव शामिल है जो उन सभी ग्रीन हाउस कैसों का जलवायू पर और हम पर पड़ रहा है। हम क्या करते हैं और क्या नहीं जानते। जलवायू कैसे और क्यों बदल रही है। इस बारे में वैग्यानिकों को अभी भी बहुत कुछ सीखना है। उदाहरण के लिए IPCC की रिपोर्टें कुछ अनिश्चित्ता को स्वीकार करती हैं कि तापमान कितना और कितनी जल्दी बढ़ेगा और इन उच्च तापमानों का वास्तव में क्या प्रभाव पड़ेगा। एक समस्या यह है कि कंप्यूटर मोडल परिपूर्ण से बहुत दूर हैं। जल्वायू आश्चरेजनक रूप से जटिल है और ऐसी बहुत सी चीजे हैं जिन्हें हम समझ नहीं पाते हैं जैसे कि बादल कैसे वार्मिंग को प्रभावित करते हैं या पारिस्थितिक तंत्र पर इस अतिरिक्त गर्मी का प्रभाव। शोध करता इन अंतरालों की पहचान कर रहे हैं और उन्हें भरने की कोशिश कर रहे हैं। फिर भी बहुत कुछ ऐसा है जो वैग्यानिक जानते हैं और विश्वास के साथ कह सकते हैं कि यदि हम शून पर नहीं पहुचे तो क्या ह होगा। यहां कुछ प्रमुक बिंदू दिये गए हैं। प्रित्वी गर्म हो रही है, मानव गति विधी के कारण यह गर्म हो रही है और प्रभाव बुरा है और बहुत बुरा होगा। हमारे पास यह मानने का हर कारण है कि किसी बिंदू पर प्रभाव विनाशकारी होगा क्या वह बिंदू 30 साल में आएगा 50 साल हम ठीक से नहीं जानते लेकिन यह देखते हुए कि समस्या को हल करना कितना कठिन होगा भले ही सबसे खराब स्थिती 50 साल दूर हो हमें अभी कारे करने की आवशेक्ता है हमने पूर्व अध्योगिक समय से पहले ही तापमान कम से कम 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया है और अगर हम उत्सर्जन को कम नहीं करते हैं तो हमारे पास संभवतह मध्य शताब्दी तक 1.5 से 3 डिग्री सेल्सियस और 4 से 8 डिग्री सेल्सियस के बीच वार्मिंग होगी सदी के अंत तक यह सब अतिरिक्त गर्मी जलवायू में विभिन परिवर्तनों का कारण बनेगी इससे पहले कि मैं समझाओं कि क्या आ रहा है मुझे आपको एक चेतावनी देनी होगी हालांकि हम व्यापक रुझानों की भविश्यवानी कर सकते हैं जैसे और अधिक गर्म दिन होंगे और समुद्र का अस्तर बढ़ जाएगा हम निश्चित रूप से जलवायू को दोश नहीं दे सकते किसी विशेश घटना के लिए परिवर्तन उदाहरन के लिए जब गर्मी की लिहर होती है तो हम यह नहीं कह सकते कि क्या यह अकेले जलवायू परिवर्तन के कारण हुआ था हाला कि हम क्या कर सकते हैं यह कहना है कि जलवायू परिवर्तन ने उस गर्मी की लिहर के होने की संभावना को कितना बढ़ा दिया है तूफान के लिए यह सपष्ट नहीं है कि गर्म महासागर तूफानों की संख्या में वृद्धी कर रहे हैं लेकिन इस बात के प्रमान बढ़ रहे हैं कि जलवायू परिवर्तन तूफानों को गीला कर रहा है और तीवर की संख्या में वृद्धी कर रहा है हम यह भी नहीं जानते हैं कि यह चरम घटनाएं और भी गंभीर प्रभाव पैदा करने के लिए एक दूसरे के साथ बात चीत करेंगी या नहीं हम और क्या जानते हैं एक बात के लिए वास्तव में और अधिक गर्म दिन होंगे मैं आपको संयुक्त राजे भर के शहरों से आंकड़े दे सकता हूँ लेकिन मैं अलबुकर्क न्यू मेकसिको को चुनूंगा क्योंकि मेरा उस स्थान से विशेश संबंध है यह वह जगह है जहां पॉल एलन और मैंने वन नाइन सेवन फाइव में माइक्रोसोफ्ट की स्थापना की थी माइक्रोसोफ्ट होने के लिए पूरी तरह से सटीक हमने बुद्धिमानी से हाइफन को छोड़ दिया और कुछ साल बाद एसको कम कर दिया 1970 के दशक के मध्य में जब हम अभी शुरुआत कर रहे थे अल्भुकर्क में तापमान 90 डिग्री फारिन हाइट से अधिक एक वर्ष में ओस्तन 36 बार चला गया सदी के मध्य तक शहर के थर्मामीटर हर साल कम से कम 2 बार 90 से अधिक हो जाएंगे सदी के अंत तक शहर में वनवनफोर दिन तक गर्मी देखी जा सकती है दूसरे शब्दों में वे हर साल एक महीने के गर्म दिनों से तीन महीने के लायक हो जाएंगे हर कोई समान रूप से गर्म और अधिक आर्धर दिनों से पीडित नहीं होगा उदाहरण के लिए सियेटल शेत्र जहां 1989 में पॉल और मैं माइक्रोसोफ्ट चले गए शायद अपेक शाकरित आसान हो जाएगा 1970 के दशक में एक या दो साल का ओसत होने के बाद हम इस सदी के बाद के चौध दिनों में 90 डिग्री तक पहुंच सकते हैं और कुछ स्थानों को वास्तव में गर्म जलवायों से लाब हो सकता है ठंडे क्षेत्रों में उदाहरण के लिए हाइपोथर्मिया और फ्लू से कम लोग मरेंगे और वे अपने घरों और व्यवसायों को गर्म करने के लिए कम पैसे खर्च करेंगे लेकिन समगर प्रवरित्ती एक गर्म जलवायों से परेशानी की ओर इशारा करती है और यह सब अतिरिक्त गर्मी का असर पढ़ता है उदाहरण के लिए इसका मतलब है कि तूफान खराब हो रहे हैं वैग्यानिक अभी भी इस बात पर बहस कर रहे हैं कि क्या गर्मी के कारण तूफान अधिक बार आ रहे हैं लेकिन ऐसा लगता है कि वे सामानने रूप से अधिक शक्तिशाली होते जा रहे हैं हम जानते हैं कि जब औसत ताप मान बढ़ता है तो प्रित्वी की सतह से हवा में अधिक पानी वाश्पित हो जाता है जल वाश्प एक ग्रीन हाउस गैस है लेकिन कारण डाई ओकसाइड या मीथेन के विपरीत यह हवा में लंबे समय तक नहीं रहती है अंततह यह बारिश या बर्व के रूप में सतह पर वापस गिरती है जैसे ही जल वाश्प बारिश में संगनित होता है यह भारी मात्रा में उर्जा छोड़ता है जैसा कि कोई भी व्यक्ती जिसने कभी एक बड़ी आंधी का अनुभव किया है वह जानता है यहां तक कि सबसे शक्तिशाली तूफान भी आमत और पर केवल कुछ दिनों तक रहता है लेकिन इसका प्रभाव वर्षों तक गूंज सकता है जीवन का नुकसान है अपने आप में एक त्रास्दी है जो बचे लोगों को दिल तूटने और अक्सर बेसहारा छोड़ सकती है तूफान और बाढ़ उन इमारतों सडकों और बिजली लाइनों को भी नश्ट कर देते हैं जिन्हें बनने में वर्षों लग गए उस सभी समपत्ती को अंततह बदला जा सकता है लेकिन ऐसा करने से पैसा और समय निकल जाता है जिसे नए निवेश में लगाया जा सकता है जो अर्थ वेवस्था को बढ़ने में मदद करता है आप हमेशा आगे बढ़ने के बजाए जहां आप थे वहां तक पहुचने की कोशिश कर रहे हैं एक अधेयन में अनुमान लगाया गया है कि 2017 में तूफान मारिया ने प्यूर्टो रिको के बुनियादी धांचे को दो दशकों से अधिक पीछे कर दिया अगले तूफान के आने और उसे फिर से सेट करने से कितनी देर पहले हम नहीं जानते एक अधेयन के अनुसार तूफान मारिया ने प्यूर्टो रिको के पावर ग्रेड और अन्य बुनियादी धांचे को लगभग दो दशक पीछे कर दिया ये तेज तूफान एक अजीब दावतियाकाल की स्थिती पैदा कर रहे हैं भले ही कुछ स्थानों पर अधिक बारिश हो रही हो अन्य स्थानों पर अधिक बार और अधिक गंभीर सूखे का सामना करना पड़ रहा है गर्म हवा अधिक नमी धारन कर सकती है और जैसे जैसे हवा गर्म होती जाती है मिट्टी से अधिक पानी पीने से उसे प्यास लगती है सदी के अंत तक दक्षिन पश्चिमी संयुक्त राज्य की मिट्टी में 10 प्रतिशत से 20 प्रतिशत कम नमी होगी और वहां सूखे का जोखिम कम से कम 20 प्रतिशत बढ़ जाएगा सूखे से कोलोराडो नदी को भी खत्रा होगा जो लगभग 40 मिलियन लोगों के लिए पीने के पानी की आपूर्ती करती है और सभी अमेरिकी फसलों के एक सात्वें से अधिक के लिए सिंचाई करती है एक गर्म जलवायू का मतलब है कि अधिक लगातार और विनाशकारी जंगल की आग होगी गर्म हवा पौधों और मिटी से नमी को अवशोशित करती है जिससे सब कुछ जलने की संभावना बढ़ जाती है दुनिया भर में बहुत भिन्नता है क्योंकी परिस्थितिया एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत अधिक बदलती है लेकिन कैलिफोर्निया क्या हो रहा है इसका एक नाट की उदाहरण है जंगल की आग अब होती है वहाँ वन नाइन सेवन जीरो के दशक की तुलना में पांच गुना अधिक है मुखेतह क्योंकी आग का मौसम लंबा होता जा रहा है और वहाँ के जंगलों में अब बहुत अधिक सूखी लकड़ी है जिसके जलने की संभावना है अमेरिकी सरकार के अनुसार इस वृद्धी का आधा हिस्सा जलवायू परिवर्तन के कारण है और मध्यशताब्धी तक अमेरिका जंगल की आग से आज की तुलना में दो गुने से अधिक विनाश का अनुभव कर सकता है यह किसी के लिए भी चिन ताजनक होना चाहिए जो अमेरिका के 2020 के विनाश कारी जंगल की आग के मौसम को याद करता है अतिरिक्त गर्मी का एक और प्रभाव यह है कि समुद्र का स्तर बढ़ जाएगा यह आनशिक रूप से इसलिए है क्योंकि धुरूविय बर्फ पिघल रही है और आनशिक रूप से क्योंकि समुद्री जल गर्म होने पर फैलता है धातु भी यही काम करती है यही वजह है कि आप अपनी उंगली पर फंसी अंगूठी को गर्म पानी के नीचे चला कर धीला कर सकते हैं हालांकि वैश्विक औसत समुद्र के स्तर में समगर वरिद्धिस बसे अधिक संभावना है 2100 तक कुछ फीट नहीं हो सकता है बहुत अधिक ध्वनी बढ़ती जवार कुछ स्थानों को दूसरों की तुलना में बहुत अधिक प्रभावित करेगी समुद्र तट शेत्र परेशानी में हैं आश्चरे की बात नहीं है लेकिन ऐसे शहर हैं जो विशेश रूप से ज्रज्रा भूमी पर स्थित हैं मियामी पहले से ही तूफानी नालों के माध्यम से समुद्री जल के बुलबुले को देख रहा है भले ही बारिश नहीं हो रही हो जिसे शुष्क मौसम में बाढ़ कहा जाता है और स्थिती बेहतर नहीं होगी IPCC के सामाने परिद्रिशे में 2100 तक मियामी के आसपास का समुद्र स्थर लगभग दो फीट बढ़ जाएगा और शहर के कुछ हिस्से बस रहे हैं ढूब रहे हैं अनिवारे रूप से जो उसके ऊपर एक और फुट पानी जोड सकते हैं समुद्र का बढ़ता जलस्तर दुनिया के सबसे गरीब लोगों के लिए और भी बुरा होगा बांगला देश एक गरीब देश जो गरीबी से बाहर निकलने के रास्ते पर अच्छी प्रक्ती कर रहा है एक प्रमुख उदाहरन है यह हमेशा खराब मौसम से गिरा रहा है बंगाल की खाड़ी पर इसकी सेकडो मील की तट्रे खा है देश का अधिकांश भाग निचले बाढ़ प्रवन नदी डेल टाउं में स्थित है और हर साल भारी बारिश होती है लेकिन बदलती जलवायू वहां जीवन को और भी कठिन बना रही है चक्रवातों, तूफानों की लहरों और नदी की बाढ़ के कारण अब बांगलादेश का 20 से 30 प्रतिशत हिस्सा पानी के भीतर होना, फसलों और घरों को मिटा देना और पूरे देश में लोगों को मारना आम बात है अंत में, अतिरिक्त गर्मी और कार्बन डाय ओकसाइड जो इसे पैदा कर रही है, पौधे और जानवर प्रभावित हो रहे हैं IPCC द्वारा उध्रित शोध के अनुसार, 2 डिग्री सेलसियस की वृद्धी से कशेरुकियों की भोगोलिक सीमा में 1 प्रतिशत, पौधों में 16 प्रतिशत और कीडों में 18 प्रतिशत की कमी आएगी हमारे द्वारा खाये जाने वाले भोजन के लिए यह एक मिश्रित तस्वीर है, हालांकि मुखे रूप से एक गंभीर तस्वीर है एक तरफ गेहू और कई अन्य पौधे तेजी से बढ़ते हैं, और उन्हें कम पानी की आवश्यक्ता होती है जब हवा में बड़ी मात्रा में कार्बन होता है दूसरी ओर, मकई विशेश रूप से गर्मी के प्रती समवेदनशील है और यह सन्यूक्त राजे अमेरिका में नंबर एक फसल है, जिसकी कीमत डॉलर 50 बिलियन प्रती वर्ष से अधिक है अकेले आयोवा में 13 मिलियन एकड से अधिक भूमी में मक्का लगाया जाता है विश्वस्तर पर इस बात की व्यापक संभावनाए हैं कि जलवायू परिवर्तन हमें प्रतेक एकड फसलों से मिलने वाले भोजन की मात्रा को कैसे प्रभावित कर सकता है कुछ उत्तरी क्षेत्रों में पैदावार बढ़ सकती है लेकिन ज्यादातर जगहों पर वे कुछ प्रतिशत अंक से कहीं भी 50 प्रतिशत तक गिर जाएंगी जलवायू परिवर्तन से सदी के मध्य तक दक्षिनी यूरोप में गेहू और मक्का का उत्पादन आधा हो सकता है उप सहारा अफ्रीका में किसान बढ़ते मौसम को 20 प्रतिशत तक कम होते देख सकते हैं और लाखों एकड भूमी काफी हद तक सूख जाती है गरीब समुदायों में जहां बहुत से लोग पहले से ही अपनी आय का आधा से अधिक भोजन पर खर्च करते हैं खाद्य कीमतों में 20 प्रतिशत या उससे अधिक की व्रिद्धी हो सकती है चीन में अत्यधिक सूखा जिसकी क्रिशी प्रणाली दुनिया की पांचवी आबादी के लिए गेहूं चावल और मक्का प्रदान करती है एक क्षेत्रिय या वैश्विक खाद्य संकट को ट्रिगर कर सकती है हम जिन जानवरों को खाते हैं और उनसे दूद प्राप्त करते हैं उनके लिए अतिरिक्त गर्मी अच्छी नहीं होगी यह उन्हें कम उत्पादक और युवा मरने के लिए अधिक प्रवन बना देगा जो बदले में माज, अंडे और डेरी को और अधिक महेंगा बना समुद्री भोजन पर भरोसा करने वाले समुदायों को भी परेशानी होगी क्योंकि नकेवल समुद्र गर्म हो रहे हैं, वे विभाजित भी हो रहे हैं, कुछ जगहों का विकास करना जहां पानी में अधिक ऑक्सीजन है और अन्य जहां कम ऑक्सीजन है नतीज तन, मचली और अन्य समुद्री जीवन अलग-अलग पानी में जा रहे हैं, या बस मर रहे हैं यदि तापमान 2 डिग्री से इलसियस बढ़ जाता है, तो प्रवाल भित्तिया पूरी तरह से गायब हो सकती हैं, जिससे एक अरब से अधिक लोगों के लिए समुद्री भोजन का एक प्रमुख स्रोत नश्थ हो सकता है जब बारिश नहीं होती है, तो यह बरसता है आप सोच सकते हैं, कि 1.5 और 2 डिग्री के बीच का अंतर इतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन जलवायू वैग्यानिकों ने दोनों परिद्रिशियों के सिमुलेशन चलाए हैं, और खबर अच्छी नहीं है कई मायनों में, दिग्री की व्रिद्धी केवल 33 प्रतिशत 1.5 से भी बदतर नहीं होगी, यह 100 प्रतिशत खराब हो सकता है दो बार जितना हो, लोगों को साफ पानी मिलने में होगी परेशानी उष्ण कटिबंद में मकई का उत्पादन दो गुना कम हो जाएगा जलवायू परिवर्तन के इन प्रभावों में से कोई भी प्रभाव काफी बुरा होगा, लेकिन किसी को भी सिर्फ गर्म दिनों या सिर्फ बाढ़ और कुछ नहीं होने वाला है ऐसा नहीं है कि जलवायू कैसे काम करती है जलवायू परिवर्तन के प्रभाव एक के बाद एक बढ़ते जा रहे हैं जैसे जैसे यह गर्म होगा, उदाहरन के लिए मच्छर नई जगहों पर रहना शुरू कर देंगे वे इसे आर्द्र पसंद करते हैं और वे उन क्षेतरों से चले जाते हैं जो अधिक आर्द्र हो जाते हैं इसलिए हम मलेरिया और अनकीटों के मामले देखेंगे जनित बीमारिया जहां वे पहले कभी नहीं दिखाई दी हीट स्ट्रोक एक और बड़ी समस्या होगी और यह सभी चीजों की नमी से जुड़ी है हवा में केवल एक निश्चित मात्रा में जल वाश्प हो सकता है और किसी बिंदू पर यह छट से टकराता है इतना संतिरिप्थ हो जाता है कि यह अधिक नमी को अवशोशित नहीं कर सकता है यह तथे इतना मायने क्यों रखता है क्योंकि मानव शरीर की ठंडा होने की क्षमता वाश्प के रूप में पसीने को अवशोशित करने की हवा की क्षमता पर निर्भर करती है यदि हवा आपके पसीने को अवशोशित नहीं कर सकती है तो यह आपको ठंडा नहीं कर सकती है चाहे आप कितना भी पसीना बहाएं आप घंटों के भीतर हीट स्ट्रोक से मर जाते हैं, हीट स्ट्रोक जाहिर है, कोई नई बात नहीं है, लेकिन जैसे जैसे वातावरन गर्म और अधिक आर्धर होता जाएगा, यह बहुत बड़ी समस्या बन जाएगी, उन क्षेत्रों में जो सबसे अधिक खत्रे में हैं, फा क्या होता है, जब यह प्रभाव जमा होने लगते हैं, आईए अलग अलग लोगों पर पढ़ने वाले प्रभाव को देखें, कल्पना कीजिए कि आप 2050 में नेबरास्का में मक्का, सोयाबीन और मवेशी उगाने वाले एक समरिद्ध युवा किसान हैं, जलवायू परिवर को कैसे प्रभावित कर सकता है, आप सन्युक्त राजे अमेरिका के बीच में हैं, तटों से बहुत दूर हैं, इसलिए समुद्र का बढ़ता स्तर आपको सीधे तोर पर नुकसान नहीं पहुँचाता है, लेकिन गर्मी करता है, 2010 के दशक में, जब आप एक बच्चे थे, आपने साल में 33 दिन देखे होंगे जब तापमान 90 तक पहुँच गया था, अब यह साल में 65 या 70 बार होता है, बारिश भी बहुत कम विश्वसनिय होती है, जब आप बच्चे थे, तो आप साल में लगभग 25 इंच की उमीद कर स अब यह 22 जितना छोटा या 29 जितना हो सकता है, हो सकता है कि आपने अपने व्यवसाय को गर्म दिनों और अपरत्याशित बारिश में समायोजित कर लिया हो, वर्शों पहले आपने नई फसल किसमों में निवेश किया था जो अतिरिक्त गर्मी को सहन कर सकती हैं, और आपको ऐसे कामकाज मिल गए हैं, जो आपको दिन के सबसे खराब हिस्से के दोरान अंदर रहने देते हैं, आपको इन फसलों और कामकाज पर अतिरिक्त पैसा खर्च करना पसंद नहीं था, लेकिन वे विकल्प से बेहतर हैं, एक दिन बिना किसी चेतावनी के एक शक्तिशाली त यह उस तरह का जलप्रले हैं, जिसे आपके मातापिता सौ साल की बार कहते थे, लेकिन अब आप अपने आपको भाग्यशाली मानेंगे यदि यह एक दशक में केवल एक बार हुआ हो, पानी आपकी मकई और सोयाबीन की फसलों के बड़े हिस्से को दो देता है, और आपका संग्रहित अनाज इतनी अच्छी तरह से भीग जाता है, कि वह सड़ जाता है, और आपको उसे फेंकना पड़ता है, सिध्धान्त रूप में आप नुकसान की भरपाई के लिए अपने मवेशियों को बेच सकते हैं, लेकिन आपका सारा चारा भी बह गया है, इसलिए आप उन्हें लंबे समय तक जीवित नहीं रख पाएंगे, अन्तितर पानी कम हो जाता है, और आप देख सकते हैं, कि आसपास की सड़कें, पुल और रेल लाइने अब अनुप्योगी हैं, इतना ही नहीं यह आपको उस अनाज को बाहर भेजने से रोकता है, जिसे आप संग्रक करने में कामयाब रहे हैं, यह ट्रकों के लिए अगले रोपन सीजन के लिए आवशेक बीज वितरित करना भी कठिन बना देता है, यह मानते हुए कि आपके खेत अभी भी प्रयोग करने योग्य है, यह सब एक आपदा में जोडता है, जो आपके खेती के कैरियर को समाप् सकता है और आपको उस जमीन को बेचने के लिए मजबूर कर सकता है जो आपके परिवार में पीडियों से चली आ रही है ऐसा लग सकता है कि मैं सबसे चरम उदाहरन चुन रहा हूँ लेकिन इस तरह की चीजे पहले से ही हो रही हैं खास कर गरीब किसानों के लिए और कुछ दशकों में वे और अधिक लोगों के साथ हो सकती हैं और यह जितना बुरा लगता है यदि आप एक वैश्विक परिप्रेक्षे लेते हैं तो आप देखेंगे कि दुनिया के सबसे गरीब वन अरब लोगों के लिए चीजे बहुत खराब होंगी वे लोग जो पहले से ही पाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं और जो केवल अधिक संघर्ष करेंगे जलवायू खराब हो जाती है अब कलपना कीजिए कि आप ग्रामीन भारत में रहती हैं जहां आप और आपके पती निर्वाह किसान हैं जिसका अर्थ है कि आप और आपके बच्चे लगभग सारा खाना खाते हैं विशेश रूप से अच्छे मौसम में कभी कभी आपके पास बेचने के लिए परियाप्त बचा होता है ताकि आप अपने बच्चों के लिए दवा खरीद सकें या उन्हें स्कूल भेज सकें दुर्भाग्य से गर्मी की लहरे इतनी आम हो गई हैं कि आपका गाव रहने लायक नहीं रह गया है वन्टू जीरो डिग्री से अधिक लगातार कई दिनों तक रहना कोई असामाने बात नहीं है और अब गर्मी और कीटों के बीच पहली बार अपने खेतों पर आकरमन करते हुए अपनी फसलों को जीवित रखना लगभग असंभव है हालांकि मानसून ने देश के अन्य हिस्सों में बाढ़ ला दी है आपके समुदाय में सामाने से बहुत कम बारिश हुई है जिससे पानी मिलना इतना मुश्किल हो गया है कि आप एक तपकने वाले पाइप से बच जाते हैं जो सप्ताह में केवल कुछ ही बार चलता है अपने परिवार का भरन पोशन करना और भी कठिन होता जा रहा है आपने अपने सबसे बड़े बेटे को सेकडो मील दूर एक बड़े शहर में काम करने के लिए भेजा है क्योंकि आप उसे खिलाने का खर्च नहीं उठा सकते थे आपके एक पड़ोसी ने आत्म हत्या कर ली जब वह अपने परिवार का समर्थन नहीं कर सकता था क्या आपको और आपके पती को उस खेत में रहने और जीवित रहने की कोशिश करनी चाहिए जिसे आप जानते हैं या जमीन को छोड़ कर अधिक शहरी शेत्र में चले जाते हैं जहां आप जीवन यापन कर सकते हैं यह एक दिल दहला देने वाला फैसला है लेकिन यह उस तरह की पसंद है जिसका दुनिया भर के लोग पहले से ही सामना कर रहे हैं जिसके दिल दहला देने वाले परिणाम हैं सीरिया में दर्ज अब तक के सबसे भीशन सूखे में जो 2007 से 2010 तक चला लगभग 1.5 मिलियन लोगों ने शहरों के लिए क्रिशी क्षेतरों को छोड़ दिया जिससे 2011 में शुरू हुए सशस्त्र संघर्ष के लिए मंच तैयार करने में मदद मिली उस सूखे की संभावना तीन गुना अधिक थी जलवायू परिवर्तन 2018 तक लगभग 13 मिलियन सीरियाई विस्थाप्पित हुए थे यह समस्या और भी विक्राल होने वाली है यूरोपिय संघ के लिए मौसम के जटके और शरण आवेदनों के बीच संबंदों को देखने वाले एक अधियन में पाया गया कि सदी के अंत तक मध्यम गर्मी के साथ शरण आवेदन 28 प्रतिशत बढ़कर लगभग 450000 प्रतिवर्ष हो सकते हैं इसी अधियन का अनुमान है कि 2080 तक कम फसल की पैदावार मेक्सिको में प्रतिशत से 10 प्रतिशत वैसकों के बीच संयुक्त राजे में सीमा पार करने की कोशिश करेगी आई ये इस सब को इस संदर्भ में रखें कि हर कोई जो C.O.V.I.D.19 महामारी का अनुभव कर रहा है उससे संबंधित हो सकता है यदि आप यह समझना चाहते हैं कि जलवायू परिवर्तन से किस प्रकार का नुकसान होगा तो C.O.V.I.D.19 को देखे और फिर कलपना करें कि दर्द को लंबे समय तक फैलाना है इस महामारी के कारण होने वाले जीवन और आर्थिक संकट के बराबर है जो नियमित रूप से होगा यदि हम दुनिया के कारण उत्सर्जन को समाप्त नहीं करते हैं मैं जीवन के नुकसान से शुरू करूंगा C.O.V.I.D.19 बनाम जलवायू परिवर्तन से कितने लोग मारे जाएंगे क्योंकि हम अलग-अलग समय पर होने वाली घटनाओं की तुलना करना चाहते हैं 2020 में महामारी और 2030 में जलवायू परिवर्तन और उस समय में वैश्विक आबादी बदल जाएगी हम मोतों की पूर्ण संख्या की तुलना नहीं कर सकते इसके बजाए हम मृत्युदर का उप्योग करेंगे यानि प्रती 100-00-00 लोगों पर होने वाली मोतों की संख्या 1918 के Spanish Flu और COVID-19 महामारी के डेटा का उप्योग करके और इसे एक सदी के दोरान उसत करके हम उस मात्रा का अनुमान लगा सकते हैं जिसके दोरा एक वैश्विक महामारी वैश्विक मृत्युदर को बढ़ाती है यह प्रती वर्ष प्रती 100-00-00 लोगों पर लगभग 14 मोते हैं यह जलवायु परिवर्तन की तुलना कैसे करता है सदी के मध्धे तक वैश्विक तापमाण में वृद्धी से वैश्विक मृत्युदर में इतनी ही वृद्धी होने का अनुमान है प्रती 100-00-00 में 14 मोतें सदी के अंत तक यदि उच्छर जन वृद्धी उच्च बनी रहती है तो प्रती 100 000 लोगों पर 75 अतिरिक्त मौतों के लिए जलवायू परिवर्तन जिम्मेदार हो सकता है दूसरे शब्दों में सदी के मध्य तक जलवायू परिवर्तन C.O.V.I.D.19 जितना ही घातक हो सकता है और 2100 तक यह 5 गुना घातक हो सकता है आर्थिक तस्वीर भी धू मिल है जलवायू परिवर्तन और C.O.V.I.D.19 से संभावित प्रभाव काफी भिन्न होते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस आर्थिक मोडल का उप्योग करते हैं लेकिन निशकर्ष अचूक है अगले एक या दो दशक में जलवायू परिवर्तन से होने वाली आर्थिक क्षती हर टेन साल में एक आकार की महामारी के रूप में खराब होने की संभावना है और 21.000 सदी के अंध तक यह बहुत बुरा होगा यदि दुनिया अपने वर्तमान उत्सरजन पर्थ पर बनी रहे दो यदि आप समाचारों में जलवायू परिवर्तन का अनुसरन कर रहे हैं तो इस अध्याय की कई भविश्यवानिया आपको परिचित लग सकती हैं लेकिन जैसे जैसे तापमान बढ़ेगा ये सभी समस्याएं अधिक बार अधिक गंभीर रूप से और अधिक लोगों को होंगी और अपेक शाकरित अचानक विनाशकारी जलवायू परिवर्तन का एक मौका है उदाहरन के लिए प्रित्वी के स्थाई रूप से जमी हुई जमीन जिसे परमाफ्रोस्ट कहा जाता है के बड़े हिस्से पिगलने के लिए परियाप्त गर्म हो जाते हैं और बड़ी मात्रा में ग्रीन हाउस कैसों को छोड़ देते हैं जिनमें ज्यादातर मीथेन होती है जो वहाँ फंस जाती है वैग्यानिक अनिश्चित्ताओं के बावजूद हम यह जानने के लिए परियाप्त समझते हैं कि जो आ रहा है वह बुरा होगा इसके बारे में हम दो चीजें कर सकते हैं अनुकूलन क्योंकि जलवायु परिवर्तन का दुनिया के सबसे गरीब लोगों पर सबसे बुरा प्रभाव पड़ेगा और दुनिया के सबसे गरीब लोग किसान है अनुकूलन एक प्रमुख़ फोकस है गेट्स फाउंडेशन में क्रिशी दल उदाहरन के लिए हम फसलों की नई किस्मों में बहुत अधिक शोध के लिए धन दे रहे हैं जो आने वाले दशकों में सुखे और बाड को सहन करती हैं जो अधिक बार और गंभीर होंगी मैं अनुकूलन के बारे में अधिक विस्तार से बताऊंगा और अध्याय नौ में कुछ ऐसे कदमों की रूप रेखा तयार करूगा जिनकी हमें आवशेक्ता होगी शमन इस पुस्तक का अधिकांश भाग अनुकूलन के बारे में नहीं है यह दूसरी बात है जो हमें करने की आवशेक्ता है वातावरण में ग्रीन हाउस कैसों को जोड़ना बंद करें आपदा से बचने की कोई उमीद रखने के लिए दुनिया के सबसे बड़े उतसर्जक सबसे अमीर देशों को टू जीरो फाइव जीरो तक शुद्धशूने उतसर्जन प्राप्त करना होगा मध्यम आएवाले देशों को जल्द ही वहाँ पहुंचने की जरूरत है और बाकी दुनिया को अंततह सूट का पालन करने की आवशेक्ता होगी मैंने लोगों को इस विचार पर आपत्ती करते सुना है कि अमीर देशों को पहले जाना चाहिए हमें इसका खामियाजा क्यों उठाना चाहिए यह केवल इसलिए नहीं है क्योंकि हमने अधिकांश समस्याये पैदा की हैं हाला कि यह सठ है यह इसलिए भी है क्योंकि यह एक बहुत बड़ा आर्थिक अवसर है जो देश महान शूने कार्बन कमपनियों और उद्योगों का निर्मान करते हैं वे आने वाले दशकों में वैश्विक अर्थवेवस्था का नेत्रित्व करेंगे समरिद्ध देश अभीनव जलवायो समाधान विक्सित करने के लिए सबसे उप्यूक्त हैं वे सरकारी फंडिंग, अनुसंधान विश्व विद्यालियों, राष्ट्रिय प्रयोग शालाओं और स्टार्ट अप कमपनियों के साथ हैं जो दुनिया भर से प्रतिभाओं को आ फायती हो सकते हैं, उन्हें उभरती अर्थ वेवस्थाओं में कई इच्छुक ग्राहक मिलेंगे, मैं कई अलग अलग रास्ते देखता हूँ जो हमें शूनिय तक पहुंचा सकते हैं, उनके बारे में विस्तार से जानने से पहले, हमें इस बात का जायजा लेना होगा की य मैं इस पुस्तक में उस अभ्यास का पालन करूंगा, क्योंकि आप अधिकांश समाचार रिपोर्टों में यही देखेंगे फारिन हाइट में तापमान परिवर्टन का अनुमान लगाने के लिए जो कि अधिकांश उद्देशियों के लिए परियाप्त सटीक है, आप केवल सेलसियस संख्या को दो गुना कर सकते हैं, और याद रख सकते हैं, कि आपका अनुमान थोड़ा अधिक है चुनकि अधिकांश अमेरिकी फारिन हाइट में अधिक स्वाभाविक रूप से सोचते हैं, इसलिए जब मैं देनिक तापमान का जिक्र कर रहा हूँ तो मैं उस पैमाने का उप्योग करूँगा टू यहाँ गणित है हाल के मोडल बताते हैं, कि 2030 में जलवायू परिवर्तन की लागत प्रती वर्ष अमेरिका के सकल घरेलू उतपाद के 0.85 प्रतिशत और 1.5 प्रतिशत के बीट होने की संभावना है इस बीच, इस वर्ष संयुक्त राजे अमेरिका में C.O.V.I.D.19 की लागत का वर्तमान अनुमान सकल घरेलू उतपाद के 7 प्रतिशत से 10 प्रतिशत के बीट है अगर हम मान लें कि हर 10 साल में एक बार ऐसा ही व्यवधान होता है, तो यह औसत वार्षिक है सकल घरेलू उतपाद का 0.7 प्रतिशत से 1 प्रतिशत तक की लागत, जलवायू परिवर्तन से अनुमानित क्षती के लगभग बराबर अध्याय दो यह कठिन होगा पी पट्टा इस अध्याय का शीर्षक आपको निराशन होने दें मुझे आशा है कि यह स्पष्ट है अब तक मुझे विश्वास है कि हम शूने तक पहुंच सकते हैं और आने वाले अध्यायों में मैं आपको यह बताने की कोशिश करूँगा कि मैं ऐसा क्यों महसूस करता हूँ और वहां पहुंचने में क्या लगेगा लेकिन हम जलवायू परिवर्तन जैसी समस्या का समाधान इस बात का इमानदार लेखा जोखा किये बिना नहीं कर सकते कि हमें कितना करना है और किन बाधाओं को दूर करना है तो इस विचार को ध्यान में रखते हुए कि हम समाधान प्राप्त करेंगे जिसमें जीवाश्म इंधन से संक्रमन को तेज करने के तरीके भी शामिल है आईए उन सबसे बड़ी बाधाओं को देखें जिनका हम सामना कर रहे हैं जीवाश्म इंधन पानी की तरह होते हैं मैं दिवंगत लेखक डेविड फोस्टर वालेस का बहुत बड़ा प्रशन सक हूँ मैं धीरे धीरे उनके द्वारा लिखी गई हर चीज के माध्यम से अपना रास्ता बनाते हुए उनके विशाल उपन्यास अनंत जेस्ट की तैयारी कर रहा हूँ जब वालेस ने 2005 में केनियोन कॉलेज में एक प्रसिद्ध शुरुआत भाशन दिया तो उन्होंने इस कहानी के साथ शुरुआत की ये दो युवा मचलिया साथ में तैर रही हैं और वे दूसरी तरफ तैरती हुई एक बड़ी मचली से मिलती हैं जो उन पर सिर हिलाती है और कहती है सुबह लड़कों पानी कैसा है और दो युवा मचलिया थोड़ी देर तैरती हैं और फिर अन्तितः उनमें से एक दूसरे की ओर देखती है और जाती है पानी क्या है वालेस ने समझाया मचली की कहानी का तातकालिक बिंदू यह है कि सबसे सपष्ट, सर्वव्यापी, महत्वपूर्ण वास्तविक ताय अक्सर वही होती हैं जिनहें देखना और बात करना सबसे कठिन होता है जीवाश्म इंधन ऐसे ही होते हैं वे इतने व्यापक हैं कि उन सभी तरीकों को समझना मुश्किल हो सकता है जिनसे वे और ग्रीन हाउस गैसों के अनिसरोद हमारे जीवन को चूते हैं मुझे रोज मर्रा की वस्तों से शुरुआत करने और वहाँ से जाने में मदद मिलती है क्या आपने आज सुबह अपने दाथ ब्रश किये टूथ ब्रश में सम्भवत प्लास्टिक होता है जो पेट्रोलियम एक जीवाश्म इंधन से बना होता है यदि आप नाश्ता करते हैं तो आपके टोस्ट और अनाज में अनाज उर्वरक के साथ उगाए गए थे जो इसे बनाते समय ग्रीन हाउस गैसों को छोड़ता है उन्हें एक ट्रेक्टर द्वारा काटा गया था जो स्टील से बना था जो की एक प्रक्रिया में जीवाश्म इंधन के साथ बनाया जाता है जो कार्बन छोड़ता है और गैसोलीन पर चलता है यदि आपके पास दो भर के भोजन के लिए एक बरगर था जैसा कि मैं कभी कभी करता हूँ तो गोमांस बढ़ाने से ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन होता है गायों का डकार और गोज मीथेन और इसी तरह से गेहूं की खेती और कटाई होती है जो गोखरू में चली जाती है यदि आपने कपडे पहने हैं तो आपके कपडों में कपास हो सकता है निशेचित और कटाई भी या पॉलियेस्टर एथिलीन से बना है जो पेट्रोलियम से प्राप्त होता है यदि आपने टॉयलेट पेपर का उप्योग किया है तो अधिक पेड काटे जाते हैं और कार्बन उत्सरजित होता है यदि आज आप जिस वाहन को कामपर या स्कूल ले गए थे वह बिजली से चलता था तो बढ़िया हाला कि वह बिजली शायद जीवाश्म इंधन का उप्योग करके उत्पन की गई थी यदि आप एक ट्रेन लेते हैं तो वह स्टील की पट्रियों के साथ जाती है और सीमेंट का उप्योग करके बनाई गई सुरंगों के माध्यम से जो एक प्रक्रिया में जीवाश्म इंधन के साथ उत्पादित होती है जो कार्बन को उपउत्पाद के रूप में छोड़ती है आपने जो कार्या बस ली है वह स्टील और प्लास्टिक की है वही उस बाइक के लिए जाता है जिस पर आपने पिछले सप्ताहांत में सवारी की थी आप जिन सड़कों पर चलते हैं उनमें सीमेंट के साथ साथ डामर भी होता है जो पेट्रोलियम से प्राप्त होता है यदि आप एक अपार्टमेंट बिल्डिंग में रहते हैं, तो आप शायद सीमेंट से गिरे हैं यदि आप लकडी से बने घर में रहते हैं, तो लकडी को स्टील और प्लास्टिक से बनी गैस से चलने वाली मशीनों ध्वारा काटा और काटा जाता था यदि आपके घर या कार्याले में हीटिंग या एयर कंडीशनिंग है, तो न केवल यह उचित मात्रा में उर्जा का उप्योग कर रहा है, बलकि एयर कंडीशनर में शीतलक एक शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस हो सकता है यदि आप धातू या प्लास्टिक से बनी कुर्सी पर बैठे हैं, तो यह अधिक उत्सर्जन है इसके अलावा, वस्तु थीन सभी वस्तों, टूथब्रश से निर्मान सामगरी तक, कहीं और से ट्रकों, हवाई जहाज, ट्रेनों और जहाजों पर ले जाया गया था, जो सभी स्वयन जीवाश्म इंधन द्वारा संचालित थे और जीवाश्म इंधन का उप्योग करके ब उप्योग करती है, जब आप उस तरह के वॉल्यूम पर किसी उत्पाद का उप्योग कर रहे हों, तो आप केवल रात भर रूप नहीं सकते, इसके अलावा, जीवाश्म इंधन हर जगह मौझूद होने का एक बहुत अच्छा कारण है, वे इतने सस्ते हैं, जैसा की, शीतल पेय की तुलना में तेल सस्ता है, पहली बार जब मैंने इसे सुना तो मुझे शायद ही इस पर विश्वास हुआ हो, लेकिन यह सठ है, यहाँ गनित है, एक बैरल तेल में 42 गैलन होते हैं, 2020 की दूसरी छमाही में औसत कीमत लगभग 42 डॉलर प्रती बैरल थी, जो की कीमत 2.85 डॉलर प्रती गैलन है, आपके दुआरा तेल की कीमतों में उतार चड़ाव का हिसाब देने के बाद भी, निशकर्ष एक ही है, हर दिन, दुनिया भर के लोग एक उतपाद के 4 बिलियन गैलन से अधिक पर निर्भर होते हैं, जिसकी कीमत डाइट कोक से कम होती है, यह कोई सन्योग नहीं है, कि जीवाश्म इंधन इतने सस्ते हैं, वे प्रचुर मात्रा में और स्थानान तरित करने में आसान हैं, हमने बड़े वैश्विक उद्योग बनाए हैं, जो उनके लिए ड्रिलिंग, उन्हें संसाधित करने और स्थानान तरित करने और नवाचा से वे जलवायू परिवर्तन, प्रदूशन और पर्यावरनिय गिरावट में योगदान करते हैं, जब उन्हें निकाला और जलाया जाता है, हम अध्याय टेन में इस समस्या का अधिक विस्तार से पता लगाएंगे, इस समस्या के दाइरे के बारे में सोचकर ही चक्कर आ सकते हैं, लेकिन इसके लिए लत्वागरस्त होने की जरूरत नहीं है, हमारे पास पहले से मौझूद स्वच्च और नविक्रनिय स्रोतों को लागू करके शूने कार्बन और जा में सफलता हासिल करते हुए, हम यह पता लगा सकते हैं, कि अपने शुद्ध उत्सर्जन को शून करने की जरूरत है, क्योंकि यह सिर्फ अमीर दुनिया नहीं है, लगभग हर जगह, लोग लंबा और स्वस्थ जीवन जी रहे हैं, जीवन स्तर उपर जा रहे हैं, कारों, सडकों, इमार्तों, रेफ्रिजरेटर, कंप्यूटर और एयर कंडीशनर और उन सभी को बिजली द उप्योग की जाने वाली उर्जा की मात्रा बढ़ जाएगी, और इसी तरह प्रती व्यक्ती उत्सरजित ग्रीन हाउस कैसों की मात्रा भी बढ़ेगी, यहां तक की बुनियादी धांचे के निर्मान के लिए हमें यह सारी उर्जाप्वन तर्बाइन, सौर पैनल, पर्मान उसंयंत्र, बिजली भंडारन सुविधाई, आधी बनाने की आवश्यक्ता होगी, इसमें स्वयव अधिक ग्रीन हाउस कैसों को छोड़ना शामिल होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, कि प्रतेक व्यक्ती अधिक उर्जा का उप्योग कर रहा होगा, और भी लोग होंगे, सदी के विकास की गती मनमोजी है, 2060 तक दुनिया का निर्मान स्टोक एक उपाय जो इमारतों की संख्या और उनके आकार को प्रभावित करता है, दो गुना हो जाएगा, यह 40 वर्षों के लिए हर महीने एक और नियू योर्क शहर लगाने जैसा है, और यह मुखे रूप से चीन, भारत और नाइजीरिया जैसे विकास शील देशों में विकास के कारण है, जहां उत्सर्जन हैं, सन्यूक्त राजे अमेरिका और यूरोप जैसी उननत अर्थवेवस्थाओं से उत्सर्जन बहुत कम या कम रहा है, लेकिन कई विकास शील देश तेजी से बढ़ रहे हैं, यह आशिक रूप से इसलिए है, क्योंकि अमीर देशों ने उत्सर्जन भारी विनिर्मान को गरीबों को आउट्सोर्स किया है, सन्यूक्त राश्टर जन संख्या प्रभाग, रोडियम समूह, यह हर उस व्यक्ति के लिए अच्छी खबर है, जिसका जीवन बेहतर होता है, लेकिन यह उस जलवायू के लिए बुरी खबर है, जिसमें हम सभी रहते हैं, गौर करें कि दुनिया के लगभग 40 प्रतिशत उत्सर्जन का उत्पादन सबसे अमीर 16 प्रतिशत आबादी द्वारा किया जाता है, और वह उन उत्पादों से होने वाले उत्सर्जन की गिंत रहते हैं, 2050 तक वैश्विक उर्जा मांग 50 प्रतिशत बढ़ जाएगी और अगर कुछ और नहीं बदलता है, तो कार्बन उत्सर्जन लगभग उतना ही बढ़ जाएगा, भले ही आज अमीर दुनिया जादुई रूप से शून हो जाए, बाकी दुनिया अभी भी अधिक स अधिक उत्सर्जन कर रही होगी, जो लोग आर्थिक सीड़ी से नीचे हैं, उन्हें उपर चड़ने से रोकने की कोशिश करना अनैतिक और अव्यावहारिक होगा, हम गरीब लोगों के गरीब रहने की उमीद नहीं कर सकते क्योंकि अमीर देशों ने बहुत अधिक ग्रीन को बदतर किये बिना सीड़ी पर चड़ना संभव बनाने की आवशेकता है, हमें शून पर जाना है, हम आज की तुलना में और भी अधिक उर्जा का उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन बिना किसी कार्बन को वायू मंदल में जोड़े जितनी जल्दी हो सके, दुनिया अगले 40 वर्षों तक हर महीने एक और नियू योर्क शहर के बराबर का निर्मान करेगी, दुर्भाग्य से इतिहास हमारे साथ नहीं है, केवल पिछले संक्रमनों में कितना समय लगा है, यह देखते हुए जितनी जल्दी हो सके, एक लंबा समय दूर है, हमारे पास है, इस तरह के क काम पहले किये, एक उर्जा स्रोत पर निर्भर रहने से दूसरे उर्जा स्रोत पर जाने, और इसमें हमेशा दशकोंदर अद्शक लगे हैं, इस विशे पर मैंने जो सबसे अच्छी किताबे पढ़ी हैं, वे हैं, वेकलेव स्मिल की एनरजी ट्रांजिशन इंड एनरजी म उधार ले रहा हूँ, कई किसानों को अभी भी प्राचीन तकनीकों का उप्योग करना पड़ता है, जो की गरीबी में फंसने का एक कारण है, वे आधुनिक उपकरनों और द्रिश्टिकोंगों के लायक हैं, लेकिन अभी उन उपकरनों का उप्योग करने का मतलब अधिक प्रीन हाउस कैसों का उत्पादन करना है, अधिकांश मानव इतिहास के लिए, उर्जा के हमारे मुख्य स्रोथ हमारी अपनी मान सपेशियां, जानवर थे जो हल चलाने जैसे काम कर सकते थे, और पौधे जिन्हें हमने जला दिया था, 1890 के दशक के अंत तक जीवाश्म इंधन दुनिया की उर्जा खपत का आधा भी प्रतिनिधित्व नहीं करते थे, चीन में उन्होंने 1960 के दशक तक पदभार नहीं संभाला, एशिया और उपसहारा अफ्रीका के कुछ हिस्से हैं, जहां यह संक्रमन अभी भी नहीं हुआ है और विचार करें कि तेल को हमारी उर्जा आपूर्थी का एक बड़ा हिस्सा बनने में कितना समय लगा, हमने इसका व्यावसाइक उत्पादन 1860 के दशक में शुरू किया था, अर्धश्तक बाद में, इसने दुनिया की उर्जा आपूर्थी का सिर्फ 10 प्रतिशत प्रतिनिधित्व किया, इसे 25 प्रतिशत तक पहुंचने में 30 साल और लगे, उर्जा के नैस रोतों को अपनाने में वास्तव में लंबा समय लगता है ध्यान दे कि कैसे 60 वर्षों में कोईला दुनिया की उर्जा आपूर्थी के 5 प्रतिशत से लगभग 50 प्रतिशत तक चला गया लेकिन इतने ही समय में प्राकृतिक गैस केवल 20 प्रतिशत तक ही पहुंच पाई वी असी एल ने वी एसे माई एल उर्जा संक्रमन प्राकृतिक गैस ने एक समान प्रक्षेप वक्र का अनुसरन किया 1900 में यह दुनिया की उर्जा का 1 प्रतिशत हिस्सा था इसे 20 प्रतिशत तक पहुंचने में 70 साल लगे 27 वर्षों में 0 से 10 प्रतिशत तक जा रहा है परमान विखंदन तेजी से चला गया यह चार्ट दिखाता है कि 60 वर्षों के दोरान विभिन उर्जासरोतों में कितनी व्रिद्धी हुई है जब से उन्हें पेश किया गया था 1840 और 1900 के बीच कोईला दुनिया की उर्जा आपूर्ती के 5 प्रतिशत से लगभग 50 प्रतिशत तक चला गया लेकिन 1930 से 1990 तक 60 वर्षों में प्राक्रितिक गैस केवल 20 प्रतिशत तक ही पहुँच पाई संक्षेप में उर्जा संक्रमन में लंबा समय लगता है इंधन स्रूत एक मात्र मुद्दा नहीं है नए प्रकार के वाहनों को अपनाने में भी हमें काफी समय लगता है आंतरिक दिहन इंजन 1880 के दशक में पेश किया गया था आधे शहरी परिवारों के पास कितने समय पहले कार थी सन्यूक्त राजे अमेरिका में 30 से 40 वर्ष और यूरोप में 70 से 80 वर्ष इतना ही नहीं अब हमें जिस उर्जा परिवर्तन की आवशेक्ता है वह किसी ऐसी चीज से प्रेरित है जिसका पहले कभी कोई महत्व नहीं रहा अतीत में हम से चले गए हैं एक स्रोट से दूसरे स्रोट तक क्यों की नया सस्ता और अधिक शक्तिशाली था जब हमने इतनी लकडी जलाना बंद कर दिया और अधिक कोईले का उपयोग करना शुरू कर दिया उदाहरन के लिए ऐसा इसलिए था क्योंकि हमें एक पाउंड लकडी की तुलना में एक पाउंड कोईले से बहुत अधिक गर्मी और प्रकाश मिल सकता था या सन्युक्त राजे अमेरिका में एक और हालिया उदाहरण लें, हम बिजली पैदा करने के लिए अधिक प्राकृतिक गैस और कम कोईले का उप्योग कर रहे हैं क्यों? क्यों की नई ड्रिलिंग तकनीकों ने इसे काफी सस्ता बना दिया है यह अर्थशास्त्र का मामला था, परियावरण का नहीं वास्तव में प्राकृतिक गैस कोईले से बेहतर है या खराब यह कार्बन डाय ओक्साइड समकक्षों की गणना के तरीके पर निर्भर करता है कुछ वैग्यानिकों ने तर्क दिया है कि कोईले की तुलना में जलवायू परिवर्तन के लिए गैस वास्तव में बदतर हो सकती है यह इस बात पर निर्भर करता है कि संसाधित होने के दौरान कितना रिसाव होता है समय के साथ हम स्वाभाविक रूप से अधिक नविक्रणी उर्जा का उप्योग करना शुरू कर देंगे लेकिन अपने स्वयम के उपकरनों के लिए छोड़ दिया यह व्रिद्धी लगभग तेजी से नहीं होगी और जैसा कि हम अध्याय फोर में देखेंगे नवाचार के बिना यह हम सभी को प्राप्त करने के लिए परियाप्त नहीं होगा शुर्णी का रास्ता हमें एक अस्वाभाविक रूप से तेज संक्रमन को मजबूर करना होगा यह जटिलता का एक स्तरपेश करता है सारवजनिक नीती और प्रोध्योगिकी में जिसे हमें पहले कभी नहीं निप्टना पड़ा वैसे भी उर्जा संक्रमन में इतना समय क्यों लगता है चुंकि कोईला संयंत्र कंप्यूटर चिप्स की तरह नहीं है आपने शायद मूर के नियम के बारे में सुना होगा 1965 में गोर्दन मूर द्वारा की गई भविशेवानी की माइक्रो प्रोसेसरों की शक्ती हर दो साल में दो गुनी हो जाएगी गोर्दन निश्चित रूप से सही निकला और मूर का नियम एक मुखे कारण है कि कंप्यूटिंग और सौफ्टवेर उद्योगों ने जिस तरह से किया वह बंद हो गया जैसे जैसे प्रोसेसर अधिक शक्तिशाली होते गए हम बेहतर सौफ्टवेर लिख सकते थे जिसने कंप्यूटरों की मांग को बढ़ा दिया जिससे हार्दवेर कंपनियों को अपनी मशीनों में सुधार करने के लिए प्रोसाहन मिला जिसके लिए हम बेहतर सौफ्टवेर लिखते रहे और सकारात्मत फीडबैक लूप में आगे बढ़ते रहे मूर का नियम काम करता है क्योंकि कंपनियां ट्रांजिस्टर बनाने के नए तरीके खोजती रहती हैं छोटे स्विच जो कंप्यूटर को शक्ती देते हैं छोटे और छोटे यह उन्हें प्रतेक चिप पर अधिक ट्रांजिस्टर पैक करने की अनुमती देता है आज बनाई गई एक कम्प्यूटर चिप में 1970 में बनाई गए ट्रांजिस्टर की तुलना में लगभग 10 लाख गुना अधिक ट्रांजिस्टर हैं जो इसे एक लाख गुना अधिक शक्तिशाली बनाते हैं आपने कभी कभी मूर के नियम को यह सोचने के कारण के रूप में सुना होगा कि हम उर्जा पर उसी तरह की घातिय प्रगती कर सकते हैं अगर कम्प्यूटर चिप्स इतनी जल्दी सुधार सकते हैं तो कार और सौर पैनल नहीं कर सकते दूरभाग्यवश नहीं कम्प्यूटर चिप्स एक बाहरी हैं वे बेहतर हो जाते हैं क्योंकि हम यह पता लगाते हैं कि प्रतेक पर अधिक ट्रांजिस्टर कैसे रटना है लेकिन कारों को 10 लाख गुना कम गैस का उप्योग करने के लिए कोई समान सफलता नहीं है गौर की जी एक की वन नाइन जीरो एक में हेनरी फोर्ड की उतपादन लाइन को बंद करने वाला पहला मॉडल टी गैलन से ट्व इन टीवन मील से बेहतर नहीं था जैसा कि मैंने इसे लिखा है बाजार पर शीर संकर गैलन तक 58 मील की दूरी पर है एक सदी से भी अधिक समय में इंधन अर्थवेवस्था में तीन के एक कारक से भी कम सुधार हुआ है नहीं सोलर पैनल एक लाख गुना बेहतर हुए है जब वन नाइन सेवन जीरो के दशक में क्रिस्टलिय सिलिकॉन सोर कोशिकाओं को पेश किया गया तो उन्होंने लगभग 15 प्रतिशत सूरे के प्रकाश को बिजली में परिवर्तित कर दिया आज वे लगभग 25 प्रतिशत परिवर्तित होते हैं यह अच्छी प्रक्ति है लेकिन यह मूर के नियम के अनुरूप नहीं है प्रोध्योगी की केवल एक कारण है कि उर्जा उद्योग कम्प्यूटर उद्योग की तरह तेजी से नहीं बदल सकता है आकार भी है उर्जा उद्योग बस बहुत बड़ा है लगभग $5 trillion प्रतिवर्ष जो ग्रह पर सबसे बड़े व्यवसायों में से एक है कुछ भी बड़ा और जटिल परिवर्थन का विरोध करेगा और होशपूर्वक किया नहीं हमने उर्जा उद्योग में बहुत अधिक जड़ता का निर्मान किया है संदर्भ के लिए इस बारे में सोचें कि software व्यवसाय कैसे संचालित होता है कोई नियामक एजेंसी नहीं है जिसे आपके उत्पादों को मनजूरी देनी है यहां तक कि अगर आप अपूर्ण software का एक टुकड़ा जारी करते हैं तब भी आपके ग्राहक उत्साहित हो सकते हैं और आपको इसे बेहतर बनाने के बारे में प्रतिक्रिया दे सकते हैं जब तक कि आप जो शुद्ध लाब प्रदान कर रहे हैं वह काफी अधिक है और वस्तुत आपकी सभी लागतें सामने हैं आपके द्वारा किसी उत्पाद को विक्सित करने के बाद इसे और अधिक बनाने की सीमान्त लागत शून्य के करीब है इसकी तुलना दवा और वैक्सीन उद्योग से करें एक नई दवा को बाजार में लाना एक नया सोफ्ट वेर जारी करने की तुलना में बहुत कठिन है जैसा की होना चाहिए यह देखते हुए कि एक दवा जो लोगों को बीमार करती है उस एप की तुलना में बहुत खराब है जिसमें कुछ खामिया है बुनियादी शोध, दवा विकास, दवा के परीक्षन के लिए नियाम किये मंजूरी और हर दूसरे जरूरी कदम के बीच नई दवा को मरीजों तक पहुँचने में सालों लग जाते हैं लेकिन एक बार जब आपके पास एक गोली है जो काम करती है तो इसे और अधिक बनाना बहुत सस्ता है अब दोनों की तुलना उर्जा उद्योग से करें सबसे पहले आपके पास बड़ी पूंजी गतलागत है जो कभी दूर नहीं होती है यदि आप एक कोईला संगयंत्र के निर्मान में वन बिलियन खर्च करते हैं तो आपके द्वारा बनाया जाने वाला अगला संगयंत्र कोई सस्ता नहीं होगा और आपके निवेशक उस पैसे को इस उमीद के साथ लगाएं कि संगयंत्र 30 साल या उससे अधिक समय तक चलेगा यदि कोई टेन साल बाद बेहतर तकनीक के साथ हाता है तो आप अपने पुराने संगयंत्र को बंद नहीं करने जा रहे हैं और एक नया निर्मान करने जा रहे हैं कम से कम एक बहुत अच्छे कारण के बिना नहीं जैसे की एक बड़ा वित्तिय भुगतान या सरकारी नियम जो आपको मजबूर करते हैं समाज भी उर्जा व्यवसाय में बहुत कम जोखिम को सहन करता है, समझ में आता है। हम विश्वसनिय बिजली की मांग करते हैं, हर बार जब कोई ग्राहक स्विच्ट फिलिप करता है, तो रोशनी बेहतर होती है। हम आपदाओं के बारे में भी चिंतित हैं। वास्तव में, सुरक्षा चिंताओं ने संयुक्त राजे में परमान उसंयंतरों के नए निर्मान को लगभग समाप्त कर दिया है। थ्री माइल आइलेंड और चेर्नोबिल में हुई दुर घटनाओं के बाद से, अमेरिका ने केवल दो परमान उसंयंतरों की जमीन तोड़ भले ही एक ही वर्ष में कोईले के प्रदूशन से मरने वालों की संख्या सभी परमान उदुर घटनाओं में मरने वालों की तुलना में अधिक है। विश्वसनिय, सुरक्षित और कोई भी चीज जो हमें पसंद नहीं है, जीवाश्म इंधन पर निर्भर। लेकिन यह आसान नहीं होगा, क्योंकि हमारे कानून और कानून इतने पुराने हैं। वाक्यांग्ष, सरकार की नीती, लोगों के बालों में आग नहीं लगाती है। लेकिन नीतिया, कर नियमों से लेकर पर्यावरन संबंधी नियमों तक, का लोगों और कम्पनियों के व्यवहार पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। जब तक हमें यह अधिकार नहीं मिल जाता, तब तक हम शून पर नहीं पहुचेंगे, और हम ऐसा करने से बहुत दूर हैं। मैं यहां संयुक्त राजे अमेरिका के बारे में बात कर रहा हूं, लेकिन यह कई अन्य देशों पर भी लागू होता है। एक समस्या यह है, कि आज कई पर्यावरण कानून और विनियम जलवायू परिवर्तन को ध्यान में रखकर नहीं बनाये गए हैं। उन्हें अन्य समस्याओं को हल करने के लिए अपनाया गया था और अब हम उत्सर्जन को कम करने के लिए उनका उप्योग करने का प्रयास कर रहे हैं। अमेरिका का सबसे प्रसिध कानून स्वच वायू अधिनियम, मुश्किल से ही ग्रीन हाउस कैसों का उलेक करता है। यह शायद ही आश्चरे की बात है क्योंकि इसे मूल रूप से वन नाइन से वन जीरो में स्थानिय वायू प्रदूशन से स्वास्थे जोखिमों को कम करने के लिए पारित किया गया था नकी बढ़ते तापमान से निपटने के लिए यह इंधन अर्थ वेवस्था मानकों पर विचार करें जिन्हें CIFI, कॉर्पोरेट औसत इंधन अर्थ वेवस्था के रूप में जाना जाता है उन्हें वन नाइन से वन जीरो के दशक में तेल की कीमतों के कारण अपनाया गया था आस्मान चू रहे थे और अमेरिकी अधिक इंधन कुशल कारें चाहते थे इंधन दक्षता बहुत अच्छी है लेकिन अब हमें सडक पर और अधिक इलेक्टरिक वाहन लगाने की जरूरत है और CFA मानकों ने इसमें बहुत मदद नहीं की है क्योंकि उन्हें डिजाइन नहीं किया गया था पुरानी नीतियां ही एक मात्र समस्या नहीं है जलवायू और उर्जा के प्रती हमारा द्रिष्टिकोंग चुनावी चक्र के साथ बदलता रहता है हर चार से आठ साल में एक नया प्रशासन अपनी उर्जा प्रात्मिकताओं के साथ वाशिक्तन आता है प्रात्मिकताओं को बदलने में स्वाभाविक रूप से कुछ भी गलत नहीं है यह हर नय प्रशासन के साथ पूरी सरकार में होता है लेकिन यह उन शोधकरताओं पर भारी पड़ता है जो अनुदान राशी के लिए सरकार पर निर्भर हैं और उद्यमी जो कर प्रोट साहन पर भरोसा करते हैं वास्तविक प्रगती करना कठिन है यदि आपको हर कुछ वर्शों में एक परियोजना पर काम रोकना है और किसी और चीज पर खरोंच से शुरू करना है चुनाव चक्र भी निजी बाजार में अनिश्चित्ता पैदा करता है सरकार स्वच्च उर्जा की सफलताओं पर काम करने के लिए और अधिक कंपनियों को प्राप्त करने के लिए डिजाइन किये गए विभिन टैक्स ब्रेक प्रदान करती है लेकिन वे सीमित उप्योग के हैं क्योंकि उर्जा नवाचार इतना कठिन है और इसे फलने फूलने में दशकों लग सकते हैं आप वर्षों तक एक विचार पर काम कर सकते हैं केवल एक नया प्रशासन देखने के लिए और उस प्रोथसाहन को खत्म करने के लिए जिस पर आप भरोसा कर रहे हैं लब बोलू आब यह है कि हमारी वर्थमान उर्जा नीतियों का भविशे के उत्सर्जन पर केवल एक नगरने प्रभाव पड़ेगा आप पुस्तकों पर अब सभी संगिये और राजे नीतियों के परिणाम स्वरूप वर्ष 2030 तक उत्सर्जन में किस हद तक कमी आएगी इसे जोड़कर आप उनके प्रभाव को माप सकते हैं सभी ने बताया यह लगभग 300 मिलियन तन यह 2030 में अनुमानित अमेरिकी उत्सर्जन का लगभग 5 प्रतिशत है यह उपहास करने के लिए कुछ भी नहीं है लेकिन यह हमें शून्य के करीब लाने के लिए परियाप्त नहीं है इसका मतलब यह नहीं है कि हम ऐसी नीतियों के साथ नहीं आ सकते हैं जो उत्सर्जन पर बड़ा फर्क डालती हैं CFAE मानकों और स्वच वायू अधिनियम ने वही किया जो उन्हें करने के लिए डिजाइन किया गया था कारे अधिक कुशल हो गई और हवा साफ हो गई और अब कुछ प्रभावी उत्सर्जन संबंधी नीतिया मौजूद हैं हालांकि वे एक दूसरे से डिस्कनेक्थ हो गई हैं और जलवायू समस्या के लिए वास्तविक अंतर बनाने के लिए परियाप्त नहीं हैं मुझे विश्वास है कि हम ऐसा कर सकते हैं लेकिन यह कठिन होगा एक बात के लिए किसी मौजूदा कानून के साथ छेड़ छाड़ करना किसी नई कानून को पेश करने की तुलना में बहुत आसान है एक नई नीती विक्सित करने, सारवजनिक इन्पूट प्राप्त करने इसके माध्यम से जाने में लंबा समय लगता है यदि कोई कानूनी चुनौती है तो अदालत प्रणाली और अंत में इसे लागू करें इस बात का जिक्र न किया जाए की, जैसा आप सोच सकते हैं, उतनी जलवायू सहमती नहीं है मैं उन 97 प्रतिशत वैग्यानिकों के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ जो इस बात से सहमत हैं कि मानवी अगतिविधियों के कारण जलवायू बदल रही है यह सथ है कि अभी भी छोटे लेकिन मुखर हैं, और कुछ मामलों में राजनीतिक रूप से शक्तिशाली ऐसे लोगों के समूह जो विग्यान द्वारा राजी नहीं है लेकिन अगर आप जलवायू परिवर्तन के तथे को स्वीकार करते हैं, तो भी आप यह विचार नहीं खरीदते हैं, कि हमें इससे निपटने के लिए डिजाइन की गई सफलताओं में बड़ी मात्रा में पैसा लगाना चाहिए उदाहरन के लिए कुछ लोग तर्प देते हैं, हाँ, जलवायू परिवर्तन हो रहा है, लेकिन इसे रोकने या इसके अनुकूल होने की कोशिश करने के लिए ज्यादा खर्च करने लायक नहीं है इसके बजाए, हमें स्वास्थे और शिक्षा जैसी अन्य चीजों को प्रात्मिक्ता देनी चाहिए जिनका मानव कल्यान पर बड़ा प्रभाव पड़ता है उस तर्प के लिए मेरा जवाब यह है, जब तक हम शून की और तेजी से नहीं बढ़ते हैं, तब तक बुरी चीजें, और शायद उनमें से कई, ज्यादातर लोगों के जीवनकाल में अच्छी तरह से घटित होंगी, और बहुत बुरी चीजें एक पीड़ी के भीतर भले ही जलवायू परिवर्तन मानवता के अस्तित्व के लिए खत्रे के रूप में रैंक नहीं करता है, यह ज्यादातर लोगों को बदतर बना देगा, और यह सबसे गरीब को और भी गरीब बना देगा, यह तब तक खराब होता रहेगा जब तक हम वातावरन में ग्रीन ह उस कैसों को जोड़ना बंद नहीं कर देते, और यह स्वास्थे और शिक्षा की तरह ही प्रात्मिक्ता के योगे है, एक और तर्क जो आप अकसर सुनते हैं, वह इस प्रकार है, हाँ, जलवायू परिवर्तन वास्तविक है, और इसके प्रभाव बुरे होंगे, और हमारे पास इसे रोकने के लिए आवशेक सब कुछ है, सौर उर्जा, पवन उर्जा, जल विद्यूत और कुछ अन्य उपकरनों के बीच हम अच्छे हैं, यह केवल उन्हें तैनात करने की इच्छा रखने की बात है, अध्याय फोर से एट समझाते हैं, कि मैं उस धारना को क्यों नहीं खरीदता, हमारे पास वह सब कुछ है, जिसकी हमें आवशेक्ता है, लेकिन वह सब से बहुत दूर है, जलवायू सर्वसम्मती बनाने के लिए एक और चुनोती है, वैश्विक सहयोग बेहद कठिन है, दुनिया के हर देश से किसी भी बात पर सहमत होना मुश्किल है खास कर जब आप उनसे कारबन उत्सरजन पर अंकुष लगाने की कीमत जैसी कुछ नई लागत विहन करने के लिए कह रहे हों। कोई भी देश अपने उत्सरजन को कम करने के लिए भुगतान नहीं करना चाहता जब तक कि हर कोई भी ऐसा नहीं करेगा। इसलिए पेरिस समझोता जिसमें 190 से अधिक देशों ने अंततह अपने उत्सरजन को सीमित करने के लिए हस्ताक्षर किये एक ऐसी उपलबधी थी। लेकिन क्योंकि यह एक प्रारंभिक बिंदू था जिसने साबित किया कि वैश्विक सहयोग संभव है। 2015 के पेरिस समझोते से अमेरिका की वापसी एक कदम जिसे राष्ट्रप्ती चुनाव जो बिडेन ने उल्टने का वादा किया था, केवल यह दर्शाता है कि वैश्विक कॉमपेक्ट को बनाए रखना उतना ही कठिन है जितना कि उन्हें पहले स्थान पर बनाना। संक्षेप में हमें कुछ ऐसा विशाल हासिल करने की आवश्यक्ता है जो हमने पहले कभी नहीं किया है, इससे कहीं अधिक तेजी से हमने ऐसा कुछ भी किया है। ऐसा करने के लिए हमें विज्ञान और इंजीनीरिंग में बहुत सी सफलताओं की आवश्यक्ता है। हमें एक आम सहमती बनाने की जरूरत है जो मौजूद नहीं है और एक ऐसे संक्रमन को आगे बढ़ाने के लिए सारवजनिक नीतियां बनाएं जो अन्यथा नहीं होगा हमें उन सभी चीजों को करने से रोकने के लिए उर्जा प्रणाली की आवश्यक्ता है जो हमें पसंद नहीं है और हम जो कुछ भी पसंद करते हैं उसे करते रहते हैं दूसरे शब्दों में पूरी तरह से बदलने और वही रहने के लिए लेकिन निराशा मत करो हम यह कर सकते हैं इसे कैसे करना है इसके लिए बहुत सारे विचार हैं उनमें से कुछ दूसरों की तुलना में अधिक आशाजनक हैं अगले अध्याय में मैं समझाऊंगा कि कैसे मैं उन्हें अलग बताने की कोशिश करता हूँ स्किप नूट्स आप यह पानी है का पूरा भाशन बुलेटिन के इन वायो एन एडियू पर पढ़ सकते हैं यह अध्भुत है अध्याय थ्री प्रतेक जलवायू वारतालाप में पूछे जाने वाले पांच प्रश्न जब मैंने जलवायू परिवर्तन के बारे में सीखना शुरू किया तो मेरा सामना होता रहा तथे जो मेरे सिर को घुमाने के लिए कठिन थे एक बात के लिए संख्याय इतनी बड़ी थी कि उनका चित्र बनाना कठिन था कौन जानता है कि 51 अरब तन गैस कैसी दिखती है एक और समस्या यह थी कि जो डेटा मैं देख रहा था वह अकसर किसी भी संदर्ब से रहित दिखाई देता था एक लेक में कहा गया है कि यूरोप में एक उत्सरजन व्यापार कारेक्रम ने विमानन शेत्र के कारबन पद्चिहन को प्रती वर्ष 17 मिलियन तन कम कर दिया है 17 मिलियन तन निश्चित रूप से बहुत कुछ लगता है लेकिन है न यह कुल का कितना प्रतिशत दर्षाता है लेक में यह नहीं कहा गया था और उस तरह की चूक आश्चरेजनक रूप से सामानने थी आखिरकार मैंने जो कुछ सीख रहा था उसके लिए मैंने एक मानसिक धांचा तयार किया इससे मुझे अंदाजा हुआ कि कितना कुछ था और कितना थोड़ा था और कितनी महंगी चीज हो सकती है इसने मुझे सबसे आशाजनक विचारों को सुलजाने में मदद की मैंने पाया है कि यह दृष्टिकों लगभग किसी भी नए विशे में मदद करता है जिसमें मैं खुदाई कर रहा हूँ मैं पहले बड़ी तस्वीर प्राप्त करने का प्रयास करता हूँ क्योंकि इससे मुझे नई जानकारी को समझने का संदर्ब मिलता है मुझे इसे याद रखने की भी अधिक संभावना है पांच प्रशनों की रूप रेखा आज भी मेरे काम आती है चाहे मैं किसी उर्जा कंपनी से निवेश पिछ सुन रहा हूँ या पिछवाडे में बार्बेक्यू पर एक दोस्त के साथ बात कर रहा हूँ कभी कभी जल्द ही आप एक संपाद किये पढ़ सकते हैं जो कुछ जल्वायू सुधार का प्रस्ताव करता है आपने निश्चित रूप से राजनेताओं को जल्वायू परिवर्तन के लिए अपनी योजनाओं के बारे में बताते हुए सुना होगा ये जटिल विशे हैं जो भ्रमित करने वाले हो सकते हैं यह धांचा आपको अवेवस्था में कट्वोती करने में मदद करेगा वन हम 51 अरब तन में से कितने के बारे में बात कर रहे हैं जब भी मैं कुछ ऐसा पढ़ता हूँ जिसमें कुछ मात्रा में ग्रीन हाउस कैसों का उलेक होता है तो मैं कुछ त्वरित गणित करता हूँ इसे वारशिक कुल 51 बिलियन तन के प्रतिशत में परिवर्तित करता हूँ मेरे लिए यह अन्य तुलनाओं की तुलना में अधिक समझ में आता है जो आप अकसर देखते हैं जैसे यह कई तन सडक से एक कार लेने के बराबर है कौन जानता है कि शुरू करने के लिए सडक पर कितनी कारे हैं या जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए हमें कितनी कारों को सडक से उतारना होगा मैं हर चीज को एक साल में 51 अरब तन खत्म करने के मुख्य लक्षे से जोड़ना पसंद करता हूँ इस अध्याय की शुरुआत में मैंने जिस उड़ेन उदाहरन का उलेक किया है उस पर विचार करें वह कारेक्रम जो सालाना 73 मिलियन तन से छुटकारा पा रहा है इसे 51 अरब से विभाजित करें और इसे प्रतिशत में बदल दें यह वार्शिक वैश्विक उत्सर्जन में लगभग 0.03 प्रतिशत की कमी है क्या यह सार्थक योगदान है यह इस प्रश्न के उत्तर पर निर्भर करता है क्या संख्या बढ़ने की संभावना है यह वही रहने वाली है अगर यह कारेक्रम 17 मिलियन तन से शुरू हो रहा है लेकिन इसमें उत्सर्जन को और भी कम करने की क्षमता है तो यह एक बात है अगर यह हमेशा के लिए 17 मिलियन तन पर रहने वाला है तो यह दूसरी बात है दूर्भाग्य से उत्तर हमेशा स्पष्ट नहीं होता है जब मैंने उर्डेन कारेकरम के बारे में पढ़ा तो यह मेरे लिए स्पष्ट नहीं था लेकिन यह एक महत्व पूर्ण प्रश्ण है ब्रेकत्रू एनरजी में हम केवल उनहीं तक्नीकों को निधी देते हैं जो सफल और पूरी तरह से लागू होने पर सालाना कम से कम 500 मिलियन तन निकाल सकती है यह वैश्विक उत्सर्जन का लगभग 1 प्रतिशत है ऐसी प्रोध्योगिकिया जो कभी भी 1 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी हमारे पास शूने तक पहुँचने के लिए सीमित संसाधनों के लिए प्रतिसपरधा नहीं करनी चाहिए उनका पीछा करने के अन्य अच्छे कारण हो सकते हैं लेकिन उत्सर्जन में उलेखनीय कमी उनमें से एक नहीं होगी सन्यूग से आपने ग्रीन हाउस गैसों के गीगाटन के संदर्ब देखे होंगे एक गीगाटन एक अरब तन या वन जीरो नाइन तन यदि आप वैग्यानिक संकेतन पसंद करते हैं मुझे नहीं लगता कि ज्यादातर लोग सहज रूप से एक गीगाटन गैस प्राप्त करते हैं और इसके अलावा फिफ्टीवन गीगाटन को खत्म करना फिफ्टीवन अरब तन से आसान लगता है भले ही वे एक ही चीज हों मैं अरबों तन के साथ रहूंगा यूगती जब भी आप कुछ तन ग्रीन हाउस कैसों को देखें तो इसे फिफ्टीवन बिलियन के प्रतिशत में परिवर्तित करें जो कि दुनिया का वर्तमान वार्षिक कुल उत्सरजन कार्बन डाइ ओक्साइड समकक्ष में है तू सीमेंट के लिए आपकी क्या योजना है यदि आप जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए एक व्यापक योजना के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको हर उस चीज पर विचार करने की आवशेकता है जो मनुष्य ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन के लिए करते हैं बिजली और कारों जैसी कुछ चीजों पर बहुत ध्यान दिया जाता है लेकिन वे केवल शुरुआत हैं यात्री कारे परिवहन से होने वाले सभी उत्सरजन के आधे से भी कम का प्रतिनिधित्व करती हैं इस बीच अकेले स्टील और सीमिंट बनाने से सभी उत्सरजन का लगभग टेन प्रतिशत हिस्सा होता है तो सवाल सीमिंट के लिए आपकी क्या योजना है यह सिर्फ एक short है एंग reminder है कि यदि आप जलवायू परिवर्तन के लिए एक व्यापक योजना के साथ आने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको बिजली और कारों की तुलना में बहुत अधिक हिसाब देना होगा। यहां उन सभी मानविय गतिविधियों का विवरन दिया गया है जो ग्रीन हाउस कैसों का उत्पादन करती हैं। हर कोई इन सटीक श्रेनियों का उप्योग नहीं करता है, लेकिन यह वह विशलेशन है, जो मुझे सबसे अधिक मददगार लगा है, और यह वही है, जिसका उप्योग ब्रेक कत्रू एनरजी की टीम करती है। 1. शून्य पर पहुचने का अर्थ है, इन श्रेनियों में से प्रतेक को शून्य करना। हम जो काम करते हैं, उससे कितनी ग्रीन हाउस गैस निकलती है। चीजें बनाना, सीमेंट, स्टील, प्लास्टिक, 31%। प्लगेंग, बिजली, 27%। बरती चीजें, पौधे, जानवर, 19%। चारों और घूमना, विमान, ठ्रक, मालवाहक जहाज, 16%। गर्म और ठंडा रखना, हीटिंग, कूलिंग, रेफ्रिजरेशन, 7%। आपको यह देखकर आश्चरे हो सकता है, कि सभी उत्सरजन में बिजली का योगदान सिर्फ एक चौथाई से अधिक है। मुझे पता है, कि जब मैंने यह सीखा तो मैं चकित रह गया, क्योंकि जलवायू परिवर्तन के बारे में मैंने जितने लेख पढ़े, उनमें से अधिकांश बिजली उत्पादन पर के इंद्रित थे, मैंने मान लिया कि यह मुखे अपराधी होना चाहिए। अच्छी खबर यह है, कि भले ही बिजली समस्या का केवल 27 प्रतिशत है, लेकिन यह 27 प्रतिशत से अधिक समाधान का प्रतिनिधित्व कर सकती है। स्वच्छ बिजली के साथ, हम इंधन के लिए हाइड्रो कार्बन, जो कार्बन डाइ ओकसाइड का उत्सरजन करते हैं, को जलाने से दूर हो सकते हैं। इलेक्ट्रिक कारों और बसों के बारे में सोचें, हमारे घरों और व्यवसायों में इलेक्ट्रिक हीटिंग और कूलिंग सिस्टम और उर्जा ग्यहन कार खाने अपने उत्पाद बनाने के लिए प्राकृतिक गैस के बजाय बिजली का उप्योग करते हैं। अपने आप में स्वच्च बिजली हमें शूने तक नहीं पहुंचाएगी लेकिन यह एक महत्व पूर्ण कदम होगा सुझाव, याद रखें कि उत्सर्जन पांच अलग अलग गतिविधियों से आता है और हमें उन सभी में समाधान की आवशेकता है थ्री हम कितनी शक्ती की बात कर रहे हैं यह सवाल ज्यादात्तर बिजली के बारे में लेखों में आता है आपने पढ़ा होगा कि कोई नया पावर प्लांट 500 मेगावाट का उत्पादन करेगा क्या यह बहुत है? और वैसे भी एक मेगावाट क्या है? एक मेगावाट एक मिलियन वाट है और एक वाट एक जूल प्रती सेकंड है हमारे उद्देशियों के लिए इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि एक जूल क्या है? थोड़ी उर्जा के अलावा बस याद रखें कि एक वाट प्रती सेकंड थोड़ी उर्जा है इसे इस तरह से सोचें यदि आप अपने रसोई के नल से पानी के प्रवाह को माप रहे थे तो आप गिन सकते हैं कि प्रती सेकंड कितने कप निकले? मापने की शक्ती समान है केवल आप पानी के बजाई उर्जा के प्रवाह को माप रहे हैं वाट्स कब प्रती सेकेंड के बराबर हैं एक वाट काफी छोटा होता है एक छोटा गर्मागरम बल्ब उनमें से 40 का उप्योग कर सकता है एक हेयर ड्रायर 1500 का उप्योग करता है एक बिजली सहंयंत्र सेकडों लाख वाट उत्पन कर सकता है दुनिया का सबसे बड़ा पावर स्टेशन चीन में थ्री गोर्जेस डैम 22 बिलियन वाट का उत्पादन कर सकता है याद रखें कि वाट की परिभाशा में पहले से ही प्रती सेकंड शामिल है इसलिए वाट प्रती सेकंड या वाट प्रती घंटे जैसी कोई चीज नहीं है यह सिर्फ वाट है चुनकि यह संख्याएं बड़ी तेजी से बढ़ती हैं इसलिए कुछ शॉर्ट हैं एंड का उप्योग करना सुविधाजनक होता है एक किलोवाट वन जीरो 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 वाट है एक मेगावाट एक मिलियन है और एक गीगावाट एक कठिन जी के साथ उच्चारण एक अरब है आप अकसर इस शॉर्ट हैंड को समाचारों में देखते हैं इसलिए मैं इसका भी उप्योग करूँगा निमनलिखित चार्ट कुछ मोटे तुलनाओं को दिखाता है जो मुझे इसे सीधे रखने में मदद करते हैं इसमें कितनी शक्ती लगती है दुनिया 50000 गीगावाट सन्यूक्त राजे 1000 गीगावाट मध्यम आकार का शहेर 1 गीगावाट छोटा शहेर 1 मेगावाट औसत अमेरिकी घर 1 किलोवाट बेशक इन श्रेणियों में पूरे दिन और पूरे वर्ष में काफी भिन्नता है कुछ घर दूसरों की तुलना में बहुत अधिक बिजली का उप्योग करते हैं नियू योर्क शहर मौसम के आधार पर 12 गीगावाट से उपर चलता है नियू योर्क की तुलना में बड़ी आबादी वाले टोक्यो को ओस्तन 23 गीगावाट की आवशेक्ता होती है लेकिन गर्मियों के दोरान अधिकतम उप्योग पर 50 गीगावाट से अधिक की मांग कर सकता है तो मान लीजिये कि आप एक मध्यम आकार के शहर को बिजली देना चाहते हैं जिसके लिए एक गीगावाट की आवशेक्ता होती है क्या आप केवल एक गीगावाट बिजली स्टेशन का निर्मान कर सकते हैं और उस शहर को सभी बिजली की गारंटी दे सकते हैं जिसकी उसे आवशेक्ता होगी जरूरी नहीं उत्तर इस बात पर निर्भर करता है कि आपकी शक्ती का स्रोत क्या है क्योंकि कुछ दूसरों की तुलना में अधिक रुकरुक कर होते हैं एक परमान उस अंत्र 24 घंटे चलता है और केवल रख रखाव और इंधन भरने के लिए बंद कर दिया जाता है लेकिन हवा हमेशा नहीं चलती है और सूरज हमेशा नहीं चमकता है इसलिए पवन और सौर पैलों द्वारा संचालित पौधों की प्रभावी क्षमता 30 प्रतिशत या उससे कम हो सकती है औस तन वे आपके लिए आवशेक 30 प्रतिशत गीगावाट का उत्पादन करेंगे इसका मतलब है कि आपको एक गीगावाट मजबूती से प्राप्त करने के लिए उन्हें अनिस रोतों के साथ पूरक करने की आवशेकता होगी यूगती जब भी आप किलोवाट सुनते हैं तो घर के बारे में सोचें गीगावाट सोचो शहर सो या अधिक गीगावाट बड़ा देश सोचें फोर आपको कितनी जगह चाहिए कुछ शक्ती स्रोत दूसरों की तुलना में अधिक जगह लेते हैं यह स्पष्ट कारण के लिए मायने रखता है कि चारों और जाने के लिए केवल इतनी ही जमीन और पानी है अंतरिक्ष केवल एक मात्र विचार से बहुत दूर है लेकिन यह एक महत्व पूर्ण बात है कि हमें जितना हम करते हैं उससे अधिक बार बात करनी चाहिए पावर घनत्व यहां प्रासंगिक संख्या है यह आपको बताता है कि दी गई भूमी या पानी यदि आप समुद्र में पवन तर्बाइन लगा रहे हैं के लिए आपको विभिन स्रोतों से कितनी शक्ती प्राप्त हो सकती है इसे वाट प्रती वर्ग मीटर में मापा जाता है नीचे कुछ उदाहरन दिये गए हैं हम प्रती वर्ग मीटर कितनी बिजली पैदा कर सकते हैं उर्जासरूद वाट प्रती वर्ग मीटर जीवाश्म इंधन 50010000 ना भी किये 50010000 सौर पान्ट से बिस पान्ट से पचास हवा एक से दो लकडी और अन बायो मासवन से कम सौर उर्जा का घनत्व सैधानतिक रूप से 100 वाट प्रती वर्ग मीटर तक पहुंच सकता है हालांकि अभी तक किसी ने भी इसे पूरा नहीं किया है ध्यान दे कि सौर उर्जा का घनत्व हवा की तुलना में काफी अधिक है यदि आप सौर के बजाए हवा का उप्योग करना चाहते हैं तो आपको और अधिक भूमे की आवशेक्ता होगी अन्य सभी चीजें समान होगी इसका मतलब यह नहीं है कि हवा खराब है और सौर है अच्छा इसका सीधा सा मतलब है कि उनकी अलग-अलग आवशेक्ताए हैं जो बातचीत का हिस्सा होनी चाहिए यूक्ति यदि कोई आप से कहे कि कोई सौर, पवन, सौर, पर्मानू जो कुछ भी दुनिया को जितनी उर्जा की जरूरत है आप उर्ती कर सकता है तो पता करें कि इतनी उर्जा पैदा करने के लिए कितनी जगह की आवशेक्ता होगी फाइव यह कितना खर्च करने वाला है दुनिया द्वारा इतनी अधिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सरजन करने का कारण यह है कि जब तक आप उनके द्वारा किये जाने वाले दीर घकालिक नुकसान की उपेक्षा करते हैं हमारी वर्तमान उर्जा प्रोध्योगिकिया कुल मिलाकर सबसे सस्ती उपलब्ध है इसलिए हमारी विशाल उर्जा अर्थवेवस्था को गंदे कार्बन उत्सरजक प्रोध्योगिकियों से शूने उत्सरजन वाले लोगों तक ले जाने पर कुछ खर्थ होगा कितना? कुछ मामलों में हम सीधे अंतर की कीमत लगा सकते हैं यदि हमारे पास अनिवारे रूप से एक ही चीज का गंदा स्रोत और स्वच्च स्रोत है तो हम केवल कीमत की तुलना कर सकते हैं इन में से अधिकांश शूने कार्बन समाधान उनके जीवाश मेंधन समकक्षों की तुलना में अधिक महंगे हैं आन्शिक रूप से ऐसा इसलिए है क्योंकि जीवाश मेंधन की कीमते पर्यावरन को होने वाले नुकसान को नहीं दर्शाती हैं इसलिए वे विकल्प की तुलना में सस्ते लगते हैं मैं अध्याय दस में कार्बन के मूले निर्धारन की इस चुनोती पर लोटूंगा ये अतिरिक्त लागते हैं जिन्हें मैं ग्रीन प्रीमियम कहता हूँ दो, जलवायू परिवर्तन के बारे में मेरी हर बातचीत के दोरान मेरे दिमाग में ग्रीन प्रीमियम है मैं अगले कई अध्यायों में इस अवधारना पर बार बार वापस आऊंगा इसलिए मैं इसका अर्थ समझाने के लिए कुछ समय देना चाहता हूँ एक भी ग्रीन प्रीमियम नहीं है कई हैं कुछ बिजली के लिए अन्य विभिन एंधन के लिए अन्य सीमेंट के लिए और इसी तरह ग्रीन प्रीमियम का आकार इस बात पर निर्भर करता है कि आप क्या बदल रहे हैं और आप इसे किस से बदल रहे हैं शूने कार्बन जेट इंधन की लागत सौरजनित बिजली की लागत के समान नहीं है मैं आपको एक उदाहरन दूंगा कि कैसे ग्रीन प्रीमियम व्यवहार में काम करता है पिछले कुछ वर्षों में सन्युक्त राजे अमेरिका में जेट इंधन के एक गैलन का उसत खुद्रा मूले 2.22 है जेट के लिए उन्नत जैव इंधन जिस हद तक वे उपलब्ध हैं उसकी कीमत ओस्तन डॉलर 5.35 प्रती गैलन है जीरो कार्बन इंधन के लिए ग्रीन प्रीमियम इन दो कीमतों के बीच का अंतर है जो डॉलर 3.13 है यह 140 प्रतिशत से अधिक का प्रीमियम है मैं इस सब के बारे में अध्याय सेवन में विस्तार से बताऊंगा दुरलब मामलों में ग्रीन प्रीमियम रिनात्मक हो सकता है यानि जीवाश्म इंधन से चिपके रहने की तुलना में हरा होना सस्ता हो सकता है उदाहरन के लिए आप जहां रहते हैं उसके आधार पर आप अपनी प्राकृतिक गैस भट्टी और अपने एयर कंडीशनर को इलेक्ट्रिक हीट पंप से बदलकर पैसे बचाने में सक्षम हो सकते हैं ओकलेंड में ऐसा करने से आपकी हीटिंग और कूलिंग लागत पर 14 प्रतिशत की बचत होगी जबकि ह्यूस्टन में बचत राशी 17 प्रतिशत होगी आप सोच सकते हैं कि नकारात्मक ग्रीन प्रीमियम वाली तकनीक को दुनिया भर में पहले ही अपनाया जा चुका होगा कमोबेश ऐसा ही है लेकिन आमतोर पर एक नई तकनीक की शुरुआत और उसके इस्तेमाल के बीच एक अंतराल होता है विशेश रूप से घरेलू भट्टियों जैसी किसी चीज के लिए जिसे हम बहुत बार नहीं बदलते हैं एक बार जब आप सभी बड़े शूने कार्बन विकलपों के लिए ग्रीन प्रीमियम का पता लगा लेते हैं तो आप ट्रेड ओफ के बारे में गंभीर बातचीत शुरू कर सकते हैं हम हरे रंग में जाने के लिए कितना भुगतान करने को तयार हैं क्या हम उन्नत जैव इंधन खरी देंगे जो जेट इंधन से दो गुना महंगा है क्या हम ऐसा हरा सीमिन्ट खरी देंगे जिसकी कीमत परंपरागत सामान से दो गुनी हो वैसे जब मैं पूछता हूँ हम क्या भुगतान करने को तयार हैं मेरा मतलब है हम वैश्विक अर्थों में यह केवल अमेरिकी और यूरोपिय लोगों के खर्च की बात नहीं है आप कलपना कर सकते हैं कि ग्रीन प्रीमियम इतना अधिक है कि सन्युक्त राजे अमेरिका उन्हें भुगतान करने के लिए तयार और सक्षम है लेकिन भारत, चीन, नाइजीरिया और मेकसिको नहीं है हमें प्रीमियम इतना कम होना चाहिए कि हर कोई डी कार्बोनाईज कर सके बेशक ग्रीन प्रीमियम एक गतिशील लक्ष है बहुत सी धारनाय उनका अनुमान लगाने में चली जाती है इस पुस्तक के लिए मैंने ऐसी धारनाय बनाई हैं जो मुझे उचित लगती हैं लेकिन अलग-अलग जानकार लोग अलग-अलग धारनाय बनाएंगे और अलग-अलग नंबरों पर पहुचेंगे विशिष्ट कीमतों से अधिक महत्वपूर्ण यह जानना है कि क्या दी गई हरित तक्नीक अपने जीवाश मैंधन समकक्ष के रूप में सस्ती होने के करीब है और जो करीब नहीं है उनके लिए यह सोच रहा है कि नवाचार उनकी कीमतों को कैसे नीचे ला सकता है मुझे उम्मीद है कि इस पुस्तक में ग्रीन प्रीमियम शून होने की लागत के बारे में लंबी बातचीत की शुरुआत होगी मुझे आशा है कि अन्य लोग प्रीमियम की अपनी गर्णा स्वयम करेंगे और मुझे यह जानकर विशेश रूप से खुशी होगी कि उनमें से कुछ उतने उंचे नहीं है जितना मुझे लगता है इस पुस्तक में जिन लोगों की मैंने गर्णा की है वे लागतों की तुलना करने के लिए एक अपूर्ण उपकरण है लेकिन वे किसी भी उपकरण से बेहतर नहीं है विशेश रूप से ग्रीन प्रीमियम निर्णे लेने के लिए एक शानदार लेंस है वे हमारे समय ध्यान और धन को उनके सर्वोत्तम उपयोग में लगाने में हमारी मदद करते हैं सभी अलग-अलग प्रीमियमों को देखते हुए हम यह तै कर सकते हैं कि हमें अभी कौन से शून्यकारबन समाधान लागू करने चाहिए और हमें कहां सफलता हासिल करनी चाहिए क्योंकि स्वच्च विकल्प काफी सस्ते नहीं है वे इस तरह के सवालों के जवाब देने में हमारी मदद करते हैं हमें अभी कौन से शून्य कार्बन विकल्प का उप्योग करना चाहिए उत्तर कम ग्रीन प्रीमियम वाले या बिल्कुल भी प्रीमियम नहीं यदि हम पहले से ही इन समाधानों को लागू नहीं कर रहे हैं तो यह इस बात का संकित है कि लागत बाधा नहीं है कुछ और जैसे पुरानी सारवजनिक नीतियां या जागरूकता की कमी हमें उन्हें बड़े पैमाने पर बाहर निकालने से रोक रही है हमें अपने अनुसंधान और विकास खर्च अपने शुरुआती निवेश को और अपने सर्वश्रेश्ट आविशकार को पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता कहा है उत्तर जहां भी हम तै करते हैं कि ग्रीन प्रीमियम बहुत अधिक है यहीं पर हरित होने की अतिरिक्त लागत हमें दी कार्बोनाईजिंग से बचाएगी और जहां नई प्रोध्योगिकियों, कम्पनियों और उत्पादों के लिए एक उत्गाटन है जो इसे सस्ती बनाते हैं जो देश अनुसंधान और विकास में उत्करिष्टता प्राप्त करते हैं वे नए उत्पाद बना सकते हैं उन्हें और अधिक किफायती बना सकते हैं और उन्हें उन जगहों पर निर्यात कर सकते हैं जो वर्तमान प्रीमियम का भुगतान नहीं कर सकते हैं तब किसी को इस बारे में बहस नहीं करनी पड़ेगी कि क्या हर देश जलवायू आपदा से बचने के लिए अपना उचित हिस्सा दे रहा है इसके बजाए देश और कमपनियां दुनिया को शूने पर लाने में मदद करने वाले किफायती नवाचारों को बनाने और उनका विपनन करने के लिए दोड़ रहे होंगी ग्रीन प्रीमियम अवधारना का एक अंतिम लाब है यह एक माप प्रणाली के रूप में कारे कर सकता है जो हमें उस प्रगती को दिखाता है जो हम कर रहे हैं जलवायू परिवर्तन को रोकना उस अर्थ में ग्रीन प्रीमियम मुझे एक समस्या की याद दिलाता है जिसका सामना मेलिंडा और मैंने तब किया था जब हमने पहली बार वैश्विक स्वास्थे में काम करना शुरू किया था विशेशगे हमें बता सकते हैं कि दुनिया भर में हर साल कितने बच्चे मारे गए लेकिन वे हमें इस बारे में ज्यादा नहीं बता सके कि उन मौतों का कारण क्या है हम जानते थे कि एक निश्चित संख्या में बच्चे डाइरिया से मरते हैं लेकिन हमें यह नहीं पता था कि डाइरिया किस कारण से होता है हम कैसे जान सकते हैं कि कौन से नवाचार जीवन बचा सकते हैं यदि हम नहीं जानते कि बच्चे क्यों मर रहे हैं इसलिए दुनिया भर के भागीदारों के साथ काम करते हुए हमने यह पता लगाने के लिए विभिन अधेनों को वित्थ पोशित किया कि बच्चों की हत्या क्या थी आखिरकार हम मौतों को और अधिक विस्तार से ट्रेक्ट करने में सक्षम थे और इस डेटा ने बड़ी सफलताओं की ओर इशारा किया उदाहरन के लिए हमने देखा कि हर साल बड़ी संख्या में बच्चों की मौत के पीछे निमोनिया था हालांकि एक नियूमो वैक्सीन पहले से मौजूद थी यह इतनी महंगी थी कि गरीब देश इसे नहीं खरीद रहे थे उनके पास बहुत कम प्रोचसाहन था क्योंकि उन्हें पता नहीं था कि कितने बच्चे इस बीमारी से मर रहे थे एक बार जब उन्होंने डेटा देखा और एक बार जब दाताओं ने अधिकांश लागत का भुगतान करने पर सहमती व्यक्त की तो उन्होंने अपने स्वास्थे कारेक्रमों में टीका जोड़ना शुरू कर दिया और अंततह हम दुनिया भर के देशों में उप्योग में आने वाले एक बहुत सस्ते टीके को निधी देने में सक्षम थे ग्रीन प्रीमियम ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन के लिए कुछ ऐसा ही कर सकता है प्रीमियम हमें उत्सरजन की कच्ची संख्या से एक अलग अंतरद्रिष्टी देते हैं जो हमें दिखाता है कि हम शूने से कितने दूर हैं लेकिन हमें इस बारे में कुछ भी नहीं बताते हैं कि वहां पहुंचना कितना मुश्किल होगा। हमारे पास अभी जो जीरो कार्बन उपकरण हैं, उनका उपयोग करने में क्या खर्च आएगा। कौन से नवाचार उत्सर्जन पर सबसे अधिक प्रभाव डालेंगे। ग्रीन प्रीमियम इन सवालों का जवाब देते हैं, शूने तक पहुंचने की लागत को मापते हुए, सेक्तर दर सेक्तर और जहां हमें नवाचार करने की आवश्यक्ता है, उस पर प्रकाश डाला गया है, जैसे कि डेटा ने हमें दिखाया कि हमें नियूमो वैक्सीन के ल गाने का सीधा तरीका सरल है, लेकिन जब हम इसे अधिक सामाने रूप से लागू करते हैं, तो हमें एक समस्या होती है, वर्तमान में हमारे पास हर मामले में प्रतेक्ष हरा समकक्ष नहीं है, शूने कार्बन सीमेंट कम से कम अभी तक नहीं, जैसी कोई चीज नहीं है, हम उन मामलों में हरित समाधान की लागत का अंदाजा कैसे लगा सकते हैं, हम इसे एक विचार प्रयोग करके कर सकते हैं, केवल वायू मंदल से कार्बन को सीधे चूसने में कितना खर्च आएगा, उस विचार का एक नाम है, इसे डाइरेक्ट एयर कैप्चर कहते हैं, संक्ष रखने के लिए स्टोर करते हैं, डी एसे एक महंगी और काफी हद तक अप्रमानित तकनीक है, लेकिन अगर यह बड़े पैमाने पर काम कर सकती है, तो यह हमें अनुमती देगी, कार्बन डाइ ओक्साइड को पकड़ने के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कब या कहा उत्पन हुआ था, स्विटजर लेंड में स्थित एक डी एसी सुविधा अब संचालन में है, जो तेन साल पहले टेकसास में कोईले से निकाले गए संयंत्र द्वारा निकाली गई गैस को अवशोशित कर रही है, यह पता लगाने के लिए कि इस दृष्टिकों की लागत क इतनी होगी, हमें केवल दो डेटा बिंदूओं की आवशेकता है, वैश्विक उत्सर्जन की मात्रा और डी एसी का उप्योग करके उत्सर्जन को अवशोशित करने की लागत, हम पहले से ही उत्सर्जन संख्या जानते हैं, यह हर साल 51 अरब तन है, हवा से एक तन कार्बन हटाने की लागत के लिए, यह आंकडा द्रिर्ता से स्थापित नहीं हुआ है, लेकिन यह कम से कम टू जीरो जीरो प्रती तन है, कुछ नवाचारों के साथ, मुझे लगता है, कि हम वास्तविक रूप से उम्मीद कर सकते हैं, कि यह 100 डॉलर प्रती तन तक कम हो जाए, इस हमें निमनलिखित समीकरन देता है, 51 बिलियन तन प्रती वर्ष, X100 प्रती तन 5.1 प्रती वर्ष, दूसरे शब्दों में, जब तक हम उत्सर्जन का उत्पादन करते हैं, जलवायू समस्या को हल करने के लिए, DAC द्रिष्टिकों का उप्योग करने पर प्रती वर्ष कम से कम $5.1 प्रिलियन खर्थ होंगी, यह दुनिया की अर्थवेवस्था का लगभग 6 प्रतीशत है, यह एक बहुत बड़ी राशी है, हालांकि यह सैध्धान्तिक DAC तकनीक वास्तव में अर्थवेवस्था के क्षेतरों को बंद करके उत्सर्जन को कम करने की कोशिश की लागत स काफी सस्ती होगी, जैसा कि हमने COVID-19 महामारी के दोरान किया है, संयुक्त राजे अमेरिका में के अनुसार रोडियम समूह के आंकडों के अनुसार, हमारी अर्थवेवस्था की प्रतीटन लागत 2600 और 3300 के बीच आ गई, यूरोपिय संग में यह 400000 प्रतीटन से अधिक थ दूसरे शब्दों में, इसकी लागत 10000 प्रतीटन के 25 से 40 गुना के बीच थी हम किसी दिन हासिल करने की उम्मीद करते हैं जैसा की मैंने उलेक किया है, D.A.C. आधारित द्रिश्टिकोंग वास्तव में सिर्फ एक सोचा प्रयोग है वास्तव में, D.A.C. के पीछे की तकनीक वैश्विक परिनियोजन के लिए तयार नहीं है और अगर ऐसा होता भी, तो D.A.C. दुनिया की कार्बन समस्या को हल करने के लिए एक अत्यंत अक्षम तरीका होगा यह स्पष्ट नहीं है, कि हम कर सकते हैं सैकडों अर्बों तन कार्बन को सुरक्षित रूप से स्टोर करें प्रती वर्ष डॉलर 5.1 प्रिलियन एकत्र करने का कोई व्यावहारिक तरीका नहीं है या सुनिश्चित करें कि हर कोई अपने उचित हिस्से का भुगतान करता है और यहां तक कि सभी के उचित हिस्से को परिभाशित करना एक प्रमुख राजनीतिक लड़ाई होगी अभी हम जो उत्सर्जन कर रहे हैं उसे प्रबंधित करने के लिए हमें दुनिया भर में 50.000 से अधिक D.A.C. संयंत्र बनाने होंगी इसके अलावा D.A.C. मीथिन या अन्ग ग्रीन हाउस कैसों केवल कार्बन डाइ ओकसाइड पर काम नहीं करता है और यह शायद सबसे महंगा समाधान है कई मामलों में पहली जगह में ग्रीन हाउस कैसों का उत्सर्जन नहीं करना सस्ता होगा भले ही D.A.C. को अंततह वैश्विक स्तर पर काम करने के लिए बनाया जा सकता है और याद रखें कि जब प्रोध्योगिकी की बात आती है तो मैं आशावादी हूँ पर्यावरन को गंभीर नुकसान को रोकने के लिए इसे लगभग निश्चित रूप से विक्सित और तैनात नहीं किया जा सकता है दुर्भाग्य से हम हमें बचाने के लिए D.A.C. जैसी भविशे की तकनीक की प्रतीक्षा नहीं कर सकते हमें आज से ही खुद को बचाना शुरू करना होगा युक्ति, ग्रीन प्रीमियम को ध्यान में रखे और पूछे कि क्या वे मध्यम आयवाले देशों के भुगतान के लिए परियाप्त कम हैं यहां सभी पांच युक्तियों का सारांश दिया गया है वन तन उत्सरजन को 51 बिलियन के प्रतिशत में बदले तू याद रखे कि हमें सभी पांच गतिविधियों के लिए समाधान खोजने की जरूरत है कि उत्सरजन से आता है, चीजे बनाना, प्लग इन करना, चीजों को बढ़ाना, घूमना, और ठंडा और गर्म रखना तीन किलोवाट घर गीगावाट मध्यम आकार का शहेर सेकडों गीगावाट बड़ा, समरिद्ध देश फोर विचार करें कि आपको कितनी जगह चाहिए फाइव ग्रीन प्रीमियम को ध्यान में रखे और पूछें कि क्या वे मध्यम आयवाले देशों के भुगतान के लिए परियाप्त कम है नोट छोड़ें वन ये प्रतिशत वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का प्रतिनिधित्व करते हैं जब आप विभिन स्रोतों से उत्सर्जन को वर्गी करित कर रहे होते हैं तो आपको तै करने वाले प्रशनों में से एक यह है कि उन उत्पादों की गर्णा कैसे करें जो उत्सर्जन का कारण बनते हैं जब आप उन्हें बनाते हैं और जब आप उनका उप्योग करते हैं। उदाहरन के लिए जब हम गैसोलीन में तेल को परिश्कृत करते हैं और जब हम गैसोलीन को जलाते हैं तो हम ग्रीन हाउस गैसों का उत्पादन करते हैं। इसमें पुस्तक मैंने चीजों को बनाने से सभी उत्सर्जन को हम कैसे चीजे बनाते हैं और सभी उत्सर्जन को उनकी संबंधित श्रेणियों में उप्योग करने से शामिल किया है तो तेल शोधन हम कैसे चीजे बनाते हैं, के अंतरगत आते हैं, और गैसोलीन को जलाने में हम कैसे घूमते हैं, में शामिल हैं वही कारों, विमानों और जहाजों जैसी चीजों के लिए जाता है वे जिस स्टील से बने हैं, उसे हम कैसे चीजे बनाते हैं, के तहत गिना जाता है, और उनके द्वारा जलाये जाने वाले इंधन से उत्सरजन, हम कैसे घूमते हैं, के तहत जाते हैं दो मैंने ग्रीन प्रीमियम के बारे में कई लोगों से परामर्श किया जिसमें रोडियम समूह के विशेशगे, विक्सित दूर्जा अनुसंधान और जलवायू शोध करता डॉक्टर किन कालडेरा शामिल हैं इस पुस्तक में ग्रीन प्रीमियम की गणना कैसे की गई इस बारे में जानकारी के लिए S.U.C.C.E.S.C.N.E.R.G.Y. और्गनाइजेशन पर जाएं अध्याय फूर हम कैसे प्लग इन करें प्रती वर्ष 51 बिलियन तन का 27 प्रतिशत हम बिजली से प्यार करते हैं लेकिन हम मेंसे अधिकांश इसे नहीं जानते हैं हमारे लिए बिजली लगातार है यह सुनिश्चित करते हुए कि हमारी स्ट्रीट लाइट, एयर कंडीशनर, कम्प्यूटर और टीवी हमेशा काम करते हैं यह सभी प्रकार की और द्योगिक प्रक्रियाओं को शक्ती प्रदान करता है जिसके बारे में हमें से अधिकांश लोग नहीं सोचते लेकिन जैसा की जीवन में कभी-कभी होता है हमें इसका एहसास नहीं होता है कि यह हमारे लिए कितना मायने रखता है जब तक कि यह चला न जाए सन्युक्त राजे में बिजली की कठोती इतनी दुरलब है कि लोगों को याद है कि एक दशक पहले एक बार जब रोशनी चली गई थी और वे एक लिफ्ट में वंस गए थी मुझे हमेशा इस बात की जानकारी नहीं थी कि हम बिजली पर कितना भरोसा करते हैं लेकिन वरशों से मैं धीरे धीरे यह देखने लगा हूँ कि यह कितना आवश्यक है और मैं वास्तव में सराहना करता हूँ कि इस चमतकार को देने में क्या लगता है वास्तव में यह कहना उचित है कि मैं उन सभी भौतिक बुनियादी धांचे से चकित हूँ जो बिजली को इतना सस्ता, उपलब्ध और विश्वस्निये बनाते हैं यह पूरी तरह से जादूई है कि आप एक अच्छी तरह से बंद देश में लगभग कहीं भी एक स्विच चालू कर सकते हैं और उमीद कर सकते हैं कि रोश्नी एक पैसे के एक अंश के लिए आएगी सचमुच, संयुक्त राजे अमेरिका में वाट लाइट बल्ब को एक घंटे के लिए चालू करने पर आपको लगभग एक प्रतिशत का आधा खर्च करना पड़ता है मैं परिवार में अकेला नहीं हूँ जो बिजली के बारे में इस तरह महसूस करता है मेरा बेटा, रोरी, और मैं मनोरंजन के लिए बिजली संयंत्रों का दोरा करते थे, बस यह जानने के लिए कि वे कैसे काम करते हैं टू जी रोवन फाइव में आइस लेंड में आर एच इन के अजी जी यू आर जवाला मुखी की पारिवारिक यात्रा के बाद, रोरी और मैंने अगले दरवाजे पर भूतापिय बिजली संयंत्र की जाच की मुझे खुशी है कि मैंने अपना सारा समय बिजली के बारे में सीखने में लगाया है एक बात के लिए यह एक महान पितापुत्र की गतिविधी थी गंभीरता से, इसके अलावा, यह पता लगाना की ग्रीन हाउस कैसों को उत्सरजित किये बिना सस्ती विश्वसनिय बिजली के सभी लाभों को कैसे प्राप्त किया जाए जलवायू आपदा से बचने के लिए हमें सबसे महत्वपूर्ण काम करना चाहिए यह आशिक रूप से इसलिए है क्योंकि बिजली का उत्पादन जलवायू परिवर्तन में एक प्रमुख योगदान करता है और इसलिए भी कि अगर हमें शून्य कार्बन बिजली मिलती है तो हम इसका उप्योग कई अनगती विधियों को डी कार्बोनाईज करने में मदद करने के लिए कर सकते हैं जैसे कि हम कैसे घूमते हैं और हम कैसे चीजें बनाते हैं कोईला, प्राकृतिक गैस और तेल का उप्योग न करके हम जो उर्जा छोड़ते हैं वह कहीं से आनी है और ज्यादातर यह स्वच्च बिजली से आएगी यही कारण है कि मैं पहले बिजली को कवर कर रहा हूँ भले ही विनिर्मान अधिक उत्सरजन के लिए जिम्मेदार है साथ ही अधिक से अधिक लोगों को बिजली मिलनी चाहिए और उसका उप्योग करना चाहिए उप सहारा अफरीका में आधी से भी कम आबादी के पास घर पर विश्वसनिय बिजली है वन और अगर आपके पास बिजली बिलकुल भी नहीं है यहां तक की एक अपने मोबाइल फोन को रिचार्ज करने जैसा प्रतीत होने वाला सरलकारे कठिन और महंगा है आपको एक स्टोर पर जाना होगा और अपने फोन को एक आउटलेट में प्लग करने के लिए 25 सेंट या उससे अधिक का भुगतान करना होगा जो विक्सित देशों में लोगों द्वारा भुगतान किये जाने से सैकडों गुना अधिक है 860 मिलियन लोगों के पास बिजली की विश्वसनिये पहुँच नहीं है उप सहारा अफरीका में आधे से भी कम लोग ग्रेड पर है आई ये मुझे उम्मीद नहीं है कि जादातर लोग ग्रेड और ट्रांसफार्मर के बारे में उतना उत्साहित होंगे जितना मैं करता हूँ यहां तक कि मैं यह भी पहचान सकता हूँ कि मैं भौतिक बुनियादी धांचे से ख़ौफ में हूँ जैसा वाके लिखने के लिए आपको एक बहुत बड़ा बेवकूफ होना चाहिए लेकिन मुझे लगता है कि अगर हर कोई इस बात पर विचार करना बंद कर देता है कि अब हम जिस सेवा के लिए लेते हैं उसे वितरित करने के लिए क्या करना पड़ता है दी गई है वे इसकी अधिक सराह ना करेंगे और उन्हें एहसास होगा कि हमें से कोई भी इसे छोड़ना नहीं चाहता भविशे में जीरो कार्बन बिजली प्राप्त करने के लिए हम जो भी तरीके अपनाते हैं वे उतने ही भरोसेमंद और लगभग उतने ही सस्ते होंगे जितने आज हम उपयोग करते हैं इस अध्याय में मैं यह बताना चाहता हूँ कि हमें बिजली से सभी चीजे प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा उर्जा का एक सस्ता स्रोत जो हमेशा उपलब्ध होता है और इसे और भी अधिक लोगों तक पहुँचाता है लेकिन कार्बन उत्सर्जन के बिना कहानी इस बात से शुरू होती है कि हम यहां कैसे पहुँचे और हम कहां जा रहे हैं यह देखते हुए कि आज बिजली कितनी सर्वव्यापी है यह भूलना आसान है कि 20 वी शताबदी में कुछ दशकों में अधिकांश अमेरिकियों के जीवन में यह केवल एक महत्वपूर्ण कारक बन गया और बिजली के हमारे शुरुवाती प्रमुख स्रोतों में से कोई भी ऐसा नहीं था जिसके बारे में हम आज सोचते हैं जैसे कोईला, तेल या प्राकृतिक गैस यह जल था जल विद्यूत के रूप में जल विद्यूत इसके लिए बहुत कुछ कर रहा है यह अपेक शाकरित सस्ता है, लेकिन इसके कुछ बड़े नुकसान भी है जलाशे बनाना स्थानिय समुदायों और वन्यजीवों को विस्थाप्पित करता है जब आप भूमी को पानी से ढख देते हैं यदि मिट्टी में बहुत अधिक कार्बन होता है तो कार्बन अंततः मीथेन में बदल जाता है और वातावरण में चला जाता है यही कारण है कि अधेनों से पता चलता है कि जहां यह बनाया गया है उसके आधार पर बांध वास्तव में इससे भी बदतर उत्सरजक हो सकता है पचास से एक सो वर्षों के लिए कोईला इसके लिए जिम्मेदार सभी मीथेन के लिए बनाता है दो इसके अलावा एक बांध से आप जितनी बिजली पैदा कर सकते हैं वह मौसम पर निर्भर करती है क्योंकि आप वर्षा आधारित धाराओं और नदियों पर निर्भर हैं और जाहिर है जल्विद्यूत गतिहीन है जहां नदिया हैं वहां बांध बनाने हैं जीवाश्म इंधन की वह सीमा नहीं है आप कोयला, तेल या प्राकरितिक गैस को जमीन से बाहर निकाल सकते हैं और इसे एक बिजली संग्यंत्र में ले जा सकते हैं जहां आप इसे जलाते हैं पानी को उबालने के लिए गर्मी का उप्योग करते हैं और उबलते पानी से भाप को बिजली बनाने के लिए टर्बाइन को चालू करने दें इन सभी लाभों के कारण जब द्वितिय विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राजे अमेरिका में बिजली की मांग बढ़ी तो हमने इसे जीवाश्म इंधन से पूरा किया उन्होंने बीस वी शताबदी के उत्तरार्द में हमारे द्वारा निर्मित अधिकांश नईक शमता प्रदान की लगभग साथ सोगी गावाट युद्ध से पहले स्थापित की तुलना में लगभग साथ गुना अधिक स्वच्च स्रोतों से दुनिया की सारी बिजली प्राप्त करना आसान नहीं होगा आज जीवाश्म इंधन दुनिया भर में उत्पन होने वाली सभी बिजली का दो तिहाई हिस्सा है BP विश्व उर्जा 2020 की सांखे किये समीक्षा समय के साथ बिजली असाधारन रूप से सस्ती हो गई है एक अधेयन में पाया गया कि यह 1900 की तुलना में वर्ष 2000 में कम से कम 2000 गुना अधिक किफायती था आज सन्युक्त राजे अमेरिका अपने सकल घरेलू उत्पाद का केवल टू प्रतिशत बिजली पर खर्च करता है एक आश्चरेजनक रूप से कम संख्या जब आप इस पर विचार करते हैं कि हम इस पर कितना भरोसा करते हैं इसका इतना सस्ता होने का मुख्य कारण यह है कि जीवाश्म इंधन सस्ते होते हैं वे व्यापक रूप से उपलब्ध हैं और हमने उन्हें निकालने और उन्हें बिजली में बदलने के लिए बेहतर और अधिक कुशल तरीके विक्सित किये हैं सरकारें जीवाश्म इंधन की कीमतों को कम रखने और उनके उत्पादन को प्रोच साहित करने के लिए भी काफी प्रयास करती है संयुक्त राजे अमेरिका में हम गंतंत्र के शुरुआती दिनों से ऐसा कर रहे हैं कांग्रेस ने 1789 में आयातित कोईले पर अमेरिका का पहला सुरक्षात्मक टैरिफ अधिनियमित किया 1800 के दशक की शुरुआत में यह मानते हुए कि रेल उद्योग के लिए कोईला कितना महत्वपूर्ण था राजियों ने छूट देना शुरू किया इसे कुछ करों से और इसके उत्पादन के लिए अन्यप्रोच साहनों का निर्मान किया 1913 में कॉर्पोरेट आयकर की स्थापना के बाद तेल और गैस उत्पादकों को ड्रिलिंग लागत सहित कुछ खर्चों में कट्वती करने का अधिकार मिला कुल मिलाकर ये करवे प्रतिनिधित्व करते हैं 1950 से 1978 तक कोईले और प्राकृतिक गैस उत्पादकों के समर्थन में लगभग 42 बिलियन आज के डॉलर में और वे आज भी टेक्स कोड में हैं इसके अलावा कोईला और गैस उत्पादकों को संगीय भूमी पर अनुकूल पट्टे की शर्तों से लाब होता है पेंसिल्विनिया के कोईलल सविले में कोईले की सुविधा वाला यह फ्लायर 1900 के आसपास का है सन्युक्त राजे अमेरिका अकेला नहीं है अधिकांश देश जीवाश्म इंधन को सस्ता रखने के लिए विभिन कदम उठाते हैं अंतर राष्ट्री उर्जा एजेंसी आईए का अनुमान है कि जीवाश्म इंधन की खपत के लिए सरकारी सबसिडी 2018 में 400 बिलियन थी जो यह समझाने में मदद करती है कि वे हमारी बिजली आपूर्ती का इतना स्थिर हिस्सा क्यों है कोईले को जलाने लगभग 40 प्रतिशत से आने वाली वैश्विक शक्ती का हिस्सा 30 वर्षों में नहीं बदला है तेल और प्राकृतिक गैस एक साथ तीन दशकों से लगभग 26 प्रतिशत मर्दरा रहे हैं सभी से कहा, जीवाश्म इंधन दुनिया की दो तिहाई बिजली प्रदान करते हैं इस बीच, सौर और पवन, सिवन प्रतिशत के लिए जिम्मेदार हैं 2019 के मध्य तक, दुनिया भर में लगभग 236 गीगावाट मूले के कोईला संयंत्र बनाए जा रहे थे कोईला और प्राकृतिक गैस अब विकास शील देशों में पसंद के इंधन हैं जहां पिछले कुछ दशकों में मांग आसमान चू गई है 2000 और 2018 के बीच, चीन ने अपने द्वारा उपयोग की जाने वाली कोईला बिजली की मात्रा को तीन गुना कर दिया यह सन्यूक्त राजे अमेरिका, मेक्सिको और कनाडा की तुलना में अधिक क्षमता है क्या हम इसे चालू कर सकते हैं और बिना किसी ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन के हमें जितनी बिजली की आवशेक्ता होगी प्राप्त कर सकते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप, हम, से क्या मतलब रखते हैं विशिष्ट नवाचारों के लिए एक बड़े धक्का के साथ साथ पवन और सौर का विस्तार करने के लिए सही नीतियों के साथ सन्यूक्त राजे अमेरिका बहुत करीब हो सकता है लेकिन क्या पूरी दुनिया को जीरो कार्बन बिजली मिल सकती है यह ज्यादा कठिन होगा आईए सन्यूक्त राजे में बिजली के लिए ग्रीन प्रीमियम के साथ शुरुआत करें यह वास्तव में अच्छी खबर है हम केवल मामूली ग्रीन प्रीमियम के साथ अपने उत्सर्जन को समाप्त कर सकते हैं बिजली के मामले में प्रीमियम गैर उत्सर्जक स्रोतों से हमारी सारी शक्ती प्राप्त करने की अतिरिक्त लागत है जिसमें पवन, सौर, पर्मान उर्जा और कोईले और प्राक्रितिक गैस से चलने वाले संयंत्र शामिल हैं जो उन उपकर्णों से लेस हैं जो उनके द्वारा उतपादित कार्बन को पकड़ते हैं याद रखें कि लक्षे केवल पवन और सौर जैसे नवी क्रणिये स्रोतों का उप्योग करना नहीं है लक्षे शूने उत्सरजन प्राप्त करना है इसलिए मैं इन अन्य शूने कार्बन विकल्पों को शामिल कर रहा हूँ प्रीमियम कितना है अमेरिका की पूरी बिजली विवस्था को शूने कार्बन सुरोतों में बदलने से उसत खुद्रादरे 1.3 और 1.7 से इंट प्रती किलोवाट घंटे के बीच बढ़ जाएंगी जो की ज़्यादातर लोग अब भुगतान करते हैं उससे लगभग 15 प्रतिशत अधिक है यह औसत घर के लिए वनेट प्रती माह के ग्रीन प्रीमियम तक जोड़ता है अधिकांश लोगों के लिए बहुत सस्ती हालांकि संभवत कम आय वाले अमेरिकियों के लिए नहीं जो पहले से ही उर्जा पर अपनी आय का दस्वा हिस्सा खर्च करते हैं यदि आप उप्योगिता बिल का भुगतान करते हैं तो आप शायद किलोवाट घंटे से परिचित हैं क्योंकि वे हमारे घरों में बिजली के लिए कैसे शुल्ट लेते हैं लेकिन मामले में आप सोच रहे हैं एक किलोवाट घंटा उर्जा की एक इकाई है जिसका उप्योग यह मापने के लिए किया जाता है कि आप किसी निश्चित समय अवधी में कितनी बिजली का उप्योग करते हैं यदि आप एक घंटे के लिए एक किलोवाट का उप्भोग करते हैं, तो आपने एक किलोवाट घंटे का उप्योग किया है ठेट अमेरिकी परिवार एक दिन में 29 किलोवाट घंटे का उप्योग करता है ओस्तन, संयुक्त राजे में सभी प्रकार के ग्राहकों और राजियों में एक किलोवाट घंटे बिजली की लागत लगभग तेन सेंट होती है हालांकि कुछ जगहों पर यह तीन गुना से भी अधिक हो सकती है यह बहुत अच्छा है कि अमेरिका का ग्रीन प्रीमियम इतना कम हो सकता है यूरूप भी इसी तरह स्थित है एक यूरोपिय व्यापार संग के एक अधेय ने सुझाव दिया कि 90 से 95 प्रतिशत तक अपने पावर ग्रेड को डिकार्बोनाईज करने से औसत दरे लगभग 20 प्रतिशत बढ़ जाएंगी इस अधेय ने अमेरिका के ग्रीन प्रीमियम का अनुमान लगाने के तरीके से एक अलग पद्धति का इस्तेमाल किया दुरभाग्य से कुछ अन्य देश इतने भाग्यशाली है सन्यूक्त राजे अमेरिका में अक्षे उर्जा की एक बड़ी आपूरती है जिसमें प्रशान्ट नॉर्थ वेस्ट में जल विद्यूद, मिडवेस्ट में तेज हवाई और दक्षिन पश्चिम और कैलिफोर्निया में साल भर सौर उर्जाशा मिल हैं अन्य देशों में कुछ सूरज हो सकता है, लेकिन हवा नहीं, या कुछ हवा, लेकिन साल भर कम सूरज, या दोनों में से ज्यादा नहीं और उनके पास कम क्रेडिट रेटिंग हो सकती है, जिससे नए बिजली संयंत्रों में बड़े निवेश को वित्व पोशित करना मुश्किल हो जाता है अफ्रीका और एशिया सबसे कठिन स्थिती में हैं पिछले कुछ दशकों में, चीन ने इतिहास में सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक को पूरा किया है करोडों लोगों को गरीबी से बाहर निकालना और कोईले से चलने वाले बिजली संयंत्रों को बहुत सस्ते में बना कर किया है चीनी फर्मों ने एक कोईला संयंत्र की लागत में उलेखनिय रूप से 75 प्रतिशत की कमी की और अब वे सपश्ट रूप से अधिक ग्राहक चाहते हैं इसलिए वे विकासशील देशों की अगली लिहर को आकरशित करने के लिए एक बड़ा नाटक कर रहे हैं भारत, इंडोनेशिया, वियतनाम, पाकिस्तान और पूरे अफरीका के देश वे संभावित नए ग्राहक क्या करेंगे क्या वे कोईला संयंत्र बनाएंगे या साफ हो जाएंगे उनके लक्षियों और उनके विकल्पों पर विचार करें छोटे पैमाने पर सौर उन गरीब, ग्रामीन क्षेतरों के लोगों के लिए एक विकल्प हो सकता है, जिन्हें रात में अपने सेल फोन चार्ज करने और लाइट चलाने की आवश्यक्ता होती है लेकिन उस तरह का समाधान कभी भी भारी मात्रा में सस्ती हमेशा उपलब्ध बिजली देने वाला नहीं है इन देशों को अपनी अर्थ वेवस्थाओं को शुरू करने की आवश्यक्ता है वे वही करना चाहते हैं, जो चीन ने किया विनिर्मान जैसे उद्योगों को आकरशित करके अपनी अर्थ वेवस्थाओं का विकास करें और कॉल सेंटर वे व्यवसाय जो छोटे पैमाने के नवी करनी उर्जा से कहीं अधिक और कहीं अधिक विश्वसनिय बिजली की मांग करते हैं, आज प्रदान कर सकते हैं अगर ये देश कोईला संयंतरों को चुनते हैं, जैसा की चीन और हर अमीर देश ने किया तो यह जलवायू के लिए एक आपदा होगी लेकिन अभी यह उनका सबसे किफायती विकल्प है यह तुरंत स्पष्ट नहीं है कि पहली जगह में ग्रीन प्रीमियम जैसी कोई चीज क्यों है जब तक वे चल रहे हैं, तब तक प्राकृतिक गैस संयंतरों को इंधन खरीदना पड़ता है सौर खेतों, पवन खेतों और बांधों को अपना इंधन मुफ्त में मिलता है साथ ही यह भी सच है कि जैसे जैसे आप किसी तकनीक को व्यापक स्थर पर ले जाते हैं, वह सस्ती होती जाती है तो हरे रंग में जाने के लिए अतिरिक्त खर्च क्यों होता है एक समस्या यह है कि जीवाश्म इंधन इतने सस्ते हैं क्योंकि उनकी कीमतें जलवायू परिवर्तन की वास्तविक लागत का कारक नहीं है ग्रह को गर्म करके वेजो आर्थिक नुकसान पहुंचाते हैं स्वच्च उर्जा स्रोतों के लिए उनके साथ प्रतिसपर्धा करना कठिन है और हमने जमीन से जीवाश्म इंधन निकालने उनसे उर्जा प्राप्त करने और उस उर्जा को बहुत सस्ते में वित्रित करने के लिए एक प्रणाली बनाने में कई दशक बिताए हैं दूसरा कारण यह है कि जैसा कि मैंने पहले उलेख किया है दुनिया के कुछ क्षेत्रों में अच्छे नवीक्रणिये संसाधन नहीं है 100 प्रतिशत के करीब पहुँचने के लिए हमें बहुत सारी स्वच्च उर्जा को स्थानां तरित करना होगा जहां से इसे बनाया गया है धूप वाले स्थान आदर्श रूप से भूम अध्यरेखा के पास और हवा वाले शेत्र जहां इसकी आवशेक्ता है बादल, हवा रहिद इसके लिए नई पारेशन लाइनों के निर्मान की आवशेक्ता होगी एक महंगा और समय लेने वाला कारे विशेश रूप से यदि इसमें राष्ट्रिय सीमाओं को पार करना शामिल है और जितनी अधिक बिजली लाइने हम स्थापित करते हैं, बिजली की कीमत उतनी ही अधिक होती है वास्तव में बिजली की अंतिम लागत के एक तिहाई से अधिक के लिए पारेशन और वित्रण जिम्मेदार हैं त्री और कई देश अपनी बिजली आपूर्ती के लिए दूसरे देशों पर निर्भर नहीं रहना चाहते हैं। लेकिन सस्ते तेल और महंगी ट्रांसमिशन लाइने ग्रीन प्रीमियम बिजली के सबसे बड़े चालक नहीं हैं। मुखे अपराधी हमारी विश्वसनियता की मांग और रुक-रुक कर चलने का अभिशाप हैं। सूरे और हवा आंतरा एक स्रोथ हैं, जिसका अर्थ है कि वे दिन में 24 घंटे, वर्ष में 365 दिन बिजली उतपन्न नहीं करते हैं। लेकिन सत्ता की हमारी जरूरत रुक-रुक कर नहीं है, हम इसे हर समय चाहते हैं। तो अगर सौर और पवन अग का प्रतिनिधित्व करते हैं, हमारे बिजली मिश्रन का बड़ा हिस्सा है, और हम बड़े आउटेज से बचना चाहते हैं। जब सूरज नहीं चमक रहा हो और हवा नहीं चल रही हो, तो हमें अन्य विकल्पों की आवशेक्ता होगी। किसी भी तरह से अर्थशास्त्र हमारे पक्ष में काम नहीं करेगा। जैसे जैसे हम हंग्रेड प्रतिशत स्वच्च बिजली की ओर बढ़ते हैं, रुकरुक कर एक बड़ी और महंगी समस्या बन जाती है। आंतरायक्ता का सबसे स्पष्ट उदाहरण है, जब सूरज धल जाता है, जिससे हमारी सौरजनित बिजली की आपूर्ती बंध हो जाती है। मान लीजिए कि हम दिन के दोरान उत्पन होने वाली एक किलोवाट घंटे की अतिरिक्त बिजली लेकर उसका भंडारन करके और उस रात का उप्योग करके उस समस्या को हल करना चाहते हैं। आपको इससे कहीं अधिक की आवशेक्ता होगी, लेकिन मैं गनित को आसान बनाने के लिए एक किलोवाट घंटा चुन रहा हूँ, इससे हमारे बिजली के बिल में कितना इजाफा होगा। यह दो कारकों पर निर्भर करता है, बैटरी की लागत कितनी है, और हमें इसे बदलने से पहले यह कितनी देर तक चलेगी। यह 1000 चार्ज से गुजर सकती है और निर्वहन चक्र, तो इस एक किलोवाट घंटे की बैटरी की पूंजी गतलागत 1000 चक्रों में फैली 100 डॉलर होगी, जो प्रती किलोवाट घंटे में 10 सेंट तक काम करती है। यह पहली बार में बिजली पैदा करने की लागत के शीर्ष पर है, जो सौर उर्जा के मामले में 5 सेंट प्रती किलोवाट घंटे जैसा कुछ है। दूसरे शब्दों में, हम रात के उप्योग के लिए जो बिजली स्टोर करते हैं, उसकी कीमत हमें दिन के दोरान चुकाई जाने वाली राशी से तिगुनी होगी, उतपादन के लिए 5 सेंट और स्टोर करने के लिए 10 सेंट, कुल 15 सेंट के लिए। मैं उन शोध करताओं को जानता हूँ जो सोचते हैं, कि वे एक ऐसी बैटरी बना सकते हैं, जो मेरे द्वारा यहां वर्नित बैटरी से 5 गुना अधिक समय तक चलती है। उन्होंने अभी तक ऐसा नहीं किया है, लेकिन अगर वे सही हैं, तो इससे प्रीमियम 10 सेंट से घटकर 2 सेंट हो जाएगा, जो की बहुत अधिक मामूली वृद्धी है। जो भी हो, आज रात की समस्या हल हो सकती है, यदि आप एक बड़ा प्रीमियम देने को तैयार हैं, और मुझे विश्वास है कि नवाचार के साथ हम उस प्रीमियम को कम कर सकते हैं। दुर्भाग्य से, रात के समय का रुकरुक कर निप्टना सबसे कठिन समस्या नहीं है। गर्मी और सर्दी के बीच मौसमी बदलाव और भी बड़ा है। बाधा, इससे निपटने के कई तरीके हैं, जैसे परमानुस अंयंत्र से बिजली जोड़ना या गैस से चलने वाला इलेक्ट्रिक प्लांट जो इसके उत्सरजन को पकड़ लेता है, और किसी भी यथार्थवादी परिद्रिशे में ये विकल्प शामिल होंगे। मैं उन्हें बाद में अध्याय में प्राप्त करूंगा, लेकिन अभी के लिए सादगी के लिए मैं मौसमी भिन्नता की समस्या को सपष्ट करने के लिए बैटरी का उप्योग करूंगा। मान लीजिए कि हम एक किलोवाट घंटे को एक दिन के लिए नहीं बलकि पूरे सीजन के लिए स्टोर करना चाहते हैं। हम इसे गर्मियों के दोरान उत्पन करेंगे और सरदियों में इसका उप्योग स्पेस हीटर चलाने के लिए करेंगी। इस बार बैटरी का जीवन चक्र कोई समस्या नहीं है क्योंकि हम इसे वर्ष में केवल एक बार चार्ज कर रहे हैं। लेकिन मान लीजिए कि हमें बैटरी की खरीद का वित्त पोशन करना है। अब हमने पूंजी में वन जीरो जीरो का करार किया है। जाहिर है कि आप हंद्रेड डॉलर की बैटरी का वित्त पोशन नहीं करेंगे लेकिन यदि आप कई गीगावाट स्टोर करने के लिए परियाप्त खरीद रहे हैं तो आपको वित्त पोशन की आवश्यक्ता हो सकती है। और गणित समान है यदि हम पूंजी पर 5 प्रतिशत ब्याज का भुगतान करते हैं और बैटरी की लागत $100 है हमारे सिंगल किलोवाट घंटे को स्टोर करने के लिए यह अतिरिक्त $5 लागत है। और याद रखें कि हम दिन में सौर उर्जा के लिए कितना भुगतान कर रहे हैं सिर्फ $5 सेंट। निकल की कीमत की बिजली को स्टोर करने के लिए $5 का भुगतान कौन करेगा। मौसमी रुकरूप कर और भंडारन की उच्च लागत एक और समस्या का कारण बनती है। विशेश रूप से सौर उर्जा के बड़े उप्योग करताओं के लिए गर्मियों में अधिक उत्पादन और सर्दियों में कम उत्पादन की समस्या। चूंकी पृत्वी अपनी दुरी पर जोकी हुई है, इसलिए गर्ह के किसी भी हिस्से पर पढ़ने वाले सूरे के प्रकाश की मात्रा चार मौसमों में भिन्न होती है, साथ ही सूरे के प्रकाश की तीवरता भी। भिन्नता कितनी बड़ी है, यह इस बात पर निर्भर करता है, कि आप भूमध्यरेखा से कितनी दूर हैं। इक वाडोर में अनिवारे रूप से कोई बदलाव नहीं हुआ है। सियेटल शेत्र में, जहां मैं रहता हूँ, हमें वर्ष के सबसे लंबे दिन की तुलना में, सबसे छोटे दिन की तुलना में लगभग दुगनी धूप मिलती है। कनाडा और रूस के कुछ हिस्सों को लगभग त्वेल्व गुना अधिक मिलता है। फुर, यह देखने के लिए कि यह भिन्नता क्यों मायने रखती है, आईए एक और विचार प्रयोग करें। कलपना कीजिए कि सियेटल के पास एक शहर है, हम इसे संटाउन कहेंगे, जो साल भर सोर उर्जा का एक गीगावाट उत्पन करना चाहता है। संटाउन का सोलर एरे कितना बड़ा होना चाहिए। एक विकल्प गर्मियों के दोरान एक गीगावाट का उत्पादन करने के लिए परियाप्त पैनल स्थापित करना होगा, जब सूरज की रोशनी भरपूर होती है। लेकिन शहर सर्दियों में भागय से बाहर हो जाएगा, जब उसे केवल आधी धूप ही मिलेगी। वह है। कम पीड़ी और नगर परिशद अच्छी तरह से जानती है कि भंडारन अत्यधिक महंगा है, इसलिए उन्होंने बैटरी से इंकार कर दिया है। दूसरी और संटाउन सर्दियों के छोटे, काले दिनों के लिए आवशेक सभी सौर पैनल लगा सकता है, लेकिन तब तक गर्मी का समय आता है, यह आवशेकता से कहीं अधिक पैदा कर रहा होगा। बिजली इतनी सस्ती होगी कि उन सभी पैनलों को स्थापित करने के खर्च को पूरा करने के लिए शहर को कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। संटाउन गर्मियों के दोरान अपने कुछ पैनलों को बंद करके इस अतियुत पादन समस्या से निपट सकता है, लेकिन तब यह उन उपकरनों में पैसा ढूब जाएगा जो केवल वर्ष के हिस्से के लिए उपयोग किये जाते हैं। इससे शहर के प्रतेक घर और व्यवसाय के लिए बिजली की लागत और भी अधिक बढ़ जाएगी, दूसरे शब्दों में यह शहर के ग्रीन प्रीमियम में जुड जाएगा। संटाउन की स्थिती केवल एक कालपनिक उदाहरण नहीं है। जर्मनी में कुछ ऐसा ही हो रहा है, जिसने अपने महत्वा कांक्षी E.N.E.R.G.I.W.E. कारेकरम के माध्यम से 2050 तक 60 प्रतिशत नवीक्रणी उर्जा का लक्षे निर्धारित किया है। देश ने पिछले एक दशक में अक्षे उर्जा के उप्योग का विस्तार करते हुए अर्बों डॉलर खर्च किये हैं। 2008 के बीच इसकी सौरक्षमता को लगभग 650 प्रतिशत बढ़ा दिया है। और 2010 लेकिन जर्मनी ने जून 2018 में दिसंबर 2018 की तुलना में लगभग 3 गुना अधिक सौर उत्पादन किया। वास्तव में कई बार गर्मियों के दौरान जर्मनी के सौर और पवन सहंत्र इतनी बिजली उत्पन्न करते हैं कि देश इसका उप्योग नहीं कर सकता है। जिनके नेताओं ने शिकायत की है कि यह अपने स्वयम के पावर ग्रेड को प्रभावित कर रहा है और बिजली की लागत में अपरत्याशित जूलों का कारण बन रहा है। रुकरूप कर होने वाली एक और समस्या है और दैनिक या मौसमी किस्म की तुलना में इस एहल करना और भी कठिन है। क्या होता है जब एक चरम घटना किसी शहर को बिना किसी नवीक्रणी उर्जा के कई दिनों तक जीवित रहने के लिए मजबूर करती है। एक ऐसे भविशे की कलपना करें जहां टोक्यो को अपनी सारी बिजली अकेले पवन उर्जासे मिले। और पूरी तरह से सबसे अच्छी बड़े पैमाने की बैटरी में संग्रहीत बिजली पर ही प्राप्त कर सकते हैं। यहां सवाल है टोक्यो को तीन दिनों तक बिजली देने के लिए उन्हें कितनी बैटरियों की आवशेक्ता होगी जब तक की तूफान नहीं गुजरता और वे टरबाइनों को वापस चालू कर सकते हैं। जवाब 14 मिलियन से अधिक बैटरी है। यह एक दशक में दुनिया की तुलना में अधिक भंडारन क्षमता है। खरीद मूले 400 बिलियन बैटरी के जीवनकाल में ओस्तन यह 27 बिलियन से अधिक का वार्शिक खर्ट है। फाइव और यह केवल बैटरीयों की पूंजी गतलागत है। इसमें स्थापना और रखरखाव जैसे अनिखर्ट शामिल नहीं है। यह उदाहरन पूरी तरह से कालपनिक है। कोई भी गंभीरता से नहीं सोचता कि टोक्यो को अपनी सारी बिजली हवा से मिलनी चाहिए या आज की बैटरी में इसे स्टोर करना चाहिए। मैं एक महत्वपूर्ण बिंदू बनाने के लिए इस द्रिष्टांत का उप्योग कर रहा हूँ। बड़े पैमाने पर बिजली का भंडारन करना बेहद कठिन और महंगा है। अधिकांश विशेश गे इस बात से सहमत हैं कि जैसे जैसे हम स्टील बनाने और कार चलाने जैसी अन्यकारबन ग्यहन प्रक्रियाओं का विद्योती करन करते हैं, दुनिया की बिजली आपूर्ती को टू-050 तक दो गुना या तिगुना करने की आवशेक्ता होगी। पैदा कर रहे हैं, उससे तीन गुना से भी ज्यादा की जरूरत होगी। रख रखाव के लिए बिजली संयंतरों को बंद करना और अन्यकारक। उत्पादन क्षमता से हमेशा छोटा होता है, और सौर और पवन जैसे परिवर्तनिय स्रोतों के मामले में यह बहुत छोटा हो सकता है। सभी अतिरिक्त बिजली के साथ हम उप्योग करेंगे और यह मानते हुए किपवन और सौर एक महत्व पूर्ण भूमिका निभाते हैं। 2050 तक अमेरिका के पावर ग्रेड को पूरी तरह से डिकार्बोनाईज करने के लिए अगले 30 वर्षों के लिए हर साल लगभग 75 गीगावाट क्षमता जोडने की आवशेक्ता होगी। क्या यह बहुत है। पिछले एक दशक में हमने सालाना औस्तन 22 गीगावाट जोड़ा है। अब हमें हर साल 3 गुना से अधिक स्थापित करने और अगले 3 दशकों तक गती बनाए रखने की आवशेक्ता है। यह थोड़ा आसान होगा क्योंकि हम सोलर पैनल और विंड तर्बाइन को सस्ता और और भी अधिक कुशल बनाते हैं। अर्थात, जब हम दी गई मात्रा में धूप या हवा से और भी अधिक उर्जा प्राप्त करने के तरीकों का आविशकार करते हैं। सर्वश्रेष्ट सौर पैनल आज एक चौथाई से भी कम सूरे के प्रकाश को बिजली में परिवर्तित करते हैं, और व्यावसाइक रूप से उपलब्ध पैनलों के सबसे सामानने प्रकार के लिए सैध्धान्तिक सीमा लगभग 33 प्रतिशत हैं, जैसे जैसे ये रूप आ करने में मदद करेगी, लेकिन अधिक कुशल पैनल और तर्बाइन परियाप्त नहीं हैं, क्योंकि 22 शताबदी में अमेरिका के निर्मान और 21 वी सदी में हमें क्या करने की आवश्यक्ता है, के बीच एक बड़ा अंतर है, स्थान पहले से कहीं अधिक मायने रखने वाला है इलेक्ट्रिक ग्रेड की शुरुआत के बाद से, उप्योगिताओं ने अधिकांश बिजली संयंतरों को अमेरिका के तेजी से बढ़ते शहरों के करीब रखा है, क्योंकि जीवाश्म इंधन को जहां कहीं से भी निकाला जाता है, वहां से बिजली संयंतरों तक पहुंचा आपकशा करित आसान था बिजली बनाने के लिए नतीज तन, अमेरिका का पावर ग्रेड बिजली संयंत्रों को लंबी दूरी तक इंधन ले जाने के लिए रेल मारगों और पाइप लाइनों पर निर्भर करता है और फिर बिजली को कम दूरी पर उन शहरों में ले जाने के लिए ट्रांसमिशन लाइनों पर निर्भर करता है जिन्हें इसकी आवशेक्ता होती है वह मोडल सौर और पवन के साथ काम नहीं करता है आप किसी बिजली संयंत्र के लिए रेलकार में सूरज की रोशनी नहीं भेज सकते इसे मौके पर ही बिजली में बदलना होगा लेकिन अमेरिका की अधिकांश धूब की आपूर्ती दक्षिन पश्चिम में होती है और हमारी अधिकांश हवा कई प्रमुख शहरी क्षेतरों से दूर महान मैदानों में होती है संक्षेप में, जैसे जैसे हम सभी शून्य कार्बन बिजली के करीब आते जाते हैं, रुकरूप कर होने वाली मुख्य शक्ती लागत को बढ़ा देती है यही कारण है कि जो शहर हरित होने की कोशिश कर रहे हैं वे अभी भी विजली पैदा करने के अन्य तरीकों के साथ सौर और पवन को पूरक करते हैं जैसे कि गैस से चलने वाले बिजली संग्यंत्र जिन्हें मांग को पूरा करने के लिए उपर और नीचे संचालित किया जा सकता है और ये तथाक्थित शिखर शून्य नहीं है कार्बन कल्पना के किसी भी खेंचाव से स्पष्ट होने के लिए सौर और पवन जैसे परिवर्थनी उर्जा स्रोथ हमें शून्य पर लाने में महत्व पूर्ण भूमिका निभा सकते हैं वास्तव में हमें उनकी आवशेक्ता है जहां कहीं भी ऐसा करना की फायती हो वहां हमें अक्षे उर्जा का तेजी से उप्योग करना चाहिए इसका आश्चरेजनक है कि पिछले एक दशक में सौर और पवन उर्जा की लागत में कितनी गिरावट आई है उदाहरन के लिए सौर सेल 2010 और 2020 के बीच लगभग 10 गुना सस्ते हो गए और एक पूर्ण सौर प्रणाली की कीमत अकेले 2019 में 11 प्रतिशत कम हो गई इन घटों का बहुत सारा श्रेय सीखने को जाता है साधारन तथे यह है कि जितनी बार हम किसी उत्पाद को बनाते हैं उतना ही बेहतर होता है हमें उन बाधाओं को दूर करने की आवश्यक्ता है जो हमें अक्षै स्रोतों का अधिक्तम लाब उठाने से रोकती है उदाहरन के लिए अमेरिका के इलेक्ट्रिक ग्रेड को एक सिंगल कनेक्टेड नेटवर्क के रूप में सोचना स्वाभाविक है लेकिन वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं है एक पावर ग्रेड नहीं है बहुत सारे हैं और वे एक पैच्वर्क गडबड हैं जो उस शेत्र से परे बिजली भेजना अनिवारे रूप से असंभव बना देता है जहां इसे बनाया गया है एरिजोना अपने पडोसियों को अतिरिक्त सौर उर्जा बेच सकता है लेकिन देश के दूसरी तरफ किसी राज्य को नहीं हम इस समस्या का समाधान हजारों मील लंबी दूरी की विशेश विद्यूत लाइनों के साथ पूरे देश को पार करके कर सकते हैं जिसे हाई वोल्टेज करंट कहा जाता है यह तकनीक पहले से मौजूद है वास्तव में सन्यूक्त राजे अमेरिका में पहले से ही इन में से कुछ लाइनें स्थापित हैं सबसे बड़ा वाशिक्तन राजे से कैलिफोर्निया तक चलता है लेकिन हमारे इलेक्ट्रिक ग्रिड के बड़े पैमाने पर उन्नेयन के लिए राजनीतिक बाधाएं काफी हैं सेरा सोचिये कि कितने जमीनदार, यूटिलिटी कमपनिया और स्थानिय और राजे सरकारे आपको बिजली लाइनों का निर्मान करने के लिए एक साथ लाने की आवशेक्ता होगी जो दक्षिन पश्चिम से सौर उर्जा को निउ इंगलेंड में ग्राह कों तक ले जा सकें केवल मार्ग चुनना और रास्ते का अधिकार स्थापित करना एक बड़ा उपक्रम होगा, जब आप स्थानिय पार्ग के माध्यम से एक बड़ी बिजली लाइन चलाना चाहते हैं, तो लोग आपत्ती जताते हैं ट्रांसविस्ट एक्सप्रेस पर निर्मान, वायोमिंग से कैलिफोर्निया और दक्षिन पश्चिम में पवंजनित बिजली को स्थाना अंतरित करने के लिए डिजाइन की गई एक ट्रांसमिशन परियोजना 2-0-2-1 में शुरू होने वाली है, योजना शुरू होने के प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग कर रहा हूं जिसमें सन्युक्त राजे को कवर करने वाले सभी पावर ग्रेड का कम्प्यूटर मोडल बनाना शामिल है। उन्होंने जो पाया वह यह है, कि वहा है। राजेओं के लिए पावर ग्रेड को बढ़ाये बिना ऐसा करने का कोई तरीका नहीं है। दूसरे शब्दों में, हम सर्वोत्तम स्थानों में नवीक्रणी उर्जा का निर्मान करके, एक एक इकरित राष्ट्रिय ग्रेड का निर्मान करके, और जहां कहीं भी आवशेक हो, शूने उत्सर्जन इलेक्ट्रोनों को भेज कर पैसे बचाएंगे। 6. आने वाले वर्षों में, जैसे जैसे बिजली हमारे समगर उर्जा आहार का एक बड़ा हिस्सा बन जाएगी, हमें दुनिया भर में ग्रेड के लिए ऐसे मोडलों की आवशेक्ता होगी। वे हमें इस तरह के सवालों के जवाब देने में मदद करेंगे, स्वच्च उर्जा स्रोतों का कौन सा मिश्रन किसी स्थान पर सबसे कुशल होगा। बिजली पर अधिक निर्भर हैं। उदाहरन के लिए, इलेक्ट्रिक कारों को बिजली देने और सर्दियों में गर्म रहने के लिए, हमें कम से कम एक कारक द्वारा प्रतेक घर में विद्यूत सेवा को अपग्रेड करने की आवशेक्ता होगी। दो में से और कई मामलों में उससे भी अधिक भारी तार, क्रांसफोर्मर और अन्य उपकरन लगाने के लिए बहुत सी सडकों को खोदना होगा और बिजली के खंभे पर चड़ना होगा। तो यह लगभग हर समुदाय द्वारा वास्तविक रूप से महसूस किया जाएगा और राजनीतिक प्रभावस्थानिय स्तर पर कम हो जाएगा। प्रोध्योगी की इन उन्नेनों में शामिल कुछ राजनीतिक बाधाओं को दूर करने में मदद कर सकती है। उदाहरन के लिए यदि बिजली की लाइने भूमिगत हो जाती हैं तो वे आंखों की रोशनी से कम नहीं होती हैं। लेकिन आज बिजली की लाइनों को दफनाने से लागत 5 से 10 गुना बढ़ जाती है। समस्या गर्मी है बिजली की लाइने गर्म हो जाती है जब उनके माध्यम से बिजली चल रही होती है यह कोई समस्या नहीं है जब वे जमीन के ऊपर होते हैं गर्मी हवा में फैल जाती है लेकिन भूमिगत गर्मी के लिए कोई जगह नहीं है यदि तापमान बहुत अधिक हो जाता है तो बिजली की लाइने पिघल जाती हैं कुछ कमपनिया अगली पीड़ी के ट्रांसमिशन पर काम कर रही हैं जो गर्मी की समस्या को खत्म कर देगी और भूमिगत लाइनों की लागत को काफी कम कर देगी आज के नवी क्रणी उर्जा को तैनात करना और ट्रांसमिशन में सुधार करना अधिक महत्व पूर्ण नहीं हो सकता है यदि हम अपने ग्रेड को महत्व पूर्ण रूप से अपग्रेड नहीं करते हैं और इसके बजाए प्रतेक शेत्र को अपने दम पर ऐसा करने के लिए कहते हैं तो ग्रीन प्रीमियम 15 से 30 प्रतिशत नहीं हो सकता है यह 100 प्रतिशत या अधिक हो सकता है जब तक हम बड़ी मात्रा में का उप्योग नहीं करते हैं पर्मान उर्जा जो मैं अगले भाग में प्राप्त करूंगा सन्यूक्त राजे अमेरिका में शून्य के हर रास्ते के लिए हमें उतनी ही पवन और सौर उर्जा स्थापित करने की आवश्यक्ता होगी जितनी हम निर्मान कर सकते हैं और इसके लिए जगह ढूंड सकते हैं यह कहना मुश्किल है कि अंत में अमेरिका की कितनी बिजली अक्षे उर्जा से आएगी लेकिन हम जो जानते हैं वह यह है कि अब और 2050 के बीट हमें उन्हें बहुत तेजी से बनाना होगा फाइव से टेन गुना तेज के क्रम में हम की तुलना में अभी कर रहे हैं और याद रखें कि जब सौर और पवन संसाधनों की बात आती है तो अधिकांश देश संयुक्त राजे अमेरिका की तरह भागयशाली नहीं होते हैं तथे यह है कि हम नवीक्रणी उर्जा से अपनी बिजली का एक बड़ा प्रतिशत उत्पन करने की उम्मीद कर सकते हैं नियम के बजाए अपवाद है इसलिए जब हम सौर और पवन की तैनाती, तैनाती, तैनाती करते हैं तब भी दुनिया को कुछ नए स्वच बिजली आविशकारों की भी आवशेक्ता होगी पहले से ही बहुत सारे महान शोध चल रहे हैं अगर कोई एक चीज है, जो मुझे अपने काम के बारे में पसंद है तो वह है शीर्ष वैग्यानिकों और उद्यमियों से मिलने और उनसे सीखने का अवसर पिछले कुछ वर्षों में, ब्रेकत्रू एनरजी में अपने निवेश के माध्यम से और अन्य तरीकों से मैंने कुछ संभावित सफलताओं के बारे में सुना है, जो बिजली में शूने उत्सरजन प्राप्त करने के लिए आवशेक क्रांती हो सकती है ये विचार विकास के विभिन्न चर्णों में हैं, कुछ अपेक शाकरित परिपक्त्व और अच्छी तरह से परीक्षन किये गए हैं, जबकि अन्य स्पष्ट रूप से पागल हैं लेकिन हम कुछ पागल विचारों पर दाम लगाने से नहीं दर सकते कम से कम कुछ सफलताओं की गारंटी देने का यही एक मात्र तरीका है कार्बन मुक्त बिजली बनाना परमानू विखंदन यहां परमानू ओर्जा के लिए एक वाकय का मामला है यह एक मात्र कार्बन मुक्त उर्जा स्रोत है जो मजबूती से दिन और रात हर मौसम में प्रित्वी पर लगभग कहीं भी बिजली वित्रित कर सकता है जो बड़े पैमाने पर काम करने के लिए सिद्ध हुआ है कोई अनिस्वच उर्जा स्रोत इसके करीब भी नहीं आता है जो आज परमानु पहले से ही उपलब्ध करा रहा है यहां मेरा मतलब है परमानु विखंदन उर्जा प्राप्त करने की प्रक्रिया परमानु को अलग करके मैं अगले भाग में इसके समकक्ष परमानु संगलेन के बारे में बात करूंगा संयुक्त राजे अमेरिका को अपनी बिजली का लगभग 20 प्रतिशत परमानु संयंतरों से मिलता है फ्रांस की दुनिया में सबसे ज्यादा हिस्सेदारी है जो अपनी 70 प्रतिशत बिजली परमानु से प्राप्त करती है याद रखें कि तुलनात्मक रूप से सौर और पवन मिलकर दुनिया भर में लगभग 7 प्रतिशत प्रदान करते हैं और ऐसे भविशे की कल्पना करना कथिन है जहां हम अधिक परमानु उर्जा का उप्योग किये बिना अपने पावर ग्रेड को किफायती रूप से डी कार्बोनाईज कर सकें 2018 में Massachusetts Institute of Technology के शोधकरताओं ने संयुक्त राजे में शूनि होने के लिए लगभग 1000 परिद्रिशियों का विशलेशन किया बिजली के सुरूत का उप्योग करने वाले सभी सबसे सस्ते रास्ते जो स्वच्च और हमेशा उपलब्ध होते हैं अर्थात पर्मान उर्जा की तरह एक उस तरह के सुरूत के बिना शूनि कार्बन बिजली प्राप्त करने में बहुत अधिक खर्च आएगा जब सीमेन, स्टील और कांच जैसी सामगरियों का कुशलता पूर्वक उप्योग करने की बात आती है तो पर्मान उस अंत्र भी नंबर एक होते हैं यह चार्ट आपको दिखाता है कि विभिन स्रोतों से बिजली की एक इकाई उत्पन करने में कितनी सामगरी लगती है पावर प्लांट बनाने और चलाने में कितना सामान लगता है यह पौधे के प्रकार पर निर्भर करता है अन्य स्रोतों की तुलना में उत्पन बिजली की प्रती यूनिट बहुत कम सामगरी का उप्योग करते हुए पर्मान उस सबसे कुशल है अमेरिकी उर्जा विभाग देखें की पर्मान उस टैक कितना छोटा है इसका मतलब है कि आप बिजली संयंत्र के निर्मान और चलाने में जाने वाली प्रतेक पाउंड सामगरी के लिए कहीं अधिक उर्जा प्राप्त कर रहे हैं जब हम उन सामगरीयों का उत्पादन करते हैं तो उत्सरजित होने वाली सभी ग्रीन हाउस कैसों को देखते हुए यह एक प्रमुख विचार है इसके बारे में अधिक विस्तार के लिए अगला अध्याय देखें और ये आंकडे इस तथे को ध्यान में नहीं रखते हैं कि सौर और पवन खेतों को आम तोर पर परमानू संयंतरों की तुलना में अधिक भूमी की आवश्यक्ता होती है और वे केवल 25 से 40 प्रतिशत समय बिजली पैदा करते हैं बनाम परमानू के लिए 90 प्रतिशत तो इस चार्ट शो की तुलना में अंतर और भी अधिक नाट किये है यह कोई रहसे नहीं है कि परमानू उर्जा की अपनी समस्याएं है आज निर्मान करना बहुत महेंगा है मानविय भूल दूर घटना का कारण बन सकती है यूरेनियम जो इंधन का उप्योग करता है उसे हथियारों में उप्योग के लिए परिवर्तित किया जा सकता है कच्रा खत्रनाक है और स्टोर करना मुश्किल है सन्यूक्त राजे अमेरिका में 3 माइल दूईब पूर्व U.S.S.R. में चेर्नोबिल और जापान में फुकुशिमा में हाई प्रोफाइल दूर घटनाओं ने इन सभी जोखिमों पर प्रकाश डाला वास्तविक समस्याएं हैं जो उन आपदाओं का कारण बनी लेकिन उन समस्याओं को हल करने के लिए काम करने के बजाए हमने शेत्र को आगे बढ़ाने की कोशिश करना बंद कर दिया कल्पना कीजिए कि अगर एक दिन हर कोई एक साथ मिल गया और कहा अरे कारें लोगों को मार रही हैं वे खत्रनाक हैं चलो गाड़ी चलाना बंद करें और इन आटो मोबाइल्स को छोड़ दें यह हास्यासपद होगा बिलकुल हमने ठीक इसके विपरीत किया हमने कारों को सुरक्षित बनाने के लिए नवाचार का इस्तेमाल किया लोगों को विंदर शील्ड से उड़ने से रोकने के लिए हमने सीट बेल्ट और एयर बैग का आविशकार किया दुरघटना के दोरान यात्रियों की सुरक्षा के लिए हमने सुरक्षित सामगरी और बेहतर डिजाइन तयार किये पारकिंग में पैदल चलने वालों की सुरक्षा के लिए हमने रेर रव्यू कैमरे लगाना शुरू किया परमान उर्जा कारों की तुलना में बहुत कम लोगों को मारती है उस मामले के लिए यह किसी भी जीवाश्म इंधन की तुलना में बहुत कम लोगों को मारता है फिर भी हमें इसमें सुधार करना चाहिए जैसा कि हमने कारों के साथ किया एक एक करके समस्याओं का विशलेशन करके और उन्हें नवाचार के साथ हल करने के लिए निर्धारित किया वैग्यानिकों और इंजीनिरों ने विभिन समाधान प्रस्तावित किये हैं मैं टेरा पौवर द्वारा बनाए गए द्रिष्टिकों के बारे में बहुत आशावादी हूँ एक कमपनी जिसे मैंने टू जीरो जीरो एट में स्थापित किया था अगली पीड़ी के परमानू रियेक्टर को डिजाइन करने के लिए परमानू भौतिकी और कम्प्यूटर मोडलिंग में कुछ बेहतरीन दिमागों को एक साथ लाया क्योंकि कोई भी हमें वास्तविक दुनिया में प्रायोगिक रियेक्टर बनाने नहीं दे रहा था हमने बेलेव्यू वाशिक्टन में सुपर कम्प्यूटर की एक प्रयोगशाला स्थापित की जहां टीम विभिन रियेक्टर डिजाइनों के डिजिटल सिमूलेशन चलाती है हमें लगता है कि हमने एक ऐसा मोडल बनाया है जो ट्रेवलिंग वेव रियेक्टर नामक डिजाइन का उप्योग करके सभी प्रमुख समस्याओं को हल करता है क्या परमान उर्जा खत्रनाक है यदि आप प्रती यूनिट बिजली के कारण होने वाली मोतों की संख्या की गणना नहीं कर रहे हैं जैसा की यह चार्ट दिखाता है यहां संख्याएं उर्जा पैदा करने की पूरी प्रक्रिया को कवर करती हैं इंधन निकालने से लेकर उन्हें बिजली में बदलने तक साथ ही साथ पर्यावरनिये समस्याएं जैसे वायू प्रदूशन डेटा में हमारी दुनिया टेरा पावर का रियेक्टर कई अलग अलग प्रकार के इंधन पर चल सकता है जिसमें अन्य पर्मानु सुविधाओं से अपशिष्ट भी शामिल है रियेक्टर आज के संयंत्रों की तुलना में बहुत कम अपशिष्ट उत्पन्न करेगा पूरी तरह से स्वचालित होगा मानविय त्रुटी की संभावना को समाप्त करेगा और इसे हमले से बचाते हुए भूमिगत बनाया जा सकता है अन्त में पर्मानु प्रतिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए कुछ सरल विशेष्टाओं का उपयोग करते हुए डिजाइन स्वाभाविक रूप से सुरक्षित होगा उदाहरन के लिए रेडियो धर्मी इंधन पिन में निहित होता है जो बहुत गर्म होने पर फैलता है जो पर्मानु प्रतिक्रिया को धीमा कर देता है और अतिताप को रोकता है भौतिक विज्यान के नियमों से दुर घटनाओं को सचमुच रोका जा सकता है हम अभी भी एक नए संग्यंत्र पर जमीन तोड़ने से वर्षों दूर है अब तक टेरा पावर का डिजाइन केवल हमारे सुपर कम्प्यूटरों में मौजूद है हम साथ काम कर रहे हैं हमारा पहला प्रोटोटाइप बनाने पर अमेरिकी सरकार परमानू संग्लेयन परमानू ऊर्जा के लिए एक और पूरी तरह से अलग द्रिष्टिकों है जो काफी आशाजनक है लेकिन उपभोकताओं को बिजली की आपूरती से कम से कम एक दशक दूर है परमानू को अलग करके ऊर्जा प्राप्त करने के बजाए जैसा कि विखंडन करता है इसमें उन्हें एक साथ धकेलना या उन्हें फ्यूज करना शामिल है संग्लेयन उसी मूल प्रक्रिया पर निर्भर करता है जो सूरे को शक्ती प्रदान करता है आप एक गैस से शुरू करते हैं अधिकांश शोध कुछ प्रकार के हाइडरोजन पर केंद्रित होते हैं और इसे असाधारन रूप से गर्म करते हैं अच्छी तरह से 50 मिलियन डिग्री सेलसियस से अधिक जबकी यह विद्यूत आवेशित अवस्था में होता है जिसे प्लाजमा के रूप में जाना जाता है इन ताप मानों पर कंड इतनी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं कि वे एक दूसरे से टकराते हैं और एक साथ फ्यूज हो जाते हैं जैसे सूरे में हाइडरोजन परमानों करते हैं जब हाइड्रोजन के कन्फ्यूज हो जाते हैं तो वे हीलियम में बदल जाते हैं और इस प्रक्रिया में वे बहुत अधिक उर्जा छोड़ते हैं जिसका उपयोग बिजली उत्पन्न करने के लिए किया जा सकता है वेग्यानिकों के पास प्लाजमा रखने के विभिन तरीके हैं सबसे सामानने तरीके या तो शक्तिशाली चुम्बक या लेजर का उपयोग करते हैं हाला कि यह अभी भी प्रायोगिक चरण में है लेकिन फ्यूजन में बहुत कुछ है क्योंकि यह हाइड्रोजन जैसे सामानने रूप से उपलब्ध तत्वों पर चलेगा इंधन सस्ता और भरपूर होगा मुखे प्रकार का हाइड्रोजन जो आमत और पर संगलेण में उपयोग किया जाता है उसे समुदरी जल से निकाला जा सकता है और यह कई हजारों वर्षों से दुनिया की उर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए परियाप्त है फ्यूजन के अपशिष्ट उत्पाद सेकडों वर्षों के लिए रेडियो धर्मी होंगे अपशिष्ट प्लूटोनियम और विखंडन से अन्य तत्वों के लिए सेकडों हजारों की तुलना में और बहुत निचले स्तर पर रेडियो धर्मी अस्पताल के कच्छरे के रू बंद कर देते हैं तो संगलेन बंद हो जाता है व्यवहार में हालां की संगलेन करना बहुत कठिन है परमानु वैग्यानिकों के बीच एक पुराना मजाक है फ्यूजन 40 साल दूर है और यह हमेशा रहेगा जाहिर है मैं मजाक शब्द का प्रयोग शिथिल रूप से कर रहा हूँ बड़ी बाधाओं में से एक यह है कि संगलेन प्रतिक्रिया को दूर करने में इतनी उर्जा लगती है कि आप इससे बाहर निकलने की तुलना में प्रक्रिया में अधिक डालते हैं और जैसा कि आप कलपना कर सकते हैं कि इसमें शामिल तापमान को देखते हुए रिय वोकता उपयोग कर सकते हैं वे केवल शोध उद्देशियों के लिए हैं वर्तमान में निर्मानाधीन सबसे बड़ी परियोजना छह देशों और यूरोपिये संग के बीच एक सहयोग दक्षिनी फ्रांस में एक प्रायोगिक सुविधा है जिसे ITAR के रूप में उच्चार तक ITAR से अपना पहला प्लाजमा उत्पन करने की उम्मीद है और 2030 के दशक के अंत में अतिरिक्त शक्ती उत्पन करने के लिए इसे संचालित करने की आवश्यक्ता से टेन गुना अधिक यह फ्यूजन के लिए किट्टी होट पल होगा एक बड़ी उपलब्धी जो हमें एक व्यावसाइक प्रदर्शन संहिंत्र के निर्मान की राह पर ले जाएगी और अधिक नवाचार आ रहे हैं जो फ्यूजन को और अधिक व्यावहारिक बना सकते हैं उदाहरण के लिए मैं उन कमपनियों के बारे में जानता हूँ जो पलाजमा रखने के लिए अधिक मजबूत चुम्बकिय शेत्र बनाने के लिए उच्चतापमान वाले सुप्रकंडक्टर्स का उप्योग कर रही हैं यदि यह द्रिष्टी कोंग काम करता है तो यह हमें संगलेयन रियेक्टरों को बहुत छोटा और इसलिए सस्ता और अधिक तेजी से बनाने की अनुमती देगा लेकिन मुखे बिंदू यह नहीं है कि किसी एक कमपनी के पास पर्मानुवी खंदन या संगलेयन में एक ही सफलता का विचार है जिसकी हमें आवशेक्ता है सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पर्मानुवी और जाके शेत्र को आगे बढ़ाने के बारे में दुनिया एक बार फिर गंभीर हो गई है इसे अन्देखा करना बहुत ही आशाजनक है अब तटिये हवाओं पवन तरबाइनों को समुद्र या अनजल निकाय में रखने से विभिन लाब होते हैं क्योंकि कई बड़े शहर तट के पास हैं हम उन जगहों के बहुत करीब बिजली पैदा कर सकते हैं जहां इसका इस्तेमाल किया जाएगा और कई ट्रांसमिशन समस्याओं में नहीं चलेंगी अब तटिये हवाओं आम तोर पर अधिक तेजी से चलती हैं इसलिए रुक रुक कर चलने वाली हवाओं भी कम होती हैं इन लाभों के बावजूद अब तटिये पवन वर्तमान में बिजली पैदा करने के लिए दुनिया की कुलक शमता का केवल एक छोटा सा हिस्सा है 2019 में लगभग 0.4 प्रतिशत इसमें से अधिकांश यूरोप में है खासकर उत्तरी सागर में संयुक्त राजे अमेरिका में सिर्फ 30 मेगावाट स्थापित है और यह सब रोड आईलेंड के तट पर एक परियोजना में है याद रखे कि अमेरिका लगभग 1.000 गीगावाट का उप्योग करता है इसलिए अब थटिये हवादेश की बिजली का लगभग 132 वाँ हिस्सा प्रदान करती है अब थटिये पवन उद्योग के लिए कहीं और नहीं बलकी ऊपर जाना है कमपनियां तरबाइनों को बड़ा बनाने के तरीके ढून रही हैं ताकि हर एक अधिक बिजली पैदा कर सके और वे बड़ी धातू की वस्तों को समुद्र में रखने में शामिल इंजीनिरिंग चुनोतियों में से कुछ को हल कर रहे हैं जैसे जैसे ये नवाचार कीमत को कम करते हैं देश अधिक तरबाइन स्थापित कर रहे हैं चतूर सरकारी सबसीडी के लिए धन्यवाद जिसने कमपनियों को इसमें निवेश करने के लिए प्रोच साहित किया चीन अप्थटिये पवन में बड़ा निवेश कर रहा है और संभवत 2030 तक इसका दुनिया का सबसे बड़ा उपभोगता होगा संयुक्त राजे अमेरिका में काफी अप्थटिये पवन उपलब्ध है विशेश रूप से निव इंग्लेंड, उत्तरी कैलिफोर्निया और ओरेगन, गल्फ कोस्ट और ग्रेट लेक्स में सिध्धान्त रूप में हम इससे 2000 गीगावाट उत्पन्न कर सकते हैं हमारी वर्तमान जरूर्तों को पूरा करने के लिए पर्याप्त से अधिक लेकिन अगर हम इसक्षमता का लाब उठाने जा रहे हैं तो हमें तर्बाइन लगाना आसान बनाना होगा आज पर्मिट प्राप्त करने के लिए आपको एक नौकरशाही गौन्टलेट चलाने की आवश्यक्ता होती है आप सीमित संख्या में संगिये पट्टों में से एक खरीदते हैं फिर पर्यावरनिये प्रभाव विवरन उत्पन करने के लिए एक बहुवर्शिये प्रक्रिया से गुजरते हैं फिर अतिरिक्त राजे और स्थानिये परमिट प्राप्त करते हैं और रास्ते के प्रतेक चरण में समुद्र तटके संपत्ती मालिकों परेटन उद्योग, मच्छुआरों और पर्यावरन समूहों द्वारा आपका विरोध किया जा सकता है, ठीक है या नहीं अब थटिये पवन बहुत सारे वादे रखती है, यह सस्ता हो रहा है और कई देशों को डी कार्बोनाईज करने में मदद करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है भूतापी यह गहरे भूमिगत, कुछ सो फीट के करीब, एक मील जितना नीचे, गर्म चटाने हैं, जिनका उप्योग कार्बन मुक्त बिजली उत्पन करने के लिए किया जा सकता है हम उच्च दबाव पर पानी को चटानों में पंप कर सकते हैं, जहां यह गर्मी को अवशोशित करता है, और फिर एक और छेद निकलता है, जहां यह तरबाइन को घुमाता है, या किसी अन्य तरीके से बिजली उत्पन करता है लेकिन हमारे पैरों के नीचे की गर्मी का फाइदा उठाने के अपने नुकसान है इसका उर्जा घनत्व, हमें प्रती वर्ग मीटर जितनी उर्जा मिलती है, काफी कम है 2009 की अपनी शांदार पुस्तक, सस्टेनेबल एनरजी विदाउट द्लहोट एयर में, डेविड मेके ने अनुमान लगाया कि भूतापिय यूके की उर्जा जरूरतों के टू प्रतिशत से भी कम को पूरा कर सकता है और यहां तक की देश के हर वर्ग मीटर का दोहन करने और करने की आवशेकता होगी हमें उस तक पहुचने के लिए कोई भी खोदने पड़ते हैं और समय से पहले यह जानना कठिन है कि कोई दिया हुआ कुआ हमारे लिए आवशेक उश्मा उत्पन्न करने वाला है या कितने समय के लिए भूतापिय के लिए खोदे गए सभी कोई में से लगभग 40 प्रतिशत गर्धे बन गए हैं और भूतापिय दुनिया भर में केवल कुछ स्थानों पर ही उपलब्ध है सबसे अच्छे स्थान उप्र उसत ज्वालामुखी गतिविधी वाले शेत्र होते हैं हालांकि इन समस्याओं का मतलब है कि भूतापिय दुनिया की बिजली खपत में केवल मामूली योगदान देगा फिर भी यह निर्धारित करने लायक है उन्हें एक केट करके हल करें जैसे हमने कारों के साथ किया था कमपनिया विभिन नवाचारों पर काम कर रही हैं जो पिछले कुछ वर्षों में तेल और गैस ड्रिलिंग को इतना अधिक उत्पादक बनाने वाली तकनीकी प्रगती पर आधारित होंगी उदाहरन के लिए कुछ उन्नत सेंसर विक्सित कर रहे हैं जो आशाजनक भूतापिये कोईं को ढूंधना आसान बना सकते हैं अन्यक शैतिज ग्रिल का उप्योग कर रहे हैं ताकि वे इन भूतापिये स्रोतों को अधिक सुरक्षित और कुशलता से टैप कर सकें यह इस बात का एक बेहतरीन उदाहरन है कि कैसे मूल रूप से जीवा श्मेंधन उद्योग के लिए विक्सित की गई तकनीक वास्तव में हमें शून्य उत्सर्जन की ओर ले जाने में मदद कर सकती है बिजली भंडारन बैटरी मैंने जितना सोचा था उससे कहीं अधिक समय मैंने बैटरी के बारे में सीखने में बिताया है मैंने कभी कलपना की तुलना में स्टार्ट अप बैटरी कमपनियों पर अधिक पैसा खो दिया है मेरे आश्चरे के लिए लिथियम आयन बैटरी की सभी सीमाओं के बावजूद जो आपके लैपटॉक और मोबाइल फोन को शक्ती देते हैं, उनमें सुधार करना मुश्किल है आविश्कारकों ने उन सभी धातों का अधेयन किया है, जिनका हम बैटरी में उप्योग कर सकते हैं, और ऐसा लगता नहीं है, कि ऐसी सामगरिया हैं, जो हमारे द्वारा पहले से बनाई जा रही बैटरी की तुलना में काफी बेहतर बैटरी बनाती हैं मुझे लगता है, कि हम उन्हें तीन के कारक से सुधार सकते हैं, लेकिन पचास के कारक से नहीं फिर भी, आप एक अच्छे आविश कारक को नीचे नहीं रख सकते मैं सस्ती बैटरी पर काम कर रहे कुछ शांदार इंजीनिरों से मिला हूँ जो एक शहर के लिए परियाप्त उर्जा स्टोर कर सकते हैं, जिसे हम ग्रेडर स्केल बैटरी कहते हैं जो फोन या कम्प्यूटर चलाने वाले छोटे लोगों के विपरीत है और इसे मौसमी के माध्यम से प्राप्त करने के लिए परियाप्त समय तक पकरते हैं, रुक रुक कर एक आविशकारक जिसकी मैं प्रशनसा करता हूँ, एक ऐसी बैटरी पर काम कर रहा है जो पारंपरिक बैटरी में प्रयुक्त ठोस धातों के बजाए तरल धातों का उप्योग करती है विचार यह है कि तरल धातु आपको बहुत तेजी से अधिक उर्जा संग्रहीत करने और वित्रित करने देती है ठीक उसी तरह की जब आप एक पूरे शहर को बिजली देने की कोशिश कर रहे होते हैं तकनीक एक प्रयोगशाला में सिद्ध हो चुकी है और अब टीम इसे किफायती बनाने और यह साबित करने की कोशिश कर रही है कि यह शेत्र में काम करती है अन्यफलो बैटरी नामक किसी चीज पर काम कर रहे हैं जिसमें अलग-अलग टैंकों में तरल पदार्थ जमा करना और फिर पंप करके बिजली पैदा करना शामिल है एक साथ तरल पदार्थ जितने बड़े टैंक उतनी ही अधिक उर्जा आप स्टोर कर सकते हैं और बैटरी जितनी बड़ी होगी वह उतनी ही किफायती हो जाएगी पंप हाइडरो यह शहर के आकार की उर्जा के भंडारन का एक तरीका है और यह इस तरह काम करता है जब बिजली सस्ती होती है उदाहरन के लिए जब एक तेज हवा आपके तरबाइनों को वास्तव में तेजी से बदल रही है तो आप एक पहाडी को एक जलाशे में पानी पंप करते हैं फिर जब बिजली की मांग बढ़ जाती है तो आप पानी को वापस पहाडी से नीचे बहने देते हैं इसका उपयोग तरबाइन को घुमाने और अधिक बिजली पैदा करने के लिए करते हैं पंपेड हाइडरो दुनिया में ग्रेडसकेल बिजली भंडारन का सबसे बड़ा रूप है दुरभाग्य से यह ज़्यादा नहीं कह रहा है सन्युक्त राजे में टेन सबसे बड़ी सुविधाएं देश की बिजली की खपत के एक घंटे से भी कम समय में स्टोर कर सकती हैं आप शायद अनुमान लगा सकते हैं कि यह वास्तव में क्यों नहीं निकला है एक पहाड़ी पर पानी पंप करने के लिए आपको पानी का एक बड़ा जलाशे और निश्चित रूप से एक पहाड़ी की आवश्यक्ता होती है या तो बिना आप भाग्य से बाहर हैं कई कमपनिया विकल्प पर काम कर रही हैं एक यह देख रहा है कि क्या आप पानी के अलावा कुछ और उपर ले जा सकते हैं उदाहरन के लिए कंकर दूसरा एक ऐसी प्रक्रिया पर काम कर रहा है जो पहाड़ी को तो दूर करेगी लेकिन पानी को नहीं आप पानी को भूमिगत पंप करते हैं उसे दबाव में रखते हैं और जब आप तर्बाइन चालू करने के लिए तैयार होते हैं तो उसे छोड़ देते हैं यदि यह द्रिष्टि कोंग काम करता है तो यह जादूई होगा क्योंकि चिंता करने के लिए जमीन के ऊपर बहुत कम उपकरन होंगे धर्मल भंडारन यहाँ धारना यह है कि जब बिजली सस्ती होती है तो आप इसका इस्तेमाल कुछ सामगरी को गर्म करने के लिए करते हैं फिर जब आपको अधिक बिजली की आवश्यक्ता होती है, तो आप उश्मा का उप्योग उश्मा इंजन के माध्यम से बिजली उत्पन्न करने के लिए करते हैं. यह 50 या 60 प्रतिशत दक्षता पर काम कर सकता है, जो बुरा नहीं है. इंजीनीरों को ऐसी कई सामगरियों के बारे में पता है, जो बिना अधिक उर्जा खोए लंबे समय तक गर्म रह सकती हैं. सबसे आशाजनक द्रिश्टिकुन, जिस पर कुछ वैग्यानिक और कमपनियां काम कर रही हैं, वह है गर्मी को पिगले हुए नमक में संग्रहित करन टेरा पावर में, हम यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं, कि पिगले हुए नमक का उप्योग कैसे किया जाए ताकि, यदि हम एक संग्यंत्र बनाने में सक्षम हों, तो हमें दिन के दौरान सौर उर्जा से उत्पन्न बिजली के साथ प्रतिस परधा नहीं करनी पड़े विचार यह होगा कि दिन के दौरान उत्पन्न गर्मी को संग्रहित किया जाए, फिर इसे रात में बिजली में परिवर्थित किया जाए, जब सस्ती सौर उर्जा उपलब्ध नहो सस्ता हाइडरोजन मुझे उम्मीद है कि हमें भंडारन में कुछ बड़ी सफलताय मिलेंगी लेकिन यह भी संभव है कि कुछ इनोवेशन साथ आएंगे और यह सब बनाएंगे विचार अप्रचलित जिस तरह से परसनल कम्प्यूटर आया और कमोबेश टाइप राइटर को अनावशेक बना दिया सस्ता हाइडरोजन बिजली के भंडारन के लिए ऐसा कर सकता है इसका कारण यह है कि हाइडरोजन इन्धन सेल बैटरी में एक प्रमुख घटक के रूप में कारे करता है इन्धन कोशिकाओं को अपनी उर्जा दो गैसों आम तोर पर हाइडरोजन और ऑक्सीजन के बीच रासायनिक प्रतिक्रिया से प्राप्त होती है और उनका एक मात्र उपउतपाद पानी है हम हाइडरोजन बनाने के लिए सौर या पवन फार्म से बिजली का उप्योग कर सकते हैं हाइडरोजन को संपीडित गैस या किसी अन्य रूप में संग्रहीत कर सकते हैं और फिर मांग पर बिजली उत्पन करने के लिए इसे इंधन सेल में डाल सकते हैं वास्तव में हम कार्बन मुक्त इंधन बनाने के लिए स्वच बिजली का उप्योग कर रहे होंगे जिसे वर्षों तक संग्रहीत किया जा सकता है और एक पल की सूचना पर वापस बिजली में बदल दिया जा सकता है और हम उस स्थान की समस्या का समाधान करेंगे जिसका मैंने पहले उलेक किया था हालांकि आप रेलकार में सूरज की रोशनी नहीं भेज सकते हैं आप इसे पहले इंधन में बदल सकते हैं और फिर इसे किसी भी तरह से भेज सकते हैं यहा समस्या है अभी कार्बन उत्सरजित किये बिना हाइडरोजन का उत्पादन करना महंगा है यह बिजली को सीधे बैटरी में स्टोर करने जितना कुशल नहीं है क्योंकि पहले आपको हाइडरोजन बनाने के लिए बिजली का उपयोग करना पड़ता है और बाद में आप उस हाइडरोजन का उपयोग बिजली बनाने के लिए करते हैं इन सभी कदमों को उठाने का मतलब है कि आप रास्ते में उर्जा खो देते हैं हाइड्रोजन भी एक बहुत हलकी गैस है जिससे उचित आकार के कंटेनर में स्टोर करना मुश्किल हो जाता है यदि आप गैस पर दबाव डालते हैं तो इसे स्टोर करना आसान होता है आप समान वॉल्यूम कंटेनर में अधिक निचोड सकते हैं लेकिन क्योंकि हाइड्रोजन के अनुट इतने छोटे होते हैं जब वे दबाव में होते हैं तो वे वास्तव में धातों के माध्यम से पला करता है जैसे आप भरते हैं अन्त में हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलिसिस कहा जाता है बनाने की प्रक्रिया में विभिन सामगरियों इलेक्ट्रोलाइजर के रूप में जाना जाता है कि भी आवशेक्ता होती है जो काफी महंगी होती हैं कैलिफोर्निया में जहां इंधन सेल पर चलने वाली कारे अब उपलब्ध हैं हाइड्रोजन की लागत कैसोलीन के लिए 5.60 डॉलर प्रती गैलन के भुगतान के बराबर है इसलिए वैग्यानिक सस्ती सामगरी के साथ प्रयोग कर रहे हैं जो इलेक्ट्रोलाइजर के रूप में काम कर सकती है अन्य नवाचार कारबन कैप्चरिंग हम प्राकृतिक गैस और कोयले से बिजली बनाना जारी रख सकते हैं लेकिन कारबन डाइ ओकसाइड को वाईू मंदल में आने से पहले ही चूस लेते हैं इसे कारबन कैप्चर और स्टोरेज कहा जाता है और इसमें उत्सर्जन को अवशोशित करने के लिए जीवाश मैंधन संयंत्रों में विशेश उपकरन स्थापित करना शामिल है ये, point capture, device दशकों से मौजूद हैं लेकिन वे खरीदने और संचालित करने के लिए महंगे हैं वे आम तोर पर शामिल ग्रीन हाउस गैसों में से केवल 90 प्रतिशत पर कबजा करते हैं और बिजली कमपनियों को उन्हें स्थापित करने से कुछ भी हासिल नहीं होता है तो बहुत कम उप्योग में हैं स्मार्ट सारवजनिक नीतियां कार्बन कैप्चर का उप्योग करने के लिए प्रोथ साहन पैदा कर सकती हैं जिस विशे पर हम अध्याय 10 और 11 में वापस आएंगे इससे पहले मैंने एक संबंधित तकनीक का उलेक किया था जिसे डाइरेक्ट एयर कैप्चर कहा जाता है इसमें ठीक वही शामिल है जो नाम का तात पर है सीधे हवा से कार्बन कैप्चर करना बिन्दू कैप्चर की तुलना में D.A.C. अधिक लचीला है क्योंकि आप इसे कहीं भी कर सकते हैं और सभी संभावनाओं में यह शून होने का एक महत्व पूर्ण हिस्सा होगा National Academy of Sciences के एक अधेयन में पाया गया कि हमें सधी के मध्य तक एक वर्ष में लगभग 10 बिलियन तन कार्बन डाई ओक्साइड और सधी के अंथ तक लगभग 20 बिलियन को हटाने की आवशेकता होगी लेकिन हवा में कार्बन डाई ओक्साइड की कम सांध्रता के कारण D.A.C. पॉइंट कैप्चर की तुलना में बहुत बड़ी तकनीकी चुनोती है जब उत्सर्जन सीधे कोईला संयंत्र से निकलता है तो वे 10 प्रतिशत कार्बन डाई ओक्साइड की सीमा में अत्यधिक केंद्रित होते हैं लेकिन एक बार जब वे वातावरन में होते हैं जहां D.A.C. संचालित होता है तो वे व्यापक रूप से फैल जाते हैं वातावरन से या दरिच्छिक रूप से एक अनुचुने और संभावना है कि यह कार्बन डाई ओक्साइड होगा 2500 में सिर्फ वन है कम्पनिया नई सामगरियों पर काम कर रही हैं जो कार्बन डाई ओक्साइड को अवशोशित करने में बेहतर हैं जो पोईंट कैप्चर और D.A.C. दोनों को सस्ता और अधिक प्रभावी बना देगा इसके अलावा, D.A.C. के लिए आज के दृष्टी कोनों में ग्रीन हाउस कैसों को फंसाने उन्हें इकठा करने और उन्हें सुरक्षित रूप से संग्रहीत करने के लिए बहुत अधिक उर्जा की आवश्यक्ता होती है कुछ उर्जा का उप्योग किये बिना वह सब काम करने का कोई तरीका नहीं है भौतिकी के नियम नियूनतम राशी निर्धारित करते हैं कि कितनी आवश्यक्ता होगी लेकिन नवीन्तम तकनीक उस नियून्तम से बहुत अधिक उपयोग करती है, इसलिए सुधार की बहुत गुंजाइश है कम प्रयोग करना मैं इस धारना का मजाक उड़ाता था कि बिजली का अधिक कुशलता से उपयोग करने से जलवायू परिवर्तन में सेंध लग जाएगी मेरा तर्क यदि आपके पास उत्सर्जन को कम करने के लिए सीमित संसाधन है और हम करते हैं तो आपको प्राप्त होगा उर्जा की मांग को कम करने की कोशिश में बहुत अधिक खर्च करने के बजाए शून उत्सर्जन पर जाने से सबसे बड़ा प्रभाव मैंने उस द्रिशे को पूरी तरह से नहीं छोड़ा है लेकिन मैंने इसे तब नरम किया जब मुझे एहसास हुआ किस और और पवन से बहुत अधिक बिजली पैदा करने के लिए कितनी भूमी लगेगी एक सोलर फार्म को कोईले से चलने वाले प्लांट के बराबर बिजली पैदा करने के लिए 5 से 50 गुना ज्यादा जमीन की जरूरत होती है और विंड फार्म को सोलर से 10 गुना ज्यादा की जरूरत होती है हमें 100 प्रतिशत स्वच बिजली की संभावना बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास करना चाहिए और यह आसान होगा यदि हम जहां कहीं भी बिजली की मांग को कम कर सकते हैं जो कुछ भी उस पैमाने को कम करता है जिस तक हमें पहुंचने की जरूरत है वह मददगार है लोड शिफ्टिंग या डिमांड शिफ्टिंग नामक एक संभंधित द्रिश्टी कोंग भी है जिसमें पूरे दिन लगातार बिजली का उप्योग करना शामिल है अगर हमने इसे बड़े पैमाने पर किया तो लोड शिफ्टिंग हमारे जीवन को सशक्त बनाने के बारे में सोचने के तरीके में एक बहुत बड़े बदलाव का प्रतिनिधित्व करेगी अभी जब हम इसका उप्योग करते हैं तो हम बिजली उत्पन करते हैं उदाहरन के लिए रात में शहर की रोशनी चलाने के लिए बिजली के संयंत्रों को क्रैंक करना लोड शिफ्टिंग के साथ हालांकि हम इसके विप्रीत करते हैं हम अधिक बिजली का उप्योग करते हैं जब यह उत्पन करने के लिए सबसे सस्ता होता है उदाहरन के लिए आपका वाटर हीटर शाम सिवन 00 बजे के बजाए शाम 4 00 बजे जब बिजली की मांग कम होती है स्विच करने में सक्षम हो सकता है या आप अपने इलेक्ट्रिक वाहन में प्लग लगा सकते हैं जब आप दिन के लिए घर आते हैं और यह स्वचालित रूप से फोर 00 बजे तक खुद को चार्ज करने के लिए प्रतीक्षा करेगा जब बिजली सस्ती है क्योंकि बहुत कम लोग इसका उप्योग कर रहे हैं और योगिक स्तर पर उर जागहन प्रक्रियाएं जैसे अप्षिष्ट जल का उपचार और हाइडरोजन इंधन बनाना दिन के ऐसे समय में किया जा सकता है जब बिजली आना सबसे आसान हो यदि लोड शिफ्टिंग का महत्व पूर्ण प्रभाव पढ़ने वाला है तो हमें नीती में कुछ बदलावों के साथ साथ कुछ तकनीकी प्रक्ती की भी आवशेक्ता होगी उदाहरन के लिए उपयोगिता कंपनियों को आपूर्ती और मांग में बदलाव के लिए पूरे दिन बिजली की कीमत को अपडेट करना होगा और आपकी वाटर हीटर और इलेक्टरिक कार को इस कीमत की जानकारी का लाब उठाने और उसके अनुसार प्रतिक्रिया देने के लिए परियाप्त स्मार्ट होना होगा और चरम मामलों में जब बिजली विशेश रूप से मुश्किल से आती है तो हमारे पास मांग को कम करने की क्षमता होनी चाहिए जिसका अर्थ है कि हम बिजली को राशन देंगे उच्चतम जरूरतों को प्रात्मिक्ता देंगे जैसे अस्पताल और गैर जरूरी गतिविधियों को बंद कर दें ध्यान रखे की यद्धे पर हमें इन सभी विचारों को आगे बढ़ाने की आवशेक्ता है लेकिन हमें अपने पावर ग्रेड को डी कार्बोनाईज करने के लिए शायद उन सभी को बाहर निकालने की आवशेक्ता नहीं है कुछ विचार एक दूसरे को ओवरलैब करते हैं उदाहरन के लिए अगर हमें सस्ते हाइडरोजन में सफलता मिलती है तो हमें जादूई बैटरी प्राप्त करने के बारे में ज्यादा चिंता करने की आवशेक्ता नहीं हो सकती है मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि हमें नए पावर ग्रेड विक्सित करने के लिए एक ठोस योजना की आवशेक्ता है जो कि जब भी हमें इसकी आवशेक्ता हो विश्वसनिय रूप से सस्ती शून्ने कार्बन बिजली प्रदान करें अगर एक जिन्नने मुझे एक इच्छा की पेशकश की जलवायू परिवर्तन को चलाने वाली सिर्फ एक गतिविधी में एक सफलता तो मैं बिजली बनाना चुनूंगा यह भौतिक अर्थवेवस्था के अन्य हिस्सों को डी कार्बोनाईज करने में एक बड़ी भूमी का निभाने जा रहा है। मैं इनमे से पहले की ओर मुढूंगा, हम अगले अध्याय में स्टील और सीमिंट जैसी चीजें कैसे बनाते हैं। बिजली के पर्याय के रूप में उप्योग करूंगा। यह गर्णा बांधों के जीवन चक्र के आकलन से ली गई हैं। लेकिन वे बहुत जटिल हैं। इसलिए इस पुस्तक में मैं प्रत्यक्ष उत्सर्जन पर ध्यान के इंद्रित करूंगा, जो समझाने में आसान होते हैं, और आम तोर पर वैसे भी एक ही निशकर्ष पर ले जाते हैं। थ्री ट्रांसमेशन को फ्रीवे और वित्रन को स्थानिय सडक समझें। हम बिजली संयंत्र से शहर तक बिजली पहुंचाने के लिए हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइनों का उप्योग करते हैं। फिर बिजली स्थानिय लो वोल्टेज वित्रन प्रनाली में जाती है, जो बिजली की लाइने आप अपने पडोस में देखते हैं। फोर हवा के लिए मौसमी बदलाव भी है। सन्यूक्त राजे अमेरिका में पवन उर्जा वसंत रितू में अपने चरम पर होती है और मध्य से देर से गर्मियों में अपने निम्न बिंदू तक पहुंच जाती है, हालांकि कैलिफोर्निया में यह विप्रीत है। अंतर दो से चार के गुनज में हो सकता है। पीक डिमांड के लिए, मैंने टेन साल के सिस्टम लाइफ टाइम और 23300 डॉलर की प्रती यूनिट लागत के साथ 9.1 मिलियन लिथियम आयन बैटरी ग्रहन की। शिक्स यह मोडल जनता के लिए ओनलाइन उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए SUCC ESAC NERGY ओर्गनाइजेशन देखें। अध्याय फाइव हम चीजें कैसे बनाते हैं। प्रती वर्ष 51 बिलियन तन का 31 प्रतिशत। मैं मदीना, वाशिक्तन से 8 मिल की ड्राइव पर हूँ, जहां में लिंडा और आई। लाइव, हमारे फाउंडेशन के सियेटल मुख्याले में। कार्याले में जाने के लिए, मैं लेक वाशिक्तन को पार करता हूँ, जिसे आधिकारिक तोर पर एवरग्रीन पॉइंट फ्लोटिंग ब्रिज के रूप में जाना जाता है, हालांकि यहां रहने वाला कोई भी व्यक्ती वास्तव में इसे नहीं कहता है, स्थानिय लोगों के लिए यह 520 पुल है, जिसका नाम राजे के राजमार्ग के लिए रखा गया है, जो इसके पार चलता है, 7700 फीट से अधिक उँचाई पर यह दुनिया का सबसे लंबा तेरता हुआ पुल है, हर बार जब मैं 520 पुल को पार करता हूँ, तो मैं इसकी सराहना करने के लिए एक पल लेता हूँ कि यह कितना अध्भुत है, इसलिए नहीं कि यह दुनिया का सबसे लंबा तेरता पुल है, बलकि इसलिए कि यह एक ऐसा पुल है, जो तेरता है, तनोग डामर, कंक्रीट और स्टील से बनी यह विशाल संग्रचना, और उस पर बैठी सेकडों कारों के साथ, एक जील के ऊपर कैसे तैर सकती है, यह धूबता क्यों नहीं है, जवाब एक अद्भूत सामगरी द्वारा हमारे लिए लाए गए इंजीनीरिंग का चमतकार है, कंक्रीट, पहली नजर में यह अजीब लग सकता है, क्योंकि कंक्रीट के बारे में सोचना इतना स्वाभाविक है, कि यह भारी ब्लॉक है, जो संभवतह तेर नहीं सकता है, इसका उप्योग खोखले आकार बनाने के लिए भी किया जा सकता है, जैसे 77 हवा से भरे वाटरटाइट पोंटून जो 520 पुल का समर्थन करते हैं, प्रतेक का वजन हजारों तन है, जील की सतह पर तेरने के लिए परियाप्त उत्पलावक है, और पुल और उस पर तेज ग काम में से एक के दोरान, इसे पार करना, यह सियेटल का 520 पुल है, जिसे मैं घर से गेट्स फाउन्डेशन के मुख्याले तक ड्राइव करते समय पार करता हूँ, यह आधुनिक इंजीनीरिंग का चमतकार है, अपने आसपास अन्य चमतकारों को प्रदर्शित करने वाले खोजने के लिए आपको बहुत कठिन दिखने की आवशेक्ता नहीं है, यह जंग प्रतिरोधी, सरांधस्बूत और गैरजवल नशील है, यही वजह है कि यह अधिकांश आधुनिक इमारतों का हिस्सा है, यदि आप जल्विद्यूत के प्रशन सक हैं, तो आपको बांधो को संभव बनाने के लिए कंक्रीट की सराहना करनी चाहिए, अगली बार जब आप स्टैच्यू ओफ लिबर्टी देखें, तो उस आसन पर एक नजर डालें, जिस पर वह खड़ी है, यह 27000 टन कंक्रीट से बना है, कंक्रीट के आकर्शन अमेरिका के सबसे महान आविशकारक पर नहीं खोए थे, थॉमस एडिसन ने सामान से बने पूरे घर बनाने की कोशिश की, उन्होंने कंक्रीट के फरनीचर बनाने का सपना देखा, जैसे बेडरूम सेट, और यहां तक की एक ठोस रिकॉर्ड प्लेयर डिजाइन करने की भी कोशिश की, एडिसन की ये कलपनाय कभी पूरी नहीं हुई, लेकिन फिर भी हम कंक्रीट का बहुत उप्योग करते हैं, हर साल मौझूदा सड़कों को बदलने या मरम्मत करने के बीच, पुलों और इमारतों और नए निर्मानों के लिए, अकेले अमेरिका 96 मिलियन तन से अधिक सीमिंट का उत्पादन करता ह जो कंक्रीट में मुख्य सामगरी में से एक है, यह देश के प्रतेक व्यक्ति के लिए लगभग 600 पाउंड है, और हम सामान के सबसे बड़े उपभोकता भी नहीं है, वह चीन होगा, जिसने 21.5 सदी के पहले 16 वर्षों में सन्युक्त राजे अमेरिका की तुलना में पूर पूरी 20 सदी में सन्युक्त राजे अमेरिका की तुलना में अधिक उत्पादन किया है, अमेरिकी भूवैग्यानिक सर्वेक्षन, जाहिर है, सीमिन्ट और कंक्रीट ही एक मातर ऐसी सामगरी नहीं है, जिस पर हम भरोसा करते हैं, कारों, जहाजों और ट्रेनों में हम जो स् ही है, रेफ्रिजरेटर और स्टोव, कार खाने की मशीने, भोजन के दिब्बे और यहां तक की कंप्यूटर भी, स्टील मजबूत, सस्ता, ठिकाउं और असीम रूप से पुन, प्रयोजे है, यह कंक्रीट के साथ एक भयानक भागीदार भी बनाता है, कंक्रीट के एक ब्ल तो अलग नहीं होते हैं, इसलिए हम अपने अधिकांश भवनों और पुलों में प्रभलित कंक्रीट का उपयोग करते हैं, अमेरिकी सीमेंट जितना स्टील का उपयोग करते हैं, ताकि प्रती व्यक्ती 600 पाउंड हर साल, उस स्टील की गिंती न करें, जिसे हम रिसायकल कर और फिर से उप्योग करते हैं. प्लास्टिक एक और अद्भुत सामगरी है. वे कपड़े और खिलोनों से लेकर फरनीचर और कारों और सेल फोन तक इतने सारे उत्पादों में हैं, कि उन सभी को सूची बद्ध करना असंभव है. इन दिनों प्लास्टिक की खराब प्रतिष प्रतिष्ठा है, एक प्रतिष्ठा जो आंशिक रूप से उचित है. लेकिन वे बहुत अच्छा भी करते हैं. इस अध्याय को लिखते समय, मैं अपने डेस्क पर बैठा हूँ और अपने चारों और प्लास्टिक देख सकता हूँ, मेरा कम्प्यूटर, कीबोर्ण, मोनिट और माउस, मेरा स्टेपलर, मेरा फोन, और चालू और चालू. प्लास्टिक भी इंधन कुशल कारों को इतना हलका होने की अनुमती देता है, वे. एक कार के कुल आयतन का आधा हिस्सा होता है, लेकिन उसके वजन का केवल 10 प्रतिशत. फिर कांट है, हमारी खेडकियों, जा एल्यूमीनियम सोडा के डिब्बे, पन्नी, बिजली की लाइनों, डोरकोब्स, क्रेनों, विमानों और भी एर केगों में चला जाता है. उर्वरक दुनिया को खिलाने में मदद करता है. वर्षों पहले, मैंने कागज के निधन की भविशेवानी की थी क्योंकि इलेक्ट्रोनिक संचार अधिक सामानने हो गया था और स्क्रीन अधिक सर्वव्यापी हो गई थी, लेकिन यह जल्द ही कभी भी दूर जाने के अधिक संकेत नहीं दिखाता है. संक्षेप में, हम ऐसी सामगरी बनाते हैं, जो आधुनिक जीवन के लिए उतनी ही आवशेक हो गई हैं, जितनी बिजली. हम उन्हें छोडने वाले नहीं हैं. अगर कुछ भी हो, तो हम दुनिया की आबादी बढ़ने और अमीर होने के साथ साथ उनमें से अधिक का उप्योग करेंगे. इस दावे का समर्थन करने के लिए प्रचूर मात्रा में डेटा है, हम आज की तुलना में मध्यश्ताब्दी तक 50 प्रतिशत अधिक स्टील का उत्पादन करेंगे, उदाहरन के लिए लेकिन मुझे लगता है, कि नीचे दी गई दो तस्वीरे उतनी ही प्रेरक हैं. उन पर एक त्वरित नजर डालें. वे दो अलग अलग शहरों की तरह दिखते हैं. यह दो तस्वीरें कैप्चर करती हैं, कि विकास कैसा दिखता है, बेहतर के लिए और बदतर के लिए. वे नहीं हैं. वे दोनों शंगाई की तस्वीरे हैं, जो एक ही सुविधाजनक स्थान से ली गई हैं. बाई ओर वाला वन नाई नेट सेवन में लिया गया था, दाई ओर वाला. 2013 जब मैं दाई ओर फोटो में उन सभी नई इमारतों को देखता हूं, तो मुझे टन और टन स्टील, सीमेंट, कांच और प्लास्टिक दिखाई देता है. यह कहानी पूरी दुनिया में दोहराई जा रही है, हालांकि ज़्यादातर जगहों पर विकास उतना नाटकिय नहीं है, जितना किशंगाई में था. इस पुस्तक में बार बार आने वाले विशे को दोहराने के लिए यह प्रगती अच्छी बात है. इन दो तस्वीरों में आप जो तेजी से विकास देख रहे हैं, उसका मतलब है कि लोगों के जीवन में अंगिनत तरीके से सुधार हो रहा है. वे अधिक पैसा कमा रहे हैं, बेहतर शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और उनके युवावस्था में मरने की संभावना कम है. जो कोई भी गरीबी से लड़ने की परवाह करता है, उसे इसे अच्छी खबर के रूप में देखना चाहिए. लेकिन एक और विशे को दोहराने के लिए जो इस पुस्तक में बहुत कुछ सामने आता है, इस चांदी के बादल में एक गहरा अस्तर है. इन सभी सामगरियों को बनाने से बहुत सारी ग्रीन हाउस कैसे निकलती हैं. वास्तव में, वे दुनिया भर में सभी उत्सर्जन के लगभग एक तिहाई के लिए जिम्मेदार हैं. और कुछ मामलों में, विशेश रूप से ठोस, हमारे पास कार्बन का उत्पादन किये बिना उन्हें बनाने का कोई व्यावहारिक तरीका नहीं है. तो आईए देखें कि हम इस सर्कल को कैसे स्ट्वाइर कर सकते हैं, हम इन सामगरियों का उत्पादन कैसे कर सकते हैं, बिना जलवायू को रहने योगे बना सकते हैं. संक्षिप्तिता के लिए हम तीन सबसे महत्वपूर्ण सामग्रियों पर ध्यान के इंद्रित करेंगे स्टील, कंक्रीट और प्लास्टिक जैसा कि हमने बिजली के साथ किया था हम देखेंगे कि हम यहां कैसे पहुँचे और यह सामग्रियां जलवायू के लिए इतनी समस्याग्रस्त क्यों है फिर हम आज की तकनीक का उप्योग करके उत्सरजन को कम करने के लिए ग्रीन प्रीमियम की गणना करेंगे और हम ग्रीन प्रीमियम को कम करने और कार्बन उत्सरजित किये बिना यह सब सामान बनाने के तरीकों की जांच करेंगे स्टील का इतिहास लगभग 4-0-0-0 साल पुराना है सदियों से आकरशक आविशकारों की एक लंबी श्रिंग खला है जो हमें लोह युग से आज हमारे पास सस्ते बहु मुखी स्टील तक पहुचाती है लेकिन मेरे अनुभव में ज्यादातर लोग ब्लास्ट फरनेस, पुर्लिंग फरनेस के बीच के अंतर के बारे में बहुत कुछ नहीं सुनना चाहते हैं और बेसे मर प्रक्रिया तो यहां मुख्य चीजे हैं जिन्हें आपको जानना आवशेक है हमें स्टील पसंद है क्योंकि यह गर्म होने पर मजबूत और आकार देने में आसान होता है स्टील बनाने के लिए आपको शुद्ध लोहा और कार्बन चाहिए अपने आप में लोहा बहुत मजबूत नहीं है लेकिन कार्बन की सही मात्रा जोड़े वन प्रतिशत से भी कम यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार का स्टील चाहते हैं और कार्बन परमान उगुनसला बनाते हैं लोहे के परमानों के बीच में परिणाम स्वरूप स्टील को इसके सबसे महत्व पूर्ण गुन प्रदान करते हैं कार्बन और लोहे को खोजना मुश्किल नहीं है आप कोईले से कार्बन प्राप्त कर सकते हैं और लोहा प्रित्वी की पपड़ी में एक सामानने तत्व है लेकिन शुद्ध लोहा काफी दुरलब है जब आप धातो को खोदते हैं तो यह लगभग हमेशा ओक्सीजन और अन्य तत्वों के साथ सन्यूक्त होता है एक मिश्रन जिसे लोह अयस्क के रूप में जाना जाता है स्टील बनाने के लिए आपको लोहे से ओक्सीजन को अलग करना होगा और थोड़ा सा कार्बन जोड़ना होगा आप ओक्सीजन और कोक नामक एक प्रकार के कोयले की उपस्थिती में बहुत अधिक तापमान वन से वन जीरो जीरो डिगरी सेलसियस या थ्री जीरो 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 डिगरी फारिन हाइट से अधिक पर लोह अयस्क को पिगला कर एक ही समय में दोनों को पूरा कर सकते हैं उन तापमानों पर लोह अयस्क अपनी ओक्सीजन छोड़ता है और कोक अपना कार्बन छोड़ता है लोहे के साथ कार्बन का थोड़ा सा बंधन जो स्टील हम चाहते हैं और बाकी carbon oxygen पर पकड़ लेता है, एक उपउतपाद बनाता है, जिसे हम नहीं चाहते हैं, carbon dioxide वास्तव में carbon dioxide का थोड़ा सा 1 ton steel बनाने से लगभग 1.8 ton carbon dioxide पैदा होता है हम इसे इस तरह क्यों करते हैं, क्योंकि यह सस्ता है और जब तक हमने जलवायू परिवर्तन के बारे में चिन्ता करना शुरू नहीं किया, तब तक हमारे पास इसे किसी अन्य तरीके से करने के लिए कोई प्रोटसाहन नहीं था लोह अयस्क खोदना बहुत आसान और इसलिए सस्ता है कोईला भी सस्ता है, क्योंकि इसमें जमीन में बहुत कुछ है इसलिए दुनिया साथ साथ चलती रहेगी, अधिक स्टील बना रही है यहां तक कि उत्पादन मूल रूप से सन्युक्त राजे अमेरिका में पठारों के रूप में भी कई अन्यदेश अब सन्युक्त राजे अमेरिका की तुलना में अधिक कच्चे स्टील का उत्पादन करते हैं उनमें चीन, भारत और जापान और 2050 तक दुनिया हर साल लगभग 2.8 बिलियन तन का उत्पादन करेगी जब तक हम इसे करने के लिए एक नया जलवायू अनुकूल तरीका नहीं खोज लेते तब तक केवल स्टील बनाने से हर साल मध्य शताबधी तक 5 बिलियन तन कार्बन डाई ओक्साइड निकलता है यह जितना चुनोती पूर्ण लग सकता है, कंक्रीट और भी कठिन है क्षमा करेंग कोई इरादा नहीं है, इसे बनाने के लिए आप बजरी, रेद, पानी और सीमेंट को एक साथ मिलाते हैं इनमें से पहले 3 अपैक्षाकरित आसान है, यह सीमेंट है, जो जलवायू के लिए एक समस्या है सीमेंट बनाने के लिए आपको कैलशीयम की जरूरत होती है कैल्शियम प्राप्त करने के लिए आप चूना पत्थर से शुरू करते हैं जिसमें कैल्शियम प्लस कार्बन और ओक्सीजन होता है और इसे कुछ अन्य सामगरियों के साथ भट्टी में जला दें कार्बन और ओक्सीजन की उपस्थिती को देखते हुए आप शायद देख सकते हैं कि यह कहा जा रहा है चूना पत्थर को जलाने के बाद आप अपनी इच्छित चीज के साथ समाप्त हो जाते हैं आपके सीमेंट के लिए कैल्शियम साथ ही कुछ ऐसा जो आप नहीं चाहते हैं कार्बन डाय ओक्साइड इस प्रक्रिया से गुजरे बिना सीमेंट बनाने का तरीका किसी को नहीं पता यह एक रासायनिक प्रतिक्रिया है चूना पत्थर और गर्मी कैल्शियम ओक्साइड और कार्बन डाय ओक्साइड के बराबर होती है और इसके आस्पास कोई रास्ता नहीं है यह एक से एक संबंध है एक तन सीमिन्ट बनाए और आपको एक तन कार्बन डाई ओकसाइड मिलेगा और स्टील की तरह यह सोचने का कोई कारण नहीं है कि हम सीमिन्ट बनाना बंद कर देंगे चीन अब तक का सबसे बड़ा उत्पादक है जो भारत को साथ के कारक से दूसरे स्थान पर रखता है और दुनिया के बाकी हिस्सों की तुलना में अधिक बनाता है अब और 2050 के बीच दुनिया का वार्षिक सीमिन्ट उत्पादन थोड़ा बढ़ जाएगा जैसे की चीन में बिल्डिंग भूम धीमा हो जाता है और छोटे विकास शील देशों में तेजी आती है एक साल में लगभग फोर बिलियन तन वापस बसने से पहले मोटे तोर पर जहां यह आज है सीमिन्ट और स्टील की तुलना में प्लास्टिक समूह का बच्चा है यह देपी मनुशे प्राकृतिक प्लास्टिक का उप्योग कर रहे थे जैसे की रबर हजारों साल पहले सिंथेटिक प्लास्टिक केवल 1950 के दशक में अपने आप में आया रासायनिक इंजीनीरिंग में कुछ सफलताओं के लिए धन्यवाद आज दो दर्जन से अधिक प्रकार के प्लास्टिक हैं और वे उस तरह की चीज से लेकर हैं जिसकी आप उमीद कर सकते हैं दही के कंटेनरों में पॉली प्रोपाइलीन, उदाहरन के लिए पेंट में एक्रेलिक जैसे अधिक आश्चरेजनक उप्योग, फर्ष पॉलिश और कपडे धोने का डिटरजेंट या साबुन और शैंपू में माइक्रो प्लास्टिक या आपके वाटरप्रूफ जैकेट में नाइलोन या उन सभी खेदजनक कपडों में पॉलिएस्टर जो मैंने वननाइन से वन जीरो के दशक में पहने थे इन सभी विभिन प्रकार के प्लास्टिक में एक चीज समान है, उनमें कार्बन होता है कार्बन यह पता चला है, सभी प्रकार की विभिन सामगरियों को बनाने में उप्योगी है क्योंकि यह विभिन प्रकार के विभिन तत्वों के साथ हासानी से बंद जाता है प्लास्टिक के मामले में यह आमत और पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से भरा होता है चुनकि आपने इसे अब तक पढ़ा है आपको शायद यह जानकर आश्चरे नहीं होगा कि प्लास्टिक बनाने वाली कम्पनिया अपना कार्बन कहां प्राप्त करती हैं वे इसे तेल, कोईला या प्राकृतिक गैस को परिश्कृत करके और फिर परिश्कृत उत्पादों को विभिन तरीकों से संसाधित करके प्राप्त करते हैं यह समझाने में मदद करता है कि प्लास्टिक ने सस्ती होने के लिए प्रतिष्ठा क्यों अरजित की है सीमिन्ट और स्टील की तरह प्लास्टिक सस्ते हैं क्योंकि जीवाश्म इंधन सस्ते हैं लेकिन एक महत्व पूर्ण तरीका है कि प्लास्टिक सीमिन्ट और स्टील से मौलिक रूप से अलग है जब हम सीमिन्ट या स्टील बनाते हैं, तो हम कार्बन डाय ओकसाइड को अप्रिहारे उपजपाद के रूप में छोडते हैं, लेकिन जब हम प्लास्टिक बनाते हैं, तो लगभग आधा कार्बन प्लास्टिक में रहता है वास्तविक प्रतिशत काफी भिन्न होता है, इस पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार के प्लास्टिक के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन लगभग आधा एक उचित अनुमान है, कार्बन वास्तव में ओक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ संबंध पसंद करता है, और यह जाने के लिए इच्चुक नहीं है, प्लास्टिक को नश्ट होने में सेकडों साल लग सकते हैं, यह एक प्रमुख पर्यावरनिये समस्या है, क्योंकि प्लास्टिक जो लेंडफिल और महासागरों में फेंक दिया जाता है, वह एक सदी या उससे अधिक समय तक चिपक जात है, और यह एक समस्या है, जो हल करने लायक है, समुदर में तेरते प्लास्टिक के टुकडे समुदरी जीवन को जहर देने सहित सभी प्रकार की समस्याओं का कारण बनते हैं, लेकिन वे जलवायू परिवर्तन को बदतर नहीं बना रहे हैं, विशुद रूप से उत्सर्ज परमानू ऐसे परमानू होते हैं, जो वायू मंदल में नहीं जाएंगे और तापमान को बढ़ाएंगे कम से कम बहुत लंबे समय तक नहीं, मैं यहां इस बात पर जोर देने के लिए रुकूंगा कि इस त्वरित सर्वेक्षन में आज हम जो सबसे महत्व पूर्ण सामगर बनाते हैं, उनमें से केवल तीन को शामिल किया गया है, मैं उर्वरक, कांच, कागज, एल्यूमिनियम और बहुत कुछ छोड़ रहा हूँ, लेकिन प्रमुख बिंदु वही रहते हैं, हम भारी मात्रा में सामगरी का निर्मान करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप ग्रीन हाउस कैसों की प्रचुर मात्रा में, प्रती वर्ष 51 बिलियन तन का लगभग एक तिहाई होता है, हमें उन उत्सर्जन को शूने पर लाने की आवश्यक्ता है, लेकिन यह केवल चीजों को बनाना बंद करने का विकल्प नहीं है, इस अध्याय के बाकी हिस्सों में, हम वि उत्सर्जन द्रिष्टिकों को अपनाना चाहेगा, सामगरी पर ग्रीन प्रीमियम का पता लगाने के लिए, आपको यह समझने की जरूरत है, कि जब हम चीजे बनाते हैं, तो उत्सर्जन कहां से आता है, मैं इसके बारे में तीन चर्णों में सोचता हूँ, हम ग्रीन हाउ उस गैसों का उत्सर्जन करते हैं, वन, जब हम बिजली पैदा करने के लिए जीवाश्म इंधन का उप्योग करते हैं, जो कारखानों को अपना संचालन चलाने के लिए चाहिए, दो, जब हम उनका उप्योग विभिन्न निर्मान प्रक्रियाओं के लिए आवशे गर्मी उत्पन करने के लिए करते हैं, जैसे की पिगलना, इस पात बनाने के लिए लोह अयस्क, और, तीन, जब हम वास्तव में इन सामगरियों को बनाते हैं, जैसे सीमेंट निर्मान अनिवारे रूप से कार्बन डाई ओकसाइड बनाता है, आईए इन्हें एक एक करके ले और देखें कि ये ग्रीन प्रीमियम में कैसे योगदान करते हैं, पहले चरण, बिजली के लिए, हमने अध्याय फोर में अधिकांश प्रमुख चुनोतियों को कवर किया है, भंडारन और संचरण में आपके कारक के बाद, और तथे यह है, कि कई कारखानों को 2400 घंटे विश कांश देशों के लिए, फिर दूसरा चरण है, हम जीवाश्म इंधन को जलाय बिना गर्मी कैसे पैदा कर सकते हैं, यदि आपको अत्यधिक उच्छ तापमान की आवश्यक्ता नहीं है, तो आप विद्यूत तापपंप और अन्य तकनीकों का उप्योग कर सकते हैं, लेकि या तो पर्मान उर्जा का उप्योग करना होगा या जीवाश्म इंधन को जलाना होगा और कार्बन कैप्चर उपकरनों के साथ उच्छ सर्जन को पकड़ना होगा, दुर्भाग्य से कार्बन कैप्चर मुफ्त में नहीं आता है, यह निर्माता की लागत को जोड़ता है और उपभोकता को दिया जाता है। विनिर्मान शेत्र के इन हिस्सों को बंद करने के अलावा, हम इन उत्सर्जन से बचने के लिए आज कुछ नहीं कर सकते। यदि हम आज जो भी तकनीक उपलब्ध हैं, उनका उपयोग करके उन्हें समाप्त करना चाहते हैं, तो हमारे विकल्प उतने ही सीमित होंगे जितने वे दूसरे चरण में थे। हमें जीवाश्म इंधन और कार्बन कैप्चर का उपयोग करना होगा, जो फिर से लागत में इजाफा करता है। उन तीन चरणों को ध्यान में रखते हुए, आई ये स्वच्च प्लास्टिक, स्टील और सीमिन्ट बनाने के लिए कार्बन कैप्चर का उपयोग करने के लिए ग्रीन प्रीमियम की श्रेनी देखें। प्लास्टिक, स्टील और सीमिन्ट के लिए ग्रीन प्रीमियम सामगरी औसत मूले प्रती टन, एथिलीन, प्लास्टिक, 1000, स्टील 750, सीमिन्ट 125, प्रती टन सामगरी उत्सरजित कार्बन ने कार्बन कैप्चर के बाद नई कीमत बनाई। ग्रीन प्रीमियम रेंज, 1.3 तन, 1087-115-59%-15%, 1.8 तन-1 तन, 87-1964 डॉलर, 16%, 29%, 2-19-300 डॉलर, 75%, 140%, सीमिन्ट के अलावा, ये प्रीमियम ज्यादा नहीं लग सकते हैं, और यह सथ है, कि कुछ मामलों में, उपभोकताओं को बिलकुल भी चुट की महसूस नहीं हो सकती है, उदाहरन के लिए, 3-0-0-0-0 की कार में एक तन स्टील हो सकता है, चाहे इस स्टील की कीमत से 150 डॉलर हो या 950 डॉलर, कार की कुल कीमत में शायद ही कोई फर्क पड़ता है, यहां तक कि उस डॉलर टू बोतलबंद कोक के लिए जिसे आपने दूसरे दिन एक वेंडिंग मशीन से खरीदा था, प्लास्टिक समगर मूले के एक छोटे हिस्से का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन उपभोकताओं के लिए अंतिम लागत ही एक मातर कारक नहीं है, जो मायने रखता है, मान लीजिए कि आप सियेटल शहर के लिए काम कर रहे एक इंजीनियर हैं, और आप हमारे कई पुलों में से एक की मरमत के लिए बोलियों की समीक्षा कर रहे हैं, एक बोली सीमेंट के ल शागत बढ़ जाती है, आप किसे चुनेंगे? शूने कारबन सीमेंट चुनने के लिए कुछ प्रोथ साहन के बिना आप सस्ते वाले के साथ जाएंगे, या यदि आप एक कार कमपनी चलाते हैं, तो क्या आप अपने द्वारा खरीदे गए सभी स्टील पर 25 प्रतिशत यह है कि कार की कुल कीमत में केवल थोड़ी सी वृद्धी होगी, या आपके लिए ज्यादा आराम नहीं होगा. आपके मारजिन पहले से ही बहुत कम हैं, और आप अपनी सबसे महत्व पूर्ण वस्तों में से एक की कीमत में एक चौथाई की वृद्धी देख कर दुखी ह होंगे. संकीर्न लाब मारजिन वाले उद्योग में 25 प्रतिशत प्रीमियम व्यवसाय में बने रहने और तूटने के बीच का अंतर हो सकता है. हालांकि कुछ उद्योगों में कुछ निर्माता यह कहने के अधिकार के लिए लागत विहन करने के लिए तैयार हो सकते हैं, कि वे जलवायू परिवर्तन से लड़ने के लिए अपनी भूमिका निभा रहे हैं, इन कीमतों पर हम उस तरह के सिस्टम व्यापी परिवर्तन को कभी नहीं चलाएंगे जो हमें प्राप्त करने की आवशेक्ता है एशून करने के लिए, नहीं हम उपभोकताओं को नीचे गिराने के लिए भरोसा कर सकते हैं, इन हरे उत्पादों की अधिक मांग करके कीमतें, आखिरकार उपभोकता सीमेंट या स्टील नहीं खरीदते प्रीमियम कम करने के कई तरीके हैं, पहला, स्वच्च उत्पादों की मांग पैदा करने के लिए सारवजनिक नीतियों का उप्योग करना उदाहरन के लिए, शूने कार्बन सीमेंट या स्टील खरीदने के लिए प्रोचसाहन या आवशेक्ताएं पैदा करना, यदी उनकी आवशेक्ता है, तो उनके ग्राहक इसकी मांग करते हैं, और उनके प्रतियोगी इसे कर रहे हैं, तो व्यवसायों को स्वच्च सामगरी के लिए प्रीमियम का भुगतान करने की अधिक संभावना है, मैं इन प्रोचसाहनों को अध्याय 10 और 11 में कवर करूगा, लेक कुछ अवसरों पर नजर डालते हैं, इस अध्याय में मैंने जिन सभी सामगरीयों को शामिल किया है, उनमें सीमेंट सबसे कठिन मामला है, उस साधारन तथे के आसपास जाना मुश्किल है, चूना पत्थर और गर्मी कैल्शियम ओकसाइड और कार्बन डाई ओकसाइड के बराबर होती है, लेकिन कई कमपनियों के पास अच्छे विचार हैं, एक द्रिष्टिकों यह है कि पुनर्नवी नीकरन कार्बन डाई ओकसाइड संभवतह सीमेंट बनाने की प्रक्रिया के दोरान कबजा कर लिया गया है, और इसे निर्मान स्थल पर उप्योग करने से पह अब तक यह केवल उत्सर्जन को लगभग 3 प्रतिशत कम करने में सक्षम है, हालांकि यह अंत्तह 33 प्रतिशत तक पहुँचने की उम्मीद करता है एक और अधिक सैध्धानतिक द्रिष्टिकों में समुद्री जल से सीमेंट बनाना और बिजली सहंत्रों से प्राप्त कार्बन डाई ओकसाइड शामिल है इस विचार के पीछे के आविशकारकों को लगता है कि यह अंत्तह उत्तसर्जन में 70 प्रतिशत से अधिक की कट्वोती कर सकता है फिर भी अगर ये द्रिष्टिकों सफल होते हैं, तो भी वे हमें 100 प्रतिशत कार्बन मुक्त सीमेंट नहीं देंगे निकट भविशे के लिए हमें कार्बन कैप्चर पर भरोसा करना होगा और यदि यह व्यावहारिक हो जाता है, सीमेंट बनाते समय उत्सर्जित कार्बन को हतियाने के लिए प्रतेक्ष वायू कैप्चर अन्य सभी सामग्रियों के लिए पहली चीज जो हमें चाहिए वह है परियाप्त मात्रा में विश्वसनिय स्वच्च बिजली दुनिया भर में विनिर्मान शेत्र द्वारा उपयोग की जाने वाली सभी उर्जा का लगभग एक चौथाई बिजली पहले से ही है इन सभी उध्योगिक प्रक्रियाओं को शक्ती प्रदान करने के लिए हम दोनों को स्वच्च उर्जा को तैनात करने की आवश्यक्ता है हमारे पास पहले से ही प्रद्योगिकी है और ऐसी सफलताइब विक्सित की हैं जो हमें सस्ते में बहुत सारी शूने कार्बन बिजली का उत्पादन और भंडारन करने देती हैं और जल्द ही हमें और भी अधिक शक्ती की आवश्यक्ता होगी क्योंकि हम उत्सर्जन को कम करने के लिए एक और तरीका अपनाते हैं विद्यूती करण जो कुछ अध्योगिक प्रक्रियाओं के लिए जीवाश्म इंधन के बजाए बिजली का उप्योग करने की तकनीक है उदाहरन के लिए स्टील बनाने के लिए एक बहुत अच्छा तरीका कोईले को बदलने के लिए स्वच्छ बिजली का उप्योग करना है जिस कमपनी का मैं बारीकी से अनुसरन कर रहा हूँ उसने पिगला हुआ ओक्साइड इलेक्ट्रोलिसिस नामक एक नई प्रक्रिया विक्सित की है कोप के साथ भठी में लोहे को जलाने के बजाए आप एक सेल के माध्यम से बिजली पास करते हैं जिसमें तरल आइरन ओक्साइड और अन्य अवेवों का मिश्रन होता है बिजली के कारण आइरन ओक्साइड तूट जाता है जिससे आपको स्टील के लिए आवशेक शुद्ध लोहा और उपोत्पाद के रूप में शुद्ध ओक्सीजन मिल जाती है कोई कार्बन डाइ ओक्साइड बिलकुल नहीं पैदा होता है यह तकनीक आशाजनक है, यह उस प्रक्रिया के समान है जिसका उप्योग हम एक सदी से भी अधिक समय से एल्यूमीनियम को शुद्ध करने के लिए कर रहे हैं लेकिन स्वच्च स्टील के लिए अन्य विचारों की तरह यह अभी तक अधियोगिक पैमाने पर काम करने के लिए सिद्ध नहीं हुआ है स्वच्च बिजली हमें एक और समस्या को भी हल करने में मदद करेगी प्लास्टिक बनाना यदि पर्याप्ट टुकडे एक साथ हाते हैं तो प्लास्टिक एक दिन कार्बन सिंक बन सकता है कार्बन को निकालने के बजाय निकालने का एक तरीका यहां बताया गया है कि हम इसे कैसे कर सकते हैं सबसे पहले हमें शोधन प्रक्रिया को शक्ती प्रदान करने के लिए शून्य कार्बन तरीके की आवशेक्ता होगी हम ऐसा स्वच्छ बिजली से या स्वच्छ बिजली से उत्पन हाइड्रोजन से कर सकते हैं तब हमें कोईले को जलाए बिना अपने प्लास्टिक के लिए कार्बन प्राप्त करने का एक तरीका चाहिए एक विचार हवा से कार्बन डाय ओक्साइड को निकालना और कार्बन निकालना है हालांकि यह एक महेंगी प्रक्रिया है एक अनिद्रिष्टी कोंग जिस पर विभिन कमपनियां काम कर रही हैं, वह है पौधों से कार्बन प्राप्त करना अंत में, हमें उश्मा के शूने कार्बन स्रोत की आवशेक्ता होगी, जो संभवतह स्वच बिजली, हाइडरोजन या प्राकृतिक गैस भी होगी, जो कार्बन को उत्सरजित करने के लिए एक उपकरण से सुसरजित होगी यदि ये सभी टुकडे एक साथ हा आ जाते हैं, तो हम शुद्ध नकारात्मक उत्सरजन वाले प्लास्टिक बना सकते हैं वास्तव में, हम कार्बन को हवा से बाहर निकालने, पौधों या किसी अन्य विधी का उप्योग करके और इसे एक बोतल या अन्य प्लास्टिक उत्पाद में डालने का एक तरीका खोजेंगे, जहां यह दशकों या सदियों तक बिना किसी अतिरिक्त उत्सरजन के रहेग अपने आप में, हमारे स्टील, सीमिन्ट और प्लास्टिक का अधिक पुनर्चकरन ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन को समाप्त करने के लिए लगभग परियाप्त नहीं होगा, लेकिन यह मदद करेगा हम अधिक सामगरियों को रिसायकल कर सकते हैं और सामान को रिसायकल करने के लिए आवशेक उर्जा की मात्रा में कटवती करने के लिए नए तरीके तलाशने चाहिए और क्योंकि किसी चीज का पुन उप्योग करने के लिए उतनी उर्जा की आवशेक्ता नहीं होती है जितनी कि उसे पुनर्च खृत करने के लिए हमें पुन उप्योग की गई सामगरियों का उप्योग करके चीजों को बनाने और बनाने के तरीकों पर भी ध्यान देना चाहिए अंत में इमारतों और सड़कों को सीमिंट और स्टील के उप्योग को सीमित करने के लक्षे के साथ भी डिजाइन किया जा सकता है और कुछ मामलों में लकडी की परतों से बने क्रोसले मिनेटेड लकडी एक धेर में चिपके हुए दोनों सामगरियों के विकल्प के लिए परियाप्त मजबूत है संक्षेप में विनिर्मान शेत्र में शून उत्सर्जन का मार्ग इस तरह दिखता है वन हर संभव प्रक्रिया का विद्यूती करण करें इसमें बहुत कुछ नयापन आने वाला है टू उस बिजली को एक पावर ग्रेड से प्राप्त करें जिसे डी कार्बोनाइजड किया गया है इसमें भी काफी इनोवेशन की जरूरत होगी त्रीशेश उत्सरजन को अवशोशित करने के लिए कार्बन कैप्चर का उप्योग करें और यह भी होगा फोर सामगरी का अधिक कुछलता से उप्योग करें वैसा ही इस विशय की आदत डालें आप इसे अकसर आने वाले अध्यायों में देखेंगे इसके बाद क्रिशी है जिसमें त्विंटी वी शताबदी के महान गुमनाम नायकों में से एक के साथ साथ गायों को दफनाने वाले खेतों में से एक है अध्याय सिक्स हम चीजों को कैसे बढ़ाते हैं 51 अरब तन का 19 प्रतिशत प्रती वर्ष सी हेज बर्गर्स मेरे परिवार में चलते हैं जब मैं एक बच्चा था मैं लंबी पैदल यात्रा पर जाता था मेरे बॉइ स्काउट टुकडी के साथ और सभी लोग हमेशा मेरे पिताजी के साथ घर की सवारी करना चाहते थे क्योंकि वह रास्ते में रुख जाते थे और सभी को बर्गर खिलाते थे कई सालों बाद माईक्रोसोफ्ट के शुरु आती दिनों में मैंने सीटल शेत्र की सबसे पुरानी बर्गर श्रेरिंग खलाओं में से एक पास के बर्गर मास्टर में अंगिनत लंच, दिनर और देर रात के भोजन को खराब कर दिया आखिरकार माईक्रोसोफ्ट के सफल होने के बाद लेकिन मेलिंडा और मैंने हमारी नीम शुरू करने से पहले मेरे पिताजी ने अपने घर के पास बर्गर मास्टर को एक अनौपचारिक कार्याले के रूप में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया वह रेस्तरा में बैठते थे, दोपहर का भोजन करते थे जबकि वह उन लोगों से प्राप्त अनौधों के माध्यम से चानते थे जो दान मांग रहे थे थोड़ी देर के बाद, बात निकली, और पिताजी को वहाँ उन्हें संबोधित पत्र मिलने लगे बिल गेट सीनियर, बर्गर मास्टर की देख भाल में वे दिनों बहुत पहले ही बीद चुके है दो दशक हो गए हैं, जब पिताजी ने हमारे फाउन्डेशन में एक डेश्क के लिए बर्गर मास्टर में अपनी मिज़ पर व्यापार किया था और ये देपी मैं अभी भी एक अच्छे चीज बर्गर से प्यार करता हूँ मैं उन्हें लगभग उतनी बार नहीं खाता जितना मैं करता था क्योंकि मैंने जो प्रभाव सीखा है उसके बारे में बीफ और अन्य मीट का जलवायू परिवर्तन पर प्रभाव पड़ता है भोजन के लिए पशों को पालना ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन का एक प्रमुख योगदान करता है यह उस शेत्र में सर्वोच्च योगदान करता के रूप में रैंक करता है जिसे विशेशगे, क्रिशी, वानिकी और अन्य भू में उप्योग कहते हैं जो बदले में जानवरों को पालने और फसल उगाने से लेकर पेडों की कटाई तक मानव गतिविधियों की एक विशाल श्रिंगखला को कवर करता है इस शेत्र में विभिन ग्रीन हाउस कैसों की एक विस्तरित श्रिंगखला भी शामिल है क्रिशी के साथ मुखे अपराधी कार्बन डाई ओकसाइड नहीं है लेकिन मीथिन जो एक सदी के दोरान कार्बन डाई ओकसाइड की तुलना में प्रती अनुट्वइंटी गुना अधिक वार्मिंग का कारण बनता है और नाइट्रस ओकसाइड जो 265 गुना अधिक वार्मिंग का कारण बनता है सभी ने बताया प्रतेक वर्ष मीथिन और नाइट्रस ओकसाइड का उत्सर्जन 7 बिलियन तन से अधिक कार्बन डाई ओकसाइड के बराबर है या इस क्रिशीवानी की भूमी उप्योग शेत्र में सभी ग्रीन हाउस कैसों के 80 प्रतिशत से अधिक है जब तक हम इन उत्सर्जन पर अंकुष लगाने के लिए कुछ नहीं करते हैं तब तक यह संख्या बढ़ती जाएगी क्योंकि हम एक वैश्विक आबादी को खिलाने के लिए परियाप्त भोजन उगाते हैं जो बड़ी और समरिध होती जा रही है यदि हम शुद्धशूने उत्सर्जन के करीब पहुँचना चाहते हैं तो हमें यह पता लगाना होगा कि ग्रीन हाउस कैसों को कम करने और अंततह समाप्त करने के दोरान पौधों को कैसे विक्सित किया जाए और जानवरों को कैसे बढ़ाया जाए और खेती ही एक मात्र चुनोती नहीं है हमें वनों की कटाई और भूमी के अन्य उप्योगों के बारे में भी कुछ करना होगा जो एक साथ वातावरन में शुद्ध 1.6 बिलियन तन कार्बन डाय ओक्साइड जोडते हैं जबकि आवशेक वन्यजीव आवासों को भी नश्ट करते हैं इतने व्यापक विशय को ध्यान में रखते हुए इस अध्याय में सब कुछ है मैं आपको अपने नायकों में से एक के बारे में बताऊंगा एक नोबेल शान्ती पुरसकार विजेता क्रिशी विज्यानी जिसने एक अरब लोगों को भुखमरी से बचाया लेकिन जिसका नाम वैश्वित्विकास मंदलों के बाहर काफी हद तक अग्यात है हम सुर की खाद और गाय के दकार, अमूनिया के रसायन और क्या पेड लगाने से जलवायू आपदा से बचने में मदद मिलती है कभी पता लगाएंगे लेकिन इससे पहले कि हम इनमें से किसी पर जाएं आईए एक प्रसिद्ध भविशेवानी से शुरू करें जो एतिहासिक रूप से गलत साबित हुई 1968 में Paul Ehrlich नामक एक अमेरिकी जीव विग्यानी ने The Population Bomb नामक एक सबसे अधिक बिकने वाली पुस्तक प्रकाशित की जिसमें उन्होंने भविशे की एक गंभीर तस्वीर चित्रित की जो द्रहंगर गेम्स जैसे उपन्यासों की डायस्टोपियन द्रिष्टी से दूर नहीं थी सभी मानवता को खिलाने की लड़ाई खत्म हो गई है Ehrlich ने लिखा 1970 और 1980 के दशक में अब तक शुरू किये गए किसी भी दुरघटना कारेकरम के बावजूद करोडों लोग भूख से मर जाएंगे Ehrlich ने यह भी लिखा है कि भारत संभवतह 1980 तक 2000 मिलियन अधिक लोगों को भोजन नहीं दे सकता था इसमें से कुछ भी नहीं हुआ जन संख्या बम के आने के बाद से भारत की जन संख्या में 800 मिलियन से अधिक लोगों की वृद्धी हुई है अब यह 1968 की तुलना में दो गुने से भी अधिक है लेकिन भारत पहले की तुलना में तीन गुना अधिक गेहूं और चावल का उतपादन करता है और इसकी अर्थवेवस्था 50 के कारक से बढ़ी है पूरे एशिया और दक्षिन अमेरिका में कई अन्य देशों के किसानों ने समान उतपादकता लाब देखा नतीज तन भले ही वैश्विक आबादी बढ़ रही है भारत मेरिया कहीं और लाखों लोग भूखे मरने के लिए नहीं है वास्तव में भोजन अधिक किफायती होता जा रहा है कम नहीं सन्यूक्त राजे अमेरिका में औसत परिवार आज अपने बजट से 30 साल पहले की तुलना में भोजन पर कम खर्च करता है एक प्रवरित्ती जो दुनिया के अन्य हिस्सों में भी दोहराई जा रही है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि कुछ जगों पर को पोशन गंभीर समस्या नहीं है यह है वास्तव में दुनिया के सबसे गरीब लोगों के लिए पोशन में सुधार करना में लिन्डा और मेरे लिए एक प्रमुख प्रात्मिकता है लेकिन एरलिच की सामूहिक भुखमरी की भविश्यवानी गलत थी क्यों? एरलिच और अन्य कयामत करने वालों ने क्या याद किया? उन्होंने नवाचार की शक्ती का कारक नहीं बनाया वे नॉर्मन बोर्लोग जैसे लोगों के लिए जिम्मेदार नहीं थे जो शांदार पौधे वैग्यानिक थे जिन्होंने क्रिशी में एक क्रांती को जन्म दिया जिससे भारत और अन्य जगहों पर लाब हुआ बोरलोग ने इसे बड़े अनाज और अन्य विशेशताओं के साथ गेहूं की किस्मों को विक्सित करके किया जिससे उन्हें प्रती एकड भूमी पर अधिक भोजन प्रदान करने की अनुमती मिली जिसे किसान उपज बढ़ाने के लिए कहते हैं बोरलोग ने पाया कि जैसे ही उसने अनाज को बढ़ा किया गेहूं उनके वजन के नीचे खड़ा नहीं हो सका इसलिए उसने गेहूं के डंठल को छोटा कर दिया, यही वज़ा है कि उसकी किस्मों को अर्धबोना गेहूं के रूप में जाना जाता है जैसा कि बोरलोग का अर्धबोना गेहूं दुनिया भर में फैल गया और जैसा कि अन्य प्रजनकों ने मकई और चावल पर समान काम किया अधिकांश क्षेतरों में पैदावार तीन गुना हो गई भुखमरी कम हो गई और आज बोरलोग को व्यापक रूप से एक अरब लोगों की जान बचाने का श्रेय दिया जाता है उन्होंने 1970 में नोबेल शांती पुरसकार जीता और हम अभी भी उनके काम के प्रभाव को महसूस कर रहे हैं प्रित्वी पर उगाए जाने वाले लगभग सभी गेहूं उनके द्वारा पैदा किये गए पौधों से निकले हैं इन नई किस्मों का एक नकारात्मक पहलू यह है कि उन्हें अपनी पूर्ण विकास क्षमता तक पहुँचने के लिए बहुत सारे उर्वरक की आवशेक्ता होती है और जैसा कि हम बाद के अनुभाग में चर्चा करेंगे उर्वरक के कुछ नकारात्मक दुश्प्रभाव हैं मुझे यह तथे पसंद है कि इतिहास के महांतम नायकों में से एक-एक नौकरी का शीरशक था क्रिशी विज्ञानी जिसके बारे में हमें से अधिकांशने कभी नहीं सुना होगा तो नौर्मन बोरलोग का जलवायू परिवर्तन से क्या लेना देना है 2100 तक वैश्विक आबादी 10 अरब लोगों की ओर बढ़ रही है और हमें सभी को खिलाने के लिए और अधिक भोजन की आवशेकता होगी क्योंकि सदी के अंद तक हमारे पास 40 प्रतिशत अधिक लोग होंगे यह सोचना स्वाभाविक होगा कि हमें 40 प्रतिशत अधिक भोजन की भी आवशेकता होगी लेकिन ऐसा नहीं है हमें इससे भी अधिक की आवशेक्ता होगी यहां क्यों है? जैसे जैसे लोग अमीर होते जाते हैं वे अधिक कैलोरी खाते हैं और विशेश रूप से वे अधिक मांस और डेरी खाते हैं और मांस और डेरी उत्पादन के लिए हमें और भी अधिक भोजन उगाने की आवश्यक्ता होगी उदाहरन के लिए एक मुर्गे को हमें एक कैलोरी मुर्गी देने के लिए दो कैलोरी मूले का अनाज खाना पड़ता है अर्थात आपको मुर्गी को खाने से जितनी कैलोरी मिलती है उससे दुगुनी कैलोरी आपको खिलानी पड़ती है एक सुवर जितनी कैलोरी हमें खाने पर मिलती है उससे तीन गुना अधिक कैलोरी खाती है गायों के लिए अनुपात सबसे अधिक है गो मांस की प्रतेक कैलोरी के लिए 6 कैलोरी फीड दूसरे शब्दों में इन मांस स्रोतों से हमें जितनी अधिक कैलोरी मिलती है उतने ही अधिक पौधों को हमें मांस के लिए उगाने की आवश्यक्ता होती है यह चार्ट आपको दुनिया भर में मांस की खपत के रुझान दिखाता है यह मूल रूप से संयुक्त राजे अमेरिका, यूरूप, ब्राजील और मेक्सिको में सपाठ है लेकिन यह चीन और अन्यविकासशील देशों में तेजी से चड़ रहा है यहाँ पहली है, हमें आज की तुलना में बहुत अधिक भोजन का उत्पादन करने की आवशेक्ता है लेकिन अगर हम इसे उसी तरीके से उत्पादित करते हैं, जिसका हम अभी उप्योग करते हैं, तो यह जलवायू के लिए एक आपदा होगी यह मानते हुए कि हम प्रती एकर चारागाह या फसल के लिए मिलने वाले भोजन की मात्रा में कोई सुधार नहीं करते हैं, तेन अरब लोगों को खिलाने के लिए परियाप्त रूप से बढ़ने से भोजन से संबंधित उत्सर्जन में दोतिहाई की वृद्धी होगी अधिकांश देश पहले की तुलना में अधिक मांस का उपभोग नहीं कर रहे हैं चीन, हालांकी, एक बड़ा अपवाद है OECDFO क्रिशी आउटलुक 2020 एक और चिन्ता, यदि हम पौधों से उर्जा उत्पन करने के लिए एक बड़ा धक्का देते हैं तो हम गलती से फसल भूमी के लिए एक प्रतियोगिता को जन्म दे सकते हैं जैसा कि मैं अध्याय सिवन में वर्नन करूंगा स्विच ग्रास जैसी चीजों से बने उन्नत जैव इंधन हमें ट्रकों, जहाजों और हवाई जहाजों को बिजली देने के लिए शूने कार्बन तरीके दे सकते हैं लेकिन अगर हम उन फसलों को जमीन पर उगाते हैं जो अन्नेथा बढ़ती आबादी को खिलाने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, तो हम अन्जाने में खादे कीमतों को बढ़ा सकते हैं और भी अधिक लोगों को गरीबी और कोपोशन में धकेल सकते हैं, जबकि वनों की कटाई की खत्रनाक गती को तेज कर सकते हैं इन जालों से बचने के लिए हमें आने वाले वर्षों में और अधिक बोर लोगाकार की सफलताओं की आवशेक्ता होगी इससे पहले की हम यह देखें की वे सफलताई क्या हो सकती हैं हाला की मैं यह बताना चाहता हूँ की वास्तव में यह सभी उत्सरजन कहां से आ रहे हैं और आज की तकनीक का उप्योग करके उन्हें समाप्त करने के लिए हमारे विकल्पों का पता लगाएं जैसा की मैंने पिछले अध्याय में किया था मैं ग्रीन प्रीमियम का उप्योग यह दिखाने के लिए करूंगा कि इन ग्रीन हाउस कैसों से छुटकारा पाना आज बहुत महंगा क्यों है और यह मामला बनाने के लिए कि हमें कुछ नए आविशकारों की आवशेक्ता है जो मुझे गाए के डकार और सुवर की खाद में लाता है किसी व्यक्ती के पेट के अंदर देखे और आपको केवल एक कक्ष मिलेगा जहां आंतों के मार्ग में जाने से पहले भोजन पचने लगता है लेकिन गाए के पेट के अंदर देखे और आपको चार कक्ष दिखाई देंगे ये डिब्बे हैं जो गाए को घास और अन्य पौधों को खाने की अनुमती देते हैं जिन्हें मनुष्य पचा नहीं सकते एंतरिक किन्वन नामक एक प्रक्रिया में गाए के पेट के अंदर बैक्टीरिया पौधे में से लियूलोज को तोड़ते हैं इसे किन्वित करते हैं और परिणामस्वरूप मीथेन का उत्पादन करते हैं गाए अधिकांश मिथेन को दूर कर देती है हालांकि थोड़ा पेट फूलने के रूप में दूसरे सिरे से बाहर आता है वैसे जब आप इस विशय में आते हैं तो आप कुछ अजीब बात चीत कर सकते हैं हर साल मेलिंडा और मैं अपने काम के बारे में एक खुला पत्र प्रकाशित करते हैं और हमारे 2019 के पत्र में मैंने आंतों के किन्वन की इस समस्या के बारे में लिखने का फैसला किया मवेशियों में एक दिन जब हम एक मसौदे पर जा रहे थे मेलिंडा और मैंने इस बारे में एक स्वस्थ बहस की कि मैं पत्र में कितनी बार गोज, शब्द का उप्योग कर सकता हूँ उसने मुझे एक के लिए नीचे कर दिया इसके एक मात्र लेखक के रूप में पुस्तक मेरे पास अधिक छूट है और मैं इसका उप्योग करने का इरादा रखता हूँ दुनिया भर में गोमांस और डेरी के लिए लगभग एक अरब मवेशी पाले जाते हैं हर साल वे जिस मीथेन को फोरते और बाहर निकालते हैं उसका वार्मिंग प्रभाव 2 बिलियन तन कार्बन डाई ओकसाइड के समान होता है जो सभी वैश्विक उत्सरजन का लगभग 4 प्रतिशत है प्राकृतिक गैस कोड़कारना और पादना एक ऐसी समस्या है जो गायों और भेड, बक्रियों, हिरनों और उन्टों जैसे अन्य जुगाली करने वालों के लिए अद्वितिय है लेकिन ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन का एक और कारण है जो हर जानवर के लिए आम है मल शोच से संबंधित लगभग आधा उत्सरजन सुवर की खाद से होता है और बाकी गाये की खाद से जानवरों का इतना अधिक मल है कि यह वास्तव में क्रिशी में उत्सरजन का दूसरा सबसे बड़ा कारण है जो आन्तों के किन्वन के पीछे है हम इस सारे शोच, दकार और पादने के बारे में क्या कर सकते हैं वह काफी मुश्किल है आन्तों के किन्वन से निपटने के लिए शोध करताओं ने सभी प्रकार के विचारों की कोशिश की है उन्होंने मवेशियों की आन्त में रहने वाले मीथेनोजेनिक रोगान उओं को कम करने के लिए टीकों का उप्योग करने की कोशिश की है स्वाभाविक रूप से कम उचसरजन पैदा करने के लिए मवेशियों का प्रजनन करते हैं और अपने आहार में विशेश फीड या दवाओं को शामिल करते हैं ये प्रयास ज्यादातर अस्फल रहे हैं हालांकी एक आशाजनक है अपवाद नाइट्रोक्सीप्रोपेनोल नामक एक योगिक है जो मीथेन उचसरजन को 30 प्रतिशत तक कम करता है लेकिन अभी आपको इसे दिन में कम से कम एक बार मवेशियों को देना होगा इसलिए यह अभी तक अधिकांश चराईकारियों के लिए संभव नहीं है फिर भी यह विश्वास करने का कारण है कि हम बिना किसी नई तक्नीक के और महत्वपूर्ण ग्रीन प्रीमियम के बिना इन उचसरजन में कट्वोती कर सकते हैं यह पता चलता है कि किसी गाय द्वारा उत्पादित मीथिन की मात्रा बहुत कुछ इस बात पर निर्भर करती है कि गाय कहा रहती है उदाहरन के लिए दक्षिन अमेरिका में मवेशी उत्तरी अमेरिका की तुलना में पांच गुना अधिक ग्रीन हाउस कैसों का उत्सरजन करते हैं और अफ्रीकी मवेशी और भी अधिक उत्सरजन करते हैं यदि उत्तरी अमेरिका या यूरोप में एक गाए को पाला जा रहा है तो यह एक बेहतर नसल होने की अधिक संभावना है जो फीड को दूध और मांस में अधिक कुशलता से परिवर्तित करती है इसे बेहतर पशुचिकित सा देखभाल और उच्च गुनवत्ता वाला चारा भी मिलेगा जिसका अर्थ है कि यह कम मीथेन का उत्पादन करेगा यदि हम बेहतर नसलों और सर्वोत्तम प्रथाओं को अधिक व्यापक रूप से फैला सकते हैं विशेश रूप से अफरीकी गायों को अधिक उत्पादक बनाने के लिए और उच्च गुनवत्ता वाले फीड को उपलब्ध और सस्ती बनाने के लिए यह उत्सर्जन को कम करेगा और गरीब किसानों को अधिक पैसा कमाने में मदद करेगा खाद को संभालने के लिए भी यही सथ है अमीर दुनिया के किसानों के पास विभिन तकनीकों तक पहुंथ है जो कम उत्सर्जन का उत्पादन करते हुए खाद से छुटकारा दिलाती है जैसे जैसे यह तकनीके अधिक किफायती होंगी वे गरीब किसानों तक फैलेंगी और हम उत्सर्जन को कम करने की अपनी बाधाओं में सुधार करेंगे एक कटर शाकाहारी एक और समाधान प्रस्तावित कर सकता है उत्सर्जन को कम करने के इन सभी तरीकों को आजमाने के बजाए हमें पशुधन को बढ़ाना बंद कर देना चाहिए मैं उस तर्प की अपील देख सकता हूँ लेकिन मुझे नहीं लगता की यह यथार्थवादी है एक बात के लिए मानव संस्कृती में मानस बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है दुनिया के कई हिस्सों में यहां तक की जहां यह दुरलब है मांस खाना तेओहारों और समारोहों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है फ्रांस में स्टार्टर, मांस या मचली, पनीर और मिठाई सहित गैस्ट्रोनोमिक भोजन को आधिकारिक तोर पर देश की मानवता की अमूर्थ संस्कृतिक विरासत के हिस्से के रूप में सूची बद्ध किया गया है यूनेस्को की वेबसाइट पर लिस्टिंग के अनुसार, जटरांत्र संबंधी भोजन एक जुटता, स्वाद के आनंद और मनुशे और प्रकृति के उत्पादों के बीच संतुलन पर जोर देता है लेकिन हम मांस के स्वाद का आनंद लेते हुए मांस खाने में कट्वति कर सकते हैं एक विकल्प पौधे आधारित मांस है, पौधों के उत्पाद जिनहें मांस के स्वाद की नकल करने के लिए विभिन तरीकों से संसाधित किया गया है मैं दो कम्पनियों में एक निवेशक रहा हूँ जिनके पास बाजार में पौधे आधारित मांस उत्पाध हैं अब मांस और असंभव खादे पदार्थों से परे इसलिए मैं पक्षपाती हूँ लेकिन मेरा कहना है कि कृत्रिम मांस बहुत अच्छा है जब सही तरीके से तैयार किया जाता है तो यह ग्राउंड बीफ का एक ठोस विकल्प होता है और सभी विकल्प पर्यावरण के लिए बेहतर हैं क्योंकि वे बहुत कम भूमी और पानी का उप्योग करते हैं और कम उत्सरजन के लिए जिम्मेदार हैं उन्हें पैदा करने के लिए आपको कम अनाज की भी आवश्यक्ता होती है जिससे खाद्य फसलों पर दबाव कम होता है और उर्वरकों का भी उप्योग होता है और जब भी छोटे पिंजरों में कम पशों को रखा जा रहा है तो यह पशु कल्यान के लिए बहुत बड़ा वर्दान है हाला कि कृत्रिम मीट भारी ग्रीन प्रीमियम के साथ आते हैं औस्तन ग्राउंड बीव के विकल्प की कीमत वास्तविक चीज से 86 प्रतिशत अधिक होती है लेकिन जैसे जैसे इन विकल्पों की बिक्री बढ़ती है और जैसे जैसे उनमें से अधिक बाजार में आते हैं मैं आशावादी हूँ कि वे अंततह जानवरों के मांस से सस्ते होंगे फिर भी कृत्रिम मांस पर बड़ा सवाल स्वाद के लिए आता है पैसे के लिए नहीं ये देपी एक हैं बर्गर की बनावट पौधों के साथ नकल करना अपेक्शा करित आसान है लोगों को यह सोचकर मूर्ख बनाना बहुत कठिन है कि वे वास्तव में स्टेक या चिकन स्थन खा रहे हैं क्या लोग कृत्रिम मांस को स्विच करने के लिए परियाप्त पसंद करेंगे और क्या परियाप्त लोग महत्वपूर्ण अंतर लाने के लिए स्विच करेंगे हम पहले से ही कुछ सबूत देख रहे हैं कि वे करेंगे मुझे यह स्वीकार करना होगा कि मैं भी आश्चरयच कित हूँ कि Beyond Meat और Impossible Foods कितना अच्छा कर रहे हैं विशेश रूप से उनकी शुरुआती हिचकी को देखते हुए मैंने Impossible Foods के एक शुरुआती प्रदर्शन में भाग लिया जिसमें उन्होंने बर्गर को इतनी बुरी तरह से जला दिया कि इसने धूमरपान अलार्म बंद कर दिया यह देखना आश्चरेजनक है कि कम से कम सियेटल शेत्र और मेरे द्वारा देखे जाने वाले शहरों के आसपास उनके उतपाद कितने व्यापक रूप से उपलब्ध है Beyond Meat की 2019 में एक बहुत ही सफल प्रारंभिक सारवजनिक पेशकश थी इसमें एक और दशक लग सकता है लेकिन मुझे लगता है कि जैसे जैसे उतपाद बेहतर और सस्ते होते जाएंगे वे लोग जो जलवायू परिवर्तन और परियावरन के बारे में चिंतित हैं उनका पक्ष लेंगे एक अनिद्रिष्टिकों पौधे आधारित मांस के समान है लेकिन पौधों को उगाने और फिर उन्हें संसाधित करने के बजाए वेगो मांस की तरह स्वाद लेते हैं आप मांस को एक प्रयोगशाला में ही उगाते हैं इसमें सेल आधारित मांस, खेती की गई मांस और स्वच्च मांस जैसे कुछ अपरापे नाम हैं और कुछ दो दर्जन स्टार्ट अप कमपनियां इसे बाजार में लाने के लिए काम कर रही हैं हालांकि उनके उत्पाद शायद नहीं होंगे 2020 के मध्य तक सुप्रमार्केट की अलमारिया ध्यान रखे की यह नकली मांस नहीं है समवर्धित मांस में दो या चार पैरों पर किसी भी जानवर के समानवसा, मांस सपेशिया और टेंडन होते हैं बलकि एक खेत में पलेब्धे, इसे एक लैब में बनाया गया है वैग्यानिक एक जीवित जानवर से खींची गई कुछ कोशिकाओं से शुरू करते हैं, उन कोशिकाओं को गुना करने देते हैं और फिर उन सभी उतकों को बनाने के लिए उन्हें सहलाते हैं, जिनहें हम खाने के आदी हैं यह सब कम या बिना ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन के किया जा सकता है बिजली के अलावा आपको प्रयोग शालाओं को बिजली देने की आवशेक्ता होती है जहां प्रक्रिया की जाती है इस द्रिश्टिकों के साथ चुनोती यह है कि यह बहुत महंगा है और यह सबस्ट नहीं है कि लागत कितनी कम हो सकती है और दोनों प्रकार के कृत्रिम मांज को एक और कठिन लड़ाई का सामना करना पड़ता है कम से कम सिवन्तीन अमेरिकी राज्य विधान सभाओं ने इन उत्पादों को दुकानों में मांज के रूप में लेबल किये जाने से रोकने की कोशिश की है एक राज्य ने इनकी विक्री पर पूरी तरह से रोक लगाने का प्रस्ताव रखा है इसलिए जैसे जैसे तकनीक में सुधार होता है और उत्पाद सस्ते होते जाते हैं हमें इस बारे में एक स्वस्थ सारवजनिक बहस की आवशेक्ता होगी कि वे कैसे विनेमित, पैक और बेचे जाते हैं हमारे द्वारा खाये जाने वाले भोजन से उत्सर्जन में कट्वोती करने का एक आखिरी तरीका है इसे कम बर्बाद करके यूरूप में एशिया के उद्योगी करित भागों और उपसहारा अफ्रीका में 20 प्रतिशत से अधिक भोजन को केवल फेंक दिया जाता है, सडने दिया जाता है या अन्नेथा बर्बाद कर दिया जाता है सन्यूक्त राजे अमेरिका में यह 40 प्रतिशत है यह उन लोगों के लिए बुरा है, जिनके पास खाने के लिए परियाप्त नहीं है, अर्थवेवस्था के लिए बुरा है और जलवायू के लिए बुरा है जब बर्बाद भोजन सर जाता है, तो यह परियाप्त मीथेन पैदा करता है, जिस से हर साल 3.3 बिलियन तन कार्बन डाय ओक्साइड जितना गर्म होता है सबसे महत्वपूर्ण समाधान व्यवहार परिवर्तन है, जो हमारे पास है उसका अधिक उप्योग करना, लेकिन तकनीक मदद कर सकती है उदाहरन के लिए, दो कमपनिया अध्रिशे, पौधे आधारित कोटिंग्स पर काम कर रही हैं, जो फलों और सबजीयों के जीवन का विस्तार करती हैं, वे खाने योग्य हैं, और वे स्वाद को बिलकुल भी प्रभावित नहीं करते हैं एक अन्य ने एक, स्मार्ट बिन, विक्सित किया है, जो छवी पहचान का उप्योग करके ट्रैक्ट करता है, कि किसी घर या व्यवसाय में कितना खाना बरबाद हुआ है यह आपको एक रिपोर्ट देता है, कि आपने कितना फेंक दिया, साथ ही इसकी लागत और इसके कार्बन फुट प्रिंट के साथ, सिस्टम आकरामक लग सकता है, लेकिन लोगों को अधिक जानकारी देने से उन्हें बेहतर विकल्प बनाने में मदद मिल सकती है कुछ साल पहले, मैंने तंजानिया के दार इस सलाम में एक गोदाम में कदम रखा, और कुछ ऐसा देखा जिसने मुझे रोमांचित किया, हजारों तन सिंथेटिक उर्वरक स्नोड रिफ्ट जितना उंचा धेर गोदाम नए यारा उर्वरक वित्रन के इंद्र का हिस्सा था, जो पूर्वी अफ्रीका में अपनी तरह का सबसे बड़ा था गोदाम के चारों और घूमते हुए, मैंने नाइक्रोजन, फासफोरस और अन्य पोशक तत्वों वाले छोटे सफेद छरों के साथ बैद भरने वाले श्रमिकों से बात की, जो जल्द ही दुनिया के सबसे गरीब क्षेत्रों में से एक में फसलों को पोशन देंगे यह उस तरह की यात्रा थी जिसे मैं लेना पसंद करता हूँ मुझे पता है कि यह कहना मूर खता पूर्ण लगता है, लेकिन मेरे लिए उर्वरक जादूई है, और सिर्फ इसलिए नहीं कि यह हमारे यार्ड और बगीचों को सुन्दर बनाता है नॉर्मन बोर्लोग के अर्धबौने गेहूं और मकई और चावल की नई किस्मों के साथ, सिंथेटिक उर्वरक क्रिशी क्रांती का एक महत्वपूर्ण कारक था जिसने वन नाइन सिक्स जीरो और वन नाइन सेवन जीरो के दशक में दुनिया को बदल दिया यह अनुमान लगाया गया है कि यदि हम क्रित्रिम उर्वरक नहीं बना पाते तो विश्व की जन संख्या उससे 40 से 50 प्रतिशत कम हो जाती डार इस्ट सलाम, तंजानिया, 2018 में यारा उर्वरक वित्रण सुविधा का भ्रमन मुझे इससे भी ज्यादा मजा आ रहा है ने जिस क्रिशी क्रांती का उलेक किया है, अक्सर उसे कहा जाता है हरित क्रांती, अफरीका को काफी हद तक दरकिनार कर दिया गया जहां एक आम किसान को अमेरिकी किसान के रूप में प्रती एकर जमीन का सिर्फ पांचवा हिस्सा मिलता है ऐसा इसलिए है क्योंकि गरीब देशों में अधिकांश किसानों के पास उर्वरक खरीदने के लिए पर्याप तरिन नहीं है और यह अमीर देशों की तुलना में अधिक महेंगा है क्योंकि इसे खराब सडकों पर ग्रामीन क्षेतरों में भेजना पड़ता है अगर हम गरीब किसानों को उनकी फसल की पैदावार बढ़ाने में मदद कर सकते हैं तो वे अधिक पैसा कमाएंगे और खाने के लिए अधिक होंगे और दुनिया के कुछ सबसे गरीब देशों में लाखों लोग अधिक भोजन और पोशक तत्व प्राप्त करने में सक्षम होंगे हम इसे अध्याय नौ में और अधिक गहराई से कवर करेंगे उर्वरक इतना जादूई क्यों है? क्योंकि यह पोधों को आवशेक पोशक तत्व प्रदान करता है जिसमें फॉसफोरस, पोटेशियम और जलवायू परिवर्तन के लिए विशेश रूप से प्रासंगिक नाइट्रोजन शामिल है नाइट्रोजन एक मिश्रित वर्दान है यह प्रकाश संचलेशन से निक्तता से जुड़ा हुआ है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पोधे सूरे के प्रकाश को उर्जा में बदलते हैं इसलिए यह सभी पोधों को जीवन देता है और इसलिए हमारे सभी भोजन को संभव बनाता है लेकिन नाइट्रोजन भी जलवायू परिवर्तन को और भी बदतर बना देती है यह समझने के लिए हमें इस बारे में बात करने की आवश्यक्ता है कि यह पोधों के लिए क्या करता है क्रिशी में बहुत बड़ा अंतर है उर्वरक और अन्य सुधारों के लिए धन्यवाद अमेरिकी किसानों को अब प्रती यूनिट भूमी पहले से कहीं अधिक मकई मिलती है लेकिन अफरीकी किसानों की पैदावार मुश्किल से कम हुई है अंतर को कम करने से लोगों की जान बच जाएगी और लोगों को गरीबी से बचने में मदद मिलेगी लेकिन नवाचार के बिना यह जलवायू परिवर्तन को भी बदतर बना देगा फसले उगाने के लिए आप तन नाइट्रोजन चाहते हैं जिस तरह से आप ट्राकृतिक सेटिंग में कभी नहीं पाएंगे नाइट्रोजन मिलाने से आप मकई को 10 फीट उचा और भारी मात्रा में बीज पैदा करते हैं अजीब तरह से अधिकांश पौधे अपना नाइट्रोजन नहीं बना सकते हैं इसके बजाए वे इसे मिट्टी में अमोनिया से प्राप्त करते हैं जहां यह विभिन सुक्ष्म जीवों द्वारा बनाया जाता है एक पौधा तब तक बढ़ता रहेगा जब तक उसे नाइट्रोजन मिल सकती है और नाइट्रोजन खत्म हो जाने के बाद यह बंद हो जाएगा इसलिए इसे जोडने से विकास को बढ़ावा मिलता है सहसराबदियों से मनुशियों ने खाद और बैट गुआनों जैसे प्राकृतिक उर्वरकों को लागू करके अपनी फसलों को अतिरिक्त नाइट्रोजन खिलाया बड़ी सफलता वन नाइन जीरो एक में मिली जब फ्रिट जह, बर और कारल बोश नाम के दो जर्मन रसायनग्यों ने एक कार खाने में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से अमोनिया बनाने का तरीका निकाला यह कहना मुश्किल है कि उनका आविशकार कितना महत्वपूर्ण था जिसे अब ब्रबोश प्रक्रिया के रूप में जाना जाता है, ने सिंथेटिक उर्वरक बनाना संभव बना दिया है जो कि उगाये जा सकने वाले भोजन की मात्रा और भोगोलिक क्षेतरों की सीमा दोनों का विस्तार करता है जहां इसे उगाया जा सकता है यह आज भी अमोनिया बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली मुख्य विधी है जिस तरह नौर्मन बोरलोग इतिहास के महान गुमनाम नायकों में से एक हैं उसी तरह भ्रबोश सबसे महत्व पूर्ण आविशकार हो सकता है जिसके बारे में ज्यादातर लोगों ने कभी नहीं सुना होगा यहां रगड है नाइट्रोजन बनाने वाले सूक्षमजीव इस प्रक्रिया में बहुत अधिक उर्जा खर्च करते हैं इतनी उर्जा वास्तव में कि वे इसे करने के लिए तभी विक्सित हुए हैं जब उन्हें पूरी तरह से आवशेकता हो जब उनके आसपास की मिट्टी में नाइट्रोजन नहो यदि वे परियाप्त नाइट्रोजन का पता लगाते हैं तो वे इसका उत्पादन बंद कर देते हैं ताकि वे किसी और चीज के लिए उर्जा का उप्योग कर सकें इसलिए जब हम क्रित्रिम उर्वरक डालते हैं तो मिट्टी में मौझूद प्राकृतिक जीव नाइट्रोजन को महसूस करते हैं और इसे अपने आप पैदा करना बंद कर देते हैं सिंथेटिक उर्वरक के अन्य नुकसान भी हैं इसे बनाने के लिए हमें अमोनिया का उत्पादन करना होगा एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें गर्मी की आवशेक्ता होती है जो हमें प्राकृतिक गैस को जलाने से मिलती है जो ग्रीन हाउस गैसों का उत्पादन करती है फिर इसे उस सुविधा से स्थानांतरित करने के लिए जहां इसे गोदाम में रखा जाता है जहां इसे संग्रहीत किया जाता है जैसे कि मैं तंजानिया में गया था और अंत में जिस खेत में इसका उप्योग किया जाता है हम इसे गैसोलीन द्वारा संचालित ट्रकों पर लोड करते हैं अंत में उर्वरक को मिट्टी में लगाने के बाद इसमें मौझूद नाइट्रोजन का अधिकांश भाग पौधे द्वारा कभी अवशोशित नहीं होता है वास्तव में, दुनिया भर में, फसले खेतों में इस्तेमाल होने वाले नाइट्रोजन के आधे से भी कम हिस्सा लेती है शेश भूमी या सत्ही जल में चला जाता है, जिससे प्रदूशन होता है या नाइट्रस ओक्साइड के रूप में हवा में निकल जाता है, जिसे आपको याद होगा कार्बन डाइओक्साइड की ग्लोबल वार्मिंग क्षमता का 265 गुना है सभी ने बताया, उर्वरक 2010 में लगभग 1.3 बिलियन तन ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन के लिए जिम्मेदार थे और संभवग मध्य शताबदी तक यह संख्या बढ़कर 1.7 बिलियन तन हो जाएगी ब्रबोश गित और ब्रबोश टेक्त दुर्भाग्य से अभी उर्वरक के लिए व्यावहारिक शूने कार्बन विकल्प नहीं है यह सथ है कि हम अमोनिया को संशलेशित करने के लिए जीवाश्म इंधन के बजाए स्वच बिजली का उप्योग करके उर्वरक बनाने में शामिल उत्सर्जन से छुटकारा पा सकते हैं लेकिन यह एक महंगी प्रक्रिया है जो उर्वरक की कीमत में काफी व्रिद्धी करेगी संयुक्त राजे अमेरिका में उदाहरन के लिए नाइट रोजन आधारित उर्वरक योरिया बनाने के लिए लाने वाली ग्रीन हाउस केसों को पकड़ने का कोई तरीका नहीं है नाइटरस ओक्साइड के लिए कारबन कैप्चर के बराबर नहीं है इसका मतलब है कि मैं शूने कारबन उर्वरक के लिए एक पूर्ण ग्रीन प्रीमियम की गणना नहीं कर सकता जो वास्तव में उप्योगी जानकारी है क्योंकि यह हमें बताता है कि हमें इस शेत्र में महत्वपूर्ण नवाचार की आवशेक्ता है तकनीकी रूप से यदि किसानों के पास अपने नाइटरोजन के स्तर की बहुत सावधानी से निगरानी करने और बढ़ते मौसम के दोरान सही मात्रा में उर्वरक लगाने की तकनीक है तो उनकी तुलना में अधिक कुशलता से नाइटरोजन को अवशोशित करने के लिए फसलों को प्राप्त करना संभव है लेकिन यह एक महंगी और समय लेने वाली प्रक्रिया है और उर्वरक सस्ता है कम से कम अमीर देशों में अपनी आवशेक्ता से अधिक लागू करना अधिक किफायती है यह जानते हुए कि आप कम से कम अपनी फसलों के विकास को अधिक्तम करने के लिए परियाप्त उप्योग कर रहे है कुछ कमपनियों ने एडिटिव्स विक्सित किये हैं जो पौधों को अधिक नाइट्रोजन लेने में मदद करने वाले हैं इसलिए भूजल में धोने या वातावरन में वाश्पित होने के लिए कम है लेकिन इन एडिटिव्स का उप्योग केवल टू प्रतिशत वैश्विक उर्वरकों के साथ किया जाता है क्योंकि वे लगातार अच्छी तरह से काम नहीं करते हैं और निर्माता उन्हें बेहतर बनाने के लिए ज्यादा निवेश नहीं कर रहे हैं अन्य विशेश ग्य नाइट्रोजन की समस्या को हल करने के लिए अलग अलग तरीकों पर काम कर रहे हैं उदाहरन के लिए कुछ शोध करता फसलों की नई किस्मों पर आनुवनशिक कारे कर रहे हैं जो उनके लिए नाइट्रोजन को ठीक करने के लिए बैक्टीरिया की भरती कर सकते हैं। इसके अलावा, एक कमपनी ने आनुवन्शिक रूप से संशोधित रोगान उविक्सित किये हैं, जो नाइट्रोजन स्थिर करना, वास्तव में उर्वरक के माध्यम से नाइट्रोजन जोडने के बजाए, आप मिट्टी में बैक्टीरिया जोडते हैं, जो हमेशा नाइट्रोजन का उत्पादन करते हैं, भले ही वह पहले से मौझूद हो। यदि ये द्रिष्टिकों काम करते हैं, तो वे उर्वरक की आवशेक्ता और इसके लिए जिम्मेदार सभी उत्सर्जन को नाटकिये रूप से कम कर देंगे। विश्व बेंट के अनुसार, वन नाइन नाइन जीरू के बाद से दुनिया ने आधा मिलियन वर्ग मील से अधिक वन कवर्खो दिया है। नुकसान भी होता है, जिसे देखना कठिन होता है। जब आप एक पेड को जमीन से बाहर निकालते हैं, तो आप मिटी को परेशान करते हैं, और यह पता चलता है, कि मिटी में बहुत अधिक कार्बन जमा है। वास्तव में, वातावरन की तुलना में मिटी में अधिक कार्बन है, और सभी पोधों का जीवन संयुक्त है। जब आप पेडों को हटाना शुरू करते हैं, तो वह संग्रहित कार्बन कार्बन डाइ ओकसाइड के रूप में वातावरन में मुक्त हो जाता है। वनों की कटाई को रोकना आसान होगा यदि यह हर जगह समान कार्णों से हो रहा हो, लेकिन दुर्भाग्य से ऐसा नहीं है। उदाहरन के लिए, ब्राजील में, पिछले कुछ दशकों में अमेजैन वर्षावनों का अधिकांश विनाश मवेशियों के लिए चारागाह को साफ करने के लिए किया गया है। ब्राजील के जंगल 1990 के बाद से 10 प्रतिशत सिकुड गए हैं, और क्योंकि भोजन एक वैश्विक वस्तु है, एक देश में जो खाया जाता है, वह दूसरे देश में भूमी उपियोग परिवर्तन का कारण बन सकता है। जैसे जैसे दुनिया अधिक मांस खाती है, यह लेटिन अमेरिका में वनों की कटाई को तेज करता है। कहीं ज्यादा बर्गर का मतलब है वहां कम पेड़ और यह सभी उतसर्जन तेजी से बढ़ते हैं। World Resources Institute के एक अधेयन में पाया गया कि यदि आप भूमी उपियोग में बदलाव के लिए जिम्मेदार हैं, तो अमेरिकी शैली का आहार लगभग उतने ही उतसर्जन के लिए जिम्मेदार है, जितना कि सभी अमेरिकी बिजली, निर्मान, परिभन और भवनों के उतपादन मे उपियोग करते हैं, लेकिन दुनिया के अन्य हिस्सों में वनों की कटाई अधिक बर्गर और स्टेक को बाहर करने के बारे में नहीं है, उदाहरन के लिए अफरीका में महादवीब की बढ़ती आबादी के लिए भोजन और इंधन उगाने के लिए भूमी को साफ करने की नाइजीरिया, जिसकी दुनिया में वनों की कटाई की दर सबसे अधिक है, नेवन नाइन नाइन जीरो के बाद से अपने वन कवर का 60 प्रतिशत से अधिक खो दिया है, और यह लकडी के चारकोल के दुनिया के सबसे बड़े निर्यातकों में से एक है, जो लकडी को जला क बनाया जाता है, दूसरी ओर, इंडोनेशिया में ताड के पेडों के लिए रास्ता बनाने के लिए जंगलों को काटा जा रहा है, जो आपको मूवी थियेटर पॉपकॉर्न से लेकर शेंपू तक हर चीज में ताड का तेल प्रदान करते हैं, यह मुखे कारणों में से एक कि देश दुनिया का चोथा सबसे बड़ा ग्रीन हाउस कैसों का उत्सरजग क्यों है, काश कुछ सफल आविशकार होते जो मैं आपको बता पाता जो दुनिया के जंगलों को सुरक्षित बना देता, कुछ चीजे हैं जो मदद करेंगी, जैसे कि उन्नत उपगरहाधारित म जबनों की कटाई और जंगल की आग का पता लगाना आसान बनाते हैं, क्योंकि वे हो रहे हैं, और बाद में नुकसान की सीमा को मापने के लिए, मैं कुछ कमपनियों का भी अनुसरन कर रहा हूं जो ताड के तेल के सिंथेटिक विकल्प विकसित कर रही हैं, इसलिए हमें ताड के बागानों के लिए जगह बनाने के लिए इतने सारे जंगलों को काटने की जरूरत नहीं है, लेकिन यह मुख्य रूप से एक तकणी की समस्या नहीं है, यह एक राजनीतिक और आर्थिक समस्या है, लोग पेड काटते हैं, इसलिए नहीं कि लोग बुरे हैं, वे ऐसा तब करते हैं, जब पेडों को काटने का प्रोथसाहन उन्हें अकेला छोड़ने के प्रोथसाहन से अधिक मजबूत होता है। इसलिए हमें राजनीतिक और आर्थिक समाधानों की आवशेक्ता है, जिसमें भुगतान करने वाले देश अपने जंगलों को बनाए रखने के लिए, कुछ क्षेतरों की रक्षा के लिए बनाए गए नेमों को लागू करने और यह सुनिश्चित करने के लिए कि ग्रामीन सम हुदायों के पास अलग-अलग आर्थिक अवसर हैं, इसलिए उन्हें जीवित रहने के लिए प्राकृतिक संसाधनों को निकालने की आवशेक्ता नहीं है। यह हम सभी के लिए स्पष्ट अपील है, जो पेडों से प्यार करते हैं, यह वास्तव में एक बहुत ही जटिल विशे को खोलता है। इसका बहुत अधिक अधियन करने की आवशेक्ता है, लेकिन अभी के लिए जलवायू परिवर्तन पर इसका प्रभाव अधिक प्रतीत होता है। जैसा कि ग्लोबल वार्मिंग में अक्सर होता है, आपको कई कारकों पर विचार करना होगा। एक पेड अपने जीवनकाल में कितना कार्बन डाई ओकसाइड अवशोशित कर सकता है। यह भिन्न होता है, लेकिन 40 वर्षों के दोरान अंगूठे का एक अच्छा नियम 4 तन है। पेड कब तक जीवित रहेगा। यदि यह जल जाता है, तो यह जो कार्बन डाई ओकसाइड जमा कर रहा था, वह वातावरन में छोड़ दिया जाएगा। अगर आपने वह पेड नहीं लगाया होता तो क्या होता। यदि कोई पेड वहां स्वाभाविक रूप से विक्सित होता, तो आपने कोई अतिरिक्ट कार्बन अवशोशन नहीं जोड़ा होता। आप दुनिया के किस हिस्से में पेड लगाएंगे। संतुलन पर, बर्फीले क्षेत्रों में पेड ठंदक की तुलना में अधिक गर्मी पैदा करते हैं, क्योंकि वे बर्फ से गहरे रंग के होते हैं, और उनके नीचे बर्फ होती हैं, और अंधेरी चीजें हलकी चीजों की तुलना में अधिक गर्मी को अवशोशित करती हैं दूसरी और उशनक्ति बंधिये जंगलों में पेड गर्म होने की तुलना में अधिक ठंदक का कारण बनते हैं क्योंकि वे बहुत अधिक नमी छोड़ते हैं जो बादल बन जाते हैं जो सूरे के प्रकाश को दर्शाते हैं मद्य अक्षांशों में पेड उशनक्ति बंधिये और धुरूविये मंदलों के बीच कमोबेश धोए जाते हैं क्या उस स्थान पर कुछ और बढ़ रहा था यदि उदाहरन के लिए आप सोयाबीन के खेत को खत्म कर देते हैं और इसे जंगल से बदल देते हैं तो आपने उपलब्ध सोयाबीन की कुल मात्रा को कम कर दिया है जिससे उनकी कीमत बढ़ जाएगी जिससे यह अधिक संभावना है कि कोई व्यक्ती सोयाबीन उगाने के लिए कहीं और पेडों को काटेगा यह आपके पेड लगाकर आपके द्वारा किये गए कुछ अच्छे कारियों की भरपाई करेगा इन सभी कारकों को ध्यान में रखते हुए गनित का सुझाव है कि आपको अपने जीवनकाल में एक उसत अमेरिकी द्वारा उत्पादित उत्सर्जन को अवशोशित करने के लिए उश्नक्टी बंधिये क्षेत्रों में लगाए गए लगभग 50 एकड के पेडों की आवशे इसे संयुक्त राजे अमेरिका की जन संख्या से गुना करें और आपको 16 अरब एकड से अधिक या 25 मिलियन वर्ग मील दुनिया के लगभग आधा भूभाग मिलता है उन पेडों को हमेशा के लिए बनाए रखना होगा और यह सिर्फ संयुक्त राजे अमेरिका के लिए है हमने किसी अन्यदेश के उत्सरजन के लिए जिम्मेदार नहीं है मुझे गलत मत समझो पेडों के सभी प्रकार के लाब हैं सोंदरे और पर्यावरन दोनों और हमें उनमें से अधिक रोपन करना चाहिए अधिकांश भाग के लिए आप पेडों को केवल उनहीं जगों पर उगा सकते हैं जहां वे पहले ही उग चुके हैं इसलिए उनहें लगाने से वनों की कटाई से होने वाले नुकसान को पूर्ववत करने में मदद मिल सकती है लेकिन जीवाश्म इंधन जलाने से होने वाली समस्याओं से निपटने के लिए परियाप्त मात्रा में पोधे लगाने का कोई व्यावहारिक तरीका नहीं है जलवायू परिवर्तन के लिए सबसे प्रभावी वरिक्ष सम्बंधी रणनीती है कि हमारे पास पहले से मौझूद बहुत से पेडों को काटना बंद कर दिया जाए इन सब का नतीजा यह है कि हमें जल्द ही उत्सर्जन में कटोती करते हुए और उन्हें पूरी तरह से खत्म करने की दिशा में आगे बढ़ते हुए सिवन्ती प्रतिशत अधिक भोजन का उत्पादन करने की आवशेक्ता होगी इसमें पौधों को खाद देने, पशों को पालने और कम भोजन बरबाद करने के नए तरीकों सहित कई नए विचारों की आवशेक्ता होगी और अमीर देशों के लोगों को कुछ आधितों को बदलने की आवशेक्ता होगी उदाहरन के लिए हमें कम मांस खाना होगा भले ही परिवार में बर्गर चले Skip Notes Fridge बर का एक जटिल इतिहास था अमोनिया पर अपने जीवन रक्षक कारे के अलावा उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में रासायनिक हतियारों के रूप में क्लोरीन और अन्य जहरीली गैसों के उप्योग का बीडा उठाया अध्याय सीवन हम चारों और कैसे पहुचते हैं 51 अरब तन का 16 प्रतिशत प्रती वर्ष आईए एक त्वरित प्रशन उत्तरी से शुरू करें सिर्फ दो प्रशन वन इनमे से किसमे सबसे अधिक उर्जा होती है अ गैसोलीन का एक गैलन बी डायनामाइट की एक छड़ी सी एक हत गोला तू इनमे से कौन संयुक्त राजे अमेरिका में सबसे सस्ता है अ एक गैलन दूद भी एक गैलन संतरे का अरस टी सी गैसोलीन का एक गैलन वह सही उत्तर देता है और सी गैसोलीन गैस में अदभूत मात्रा में उर्जा होती है आपको डायनामाइट की वंत्रे 0 छड़ीयों को एक साथ बांधना होगा ताकि एक गैलन गैस में उतनी ही उर्जा प्राप्त हो सके बेशक डायनामाइट अपनी सारी उर्जा एक ही बार में छोड़ देता है जबकि गैसोलीन अधिक धीरे धीरे जलता है यही एक कारण है कि हम अपनी कारों को गैस से भरते हैं संयुक्त राजे अमेरिका में गैसोलीन भी उलेखनी रूप से सस्ता है भले ही गैस स्टेशन पर रुखने का समय हमेशा ऐसा न लगे दूद और रोजे के अलावा यहां कुछ चीजे हैं जो गैलन के लिए गैलन से कम महंगी हैं दासानी बोतलबंद पानी, दही, शहग, कपड़े धोने का डिटरजिंट, मेपल सिरप, एंड सैनिटाइजर, स्टार्बक्स से लट्टे, रेड बुल एनरजी ड्रिंग, जैतून का तेल और प्रसिद्ध कम लागत वाली चार्ल सश्ववाइन जिसे आप ट्रेडर जो के क पिराने की दुकानों पर खरीद सकते हैं, यह सही है, गैलन के लिए गैलन, गैसोलीन टू बक्चक से सस्ता है, जैसा कि आप इस अध्याय के बाकी हिस्सों को पढ़ते हैं, गैसोलीन के बारे में इन दो तथियों को ध्यान में रखें, यह एक पंच पैक करता है, और यह सस वन वे एक अच्छा अनुसमारक हैं, कि जब हम खर्च किये गए प्रतेक डॉलर के लिए हमें कितनी ऊर्जा मिलती है, गैसोलीन स्वर्ण मानक है, डीजल और जेट इंधन जैसे समान उत्पादों के अलावा, हमारे दैनिक जीवन में और कुछ भी इतनी कम लागत पर प्र प्रती यूनिट और प्रती डॉलर कर्च की गई उर्जा की जुडवा अवधारनाएं बहुत मायने रखती हैं, क्योंकि हम अपनी परिवहन प्रणाली को रिकार्बोनाईज करने के तरीकों की तलाश करते हैं, जैसा कि आप निस संदेह जानते हैं, हमारी कारों, जहाजों और विमानों में इंधन के जलने से कार्बन डाय ओकसाइड निकलती है, जो ग्लोबल वार्मिंग में योगदान दे रही है। प्लग इन करने और चीजों को विक्सित करने के पीछे चोथे स्थान पर हैं। जब मैंने इसे सीखा तो मुझे भी आश्चरे हुआ और मुझे संदेह है कि ज्यादातर लोग एक ही नाव में हैं। यदि आपने फुटपात पर कुछ बेत्रतीब अजनबियों को रोका और उनसे पूछा कि जलवायू परिवर्तन में कौन सी गतिविधिया सबसे अधिक योगदान देती हैं। तो वे शायद कहेंगे कि बिजली के लिए कोईला जलाना, कार चलाना और विमान उडाना। भर्म समझ में आता है। हालांकि परिवहन दुनिया भर में उत्सर्जन का स कुरते हैं। किसी भी मामले में यदि हम शुद्धशूने उत्सर्जन प्राप्त करने जा रहे हैं, तो हमें सन्युक्त राजे अमेरिका और दुनिया भर में परिवहन के कारण होने वाली सभी ग्रीन हाउस कैसों से छुटकारा पाना होगा। यह कितना कठिन होगा। इतिहास के पहले 99.9 प्रतिशत के लिए हम जीवाश मींधन पर बिलकुल भी भरोसा किये बिना घूमने में कामयाब रहे। हम चलते थे, जानवरों की सवारी करते थे और जहाजों को पाल के नीचे रखते थे। फिर 1100 के दशक की शुरुआत में हमें पता चला की कोईले पर लोको मोटिव और स्टीम बोट कैसे चलाए जाते हैं, और हमने कभी पीछे मुड कर नहीं देखा। सदी के भीतर, क्रेने पूरे महादवीपों को पार कर रही थी और जहाज लोगों और उत्पादों को महासागरों के पार ले जा रहे थे। 19 वी इन शताबदी के अंतमिग गैस से चलने वाली आटो मोबाइल साथ आई, इसके बाद 20 वी इन शताबदी की शुरुआत में वानिजेक हवाई यात्रा हुई जो आज की वैश्विक अर्थवेवस्था के लिए बहुत आवशेक हो गई। हाला कि हमें परिवहन के लिए जीवाश्म इंधन को जलाए हुए बमुश्किल टू-जीरो-जीरो साल हुए हैं, लेकिन हम पहले से ही मौलिक रूप से उन पर निर्भर हो गए हैं, हम उन्हें एक प्रतिस्थापन के बिना कभी नहीं छोड़ेंगे जो लगभग उतना ही स और जो लंबी दूरी की यात्रा को बढ़ावा देने में सक्षम है, यहां एक और चुनौती है, हमें आज परिवहन से उत्पादित 8.2 बिलियन तन कार्बन को खत्म करने की आवशेक्ता नहीं है, हमें इस से भी अधिक छुटकारा पाना होगा, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन भविशेवानी करता है, कि परिवहन की मांग कम से कम 2050 तक बढ़ती रहेगी, इस तथे के हिसाब से भी किसी OVID-19 में सीमित यात्रा और व्यापार है, यह विमानन, ट्रिकिंग और शिपिंग है, यात्री कार नहीं, जो इस शेत्र में अनिया भर में कारोबार किये जाने वाले सामानों का नौधसवा हिस्सा संभालता है, जो वैश्विक उत्सर्जन का लगभग 3 प्रतिशत उत्पादन करता है, बहुत सारे परिवहन उत्सर्जन अमीर देशों से आते हैं, लेकिन उनमें से अधिकतर देश पिछले दशक मे अपने चरम पर पहुंच गए हैं, और तब से वास्तव में कुछ हद तक गिरावट आई है, इन दिनों परिवहन से संबंधित कारबन में लगभग सभी वृद्धी विकास शील देशों से हो रही है, क्योंकि उनकी आबादी बढ़ती है, अमीर होते जाते हैं, और अधिक कार खरीदते हैं, हमेशा की तरह, चीन सबसे अच्छा उदाहरण है, पिछले एक दशक में इसका परिवहन उत्सर्जन दो गुना हो गया है, और वन नाइन नाइन जीरू के बाद से टेन के कारक से बढ़ गया है, सी ओ वी आईडी वन नाइन धीमा है, लेकिन रुक नहीं रहा है, परिवहन उत्सर्जन में वृद्धी, हालांकि उत्सर्जन कई जगों पर कम हो जाएगा, वे निम्न और मध्यम आयवाले देशों में इतने बढ़ जाएंगे कि समगर प्रभाव ग्रीन हाउस कैसों में वृद्धी होगी, टूटे हुए रिकॉर्ड की तरह लगने के जोखिम पर, मैं परिवहन के बारे में वही बात करूंगा जो मैंने बिजली, विनिर्मान और क्रिशी के बारे में की है, हमें खुशी होनी चाहिए कि अधिक लोग और सामान इध्र उधर हो रहे हैं, ग्रामीन क्षेतरों और शहरों के बीच यात्रा करने की क्षमता व्यक्तिगत स्वतंतरता का एक रूप है, गरीब देशों के किसानों के लिए जीवित रहने की बात का उलेख नहीं करना, जिनहें अपनी फसल बाजार में लाने की आवश्यक्ता है, अंतर राष्ट्री उडाने दुनिया को उन तरीकों से जोडती हैं, जिनकी एक सदी पहले कलपना भी नहीं की जा सकती थी, दूसरे देशों के लोगों से मिलने में सक्षम होने से हमें अपने सामाने लक्षियों को समझने में मदद मिलती है, और आधुनिक परिवहन से पहले हमारे भोजन के विकल्प वर्ष के अधिकांश समय सीमित थे, निजी तोर पर मुझे अंगूर पसंद हैं और उन्हें साल भर खाने में मज़ा आता है, लेकिन मैं ऐसा केवल कंटेनर जहाजों के कारण कर सकता हूँ जो दक्षिन अमेरिका से वफल लाते हैं और जो वर्तमान में जीवाश्म इंधन पर चलते हैं, तो हम जलवाईू को रहने योगे बनाए बिना यात्रा और परिवहन के सभी लाब कैसे प्राप्त कर सकते हैं, क्या हमारे पास वह सारी तकनीक है जिसकी हमें आवशेक्ता है या क्या हमें कुछ नवाचारों की आवशेक्ता है, उन सवालों का जवाब देने के लिए हमें परिवहन के लिए ग्रीन प्रीमियम का पता लगाना होगा, हम इस बात की गहराई में जाकर शुरुआत करेंगे कि ये उत्सर्जन कहां से आ रहे हैं, यह पाई चार्ट आपको कारों, ट्रकों, विमानों, जहाजों आधी से आने वाले उत्सर्जन का प्रतिशत दिखाता है, हमारा लक्षे उनमें से प्रतेक को नेट जीरो पर लाना है, ध्यान दे की यात्री वाहन, कार, SUV, मोटर साइकिल और ऐसे लगभग आधे उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं, मध्यम और भारी शुल्क वाले वाहन कच्रा ट्रक से लेकर पहिया वाहनों तक में 30 प्रतिशत का योगदान होता है, हवाई जहाज सभी उत्सर्जन का दस्वा हिस्सा जोडते हैं, जैसा कि कंटेनर जहाजों और अन्य समुद्री जहाजों में होता है, जिसमें अंतिम बिट के लिए ट्रेनों का हिसाब होता है, कारे एक मात्र अपराधी नहीं हैं, यात्री वाहन सभी परिवहन संबंधी उत्सर्जन के लगभग आधे के लिए जिम्मेदार हैं, स्वच्च परिवहन पर अंतर राष्ट्रिय परिशद, आईए एक बार में इन्हें लें, पाई के सबसे बड़े टुपडे यात्री कारों से शुरू करें और उत्सर्जन से छुटकारा पाने के लिए हमारे मौजूदा विकल्पों को देखें, यात्री कार, दुनिया भर में सड़कों पर करीब एक अरब कारे हैं, अकेले 2018 में हमने लगभग 24 मिलियन यात्री कारों को जोड़ा, जो सेवा निवरित्थ हो गई, क्योंकि गैसोलीन जलाने से अनिवारे रूप से ग्रीन हाउस कैसे निकलती हैं, हमें एक विकल्प की आवश्यक्ता होती है, या तो कार्बन से बने इंधन जो पहले से ही हवा में हैं, नक की कार्बन जो की जीवाश्म इंधन में हैं, या पूरी तरह से उर्जा के किसी अनिरूप में हैं। आईए पहले दूसरा विकल्प लें। सवभाग्य से हमारे पास वास्तव में उर्जा का एक और रूप है, जो हालांकी परिपूर्ण से बहुत दूर है, पहले से ही काम करने के लिए सिद्ध हो चुका है। वास्तव में, इसका इस्तेमाल करने वाली कारे शायद अभी आपके नजदी की आटो डीलर के यहां बेची जा रही हैं। आज आप आधे से अधिक वर्नमाला से एक औले इलेक्ट्रिक कार खरीद सकते हैं। यह पसंद है। हालांकि AVS अपने गैस बर्निंग समकक्षों की तुलना में कहीं अधिक महंगा हुआ करते थे और वे आज भी अधिक मूलेवान विकल्प हैं। हाल के वर्षों में अंतरनाट की यह रूप से कम हो गया है। यह काफी हद तक बैटरी की लागत में भारी गिरावट के कारण है। 2010 के बाद से 87 प्रतिशत की कमी, साथ ही सड़क पर अधिक शूने उत्सरजन कारों को प्राप्त करने के लिए विभिन कर क्रेडिट और सरकारी प्रतिबधताएं। लेकिन इलेक्ट्रिक वाहन अभी भी मामूली ग्रीन प्रीमियम के साथ हाते हैं। उदाहरन के लिए दो कारों पर विचार करें, दोनों शेवरले द्वारा निर्मित, गैस से चलने वाली मालिबू और ओले इलेक्ट्रिक बोल्ट इवी। जब इंजन की शक्ती, यात्रियों के लिए जगह की मात्रा और इसी तरह की बात आती है, तो उनकी विशेशताएं लगभग तुलनिये होती हैं। बूल्ट की कीमत 14-0-0-0 डॉलर अधिक है, किसी भी कर प्रोट साहन से पहले जो इसे सस्ता बना सकता है, लेकिन आप केवल कार के खरीद मूले का उप्योग करके ग्रीन प्रीमियम का पता नहीं लगा सकती, जो मायने रखता है, वह सिर्फ कार खरीदने की लागत नहीं है, बलकी कार खरीदने और उसके मालिक होने की कुल लागत है, आपको इस तथे पर ध्यान देना होगा कि AVS को कम रखरखाव की आवशेक्ता होती है, उदाहरन के लिए और गैस के बजाए बिजली से चलते हैं, दूसरी और, क्योंकि AV अधिक महेंगे हैं, आप आटो बीमा के अधिक भुगतान करेंगे, जब आप इन सभी अंतरों को ध्यान में रखते हैं, और स्वामित्व की कुल लागत को देखते हैं, तो बोल्ट की कीमत मालिबू की तुलना में प्रती मील 10 सेंट अधिक होगी, 10 सेंट प्रती मील का क्या मतलब है? यदि आप सालाना 1200 मील ड्राइव करते हैं, तो यह डॉलर 1200 का वार्षिक प्रीमियम है, शायद ही नगण्य है, लेकिन EVS को कई कार खरीदारों के लिए उचित विचार करने के लिए परियाप्त है, और यह संयुक्त राजे अमेरिका में एक राष्ट्री औसत है, ग्रीन प बिजली या अधिक महंगा गैसोलीन ग्रीन प्रीमियम को छोटा कर देगा, यूरूप के कुछ हिस्सों में गैस की कीमते इतनी अधिक हैं, कि इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए ग्रीन प्रीमियम पहले ही शून पर पहुंच गया है, संयुक्त राजे अमेरिका में भी जैसे जैसे बैटरी की कीमतें गिरती जा रही हैं, मेरा अनुमान है कि 2030 तक अधिकांश कारों का प्रीमियम शून हो जाएगा, यह बहुत अच्छी खबर है, और हमें सडक पर बहुत सारे EV मिलना चाहिए क्योंकि वे और भी अधिक किफायती हो जाते हैं, मैं इस अध्याय के अं से चलने वाली कार में कुछ कमिया होंगी, एक यह है कि गैसोलीन की कीमतें बहुत भिन्न होती हैं, और EVS सस्ता विकल्प तभी होता है, जब गैस की कीमतें एक निश्चित स्तर से ऊपर होती हैं, मैं 2020 में एक समय पर, संयुक्त राजे अमेरिका में गैस की ओसत कीमत गिरकर 1.77 डॉलर प्रती गैलन हो गई थी, जब गैस इतनी सस्ती होती है, तो EV प्रतिस्परधा नहीं कर सकते बैटरी बहुत महंगी होती है, आज की बैटरियों की कीमत के साथ, EV मालिक केवल तभी पैसे बचाते हैं, जब गैस की कीमत लगभग 3 डॉलर प्रती गैलन से अधिक हो एक और कमी यह है, कि EV को पूरी तरह से चार्ज करने में एक घंटे या उससे अधिक समय लगता है, फिर भी आप अपनी कार को 5 मिनट से भी कम समय में गैस कर सकते हैं इसके अलावा, कार्बन उत्सर्जन से बचने के लिए उनका उप्योग तभी काम करता है, जब हम बिजली पैदा कर रहे हों शूने कार्बन सुरोतों से यह एक और कारण है, कि अध्याय चार में जिन सफलताओं का मैंने उलेक किया है, वे इतनी महत्व पूर्ण है यदि हम कोईले से अपनी शक्ती प्राप्त करते हैं, और फिर अपनी इलेक्ट्रिक कारों को कोईले से चलने वाली बिजली से चार्ज करते हैं, तो हम सिर्फ एक जीवाश्म इंधन की अदलाबदली करेंगे साथ ही हमारी सभी गैस बर्निंग कारों को सडक से हटाने में समय लगेगा ओस्तन एक कार असेम्बली लाइन से लुड़कने के बाद कबार्ड खाने में अपने अंतिम विश्राम स्थल तक पहुचने से पहले 13 साल से अधिक समय तक चलती है इस लंबे जीवन चक्र का मतलब है कि अगर हम चाहते हैं कि अमेरिका में हर यात्री कार 2050 तक बिजली से चले तो अगले 15 वर्षों में इलेक्ट्रिक वाहनों को ओटो बिक्री का लगभग 100 प्रतिशत होना चाहिए आज वे 2 प्रतिशत से भी कम है जैसा कि मैंने उलेक किया है शून्य पर जाने का एक और तरीका वेकल्पिक तरल इंधन पर स्विच करना है जो कार्बन का उप्योग करता है जो पहले से ही वातावरण में था जब आप इन इंधनों को जलाते हैं तो आप हवा में अतिरिक्त कार्बन नहीं जोड रहे होते हैं आप वही कार्बन वापस कर रहे होते हैं जहां इंधन बनाया गया था जब आप वेकल्पिक इंधन वाक्यांच देखते हैं तो आप इथेनोल के बारे में सोच सकते हैं एक जैव पीन्धन जो आमतोर पर मकई, गन्ना या चुकंदर से बनाया जाता है यदि आप संयुक्त राजे में हैं, तो आप शायद इस जैव पीन्धन में से कुछ पर अपनी कार चला रहे हैं अमेरिका में बेचे जाने वाले अधिकांश कैसोलीन में 10 प्रतिशत इथेनोल होता है, वस्तुत यह सभी मकई से बना होता है ब्राजील में ऐसी कारे हैं, जो गन्ने से बने 100 प्रतिशत इथेनोल पर चलती हैं कुछ अन्य देश किसी का भी उप्योग करते हैं यहां समस्या है, मकई आधारित इथेनोल शून कार्बन नहीं है, और यह कैसे बनाया जाता है, इसके आधार पर यह कम कार्बन भी नहीं हो सकता है फसल उगाने के लिए उर्वरक की आवश्यक्ता होती है शोधन प्रक्रिया, जब सहंयंत्र इंधन में बदल जाते हैं, उत्सर्जन भी पैदा करते हैं और इंधन के लिए फसले उगाने के लिए जमीन पर कबजा कर लिया जाता है, जो अन्य था भोजन उगाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है संभवतह किसानों को जंगलों को काटने के लिए मजबूर किया जाता है, ताकि उनके पास खादे फसले उगाने के लिए जगह हो वैकल्पिक इंधन, हालांकि एक खोया हुआ कारण नहीं है उन्न, दूसरी पीड़ी के जैव इंधन है, जिनमें पारमपरिक जैव इंधन की समस्या नहीं है उन्हें उन पोधों से बनाया जा सकता है, जो भोजन के लिए नहीं उगाये जाते हैं जब तक कि आप स्विच ग्रास सलाद के बहुत बड़े प्रशनसक नहीं है या खेती के अवशेशों, जैसे कॉर्नस्ट्रोक्स से, कागज बनाने से बचे उतपादों और यहां तक की भोजन और यार्ड कच्रे से भी क्योंकि वे खाद्य फसल नहीं है, उन्हें बहुत कम या कोई उर्वरक की आवशेक्ता नहीं है और उन्हें खेत पर उगाने की जरूरत नहीं है, जो अन्नेथा लोगों या जानवरों के भोजन के लिए समर्पित हो सकती है कुछ उन्नत जैव इंधन वे होंगे जिन्हें विशेशगे, ग्रॉपईन, इंधन कहते हैं जिसका अर्थ है कि आप उन्हें संशोधित किये बिना एक पारंपरिक इंजन में या उन्हें छोड़ सकते हैं, उप्यूग कर सकते हैं एक और लाब, हम तैंकरों, पाइपलाइनों और अन्यबुनियादी धांचे का उप्योग करके उन्हें परिवहन कर सकते हैं जिन्हें बनाने और बनाए रखने के लिए हम पहले ही अर्बों खर्च कर चुके हैं मैं जैव इंधन के बारे में आशावादी हूँ, लेकिन यह एक कठिन शेत्र है मेरा एक व्यक्तिगत अनुभव था जो दिखाता है, कि सफलता हासिल करना कितना कठिन है कुछ साल पहले, मुझे एक यूएस कमपनी के बारे में पता चला, जिसके पास बायोमास, जैसे कीपेड, को इंधन में परिवर्तित करने की एक मालिकाना प्रक्रिया थी मैं इसके संयंत्र का दौरा करने गया और मैंने जो देखा उससे प्रभावित हुआ, और उचित परिश्रम करने के बाद, मैंने कमपनी में 50 मिलियन का निवेश किया लेकिन इसकी तकनीक ने परियाप्त रूप से काम नहीं किया, विभिन तकनीकी चुनोतियों का मतलब था कि संयंत्र लगभग उस मात्रा में उत्पादन नहीं कर सका जो इसे किफायती होने की आवशेक्ता थी और जिस संयंत्र का मैंने दौरा किया वह अंत्तह बंध हो गय यह $50,000,000 का मृत अंत्त था लेकिन मुझे खेद नहीं है कि मैंने ऐसा किया, हमें बहुत सारे विचारों की खोज करने की आवशेक्ता है, यह जानते हुए भी कि उनमें से कई विफल हो जाएंगे, दौरभाग्य से उननत जैव इंधन पर अनुसंधान अभी भी कम है और वे हमारे परिवहन प्रनाली कोडी कार्बोनाईज करने के लिए आवशेक पैमाने पर तैनात करने के लिए तैयार नहीं हैं, नतीज तन, गैसोलीन को बदलने के लिए उनका उप्योग करना काफी महंगा होगा, विशेश गे इन और अनिस्वच इंधन की सटीक लागत पर असहमत हैं, और वहां कई अनुमान हैं, इसलिए मैं कई अलग अलग अधेनों से उसत लागत का उप्योग करूंगा, उननत जैव इनधन के साथ गैसोलीन को बदलने के लिए ग्रीन प्रीमियम, इनधन का प्रकार गैसोलीन, खुद्रा मूले प्रती गैलन, 2.43, शूने कार विकल्प प्रती गैलन, 5.00, उननत जैव इनधन, ग्रीन प्रीमियम, 106%, नोड, इसमें और बाद के चार्ट में खुद्रा मूले 2015 से 2018 तक सन्यूक्त राजय में उसत हैं, शूने कार्बन विकल्प वर्तमान अनुमानित कीमतों को दर्शाथते हैं, जैव इनधन अपनी उर जब पौदों से प्राप्त करते हैं, लेकिन वेकल्पिक इनधन बनाने का यही एक मात्र तरीका नहीं है, हम गठबंधन करने के लिए शूने कार्बन विजली का भी उप्योग कर सकते हैं, कार्बन डाइ ओकसाइड में कार्बन के साथ पानी में हाइडरोजन, जिसके परि उप्योग करके बनाए गए हैं, उन्हें जलाने से समगर उप्योग करके बनाए गए हैं, लेकिन इलेक्ट्रो फ्यूल्स का एक नकारात्मक पहलू भी है, वे बहुत महंगे हैं, उन्हें बनाने के लिए आपको हाइडरोजन की आवशेक्ता होती है, और जैसा कि मैंने जित किये बिना हाइडरोजन बनाने में बहुत खर्थ होता है, इसके अलावा आपको उन्हें स्वच्च बिजली का उप्योग करके बनाने की आवशेक्ता है, अन्य था, कोई मतलब नहीं है, और हमारे पास अभी तक हमारे पावर ग्रेड में इतनी सस्ती स्वच्च बिज जिली नहीं है, कि इसे इंधन बनाने के लिए आर्थिक रूप से उप्योग किया जा सके, यह सब इलेक्ट्रो फ्यूल के लिए एक उच्च ग्रीन प्रीमियम तक जोडता है, ग्रीन प्रीमियम गैसोलीन को शून्य कार्बन विकल्पों से बदल देगा, इंधन का प्रकार गैसोलीन खुद्रा मूले प्रती गैलन, प्रती गैलन शून्य कार्बन विकल्प ग्रीन प्रीमियम, 2.43, 2.43, 5.008.20, उननत जैव इंधन, विद्यूत इंधन, 106%, 237%, औसत परिवार के लिए इसका क्या मतलब है? सन्यूक्त राजे में, एक सामानने परिवार गैसोलीन पर प्रती वर्ष लगभग 2.00.00 खर्च करता है, तो अगर कीमत दो गुनी हो जाती है, तो यह अतिरिक्त डॉलर 2.00.00 प्रीमियम है, और यदि यह तीन गुना है, तो यह अमेरिका में सड़क पर हर पारंपरिक यात बैटरी कार के लिए अतिरिक्त डॉलर 4.00.00 है, कच्रा ट्रक, बस और 18 पहिया वाहन, दूर्भाग्य से लंबी दूरी की बसों और ट्रकों की बात करें तो बैटरी कम व्यावहारिक विकल्प हैं, जितना बड़ा वाहन आप ले जाना चाहते हैं, और जितना अधिक आप इसे बिना रिचार्ज किये ड्राइव करना चाहते हैं, आपके इंजन को बिजली देने के लिए बिजली का उप्योग करना उतना ही कठिन होगा, ऐसा इसलिए है, क्योंकि बैटरियां भारी होती हैं, वे केवल सीमित मात्रा में उर्जा संग्रहित कर सकती हैं, और वे उस दूर्जा की केवल एक निश्चित मात्रा ही वित्रित कर सकती हैं, एक बार में इंजन के लिए, हलके, जबैक की तुलना में भारी ट्रक चलाने के लिए अधिक शक्तिशाली इंजन की आवशेक्ता होती है, अधिक बैटरी वाला, मध्धे मढ्यूटी वाले वाहन, जैसे क पच्रा ट्रक और सिटी बसें, आम तोर पर काफी हलके होते हैं, कि बिजली उनके लिए एक विवहारे विकल्प है, उन्हें हर रात अप एक शाकरित छोटे मार्ग चलाने और एक ही स्थान पर पार्किंग करने का भी लाब होता है, इसलिए उनके लिए चार्जिंग स्टे के अपने पूरे बेडे का विद्योती करन कर दिया है, चीन में बेची जा रही इलेक्ट्रिक बसों की मात्रा के साथ, मुझे लगता है कि बसों के लिए ग्रीन प्रीमियम एक दशक के भीतर शून पर पहुंच जाएगा, जिसका अर्थ है कि दुनिया के अधिकांश शहर अपने बेडे को स्थानांतरित करने में सक्षम होंगी, शेन जेन, चीन ने 1600 बसों के अपने बेडे का विद्योती करन किया, लेकिन यदि आप अधिक दूरी और शक्ती जोड़ना चाहते हैं, उदाहरन के लिए यदि आप एक क्रोस कंट्री ट्रिप पर कारगो से लदे ए एक पहिया वाहन को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, नकी आसप डोस के मार्ग पर छात्रों से भरी स्कूल बस, आपको कई और बैटरी ले जाने की आवशेकता होगी, और जैसे ही आप बैटरी जोड़ते हैं, आप वजन भी जोड़ते हैं, बहुत वजन, पाउंड के लिए आज उपलब्ध सर्वोत्तम लिथियम आयन बैटरी गैसोलीन की तुलना में 35 गुना कम उर्जा पैक करती है, दूसरे शब्दों में, एक गैलन गैस के समान उर्जा प्राप्त करने के लिए, आपको ऐसी बैटरीयों की आवशेकता होगी जिनका वजन गैस से 35 गुना अध धिक हूँ, यहाँ इसका व्यावहारिक अर्थ है, कार्नेगी मेलोन यूनिवर्सिटी के दो मेकेनिकल इंजीनिरों द्वारा 2017 के एक अधेयन के अनुसार, एक इलेक्ट्रिक कारगो ट्रुक जो एक बार चार्ज करने पर 600 मील जाने में सक्षम है, उसे इतनी बैटरी की इसके लिए इतनी बैटरी की आवशेक्ता होगी कि यह शायद ही कोई माल ले जा सके, ध्यान रखें कि डीजल पर चलने वाला एक सामाने ट्रुक बिना इंधन भरे 1000 मील से अधिक जा सकता है, इसलिए अमेरिका के ट्रुकों के बेडे को विद्योती करित करने के लिए, माल वाहक कमपनियों को उन वाहनों में स्थानान तरित करना होगा जो कम माल ले जाते हैं, अधिक बार रिचार्ज करने के लिए रुकते हैं, घंटों रिचार्जिंग करते हैं, और किसी तरह राजमार्ग के लंबे हिस्सों की यात्रा करते हैं, जहां कोई रिचार्जिंग स् यह देपी बिजली एक अच्छा विकल्प है जब आपको कम दूरी तै करने की आवश्यक्ता होती है यह भारी लंबी दूरी के ट्रकों के लिए व्यावहारिक समाधान नहीं है क्योंकि हम अपने कारगो ट्रकों का विद्योती करन नहीं कर सकते आज उपलब्ध एक मात्र समा अधान इलेक्ट्रो फ्यूल और उन्नत जैव इंधन हैं दुरभाग्य से उनके पास नाटकिय ग्रीन प्रीमियम भी हैं आईए उन्हें चार्ट में जोडें ग्रीन प्रीमियम डीजल को शून्य कारबन विकल्पों से बदल देगा इंधन का प्रकार डीजल खुद्रा मू उन्नत जैव इंधन विद्यूत इंधन एक सो तीन परसेंट दो सो चौनतीस परसेंट जहाज और विमान बहुत समय पहले की बात नहीं है मेरे मित्र वारिन बफेट और मैं इस बारे में बात कर रहे थे कि कैसे दुनिया हवाई जहाजों को री कार्बोनाईज कर सकती है वारिन ने पूछा हम बैटरियों पर जम्बू जेट क्यों नहीं चला सकते वह पहले से ही जानता था कि जब एक जेट उडान भरता है तो उसके वजन का 20 से 40 प्रतिशत इंधन होता है तो जब मैंने उसे यह चौंकाने वाला तथे बताया कि जेट इंधन के समान उर्जा प्राप्त करने के लिए आपको वजन से 35 गुना अधिक बैटरी की आवशेक्ता होगी वह तुरंथ समझ गया आपको जितनी अधिक शक्ती की आवशेक्ता होगी आपका विमान उतना ही भारी होगा कुछ बिंदू पर यह इतना भारी होता है कि यह जमीन से नहीं उतर सकता वोरिन मुस्कुराया, सिर हिलाया और कहा आप, जब आप किसी कंटेनर जहाज या जेट लाइनर के रूप में भारी चीज को शक्ती देने की कोशिश कर रहे हैं तो अंगूठे के नियम का मैंने पहले उलेक किया था जितना बड़ा वाहन आप ले जाना चाहते हैं और जितना दूर आप इसे रिचार्ज किये बिना ड्राइव करना चाहते हैं, उतना ही कठिन होगा बिजली को अपने शक्ती स्रोत के रूप में उप्योग करना एक कानून बन जाता है कुछ अपरत्याशित सफलता को छोड़ कर, बैटरी कभी भी हलकी और इतनी शक्तिशाली नहीं होंगी कि वे विमानों और जहाजों को कम दूरी से अधिक कुछ भी स्थानान तरित कर सकें विचार करें कि आज कला की स्थिती कहा है बाजार में सबसे अच्छा ओले इलेक्ट्रिक विमान दो यात्रियों को ले जा सकता है 210 मील प्रती घंटे की शीर्ष गती तक पहुंच सकता है और रिचार्ज करने से पहले 3 घंटे तक उड़ सकता है त्री इस बीच एक मध्यम क्षमता वाला बोईंग 787-296 यात्रियों को ले जा सकता है 650 मील तक पहुंच सकता है एक घंटे और इंधन के लिए रुकने से पहले लगभग त्विंटी घंटे तक उड़ान भरें दूसरे शब्दों में जीवाश मैंदन से चलने वाला जेट लाइनर 3 घंटे से अधिक तेजी से 6 घंटे समय तक उड़ान भर सकता है और बाजार पर सबसे अच्छे इलेक्ट्रिक विमान के रूप में लगभग 150 घंटे लोगों को ले जा सकता है बैटरियां बेहतर हो रही हैं लेकिन यह देखना मुश्किल है कि वे इस अंतर को कैसे बंद करेंगे यदि हम भाग्यशाली हैं तो वे अब की तुलना में 3 घंट अधिक उरजा सगन हो सकते हैं इस स्थिती में वे अभी भी गैस या जेट इंधन की तुलना में 12 गुना कम उरजा सगन होंगी हमारा सबसे अच्छा दाम जेट इंधन को इलेक्ट्रो फ्यूल और उन्नत जैव इंधन से बदलना है लेकिन उनके साथ आने वाले भारी प्रीमियम को देखें जेट इंधन को शूने कार्बन विकल्पों के साथ बदलने के लिए ग्रीन प्रीमियम इंधन का प्रकार जेट इंधन खुद्रा मूले प्रती गैलन 2.22 5.35 उन्नत जैव इंधन इंधन का प्रकार जेट इंधन प्रती गैलन शूने कार्बन विकल्प ग्रीन प्रीमियम 2.22-8.80 इलेक्ट्रो फ्यूल्स 141% 296% वही मालवाहक जहाजों के लिए जाता है सबसे अच्छे पारंपरिक कंटेनर जहाज दो इलेक्ट्रिक जहाजों में से किसी एक की तुलना में 2000 गुना अधिक माल ले जा सकते हैं और वे 400 गुना लंबे मारगों को चला सकते हैं वे जहाजों के लिए प्रमुक लाब हैं जिन्हें पूरे महासागरों को पार करने की आवश्यक्ता होती है यह देखते हुए कि वैश्विक अर्थवेवस्था में कंटेनर जहाज कितने महत्व पूर्ण हो गए हैं मुझे नहीं लगता कि उन्हें तरल इंधन के अलावा किसी अन्य चीज पर चलाने की कोशिश करना कभी भी आर्थिक रूप से व्यवहारे होगा विकल्पों पर स्विच करने से हमें बहुत लाब होगा क्योंकि सभी उत सर्जन में अकेले शिपिंग का योगदान 3 प्रतिशत है स्वच्छ इंधन का उप्योग करने से हमें सार्थक कमी मिलेगी दूर्भाग्य से जिस इंधन पर कंटेनर जहाज चलते हैं उसे बंकर इंधन कहा जाता है गंदगी सस्ता है क्योंकि यह तेल शोधन प्रक्रिया के अवशेशों से बना है चुंकि उनका वर्तमान इंधन इतना सस्ता है जहाजों के लिए ग्रीन प्रीमियम बहुत अधिक है बंकर इंधन को शून्य कार्बन विकल्पों के साथ बदलने के लिए green premium इंधन का प्रकार बंकर इंधन खुद्रा मूले प्रती गैलन प्रती गैलन शून्य कार्बन विकल्प green premium 1.29 1.29 5.59.05 उननत जैव इंधन संक्षेप में इस अध्याय के सभी green premium यहां दिये गए हैं green premium वर्तमान इंधन को शून्ने कारबन विकल्पों से बदल देगा इंधन का प्रकार gasoline खुद्रा मूले प्रती गैलन प्रती गैलन शून्ने कारबन विकल्प green premium इंधन का प्रकार डीजल खुद्रा मूले प्रती गैलन शून्ने कारबन विकल्प green premium इंधन का प्रकार जेट इंधन प्रती गैलन खुद्रा मूले प्रती गैलन शून्ने कारबन विकल्प green premium इंधन का प्रकार बंकर इंधन प्रती गैलन खुद्रा मूले, प्रती गैलन शुने कार्बन विकल्प ग्रीन प्रीमियम, 2.43, 2.43, 5.00, 8.20, उननत जैव इंधन, विद्यूत इंधन, 106%, 237%, 2.71, 2.71, 5.59, 0.05, उननत जैव इंधन, विद्यूत इंधन, 113%, 234%, 2.22, 2.22, 5.35, 8.80, उननत जैव इंधन, विद्यूत इंधन, 141%, 296%, 1.29, 1.29, 5.59, 0.05, उननत जैव इंधन, विद्यूत इंधन, 326%, 601%, क्या अधिकांश लोग इन वरिद्धियों को स्वीकार करने को तैयार होंगे? यह स्पष्ट नहीं है, लेकिन विचार करें कि पिछली बार जब संयुक्त राजे अमेरिका ने संगिये गैस कर बढ़ाया था, किसी भी वृद्धी को लगाया, एक चौथाई सदी से भी पहले, वन नाइन नाइन त्री में, मुझे नहीं लगता कि अमेरिकी गैस के लिए अधिक भुगतान करने के लिए उत्सुक हैं, परिभन से उत्सर्जन में कट्वती करने के चार तरीके हैं, एक इसे कम करना है, कम ड्राइविंग, उडान और शिपिंग, हमें पैदल चलने, कल्पिक तरीकों को प्रोच साहित करना चाहिए, और यह बहुत अच्छा है, कि कुछ शहर स्मार्ट शहरी योजनाओं का उप्योग ऐसा करने के लिए कर रहे हैं, उत्सर्जन में कट्वती करने का एक अन्य तरीका कारों को बनाने में कम कार्बन ग्यहन सामगरी का उप्यो सामगरियों से बनी होती है, जिनहें ग्रीन हाउस कैसों के उत्सर्जन के बिना निर्मित नहीं किया जा सकता है, हमें अपनी कारों में इन सामगरियों की जितनी कम आवश्यक्ता होगी, उनका कार्बन पदचिहन उतना ही कम होगा, उत्सर्जन में कट्वती करने का तीसरा तरीका एंधन का अधिक कुशलता से उप्योग करना है। इस विशे पर संसदों और प्रेस का बहुत ध्यान जाता है। कम से कम यह यात्री कारों और ट्रकों से संबंधित है। अधिकांश प्रमुक अर्थवेवस्थाओं में उन वाहनों के लिए एंधन दक्षता मानक होते हैं और उन्होंने कार कमपनियों को अधिक कुशल इंजनों की उननत इंजीनिरिंग को निधी देने के लिए मजबूर करके एक बड़ा बदलाव किया है। लेकिन मानक काफी दूर नहीं जाते हैं। उदाहरन के लिए अंतर राष्ट्रिय शिपिंग और विमानन के लिए स इस देश का अधिकार शेत्र कवर करेगा। इसके अलावा, हालांकी अधिक कुशल वाहन बनाना और उनका उप्योग करना सही दिशा में महत्व पूर्ण कदम हैं, वे हमें शूने तक नहीं पहुंचाएंगे। भले ही आप कम गैसोलीन जला रहे हों, फिर भी आप गैसोल यह मुझे चोथे और सबसे प्रभावी तरीके से परिवहन से शूने उत्सर्जन की ओर ले जाता है, इलेक्ट्रिक वाहनों और वेकल्पिक इंधन पर स्विच करना। जैसा कि मैंने इस अध्याय में तर्क दिया है, दोनों विकल्प वर्तमान में ग्रीन प्रीमियम को एक प्रीन प्रीमियम नीचे जा रहा है और अंततह शूने हो जाएगा। यह सथ है कि जैसे जैसे उच्चलाब वाली कारे और एवी आज के वाहनों की जगह लेती हैं, गैस करों से राजस्व कम होता जाएगा, जिससे सड़कों के निर्मान और रखरखाव के लिए अधन में कमी आ सकती है, राजे एवी मालिकों को अपनी लाइसेंस प्लेट को नवीनी करित करते समय एक अतिरिक्त शुल्क चार्ज करके खोए हुए राजस्व की जगह ले सकते हैं, उन्नीस राजे ऐसा कर रहे हैं, जैसा कि मैं इस अध्याय को लिखता हूँ, हालांकि इ एवी के रूप में सस्ते होने में एक या दो साल का समय लगेगा, गैस से चलने वाली कारें, इवी एस एक और हैडविंद में भी गाड़ी चला रहे हैं, अमेरिका का बड़े गैस वाले ट्रकों के लिए प्यार, 2019 में हमने 5 मिलियन से अधिक कारें और 12 मिलियन ट्रक और SUV इनमें से 2 प्रतिशत को छोड़ कर सभी वाहन गैसोलीन पर चलते हैं, चीजों को बदलने के लिए हमें कुछ आविशकारशील सरकारी नीतियों की आवशेक्ता होगी, हम ऐसी नीतियों को अपना कर संक्रमन को गती दे सकते हैं, जो लोगों को इलेक्ट्रिक वाहन खरीदन के लिए प्रोटसाहित करती हैं, और चारजिंग स्टेशनों का एक नेटवर्क तैयार करती हैं, ताकि वे खुद के लिए अधिक व्यावहारिक हों। इसके बाद, इन सभी इलेक्ट्रिक वाहनों को सडक पर चलाने के लिए, हमें बहुत अधिक स्वच बिजली की आवशेक्ता होगी, एक और कारण है, कि अक्षे स्रोतों को तैनात करना और उत्पादन और भंडारन में सफलताओं का पीछा करना इतना महत्व पूर्ण है, उलेक किया है, हमें परमान उर्जा से चलने वाले कंटेनर जहाजों की भी खोज करनी चाहिए, यहां जोखिम वास्तविक हैं, उदाहरन के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि यदि जहाज ढूबता है, तो परमान उर्जा जारी नहीं होता है, लेकिन कई तकनीक की चुनोतियां पहले ही हल हो चुकी हैं, आखिरकार सैने पंदुब्या और विमान वाहक पहले से ही परमान उर्जा पर चलते हैं, अंत में हमें उन्नत जैव इंधन और सस्ते विद्यूत इंधन बनाने के सभी तरीकों का पता लगाने के लिए बड़े पैमाने पर प्रया हाइडरोजन बनाने के नए तरीके या सौर उर्जा का उप्योग करना या सूक्ष्म जीवों का उप्योग करना जो स्वाभाविक रूप से उपउतपाद के रूप में हाइडरोजन का उतपादन करते हैं, हम जितना अधिक अन्वेशन करेंगे, सफलताओं के लिए उतने ही अधिक अवसर हम स्रिजित करेंगे, यह दुरलब है कि आप इस तरह के एक जटिल विशे के समाधान को एक वाके में उबाल सकते हैं, लेकिन परिवहन के साथ शून्य कारबन भविशे मूल रूप से यह है, सभी वाहनों को चलाने के लिए बिजली का उप्योग करें और समुह में लंबी दूरी के ट्रेन, हवाई जहाज और कंटेनर जहाज हैं, लागत के लिए इलेक्ट्रिक यात्री कारें जल्द ही गैस से चलने वाली कारों की तुलना में अधिक महंगी नहीं होंगी, जो कि बहुत अच्छी है, लेकिन वेकल्पिक इंधन अभी भी काफी म हैं, जो बहुत अच्छा नहीं है, हमें उन कीमतों को नीचे लाने के लिए नवाचार की जरूरत है, इस अध्याय में बताया गया है कि कैसे हम लोगों और वस्तों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं, इसके बाद हम उन जगों के बारे में बात करेंगे जहा हम जा रहे हैं, हमारे घर, कार्याले और स्कूल और उन्हें गर्म दुनिया में रहने योगय रखने के लिए क्या करना पड़ता है, नोट छोड़ें, वन बेशक उन लोगों के लिए जो अपनी कारों पर निर्भर हैं, मेरे द्वारा सूची बद्ध अन्य चीजों की तु हमी महसूस करेंगे, जिसे आप हमेशा खरीदने का फैसला नहीं कर सकते हैं, लेकिन मुद्ध यह है, कि जिन चीजों का हम नियमित रूप से उपभोग करते हैं, उनमें गैसोलीन अपेक्शाकरित सस्ता है, तु एक अनुसमारक के रूप में, मैं केवल उस इंधन से होने उत्सर्जन की गणना कर रहा हूँ, जिसे विभिन वाहन जलाते हैं, उनके निर्मान से होने वाले उत्सर्जन, स्टील और प्लास्टिक बनाना, कार खाने चलाना, आदी, को, हम कैसे चीजे बनाते हैं, के तहत गिना जाता है, और अध्याय फाइव में शामिल किया गया है थ्री हवा की गती आमत और पर गांठों में मापी जाती है, लेकिन ज्यादातर लोग, मेरे सहिद, नहीं जानते की गांठ कितनी होती है किसी भी मामले में, समुद्री मील प्रती घंटे मील के काफी करीब है अध्याय इट, हम कैसे शान्त रहते हैं, और गर्म रहते हैं सालाना 51 अरबतन का 7 प्रतिशत, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे मलेरिया के बारे में कुछ पसंद आएगा यह 400000 को मारता है हर साल लोग, उनमें से ज़्यादातर बच्चे और गेट्स फाउन्डेशन इसे मिटाने के लिए एक वैश्विक प्रयास का हिस्सा है इसलिए मुझे आश्चरे हुआ जब मुझे कुछ समय पहले पता चला कि मलेरिया के बारे में आप वास्तव में एक अच्छी बात कह सकते हैं इसने हमें एरकंदीशनिंग देने में मदद की मनुष्य सदियों से गर्मी को मात देने की कोशिश कर रहा है प्राचीन फारस में इमारते हवा पकड़ने वालों या बदमाशों से सुसजजित थी जो हवा को गतिमान रखने और तापमान को ठंडा रखने में मदद करती थी लेकिन ठंडी हवा का उत्पादन करने वाली पहली ग्यात मशीन 1840 के दशक में गोरिडा के एक चिकित सक जोन गोरी द्वारा बनाई गई थी जिन्होंने सोचा था कि कूलर का तापमान उनके रोगियों को मलेरिया से उब्रने में मदद करेगा उस समय यह व्यापक रूप से माना जाता था कि मलेरिया एक परजीवी के कारण नहीं होता था जैसा कि अब हम जानते हैं लेकिन खराब हवा इसलिए नाम मालेरिया के कारण होता है गोरी ने एक उपकरन स्थापित किया जिसने छट से निलम्बित बर्फ के एक बड़े खंड पर हवा को घुमा कर अपने बीमार वार्ड को ठंडा कर दिया लेकिन मशीन जल्दी से बर्फ के माध्यम से चली गई और बर्फ महंगी थी क्योंकि इसे उत्तर से भेजना था इसलिए गोरी ने इसे खुद बनाने के लिए एक मशीन तयार की अंततः उन्हें अपने बर्फ निर्माता के लिए एक पेटेंट प्राप्त हुआ और उन्होंने अपने आविशकार का विपनन करने की कोशिश करने के लिए दवा छोड़ दी दुर्भाग्य से उनकी व्यावसाय क्योजनाय पूरी नहीं हुई दुर्भाग्य की एक श्रिंखला के बाद 1855 में गोरी की दरिद्रता से मृत्यू हो गई फिर भी विचार ने जोर पकड़ लिया अगला बड़ा एरकंडीशनिंग एडवांस 1902 में विलिस कैरियर नाम के एक इंजीनियर द्वारा किया गया था जब उसके नियोकता ने उसे नियू योर्क में एक प्रिंट शोप में यह पता लगाने के लिए भेजा था कि उसके पन्नों को कैसे रखा जाए प्रिंटिंग फ्रेस से बाहर आने पर पत्रिकाय जुरीदार होने लगी यह महसूस करते हुए कि जुरिया उच्च आर्धरता के स्तर के कारण होती है कैरियर ने एक ऐसी मशीन तयार की जो कमरे में तापमान को कम करते हुए आर्धरता को कम करती है वह अभी तक यह नहीं जानता था लेकिन उसने एर कंडीशनिंग उद्योग को जन्म दिया था एक निजी आवास में पहली ऐसी 21 थापित होने के बमुश्किल एक सदी से भी अधिक समय के बाद 90 प्रतिशत अमेरिकी घरों में अब किसी न किसी प्रकार का एर कंडीशनर है यदि आपने कभी गुंबददार स्टेडियम में किसी खेल या संगीत कारेकरम का आनंद लिया है तो आप एर कंडीशनिंग को धन्यवाद दे सकते हैं और यह कलपना करना कठिन है कि फ्लोरिडा और एरिजोना जैसी जगहें आज इसके बिना सेवानिवरित लोगों के लिए आकरशक गंतवे होंगी एर कंडीशनिंग अब केवल एक सुख्द विलासिता नहीं है जो गर्मी के दिनों को सहने योगे बनाती है आधूनिक अर्थवेवस्था इस पर निर्भर करती है केवल एक उदाहरन लेने के लिए सर्वर फार्म में हजारों कंप्यूटर होते हैं जो आज की कंप्यूटिंग प्रक्ती को संभव बनाते हैं जिनमें वे क्लाउड सेवाय भी शामिल हैं जहां आप संगीत और फोटो संग्रहीत करते हैं भारी मात्रा में गर्मी उत्पन करते हैं यदि वे शांत नहीं रहते तो सर्वर पिघल जाते यदि आप एक सामाने अमेरिकी घर में रहते हैं तो आपका एयर कंदीशनर बिजली का सबसे बड़ा उपभोगता है जो आपके पास है आपकी रोशनी, रेफ्रिजरेटर और कंप्यूटर से अधिक अंतरिक्ष शीतलन अभी और भविशे में इतना महत्व पूर्ण योगदान करता है इसके अलावा हालांकी ऐसी इकाया सबसे अधिक बिजली की मांग करती हैं वे अमेरिकी घरों और व्यवसायों में उर्जा के सबसे बड़े उपभोगता नहीं है वह सम्मान हमारी भट्टियों और वाटर हीट्रों को जाता है यह यूरोप और कई अनिक शेत्रों में भी सठ है मुझे अगले भाग में हवा और पानी गर्म करने को मिलेगा वित्रित नहीं है सन्युक्त राजे अमेरिका जैसे अमीर देशों में 90 प्रतिशत या अधिक घरों में एर कंडीशनिंग है जबकि दुनिया के सबसे गर्म देशों में 10 प्रतिशत से भी कम है ऐसी रास्ते में है कुछ देशों में अधिकांश घरों में एरकंडीशनिंग होती है लेकिन अन्य में यह बहुत कम आम है आने वाले दशकों में इस चार्ट में सबसे नीचे वाले देश अधिक गर्म और समरिध होते जा रहे हैं जिसका अर्थ है कि वे अधिक 80 इकाया खरी देंगे और चलाएंगे आई ये इसका मतलब है कि जैसे जैसे जन संख्या बढ़ती है और समरिध होती जाती है और गर्मी की लहरे अधिक गंभीर और अधिक बार होती हैं हम कई और इकाया जोडेंगे चीन ने 2007 और 2017 के बीच 350 मिलियन यूनिट जोडे और अब एयर कंडीशनर के लिए दुनिया का सबसे बड़ा बाजार है दुनिया भर में अकेले 2018 में बिक्री में 15 प्रतिशत की वृद्धी हुई जिसमें अधिकांश वृद्धी चार देशों से हुई जहां तापमान विशेश रूप से उच्च होता है ब्राजील, भारत, इंडोनेशिया और मेक्सिको 2050 तक दुनिया भर में 5 बिलियन से अधिक 80 इकाया परिचालन में होंगी विडम बना यह है कि गर्म जलवायू में जीवित रहने के लिए हम जो काम कर रहे हैं एर कंडीशनर जलवायू परिवर्तन को बदतर बना सकते हैं आखिरकार एर कंडीशनर बिजली से चलते हैं इसलिए जैसे जैसे हम उनमें से अधिक स्थापित करेंगे हमें उनहें चलाने के लिए और अधिक बिजली की आवशेक्ता होगी वास्तव में अंतरराष्ट्री उर्जा एजेंसी का अनुमान है कि दुनिया भर में शीतलन के लिए बिजली की मांग 2050 तक तिगुनी हो जाएगी उस समय एर कंडीशनर उतनी ही बिजली की खपत करेंगे जितनी अब चीन और भारत में करते हैं यह उन लोगों के लिए अच्छा होगा जो गर्मी की लहरों में पीडित हैं लेकिन जलवायू के लिए बुरा है क्योंकि दुनिया के अधिकांश हिस्सों में बिजली पैदा करना अभी भी एक है कार्बन ग्यहन प्रक्रिया यही कारण है कि इमारतों द्वारा उप्योग की जाने वाली सभी बिजली एर कंडिशनिंग के साथ साथ रोशनी, कंप्यूटर आदी के लिए सभी ग्रीन हाउस कैसों के लगभग 14 प्रतिशत के लिए जिम्मेदार है तथे यह है कि एर कंडिशनिंग बिजली पर बहुत अधिक निर्भर करता है जिससे ठंडी हवा के लिए ग्रीन प्रीमियम की गणना करना आसान हो जाता है अपने एर कंडिशनर को डी कार्बोनाईज करने के लिए हमें अपने पावर ग्रेड को डी कार्बोनाईज करना होगा यह एक और कारण है कि हमें बिजली पैदा करने और भंडारन करने में सफलताओं की आवश्यक्ता है जैसा कि मैंने अध्याय फोर में वर्नित किया है अन्य था उत्सर्जन बढ़ता रहेगा और हम एक दुश्चक्र में फंसेंगे जिससे हमारे घरों और कार्यालियों को उत्तरोत्तर ठंडा बनाते हुए जलवायू को उत्तरोत्तर गर्म बनाया जा सकेगा सवभाग्य से हमें उन सफलताओं की प्रतीक्षा नहीं करनी है हम Air Conditioner के लिए आवशेक बिजली की मात्रा को कम करने के लिए अभी कारवाई कर सकते हैं और इसलिए थंडा रहने के कारण होने वाले उत्सर्जन को कम कर सकते हैं और ऐसा करने में कोई तक्नी की बाधा नहीं है ज्यादातर लोग बाजार में सबसे अधिक उर्जा के प्रती जाग्रूक एयर कंडीशनर नहीं खरीदते हैं IEA के अनुसार आज बेची जाने वाली विशिष्ट असी इकाई व्यापक रूप से उपलब्ध की तुलना में केवल आधी कुशल है और सर्वोत्तम मोडलों की तुलना में केवल एक तिहाई कुशल है ज्यादातर ऐसा इसलिए है क्योंकि उपभोकताओं को वह सारी जानकारी नहीं मिल पाती है जिसकी उन्हें जरूरत होती है जब वे एयर कंडीशनर का चैन कर रहे होते हैं उदाहरन के लिए एक कमकुशल इकाई खरीदना सस्ता हो सकता है लेकिन लंबे समय में खुद के लिए अधिक महंगा हो सकता है क्योंकि यह अधिक बिजली का उपयोग करता है फिर भी यदि इकाईयों को सपश्ट रूप से लेबल नहीं किया गया है तो हो सकता है कि आपके पास यह जानने का कोई तरीका नहोग की जब आप खरीदारी कर रहे हों ऐसे लेबल संयुक्त राजे में आवशेक हैं लेकिन विश्वस्तर पर नहीं साथ ही कई देश एयर कंडीशनर की दक्षता के लिए नियूनतम मानक निर्धारित नहीं करते हैं IEA ने पाया कि इस तरह की समस्याओं को ठीक करने के लिए नीतियां बनाकर दुनिया ऐसी इकायों की ओसत दक्षता को दो गुना कर सकती है और मध्यशताबदी में शीतलन के लिए उर्जा की मांग में 45 प्रतिशत की वृद्धी को कम कर सकती है दुर्भाग्य से बिजली की उनकी मांग ही एक मात्र ऐसी चीज नहीं है जो एर कंडीशनर को एक समस्या बनाती है उनमें रेफ्रिजरिंट भी होते हैं जिनहें एफगैसों के रूप में जाना जाता है क्योंकि उनमें फ्लोरीन होता है जो समय के साथ थोड़ा थोड़ा लीक होता है जब यूनिट की उम्र और तूट जाती है जैसा कि आपने निससंदेह देखा है कि क्या आपको कभी शी Carbon Dioxide के बराबर मात्रा की तुलना में हजारों गुना अधिक वार्मिंग का कारण बनती हैं। यदि आप उनके बारे में ज्यादा नहीं सुनते हैं, तो ऐसा इसलिए है, क्योंकि वे ग्रीन हाउस गैसों का एक बड़ा प्रतिशत नहीं हैं, सन्युक्त राजे अमेरिका में वे लगभगत्री प्रतिशत उत्सर्जन का प्रतिनिधित्व करते हैं, फिर भी एफ गैसों पर किसी का ध्यान नहीं गया। 2016 में, 197 देशों के प्रतिनिधियों ने 2045 तक कुछ एफ गैसों के उत्पादन और उप्योग को 80 प्रतिशत से अधिक कम करने के लिए प्रतिबद्ध किया, एक प्रतिबद्धता जो वे कर सकते थे क्योंकि विभिन कमपनिया एरकंडीशनिंग के लिए नए द्रिष्टी को विक्सित कर रही हैं, जो कम से कम एफ गैसों को प्रतिस्थापित करती हैं, हानिकारक शीत लग, ये विचार विकास के प्रारमभिक चरण में हैं, उन पर मूले टैग लगाने के लिए बहुत जल्दी है, लेकिन वे उस तरह के नवाचार के अच्छे उदाहरण हैं, जिनह हमें दुनिया को गर्म किये बिना शान्त रखने की आवशेक्ता होगी, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में एक किताब में, गर्म रहने पर चर्चा करना अजीब लग सकता है, थर्मोस्टैट को क्यों चालू करें जब यह पहले से ही बाहर गर्म हो, एक बात के लिए, जब ह हम गर्मी के बारे में बात करते हैं, तो हम केवल हवा को गर्म करने की बात नहीं कर रहे होते हैं, हमें शौवर और डिश्वशर से लेकर और द्योगिक प्रक्रियाओं तक हर चीज के लिए पानी गर्म करना पड़ता है, लेकिन बात यह है कि सर्दी दूर नहीं जा रही है यहां तक कि वैश्विक तापमान में समगर रूप से व्रिद्धी होने के बावजूद यह अभी भी दुनिया भर के कई स्थानों पर जमने और हिमपात होने वाला है और सर्दिया उन लोगों के लिए विशेश रूप से कठिन हैं जो नवी क्रणी उर्जा पर निर्भर हैं जर्मनी में उदाहरन के लिए सर्दियों के दौरान उपलब्ध सौर उर्जा की मात्रा नौ के कारक जितनी कम हो सकती है और ऐसी अवधी भी होती है जिसमें हवा नहीं होती है लेकिन आपको अभी भी बिजली की जरूरत है इसके बिना लोग अपने ही घरों में मौत के मुन हमें समा जाएंगे कुल मिलाकर भट्टिया और वाटर हीटर दुनिया की इमारतों से आने वाले सभी उतसर्जन का एक तिहाई हिस्सा है और रोशनी और ऐसी इकाईयों के विपरीत उनमें से ज्यादातर जीवाश्म इंधन पर चलते हैं बिजली पर नहीं चाहे आप प्राकृतिक गैस, हीटिंग, ओयल या प्रोपेन का उप्योग करते हैं यह काफी हद तक इस बात पर निर्भर करता है कि आप कहां रहते हैं इसका मतलब है कि हम केवल अपने इलेक्ट्रिक ग्रेड को साफ करके गर्म पानी और हवा कोडी कार्बोनाईज नहीं कर सकते हैं हमें तेल और गैस के अलावा किसी और चीज से गर्मी प्राप्त करने की जरूरत है हीटिंग के लिए शून कार्बन का मार्ग वास्तव में यात्री कारों के लिए पर्थ जैसा दिखता है प्राकृतिक गैस वाटर हीटर और भट्टियों से छुटकारा पाने के लिए हम जो कर सकते हैं उसे विद्यूती करित करें और बाकी सब कुछ करने के लिए स्वच्च इंधन विक्सित करें अच्छी खबर यह है कि चरणवन में वास्तव में एक नकारात्मक ग्रीन प्रीमियम हो सकता है इलेक्ट्रिक कारों के विप्रीद जो अपने गैस संचालित समकक्षों की तुलना में अधिक महंगी हैं और यह सच है कि आप नए निर्मान को खरोंच से बना रहे हैं या पुराने घर को फिर से तैयार कर रहे हैं अधिकांच स्थानों पर यदि आप इलेक्ट्रिक एयर कंडीशनर और गैस या तेल भट्टी से छुटकारा पा लेते हैं और दोनों को इलेक्ट्रिक हीट पंप से बदल देते हैं तो आपकी कुल लागत कम हो जाएगी पहली बार सुनते ही हीट पंप का विचार अजीब लग सकता है हालांकी पानी या हवा को पंप करने की कलपना करना आसान है आप पृत्वी पर गर्मी कैसे पंप करेंगे हीट पंप इस तथे का लाब उठाते हैं कि गैस और तरल पदार्ट तापमान में परिवर्तन करते हैं क्योंकि वे विस्तार और अनुबंद करते हैं पंप कुछ शीतलक को पाइप के एक बंद लूप के माध्यम से ले जाकर एक कंप्रेसर और विशेश वाल्व का उप्योग करके दबाव को बदलने के लिए काम करते हैं ताकि शीतलक एक जगह से गर्मी को अवशोशित कर सके और कहीं और से छुटकारा पा सके सर्दियों में आप गर्मी को बाहर से अपने घर में ले जाते हैं यह सबसे ठंडे मौसम को छोड़ कर सभी में संभव है गर्मियों में आप इसके विपरीद करते हैं अपने घर के अंदर से बाहर तक गर्मी पंप करते हैं यह उतना रहसे मय नहीं है जितना यह लग सकता है आपके घर में पहले से ही एक हीट पंप है और यह शायद अभी काम कर रहा है. इसे रेफ्रिजरेटर कहते हैं, आप अपने फ्रिज के नीचे से जो गर्म हवा महसूस करते हैं, वह आपके भोजन से गर्मी को दूर करती है और इसे ठंडा रखती है. हीट पंप आपको कितना पैसा बचा सकता है? यह शहर से शहर में भिन्न होता है, यह इस बात पर निर्भर करता है, कि सर्दी कितनी कठोर है, बिजली और प्राकृतिक गैस की लागत कितनी है, और अन्यकारक. सन्युक्त राजे अमेरिका के आसपास के शहरों में नए निर्मान पर बचत के कुछ उदाहरन यहां दिये गए हैं, जिसमें हीट पंप स्थापित करने और इसे 15 वर्षों तक संचालित करने की लागत शामिल है. चैनीत यूएस शहरों में एरसोर्स डी हीट पंप स्थापित करने के लिए ग्रीन प्रीमियम सिटी प्रोविडेंस, आर आई प्राकृतिक गैस और बिजली एसे की लागत 12667 एरसोर्स हीट पंप की लागत 9912 हरा प्रीमियम 22% शहर शिकागू, I.L. हूस्तन, T.X. ओकलेंड, C.A. प्राकृतिक गैस और बिजली एसे की लागत 12583 11075 10660 एरसोर्स हीट पंप की लागत 10,527 डॉलर 8,074 डॉलर 8,240 डॉलर हरा प्रीमियम 16%, 27%, 23% यदि आप किसी मौजूदा घर को फिर से लगा रहे हैं तो आप उतनी बचत नहीं करेंगे लेकिन अधिकाँश शहरों में हीट पंप पर स्विच करना अभी भी कम खर्चीला है उदाहरन के लिए हीूस्टन में ऐसा करने से आपको 17 प्रतिशत की बचत होगी शिकागो में आपकी लागत वास्तव में 6 प्रतिशत बढ़ जाएगी क्योंकि वहां की प्राकृतिक गैस असामानने रूप से सस्ती है और कुछ पुराने घरों में नए उपकरनों के लिए जगह ढूंधना व्यावहारिक नहीं है इसलिए हो सकता है कि आप अपग्रेड करने में सक्षम नहों फिर भी ये नकारात्मक ग्रीन प्रीमियम एक स्पश्ट प्रशन उठाते हैं यदि हीट पंप इतने बड़े सौधी हैं तो वे केवल 11 प्रतिशत अमेरिकी घरों में ही क्यों है आंशिक रूप से ऐसा इसलिए है क्योंकि हम अपनी भट्टियों को केवल हर दशक या उसके बाद बदलते हैं और अधिकांश लोगों के पास परियाप्त अतिरिक्त नकदी नहीं होती है ताकि वे पूरी तरह से अच्छी भट्टी को हीट पंप से बदल सकें लेकिन एक और स्पष्टी करण भी है पुरानी सरकारी नीतिया वन नाइन सेवन जीरो के दशक के उर्जा संकट के बाद से हम उर्जा के उप्योग में कठोती करने की कोशिश कर रहे हैं और इसलिए राज्य सरकारों ने कम कुशल बिजली के बजाए प्राकृतिक गैस भट्टियों और वाटर हीटर के पक्ष में विभिन प्रोथ साहन बनाए हैं कुछ ने अपने बिल्डिंग कोड को संशोधित किया ताकि घर के मालिकों के लिए अपने गैस उपकरनों को बिजली के विकलपों के साथ बदलना मुश्किल हो जाए इन में से कई नीतियां जो उत्सर्जन पर पुरसकार दक्षता अभी भी किताबों पर हैं एक इलेक्ट्रिक हीट पंप के लिए गैस बर्निंग भट्टी की अदलाबदली करके आपके उत्सर्जन को कम करने की आपकी क्षमता को सीमित करती है भले ही ऐसा करने से आपको पैसे की बचत होगी यह उस परिचित नियम वास्तव में गूंगा हो सकता है में निराशाजनक है लेकिन अगर आप इसे अलग नजरिये से देखें तो यह अच्छी खबर है इसका मतलब है कि हमें अपने को कम करने के लिए कुछ अतिरिक्त तक्नीकी सफलता की आवशेक्ता नहीं है इस शेत्र में उत्सर्जन हमारे पावर ग्रेड को डी कार्बोनाईज करने से परे इलेक्ट्रिक विकल्प पहले से मौजूद है यह व्यापक रूप से उपलब्ध है और यह केवल प्रतिस्पर्धी मूले नहीं है यह वास्तव में सस्ता है हमें बस यह सुनिश्चित करने की जरूरत है कि हमारी सरकार की नीतिया समय के साथ चलती रहें दुर्भाग्य से हालांकी तकनीकी रूप से बिजली से हीटिंग उत्सरजन को शून करना संभव है यह जल्दी से नहीं होगा यहां तक कि अगर हमने आत्म प्राजय नेमों का उलेक किया है तो यह सोचना ये थार्थवादी नहीं है कि हम अपनी सभी गैस भट्टियों और वाटर हीट्रों को तोड़ देंगे और उन्हें रात भर बिजली के साथ बदल देंगे इससे कहीं अधिक हम अचानक दुनिया को चलाने जा रहे हैं बिजली पर यात्री कारों का बेडा यह देखते हुए कि आज की भट्टियां कितने समय तक चलती हैं अगर हमारा लक्षे सदी के मध्य तक सभी गैस से चलने वाली भट्टियों से चुट कारा पाना था तो हमें उन्हें 2035 तक बेचना बंद करना होगा आज सन्युक्त राजे में बिकने वाली सभी भट्टियों में से लगभग आधी चल रही हैं गैस पर दुनिया भर में जीवाश्म इंधन बिजली की तुलना में हीटिंग के लिए छह गुना अधिक उर्जा प्रदान करते हैं मेरे लिए यह एक और तर्क है कि हमें उन्नत जैव इंधन और इलेक्ट्रो फ्यूल की आवशेक्ता क्यों है जैसा कि मैंने अध्याय सिवन में उलेक किया है जो कि आज हमारे पास भट्टियों और वाटर हीट्रों में बिना किसी संशोधन के चलाए जा सकते हैं और जो अधिक कार्बन नहीं जोडते हैं वातावरण लेकिन अभी दोनों विकल्पों में भारी ग्रीन प्रीमियम है ग्रीन प्रीमियम वर्तमान हीटिंग इंधन को शूने कार्बन विकल्पों के साथ बदलने के लिए इंधन प्रकार ताप तेल प्रती गैलन प्राकृतिक गैस प्रती थर्म प्राकृतिक गैस, प्रतिथर्म वर्तमान खुद्रा मूले 2.71 2.71 1.01 1.01 शून्य कार्बन विकल्प 5.50 उननत जैव बीन्धन 9.05 इलेक्ट्रो फ्यूल्स 2.45 उननत जैव बीन्धन $ 5.30 इलेक्ट्रो फ्यूल्स ग्रीन प्रीमियम 113% 234% 142% 425% नोड, प्रति गैलन खुद्रा मूले 2015 से 2018 तक सन्यूक्त राजय में उसत है शून्य कार्बन वर्तमान अनुमानित मूले है आईए देखें कि एक विशिष्ट यू इस परिवार के लिए इन प्रीमियमों का क्या अर्थ होगा यदि वे अपने घर को इंधन तेल से गर्म करते हैं तो वे उन्नत जैव इंधन का उप्योग करने के लिए 1300 डॉलर अधिक भुगतान करने जा रहे हैं और यदि वे इलेक्ट्रो फ्यूल चुनते हैं तो 3200 डॉलर से अधिक अतिरिक्त भुगतान करने जा रहे हैं यदि उनके घर को प्राकृतिक गैस से गर्म किया जाता है तो उन्नत जैव इंधन पर स्विच करने से प्रतेक सर्दियों में उनके बिल में 840 का इजाफा होगा इलेक्ट्रो फ्यूल पर स्विच करने से प्रतेक सर्दियों में लगभग 2600 डॉलर का इजाफा होगा सपश्ट रूप से हमें इन वेकल्पिक इंधनों की कीमत कम करने की आवशेक्ता है जैसा कि मैंने अध्याय सेवन में तर्क दिया था और ऐसे अन्य कदम हैं जो हम अपने हीटिंग सिस्टम को डी कार्बोनाईज करने के लिए उठा सकते हैं जितना हो सके विद्यूती करन करें गैस से चलने वाली भट्टियों और वाटर हीटर से छुटकारा पाएं और उन्हें इलेक्ट्रिक हीट पंपों से बदलें कुछ क्षेत्रों में सरकारों को इन उन्नैनों को अनुमती देने और प्रोथ साहित करने के लिए अपनी नीतियों को अध्यतन करना होगा आज के स्वच्च स्रोतों को तैनात करके पावर ग्रेड को डी कार्बोनाईज करें जहां वे समझ में आते हैं और बिजली पैदा करने भंडारन और संचारन के लिए सफलताओं में निवेश करते हैं उर्जा का अधिक कुशलता से उप्योग करें यह एक विरोधाभास की तरह लग सकता है क्योंकि कुछ पैराग्राफ पहले ही मैंने उन नीतियों के बारे में शिकायत की थी जो कम उच्छ सर्जन पर उच्छ दक्षता का पुरसकार देती हैं सच तो यह है हमें दोनों की जरूरत है दुनिया एक बड़े निर्मान बूम के दोर से गुजर रही है बड़ती शहरी आबादी को समायोजित करने के लिए हम 2060 तक 2.5 ट्रिलियन वर्क फुट की इमारतों को जोड़ देंगे बराबर जैसा कि मैंने अध्याय दो में उलेक किया है 40 वर्षों के लिए हर महीने एक और New York शहर स्थापित करने के लिए यह एक उचित शर्थ है कि इन में से कई इमारतों को उर्जा संगरक्षन के लिए डिजाइन नहीं किया जाएगा और वे कई दशकों तक उर्जा का अक्षम रूप से उप्योग करते हुए आसपास रहेंगे अच्छी खबर यह है कि हम हरित भवनों का निर्मान करना जानते हैं जब तक हम हरित प्रीमियम का भुगतान करने को तैयार है एक चरम उदाहरन सीटल का बुलिट सेंटर है जो हरित वानीजेक में से एक होने का दावा करता है दुनिया में इमारतें बुलिट सेंटर को सरदियों में स्वाभाविक रूप से गर्म रहने और गर्मियों में ठंडा रहने हीटिंग और एयर कंडीशनिंग की आवशेक्ता को कम करने के लिए डिजाइन किया गया था और अनी ओर जाबचत तकनीकों जैसे की एक अतिकुशल लिफ्ट की सुविधा प्रदान करता है कभी कभी यह अपनी छट पर लगे सौर पैनलों की बदोलत 60 प्रतिशत अधिक उर्जा उत्पन कर सकता है हाला कि यह अभी भी शहर के इलेक्ट्रिक ग्रेड से जुड़ा हुआ है और रात में और विशेश रूप से बादल चाये रहने के दोरान बिजली खींचता है जो हमारे यहां सियेटल में बहुत है हाला की बुलिट सेंटर की कई प्रोध्योगिकिया वर्तमान में व्यापक उप्योग के लिए बहुत महंगी है यही कारण है कि यह साथ साल बाद भी दुनिया की सबसहरी इमारतों में से एक बनी हुई है हम अभी भी कम लागत पर घरों और कार्यालियों को अधिक कुशल बना सकते हैं उन्हें डेवलिपर्स के साथ एक सुप्रटाइट लिफाफा अंदर या बाहर लीक होने वाली ज्यादा हवा नहीं अच्छा इंसुलेशन, ट्रिपल ग्लाजड विंडो और कुशल दरवाजे के साथ डिजाइन किया जा सकता है मुझे उन खिडकियों से भी दिलचस्पी है जो तथाक्थित स्मार्ट ग्लास का उप्योग करते हैं जो कमरे को ठंडा और हलका होने की आवशेक्ता होने पर स्वचालित रूप से गहरा हो जाता है जब इसे गर्म होने की आवशेक्ता होती है नए भवन विनियम इन उर्जाबचत विचारों को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं जो बाजार का विस्तार करेंगे और उनकी लागत को कम करेंगे हम बहुत सी इमारतों को अधिक उर्जा कुशल बना सकते हैं भले ही वे सभी बुलिट सेंटर की तरह कुशल नहों सियेटल में बुलिट से इंटर दुनिया की सबसहरी व्यावसाईक इमारतों में से एक है हमने अब ग्रीनहास गैस उत्सर्जन के सभी पांच प्रमुख स्रोतों को कवर कर लिया है हम कैसे प्लग इन करते हैं, चीजें बनाते हैं, चीजों को विक्सित करते हैं, चारों ओर घूमते हैं, और ठंडा और गर्म रखते हैं मुझे आशा है कि अब तक तीन बातें स्पश्ट हो चुकी है वन समस्या अत्यंत जटिल है, लगभग हर मानविय गतिविधी को प्रभावित करती है टू हमारे पास कुछ उपकरण हैं, जिन्हें हमें उत्सर्जन को कम करने के लिए अभी तैनात करना चाहिए त्री लेकिन हमारे पास वे सभी उपकरण नहीं हैं, जिनकी हमें आवश्यक्ता है हमें हर शेत्र में ग्रीन प्रीमियम को कम करने की आवश्यक्ता है, जिसका अर्थ है कि हमारे पास करने के लिए बहुत कुछ है अध्याय दस से बारह में, मैं उन विशिष्ट चरनों का सुझाव दूंगा जो मुझे लगता है, कि हमें उन उपकरणों को विक्सित करने और तैनात करने का सबसे अच्छा मौका देंगे जिनकी हमें आवश्यक्ता है परंतु, सबसे पहले, मैं एक ऐसे प्रशन का सामना करना चाहता हूँ, जो मुझे रात में जगाए रखता है अब तक, यह पुस्तक विशेश रूप से उत्सर्जन को कम करने और तापमान को असहनिय होने से बचाने के बारे में रही है पहले से हो रहे जलवायू परिवर्तनों के बारे में हम क्या कर सकते हैं और, विशेश रूप से, हम दुनिया के सबसे गरीब लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं जिनके पास खोने के लिए सबसे अधिक है, लेकिन समस्या का कारण सबसे कम है नोट छोड़ें दुनिया भर में अंतरिक्ष को ठंडा करने के लिए उपयोग की जाने वाली उर्जा का 99 प्रतिशत बिजली का है अन्यवन प्रतिशत का अधिकांश हिस्सा एर कंडीशनिंग के लिए प्राकरितिक गैस से इंधन वाले चिलर द्वारा दिया जाता है प्राकरितिक गैस से चलने वाले एर कंडीशनिंग सिस्टम एकल प्रिवार के घरों के लिए उपलब्ध हैं लेकिन यह बाजार का इतना छोटा प्रतिशत है कि उर्जा सूचना प्रशासन इस पर डेटा भी एककत्र नहीं करता है अध्याय नाइन एक गर्म दुनिया के लिए अनुकूलन मैं यह मामला बना रहा हूँ कि हमें शूने उत्सरजन प्राप्त करने की आवशेक्ता है और कि हमें इसे करने के लिए बहुत अधिक नवाचार की आवशेक्ता होगी लेकिन नवून मेश रातों रात नहीं होता है और जिन हरे उत्पादों के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, उन्हें एक महत्वपूर्ण अंतर लाने के लिए परियाप्त बड़े पैमाने तक पहुंचने में दशकों लगेंगे इस बीच, दुनिया भर के लोग, आये के हर स्तर पर, पहले से ही किसी न किसी तरह से जलवायू परिवर्तन से प्रभावित हो रहे हैं लगभग हर कोई जो अभी जीवित है, उसे एक गर्म दुनिया के अनुकूल होना होगा जैसे जैसे समुद्र का स्तर और बाढ़ के मैदान बदलते हैं, हमें पुनर्विचार करना होगा कि हम घरों और व्यवसायों को कहा रखते हैं हमें पावर ग्रेड, बंदरगाह और पुलों को किनारे करने की आवशेक्ता होगी हमें और अधिक मैंग्रोव वन लगाने की आवशेक्ता होगी, यदि आप नहीं जानते की मैंग्रोव क्या है, तो देखते रहें, और तूफानों के लिए हमारी पूर्वचेतावनी प्रनाली में सुधार करें मैं इस अध्याय में बाद में उन परियोजनाओं पर लोटूँगा, लेकिन अब मैं आपको उन लोगों के बारे में बताना चाहता हूँ जिनके बारे में मैं सबसे पहले सोचता हूँ, जब मैं इस बारे में सोचता हूँ कि जलवायू आपदा से सबसे ज्यादा कौन पी जिनसे मैं वैश्विक स्वास्थे और विकास पर अपने काम के माध्यम से मिलता हूँ और उनके लिए जलवायू परिवर्तन के सबसे बुरे परिणाम हो सकते हैं और उनकी कहानिया एक ही समय में गरीबी और जलवाईू परिवर्तन से लड़ने की जटिलता को दर्शाती हैं उदाहरन के लिए 2009 में मैं तालम परिवार लाबान मरियम और उनके तीन बच्चों से मिला था जब मैं चार एकड से कम भूमी वाले किसानों के जीवन के बारे में जानने के लिए केन्या में था या जैसा कि वे विकास में जाने जाते हैं भाशा छोटे जोत वाले किसान मैंने कुछ मील की दूरी पर उनके खेत का दोरा किया एलडोरेट के बाहर एक गंदगी वाली सड़क के नीचे केन्या के सबसे तेजी से बढ़ते शहरों में से एक तालम के पास बहुत कुछ नहीं था बस कुछ गोल मिट्टी की जोपडिया थी जिनमें छपपर की छटे और एक जानवरों की कलम थी और उनका खेत लगभग दो एकड में फैला था जो एक बेसबॉल मैदान से छोटा था लेकिन इस छोटे से भूखंद पर जो हो रहा था वह मीलों दूर से सैकडों किसानों को यह जानने के लिए आकरशित कर रहा था कि मालिक क्या कर रहे हैं और वे इसे स्वयम कैसे कर सकते हैं मुझे दो हजार नौ में मिरियम और लाबन तालम के कभियत केन्या में उनके खेत पर जाने का मौका मिला उनके पास सफलता की एक अद्भूत कहानी है लेकिन जलवायू परिवर्तन उनके द्वारा की गई सभी प्रक्ती को पूर्ववत कर सकता है लाबान और मरियम ने अपने सामने के द्वार पर मेरा अभिवादन किया और मुझे अपनी कहानी सुनाने लगे दो साल पहले वे निर्वाह खेती का अभ्यास करने वाले छोटे किसान थे अपने अधिकांश पडोसियों की तरह वे भी बहत गरीब थे उन्होंने मकई केन्या में दुनिया भर में कई जगहों पर इसे मक्का के रूप में जाना जाता है और अन्य सबजियां उगाई कुछ खुद खाने के लिए और बाकी बाजार में बेचने के लिए अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए लाबान अजीब औगरीब काम करता था अधिक आय अरजित करने के लिए उन्होंने एक गाय खरी दी थी जिसे दमपती दिन में दो बार दूद पिलाते थे वे सुबह का दूद एक स्थानिय व्यापारी को बेच देते थे ताकि थोड़ी सी नकदी मिल सके और वे शाम के दूद को अपने लिए बचा लें उनके बच्चे कुल मिलाकर गाय प्रती दिन तीन लीटर दूद का उत्पादन करती थी यह पांच लोगों के परिवार के बीच बेचने और विभाजित करने के लिए प्रतेक दिन एक गैलन से भी कम है जब तक मैं उनसे मिला, तब तक तालमों के जीवन में नाटकिये रूप से सुधार हुआ था अब उनके पास चार गाय थी, जो प्रती दिन 26 लीटर दूद देती थी वे एक दिन में 20 लीटर बेचते थे और 6 लीटर अपने लिए रखते थे उनकी गायों ने उन्हें प्रती दिन लगभग 4 दॉलर कमाए जो किकेनिया के उस हिस्से में उन्हें अपने घर के पुनर निर्मान, निर्यात के लिए अनानास उगाने और अपने बच्चों को स्कूल भेजने के लिए परियाप्त था उन्होंने कहा कि उनके लिए टर्निंग ट्वाइंट पास के मिलकचिलिंग प्लांट का उदगाटन था तालम और अन्यशेत्र के किसान अपने कच्चे दूद को संयंत्र में ले जाते थे जहां इसे ठंडा रखा जाता था और अंततह देश भर में ले जाया जाता था जिससे स्थानिय स्तर पर इसकी तुलना में अधिक कीमत मिलती थी संयंत्र ने एक तरह के प्रशिक्षण केंदर के रूप में भी काम किया स्थानिय देरी किसान यह जानने के लिए वहां जा सकते हैं कि स्वस्थ और अधिक उत्पादक पशों को कैसे पालें अपनी गायों के लिए टीके लगवाएं और यहां तक कि दूशित पदार्थों के लिए दूद का परीक्षन भी करें ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि यह अच्छी कीमत लाएगा यदि यह माप नहीं हुआ तो उन्हें गुनवत्ता में सुधार करने के सुझाव मिले केन्या में जहां तालम रहते हैं लगभग एक तिहाई आबादी क्रिशे में काम करती हैं दुनिया भर में 500 मिलियन छोटे जोत वाले खेत हैं और गरीबी में रहने वाले लगभग दो तिहाई लोग क्रिशे में काम करते हैं फिर भी उनकी बड़ी संख्या के बावजूद छोटे जोत वाले किसान उलेखनीय रूप से कुछ ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन के लिए जिम्मेदार हैं क्योंकि वे लगभग उतने उत्पादों और सेवा का उप्योग करने का जोखिम नहीं उठा सकते हैं जिनमें जीवाश्म इंधन शामिल है ठेट के नयाई एक अमेरिकी की तुलना में 55 गुना कम कार्बन डाय ओकसाइड पैदा करता है और तालम जैसे ग्रामीन किसान और भी कम उत्पादन करते हैं लेकिन अगर आपको मवे खरीदे और मवेशी किसी भी अन्य पशुधन की तुलना में जलवायू परिवर्तन में अधिक योगदान करते हैं उस संबंध में तालम असामाने नहीं थे कई गरीब किसानों के लिए अधिक पैसा कमाना उच्चमूले की संपत्ती में निवेश करने का एक मौका है जिसम शामिल हैं मुर्गियां, बक्रियां और गायवे जानवर जो प्रोटीन के अच्छे स्रोत प्रदान करते हैं और दूध और अंडे बेच कर अतिरिक्त नकदी लाने का एक तरीका है यह एक समझधारी भरा निरने है और जो कोई भी गरीबी कम करने की परवाह करता है वह उन जो उत्सर्जन का कारण बनते हैं यही कारण है कि हमें नवाचारों की आवशेक्ता है ताकि गरीब जलवायू परिवर्तन को और भी खराब किये बिना अपने जीवन में सुधार कर सकें क्रूर अन्याय यह है कि भले ही दुनिया के गरीब जलवायू परिवर्तन के लिए अनिवारे रूप से कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन वे इससे सबसे ज्यादा पीडित होंगे जलवायू उन तरीकों से बदल रही है जो अमेरिका और यूरोप में अपेक्शाकरित अच्छी तरह से संपन्न किसानों के लिए समस्या ग्रस्त होंगे लेकिन अफरीका और एशिया में कम आई वाले लोगों के लिए संभावित रूप से घातक होंगे जैसे जैसे जलवायू गर्म होगी सूखा और बाढ़ अधिक बार हो जाएगी फसल को और अधिक बार मिटा दिया जाएगा पशुधन कम खाते हैं और कम मांस और दूद का उतपादन करते हैं हवा और मिट्टी नमी खो देती है जिससे पौधों के लिए कम पानी उपलब्ध हो जाता है दक्षिन एशिया और उपसहारा अफरीका में दसियों लाख एकड क्रिशी भूमी काफी हद तक सूख जाएगी फसल खाने वाले कीट पहले से ही अधिक रखबे पर हमला कर रहे हैं क्योंकि उन्हें रहने के लिए अधिक अनुकूल वातावरन मिल जाता है बढ़ता मौसम भी छोटा हो जाएगा गर्मी के 4 डिग्री सेलसियस पर अधिकांश उपसहारा अफरीका में यह 20 प्रतिशत या उससे अधिक सिकूड सकता है जब आप पहले से ही किनारे पर रह रहे हों तो इन में से कोई भी परिवर्तन विनाशकारी हो सकता है यदि आपके पास कोई पैसा नहीं बचा है और आपकी फसले मर जाती हैं तो आप और बीज नहीं खरीद सकते तुम अभी मिटाए गए हो इसके अलावा इन सभी समस्याओं से उन लोगों के लिए भोजन अधिक महंगा हो जाएगा जो इसे कम से कम खर्च कर सकते हैं जलवायू परिवर्तन के कारण उन करोडों लोगों के लिए कीमते आस्मान छू जाएंगी जो पहले से ही अपनी आय का आधा से अधिक भोजन पर खर्च करते हैं जैसे जैसे भोजन कम उपलब्ध होगा अमीर और गरीब के बीच पहले से ही भारी अस्मानता और भी बदतर होती जाएगी आज चाड में पैदा हुए बच्चे के पांचवे जन्म दिन से पहले मरने की संभावना फिनलेंड में पैदा हुए बच्चे की तुलना में 50 गुना अधिक है भोजन की बढ़ती कमी के साथ अधिक बच्चों को वे सभी पोशक तत्व नहीं मिलेंगे जिनकी उन्हें आवश्यक्ता है जिससे उनके शरीर की प्राकृतिक सुरक्षा कमजोर हो जाती है और दस्त मलेरिया या निमोनिया से उनके मरने की संभावना अधिक हो जाती है सभी संक्रामक रोगों से मारे जाते हैं गरीब देशों में होने वाली मौतों का एक बड़ा हिस्सा और जो बच्चे नहीं मरते हैं उनके स्टंटिंग से पीडित होने की संभावना अधिक होगी यानी शारीरिक या मानसिक रूप से पूरी तरह से विक्सित नहीं होना उनके स्वास्थे को बेहतर बनाने में मदद करने की जरूरत है मैं ऐसा करने के दो तरीके देखता हूँ एक हमें कुपोशित बच्चों के जीवित रहने की संभावना को बढ़ाने की जरूरत है इसका मतलब है कि प्रात्मिक स्वास्थे देखभाल प्रनालियों में सुधार करना मलेरिया की रोकथाम को दो गुना करना और डाइरिया और निमोनिया जैसी स्थितियों के लिए टीके प्रदान करना जारी रखना हालांकि C.O.V.I.D.19 महामारी निस संदेहियन सभी चीजों को कठिन बना देती है दुनिया बहुत कुछ जानती है कि उन्हें अच्छी तरह से कैसे करना है G.O.V.I. के नाम से जाना जाने वाला टीका कारेकरम जिसने 2000 के बाद से 13 मिलियन मौतों को रोका है मानवता की सबसे बड़ी उपलबधियों में से एक है इस वैश्विक उपकरम में Gates Foundation का योगदान हमारी सबसे गौर्वपूर्ण उपलबधियों में से एक है हम जलवायू परिवर्तन को इस प्रगती को पूर्ववत नहीं करने दे सकते वास्तव में हमें इसे तेज करने की जरूरत है HIV, Malaria और तपेदिक सहित अन्य बीमारियों के लिए टीके विक्सित करने और उन्हें हर किसी को उनकी जरूरत है फिर कुपोशित बच्चों के जीवन को बचाने के साथ साथ हमें यह भी सुनिश्चित करना होगा कि कम बच्चे कुपोशित हों जनसंक्या वृद्धी के साथ उनक्षेत्रों में भोजन की मांग दो गुनी या तिगुनी होने की संभावना है जहां दुनिया के अधिकांश गरीब रहते हैं इसलिए हमें सुखे और बार की स्थिती में भी गरीब किसानों को इसे और अधिक उगाने में मदद करने की आवश्यक्ता है मैं इसके बारे में अगले भाग में और बताऊंगा मैं उन लोगों के साथ बहुत समय बिताता हूँ जो अमीर दुनिया के देशों में विदेशी सहायता बजट की देखरेख करते हैं यहां तक कि कुछ नेक इरादे वाले लोगों ने भी मुझ से कहा है हम टीकों के लिए फंड देते थे अब हमें अपने सहायता बजट को जलवायू के प्रती समवेधनशील बनाने की आवश्यक्ता है जिसका अर्थ है अफरीका को अपने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने में मदद करना मैं उनसे कहता हूँ कृपया वैक्सीन के पैसे न ले और इसे इलेक्ट्रिक कारों में नडा ले अफरीका सभी वैश्विक उत्सर्जन के लगभग टू प्रतिशत के लिए ही जिम्मेदार है आपको वास्तव में जो फंडिंग करनी चाहिए वह है अनुकूलन गरीबों को जलवायू परिवर्तन के अनुकूल बनाने में मदद करने का सबसे अच्छा तरीका यह सुनिश्चित करना है कि वे इससे बचने के लिए परियाप्त स्वस्थ हैं और इसके बावजूद पनपने के लिए आपने शायद CG IAR के बारे में कभी नहीं सुना होगा वन नहीं मैंने एक दशक या उससे भी पहले जब मैंने गरीब देशों में किसानों की समस्याओं का अधेयन करना शुरू किया था मैंने जो देखा है उससे यह सुनिश्चित करने के लिए CG IAR से अधिक किसी अनसंगठन ने नहीं किया है कि परिवारों विशेश रूप से सबसे गरीब को खाने के लिए पोश्टिक भोजन मिले और कोई अनसंगठन उन नवाचारों को बनाने की बेहतर स्थिती में नहीं है जो गरीब किसानों को आने वाले वर्षों में जलवायू परिवर्तन के अनुकूल बनाने में मदद करेंगी CG IAR दुनिया का सबसे बड़ा क्रिशी अनुसंधान समू है संक्षेप में यह बेहतर पौधे और बेहतर पशू आनुवन्शे की बनाने में मदद करता है यह मेकसिको में एक CG IAR प्रयोगशाला में था कि नौर्मन बोर्लोग आप उन्हें अध्याय सिक्स से याद कर सकते हैं पर उनके अभूत पूर्व काम ने हरित क्रांती को जन्म दिया बोर्लोग के उदाहरन से प्रेरित अन्य CG IAR शोध करताओं ने इसी तरह उच्च उपच देने वाले रोग प्रतिरोधी चावल विक्सित किये और बाद के वर्षों में पशुधन, आलू और मक्का पर समुआ के काम ने गरीबी को कम करने और पोशन में सुधार करने में मदद की है यह बहुत बुरा है कि अधिक लोग CG IAR के बारे में नहीं जानते हैं, लेकिन यह शायद ही आश्चरेजनक है एक बात के लिए इसका नाम अकसर, सिगार के लिए गलत समझा जाता है, जो तमबाकू उद्योग के लिए एक कड़ी का सुझाव देता है एक नहीं है, और यह मदद नहीं करता है, कि CG IAR एक एकल संगठन नहीं है, बलकि 15 स्वतंत्र अनुसंधान के इंद्रों का एक नेटवर्क है उनमें से अधिकांश को अपने स्वयम के भ्रमित करने वाले योगों ध्वारा संदर्भित किया जाता है सूची में CIFOR, ICARDA, CIAT, ICRIASAT, IFPRI, IITA, ILRI, CIMMYT, CIP, IRRI, IWMI और ICRF शामिल है वर्नमाला सूप्प के लिए अपनी रुची के बावजूद, CG IAR दुनिया के गरीब किसानों के लिए नई जलवायू स्मार्ट फसले और पशुधन बनाने में अनिवारे होगा मेरे पसंदीदा उदाहरणों में से एक सूखास हिश्नु मक्का पर इसका काम है हालांकि उपसहारा अफ्रीका में मक्के की पैदावार दुनिया में कहीं और की तुलना में कम है फिर भी वहां के टू-जीरो-जीरो मिलियन से अधिक परिवार अपनी आजीविका के लिए इस फसल पर निरभर है और जैसा की मौसम का मिजाज अधिक अनिश्चित हो गया है किसानों को मक्के की छोटी फसल होने का अधिक खत्रा होता है और कभी कभी कोई फसल नहीं होती है इसलिए CGIR के विशेशग्यों ने मक्का की दरजनों नई किसमें विक्सित की हैं जो सूखे की स्थिती का सामना कर सकती हैं जिनमें सेव प्रतेक को विशिष्ट रूप से विक्सित करने के लिए अनुकूलित किया गया है अफ्रीका के शेत्र सबसे पहले कई छोटे जोत वाले किसान नई फसल किसमों को आजमाने से डरते थे ऐसा समझ में आता है यदि आप जीवी को पारजन कर रहे हैं तो आप उन बीजों पर जोखिम लेने के लिए उतसुक नहीं होंगे जो आपने पहले कभी नहीं लगाए हैं क्योंकि यदि वे मर जाते हैं तो आपके पास वापस किरने के लिए कुछ भी नहीं है लेकिन जब विशेशग्यों ने इन नई किसमों के लाभों को समझाने के लिए स्थानिय किसानों और बीज डीलरों के साथ काम किया तो अधिक से अधिक लोगों ने उन्हें अपनाया परिणाम कई परिवारों के लिए जीवन बदलने वाले रहे हैं उदाहरन के लिए जिमबाबवे में सुखास हिश्नु मक्का का उप्योग करने वाले सुखागरस्त क्षेतरों के किसान पारंपरिक किसमों का उप्योग करने वाले किसानों की तुलना में प्रती हिक्टेर 600 kg अधिक मक्का की फसल लेने में सक्षम थे यह प्रती एकड 500 अधिक पाउंड है जो 9 महीने के लिए 6 लोगों के परिवार को खिलाने के लिए परियाप्त है खेती करने वाले परिवारों के लिए जिन्होंने अपनी फसल बेचने का विकल्प चुना अपने बच्चों को स्कूल भेजने और घर की अन्य जरूरतों को पूरा करने के लिए यह परियाप्त अतिरिक्त नकदी थी संबद्ध विशेशग्यों ने मक्का की अन्य किसमों को विक्सित किया है जो खराब मिट्टी में अच्छी तरह से विक्सित होती है रोगों, कीटों या खर्पतवारों का विरोध करें फसल की पैदावार को 30 प्रतिशक तक बढ़ाएं और कुपोशन से लड़ने में मदद करें और यह सिर्फ मक्का नहीं है CGIAR के प्रयासों की बदोलत, सूखे को सहन करने वाले नए प्रकार के चावल भारत में तेजी से फैल रहे हैं जहां बारिश के मौसम में जलवायू परिवर्तन के कारण अधिक शुष्क मौसम हो रहा है उन्होंने एक प्रकार का चावल भी विक्सित किया है चतुराई से स्कूबा चावल का उपनाम जो दो सप्ताह तक पानी के भीतर जीवित रह सकता है आम तोर पर चावल के पौधे पानी से बचने के लिए अपनी पत्तियों को फैला कर बाढ़ का जवाब देते हैं यदि वे काफी देर तक पानी के भीतर हैं, तो वे बचने की कोशिश में अपनी सारी उर्जा खर्च कर देते हैं और वे अनिवारे रूप से थकावट से मर जाते हैं स्कूबा चावल में वह समस्या नहीं है, इसमें एस्यू बीवन नामक एक जीन मिला है, जो बाढ़ के दोरान किक करता है, जिससे पोधा निश्क्री हो जाता है, इसलिए यह तब तक खीन्चना बंद कर देता है, जब तक की पानी कम नहो जाए CGIAR सिर्फ नए बीजों पर केंदरित नहीं है इसके वैग्यानिकों ने एक स्मार्ट फोन एप भी बनाया है, जो किसानों को अफरीका में एक महत्व पूर्ण नकदी फसल कसावा पर हमला करने वाले विशिष्ट कीटों और बीमारियों की पहचान करने के लिए अपने फोन पर कैमरे का उप्योग करने की अनुमती देत गरीब किसानों को इस तरह के और अधिक अग्रिमों की आवशेक्ता है, लेकिन उन्हें प्रदान करने के लिए CGIAR और अन्य क्रिशी शोध करताओं को अधिक धन की आवशेक्ता होगी क्रिशी अनुसंधान का लानुक्रमिक रूप से कम है वास्तव में, दोहरी करन CGIAR की फंडिंग ताकि यह अधिक किसानों तक पहुंच सके अनुकूलन पर वैश्विक आयोग की मुखे सिफारिशों में से एक है जिसका नेत्रित्व मैं सन्यूक तराश्टर के पूर्व महासचिव बान की मून और विश्व बैट की पूर्व सीईओ क्रिस्टालिना जोर्जीवा के साथ करता हूँ टू इसमें कोई संदेह नहीं है मेरे दिमाग में की यह अच्छी तरह से खर्च किया गया पैसा है सी जी आई ए आर के शोध में निवेश किया गया प्रतेक डॉलर लाब में लगभग डॉलर सिक्स उत्पन करता है वरिन बफेट एक निवेश के लिए अपना दाहिना हाथ देंगे जिसने चह से एक कभुगतान किया और इस प्रक्रिया में लोगों की जान बचाई यहां स्कूबा चावल के साथ लगाया गया एक खेत है जो एक बार में दो सपताह तक बाढ़ का सामना कर सकता है एक फाइदा जो और भी महत्वपूर्ण होगा क्योंकि बार अधिक बार आती है छोटे जोत वाले किसानों को उनकी फसल की पैदावार बढ़ाने में मदद करने के अलावा अनुकूलन पर हमारा आयोग प्रिशी से संबंधित तीन अन्य सिफारिशे करता है अधिक अराजक मौसम से जोखिमों का प्रबंधन करने में किसानों की सहायता करें उदाहरन के लिए सरकारें किसानों को विभिन प्रकार की फसले और पशुधन उगाने में मदद कर सकती हैं ताकि एक जटके से उनका सफाया नहो जाए सरकारों को भी करना चाहिए मदद मिले सबसे कमजोर लोगों पर ध्यान दे महिलाएं कमजोर लोगों का एक मात्र समूह नहीं है लेकिन वे सबसे बड़ी है सभी प्रकार के कारणों से संस्कृतिक, राजनीतिक, आर्थिक महिला किसानों के लिए यह पुरुषों की के लिए वित्व पोशन प्राप्त नहीं कर सकते हैं या यहां तक की मौसम पूर्वानुमान प्राप्त करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं इसलिए हमें महिलाओं के संपत्ति अधिकारों को बढ़हावा देने और विशेश रूप से उनके लिए तकनीकी सलाह को लक्षित करने जैसे काम करने की आवश्यक्ता है अदायगी नाट किये हो सकती है सन्यूक्त राष्ट्र की एक एजेंसी के एक अधेयन में पाया गया कि यदि महिलाओं की संसाधनों तक पुरुषों के समान पहुंट है तो वे अपने खेतों में 20 से 30 प्रतिशत अधिक भोजन उगा सकती है और दुनिया में भूखे लोगों की संख्या को 12 से घटा कर 12 कर सकती है 17 प्रतिशत नीतिगत निरनेयों में कारक जलवायू परिवर्तन किसानों को अनुकूलन में मदद करने के लिए बहुत कम पैसा खर्च किया जाता है 2014 और 2016 के बीच सरकारों द्वारा क्रिशी पर खर्च किये गए 500 बिलियन डॉलर का केवल एक छोटा सा हिस्सा उन गतिविधियों पर निर्देशित किया गया था जो गरीबों के लिए जलवायू परिवर्तन के जटके को कम कर देंगे सरकारों को नीतियों और प्रोटसाहनों के साथ आना चाहिए ताकि किसानों को एक ही समय में अधिक भोजन उगाने के साथ साथ उनके उत्सरजन को कम करने में मदद मिल सके संक्षेप में अमीर और मध्यम आए वाले लोग जलवायू परिवर्तन के विशाल बहुमत का कारण बन रहे हैं सबसे गरीब लोग समस्या पैदा करने के लिए किसी और से कम काम कर रहे हैं लेकिन वे इस से सबसे ज़्यादा पीडित हैं वे दुनिया की मदद के लायक हैं और उन्हें इस से ज़्यादा की जरूरत है जितना उन्हें मिल रहा है गरीब किसानों की दुर्दशासाथ ही जलवायू परिवर्तन का उन पर पढ़ने वाले प्रभाव कुछ ऐसा है जिसके बारे में मैंने पिछले दो दशकों में वेश्विक गरीबी पर अपने काम के माध्यम से बहुत कुछ सीखा है यह मेरा एक जुनून भी है क्योंकि मुझे पौधों के प्रजनन के पीछे के आकरशक विज्यान के बारे में पता चलता है हाल तक, हालांकि मैंने अनुकूलन पहेली के अन्य तुकडों में उतना विचार नहीं किया था जैसे शहरों को तैयार करने के लिए क्या करना चाहिए या पारिस्थितिक तंत्र कैसे प्रभावित होंगी लेकिन हाल ही में मुझे अनुकूलन पर आयोग के साथ अपने काम के बारे में गहराई से जाने का मौका मिला है जिसका मैंने अभी उलेक किया है आयोग के काम से मुझे मिली कुछ जानकारियां यहां दी गई हैं इनके द्वारा सूचित किया गया है विग्यान, सारवजनिक नीती, उद्योग और अनक्षेतरों के दरजनों विशेश गे आपको यह समझने के लिए कि गर्म जलवायू के अनुकूल होने के लिए इसे और क्या करने की आवशेक्ता है मोटे तोर पर, आप अनुकूलन के बारे में तीन चर्णों में सोच सकते हैं पहले में जलवायू परिवर्तन से उत्पन जोखिमों को कम करना जलवायू प्रूफिंग इमारतों और अन्यबुनियादी धांचे जैसे कदमों के माध्यम से बाढ़ के खिलाफ आर्द्रभूमे की रक्षा करना और जब आवशेक हो लोगों को उन क्षेतरों से स्थाई रूप से स्थानान तरित करने के लिए प्रोचसाहित करना जो अब रहने योगे नहीं है अगला आपात स्थिती के लिए तैयारी और प्रतिक्रिया कर रहा है हमें तूफानों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए मौसम के पूरवानुमान और पूरवचेतावनी प्रणाली में सुधार करते रहने की आवशेक्ता है और जब आपदा आती है, तो हमें पहले प्रतिक्रिया करताओं की अच्छी तरह से सुसजजित और अच्छी तरह से प्रशिक्षित टीमों और अस्थाई निकासी से निपटने के लिए एक प्रणाली की आवशेक्ता होती है अंत में आपदा के बाद पुनर प्राप्ति अवधी होती है हमें विस्थापित लोगों के लिए सेवाओं की योजना बनाने की आवशेक्ता होगी स्वास्थे देखभाल और शिक्षा जैसी सेवाई साथ ही बीमा जो सभी आइस तरों पर लोगों को पुनर निर्मान और मानकों को सुनिश्चित करने में मदद करता है ताकि यह सुनिश्चित हो सके की जो कुछ भी पुनर निर्मान किया जाता है वह वहां की तुलना में अधिक जलवाई उरोधी है इससे पहले यहाँ अनुकूलन पर चार बड़ी सुर्खिया है शहरों को अपने विकास के तरीके को बदलने की जरूरत है शहरी क्षेतरों में प्रित्वी पर आधे से अधिक लोग रहते हैं एक अनुपात जो आने वाले वर्षों में बढ़ेगा और वे दुनिया की अर्थ वेवस्था के तीन चौथाई से अधिक के लिए जिम्मेदार है जैसे जैसे वे विस्तार करते हैं दुनिया के कई तेजी से बढ़ते शहर बाढ़ के मैदानों, जंगलों और आर्धर भूमी पर निर्मान करते हैं जो एक तूफान के दोरान बढ़ते पानी को अवशोशित कर सकते हैं या सूखे के दोरान पानी के जलाशियों को पकड़ सकते हैं जलवायू परिवर्तन से सभी शहर प्रभावित होंगे, लेकिन तटिय शहरों में सबसे ज्यादा समस्याएं होंगी समुद्र का जल स्तर बढ़ने और तूफान की स्थिती बदतर होने से लाखों लोगों को अपने घरों से मजबूर होना पड़ सकता है इस सदी के मध्य तक सभी तटिय शहरों में जलवायू परिवर्तन की लागत हर साल वन ट्रिलियन से अधिक हो सकती है यह कहने के लिए कि यह उन समस्याओं को बढ़ा देगा जो अधिकांश शहर पहले से ही गरीबी, बेघर, स्वास्थे देखभाल, शिक्षा से जूज रहे हैं, एक खामोशी होगी शहर का क्लाइमेट प्रूफिंग कैसा दिखता है एक बात के लिए, शहर के योजनाकारों को जलवायू परिवर्तन के प्रभाव की भविशेवानी करने वाले कम्प्यूटर मोडल से जलवायू जोखिमों और अनुमानों पर नवीनतम डेटा की आवश्यक्ता होती है आज, कई शहर के नेता विकासशील देशों के पास बुनियादी नक्षे भी नहीं है, जिससे यह पता चल सके कि शहर के किन क्षेत्रों में बाढ़ का खत्रा सबसे अधिक है नवीनतम जानकारी के साथ वे पड़ोस और अध्योगिक केंद्रों के लिए योजना बनाने, समुदरी दीवारों का निर्मान या विस्तार करने के बारे में बेहतर निर्णे ले सकते हैं अधिक हिंसक होने वाले तूफानों से खुद को बचाएं, तूफानी जल निकासी प्रनालियों को किनारे करें और घाटों को उपर उठाएं ताकि वे बढ़ते जवार से उपर रहें वास्तव में विशिष्ट होने के लिए यदि आप स्थानिय नदी पर एक पुल बना रहे हैं, तो क्या आपको इसे 12 फीट लंबा या 18 फीट लंबा बनाना चाहिए? कम समय में लंबा वाला अधिक महंगा होगा, लेकिन अगर आप जानते हैं कि अगले दशक में बड़े पैमाने पर बाढ़ आने की संभावना अधिक है, तो यह बेहतर विकल्प हो सकता है आप दो बार सस्ते पुल की तुलना में एक बार अधिक महंगे पुल का निर्मान करना चाहेंगे और यह केवल उन बुनियादी धांचे के नवीनी करण के बारे में नहीं है, जो शहरों में पहले से मौजूद हैं जलवायू परिवर्तन भी हमें पूरी तरह से नई जरूरतों पर विचार करने के लिए मजबूर करने वाला है उदाहरन के लिए अत्यधिक गर्म दिनों वाले शहर और बहुत से निवासी जो एर कंडिशनिंग का खर्च नहीं उठा सकते हैं उन्हें कूलिंग सेंटर बनाने की आवशेक्ता होगी ऐसी सुविधाएं जहां लोग गर्मी से बचने के लिए जा सकें दुर्भाग्य से अधिक एर कंडिशनर का उप्योग करने का मतलब यह भी है कि हम अधिक ग्रीन हाउस कैसों का उत्सरजन करेंगे जो एक और कारण है कि अध्यायेट में मैंने जिस शीतलन की चर्चा की है वह इतनी महत्वपूर्ण है हमें अपनी प्राकृतिक सुरक्षा को मजबूत करना चाहिए वन पानी का भंडारन और विनियमन करते हैं आरद्र भूमी बाड को रोकती है और किसानों और शहरों के लिए पानी उपलब्ध कराती है प्रवाल भित्या उन मचलियों का घर हैं जिन पर तटिय समुदाय भोजन के लिए निर्भर हैं लेकिन ये और जलवायू परिवर्तन के खिलाफ अन्य प्राकृतिक बचावतेजी से गायब हो रहे हैं अकेले 2018 में लगभग 9 मिलियन एकड पुराने वृद्धवन नश्ट हो गए थे और जब जैसा की संभव है जब हम 2 डिग्री सेलसियस गर्म हो जाएंगे तो दुनिया में अधिकांश प्रवाल भित्तिया मर जाएंगी दूसरी ओर पारिस्थितिक तंत्र को बहाल करने से एक बड़ी अदायगी होती है दुनिया के सबसे बड़े शहरों में जल उपियो गिताए जंगलों और वाटरशेड को बहाल करके प्रती वर्ष डॉलर 890 मिलियन बचा सकती है कई देश पहले से ही आगे बढ़ रहे हैं नाइजर में किसानों के नेत्रित्व में एक स्थानिय पुनर्वनीकरन प्रयास ने फसल की पैदावार को बढ़ाया है वरिक्षों के आवरण में वरिद्धी की है और महिलाओं द्वारा दिन में 3 घंटे से 30 मिनट तक जलाओं लकडी इकठा करने में लगने वाले समय में कठोती की है चीन ने अपने लगभग एक चौथाई भूभाग को महत्वपूर्ण प्राकृतिक संपत्ती के रूप में पहचाना है जहां वह संगरक्षन को बढ़ावा देने और पारिस्थितिकी तंत्र के संगरक्षन को प्रात्मिकता देगा मेकसिको 45 मिलियन लोगों के लिए पानी की आपूर्ती को संगरक्षित करने के लिए अपने नदी घाटियों के एक तिहाई हिस्से की रक्षा कर रहा है यदि हम इन उदाहरणों पर निर्मान कर सकते हैं इस बारे में जागरूक्ता फैला सकते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र कितना मायने रखता है और अधिक देशों को सूट का पालन करने में मदद करता है तो हम जलवायू परिवर्तन के खिलाफ प्राक्रितिक रक्षा के खारे उगते हैं, खारे पानी में जीवन के अनुकूल होते हैं, वे तूफान की लहरों को कम करते हैं, तटिये बार को रोकते हैं और मचली के आवासों की रक्षा करते हैं। पानी की गुनवत्ता में भी सुधार करते हैं। वे एक महान निवेश हैं। मैंग्रोव के पेड लगाना एक बेहतरीन निवेश है। वे बाड से होने वाले नुकसान में लगभग 80 बिलियन डॉलर प्रती वर्ष की बचत करने में मदद करते हैं। हम जितना आपूरती कर सकते हैं। उससे अधिक पीने के पानी की आवश्यक्ता होगी। जैसे जैसे जीले और जलभरित सिकुडते या प्रदूशित होते जाते हैं। इसे उपलब्ध कराना कठिन होता जा रहा है। हर किसी को पीने योगे पानी की जरूरत है। दुनिया के अधिकांश मेगासिटी पहले से ही गंभीर कमी का सामना कर रहे हैं। और अगर कुछ भी नहीं बदलता है। तो मध्यशताबदी तक उन लोगों की संख्या जिन्हें महीने में कम से कम एक बार परियाप्त सभे पानी नहीं मिल सकता है। एक तिहाई से अधिक बढ़कर फाइव अरब से अधिक हो जाएंगे। प्रोध्योगी की यहां कुछ वादा करती है। हम पहले से ही जानते हैं कि समुद्री जल से नमक कैसे निकाला जाता है और इसे पीने योगे कैसे बनाया जाता है लेकिन इस प्रक्रिया में बहुत अधिक उर्जा लगती ह जैसे कि समुद्र से पानी को विलवनी करण सुविधा तक ले जाना और फिर सुविधा से जिसे इसकी आवशेकता होती है। इसका मतलब है कि बहुत सी चीजों की तरह पानी की समस्या अंत्तह एक उर्जा समस्या है। परियाप्त सस्ती, स्वच उर्जा के साथ हम वह सभी पीने योगे पानी बना सकते हैं, जिसकी हमें कभी आवश्यक्ता होगी. एक चतुर विचार जो मैं करीब से देख रहा हूँ, उसमें हवा से पानी निकालना शामिल है. यह मूल रूप से एक उन्नत फिल्टरिंग सिस्टम के साथ एक सौर संचालित डी हूमेडिफायर है, ताकि आप वायू प्रदूशन न पिएं. यह प्रणाली अभी उपलब्ध है, लेकिन इसकी कीमत हजारों डॉलर है, जो दुनिया के गरीबों के लिए बहुत महंगा है, जो पानी की कमी से सबसे ज्यादा पीडित होंगे. जब तक इस तरह का विचार वहनिय नहीं हो जाता, तब तक हमें व्यावहारिक कदम उठाने की जरूरत है, ऐसे प्रोथसाहन जो पानी की मांग को कम करेंगे और ऐसे प्रयास जो आपूर्ती को बढ़ाएंगे. इसमें अप्शिष्ट जल को पुने प्राप्त करने से लेकर समय पर सिंचाई तक सब कुछ शामिल है, एक ऐसी प्रणाली जो किसानों की पैदावार बढ़ाते हुए पानी के उप्योग को नाटकिय रूप से कम करती है. अंत में अनुकूलन परियोजनाओं को निधी देने के लिए हमें नए धन को अनलोग करने की आवशेक्ता है. मैं विकासशील देशों के लिए विदेशी सहायता के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, हालांकि हमें इसकी भी आवशेक्ता होगी, लेकिन इस बारे में की कैसे सारवजनिक धन निजी निवेशकों को अनुकूलन परियोजनाओं के पीछे आकर्शित कर सकता है. यहां वह समस्या है, जिसे हमें दूर करने की आवशेक्ता है, लोग अनुकूलन की लागत का भुगतान करते हैं, लेकिन इसके आर्थिक लाब सड़क के नीचे वर्षों तक नहीं आ सकते हैं. उदाहरन के लिए, आप अभी अपने व्यवसाय को बाड से मुक्त कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है, कि यह 10 यह 20 वर्षों तक किसी बड़े जलप्रले की चपेट में न आए. और आपका फ्लर्ड प्रूफिंग बैक योगे नकदी प्रवाह उत्पन करने वाला नहीं है, ग्राहक आपके उत्पादों के लिए अतिरिक्त भुगतान नहीं करने जा रहे हैं, क्योंकि आपने सुनिश्चित किया है, कि बाड के दोरान सीविज आपके बेसमेंट में वा करनी होगी, इस स्थिती में आप बस इसे न करने का निरने ले सकते हैं, उस एकल उदाहरन को ले और इसे पूरे शहर, राज्य या देश में गुना करें, और आप देखेंगे कि जनता को अनुकूलन परियोजनाओं के वित्त पोशन और निजी शेत्र में भी ड्राइंग दोनों में एक भूमिका क्यों निभानी है, हमें अनुकूलन को एक आकरशक निवेश बनाने की जरूरत है, यह सारवजनिक और निजी वित्तिय बाजारों के लिए जलवायू परिवर्तन के जोखिमों को ध्यान में रखते हुए और इन जोखिमों के अनुसार मूले निर् कर रही हैं, उन सभी चाहिए। जलवायू परिवर्तन के अनुकूल होने के लिए दुनिया को जो कुछ करने की आवशेक्ता है, उस पर मूले टैग लगाने का कोई तरीका नहीं है लेकिन आयोग में पांच प्रमुख क्षेत्रों, पूर्व चेतावनी प्रनाली बनाने, जलवायूल चीला बुनियादी धांचे का निर्मान, फसल की पैदावार बढ़ाने, पानी का प्रबंधन और मैंग्रोव की रक्षा करने, में खर्च करने में शामिल हूँ और पाय लेक्षे में रखने के लिए, एक दशक में फैले, यह दुनिया के सकल घरेलू उतपाद का लगभग 0.2 प्रतिशत है, जिसमें निवेश पर लगभग 4 गुना रिटर्न है, आप उन लाभों को उन बुरी चीजों के संदर्ब में माप सकते हैं, जो नहीं होती हैं, ग्रिह जो जलवायू शरनार्थी नहीं बनते, या आप उन्हें होने वाली अच्छी चीजों के संदर्ब में माप सकते हैं, वे बच्चे जो अपनी जरूरत के पोशक तत्वों के साथ बड़े होते हैं, वे परिवार जो गरीबी से बच निकलते हैं, और वैश्विक मध्यम वर् और नैतिक मामला भी ऐसा ही है, 1990 में दुनिया की 36 प्रतिशत आबादी से 2015 में 10 प्रतिशत तक, पिछली तिमाही सदी में अत्यधिक गरीबी कम हो गई है, हाला कि COVID-191 बहुत बड़ा जटका था जिसने बहुत प्रगती की, जलवायू परिवर्तन इन लाभों को और भी अधिक मिटा सकता है, जिससे अत्यधिक गरीबी में रहने वाले लोगों की संख्या में 13 प्रतिशत की वृद्धी हो सकती है, हमें से जिन्होंने इस समस्या का कारण बनने के लिए सबसे अधिक प्रयास किया है, उन्हें बाकी दुनिया को इस से बचने में मदद करनी चाहिए, हम उनका इतना करजदार हैं, अनुकूलन के लिए एक और पहलू है, जो इसे प्राप्त करने की तुलना में बहुत अधिक ध्यान देने योग्य है, हमें सबसे खराब स्थिती के लिए तैयारी करने की आवशेक्ता है, जल वायू परिवर्तन होता है, उदाहरन के लिए यदी समुद्रतल पर बड़ी मात्रा में मीठिन यूक्त बर्फ जैसी क्रिस्टलिये संग्रचनाय अस्थिर हो जाती हैं, और फट जाती हैं, अपेक शाकरित कम समय में, दुनिया भर में आप दाय आ सकती हैं, जल वायू परि वर्तन के लिए तैयार होने और प्रतिक्रिया करने के हमारे प्रयासों पर भारी बढ़ सकती हैं, और जितना अधिक ताप मान जाता है, उतनी ही अधिक संभावना है, कि हम एक टिपिंग बिंदू तक पहुँचें, अगर ऐसा लगता है, कि हम इनमें से किसी एक टिपिंग पॉइंट की ओर बढ़ रहे हैं, तो आप बोल्ड के एक सेट के बारे में और अधिक सुनेंगे कुछ पागल कहेंगे विचार जो छत्रशब्द जियो इंजीनिरिंग के अंतरगत आते हैं, ये दृष्टिकों अप्रमानित हैं, और वे कांटेदार नैतिक मुद्दों को उठाते हैं, लेकिन वे अधेयन और बहस के लायक हैं, जबकि हमारे पास अभी भी अधेयन और बहस की विलासिता हैं, जियो इंजीनिरिंग एक अत्याधूनिक उपकरण है, आपातकाल के मामले में कांच तोड़ें, मूल विचार पृत्वी के महासागरों या वायू मंद दल में अस्थाई परिवर्थन करना है, जो ग्रह के तापमान को कम करते हैं, इन परिवर्थनों का उद्देश हमें उधसर्जन को कम करने की जिम्मेदारी से मुक्त करना नहीं होगा, वे हमारे कारे को एक साथ करने के लिए बस हमें समय देंगे, कुछ वर्षों से मैं जि इंजीनिरिंग के अधिकांश द्रिष्टिकों इस विचार पर आधारित हैं कि ग्रीन हाउस कैसों के कारण होने वाली सभी वार्मिंग की भरपाई करने के लिए हमने वायू मंदल में सूरे के प्रकाश की मात्रा को लगभगवन प्रतिशत तक कम करने की आवशेक्ता है 3. ऐसे कई तरीके हैं जिनसे हम ऐसा कर सकते हैं एक में बेहद महीन कणों को वित्रित करना शामिल है प्रतेक में एक इंच के कुछ मिली इनवे हिस्से का व्यास वायू मंदल की उपरी परतों में वैग्यानिकों को पता है कि ये कंण सूरज की रोशनी बेखेरेंगे और ठंदक देंगे क्योंकि उन्होंने इसे देखा है घटिद जब एक विशेश रूप से शक्तिशाली ज्वाला मुखी फटता है तो यह एक समान प्रकार के कंण को बाहर निकालता है और वैश्विक तापमान को मापता है जियो इंजीनिरिंग के लिए एक अनिद्रिष्टिकों में बादलों को चमकाना शामिल है चूकि सूरे का प्रकाश बादलों के ऊपर से बेखरा हुआ है इसलिए हम अधिक धूप बेखेर सकते हैं और बादलों को उजजवल बनाकर प्रित्वी को ठंडा कर सकते हैं एक नमक स्प्रे का उप्योग करके जिससे बादल अधिक प्रकाश बेखेरते हैं और इसमें नाटकी अवरिद्धी नहीं होगी वन प्रतिशत की कमी प्राप्त करने के लिए हमें केवल उन बादलों को चमकाना होगा जो प्रित्वी के 10 प्रतिशत शेत्र को 10 प्रतिशत त जिसके लिए $10 billion से कम की पूंजी लागत और नियूनतम परिचालन वे की आवशेकता होती है दो, बादलों पर प्रभाव एक या दो सप्ताह तक रहता है, इसलिए हम जब तक आवशेक हो तब तक उनका उप्योग कर सकते हैं और फिर बिना किसी दीर घकालिक प्रभाव के रुख सकते हैं और तीसरा, इन विचारों को जो भी तकनीकी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, वे उन राजनीतिक बाधाओं की तुलना में कुछ भी नहीं हैं, जिनका वे निश्चित रूप से सामना करेंगी कुछ आलोचक ग्रह पर एक बड़े पैमाने पर प्रयोग के रूप में जियो इंजीनीरिंग पर हमला करते हैं, हालांकि जैसा की जियो इंजीनीरिंग के प्रस्तावक बताते हैं, हम पहले से ही बड़ी मात्रा में ग्रीन हाउस कैसों का उत्सरजन करके ग्रह पर बड़े पैमाने पर प्रयोग कर रहे हैं, यह कहना उचित होगा कि हमें स्थानिय स्तर पर जियो इंजीनीरिंग के संभावित प्रभाव को बेहतर धंग से समझने की जरूरत है, यह एक वैद चिंता है, जो वास्तविक दुनिया में बड़े पैमाने पर जियो इंजीनीरिंग के प कोई भी देश अपने दम पर भू अभियान तरिकी का प्रयास करने का निर्णे नहीं ले सकता है। हमें कुछ आम सहमती की आवश्यक्ता होगी। अभी दुनिया भर के देशों को ग्रह के तापमान को कृत्रिम रूप से निर्धारित करने के लिए सहमत होने की कलपना करना कठिन है। लेकिन जियो इंजीनिरिंग ही एक मात्र ग्यात तरीका है जिस से हम अर्थवेवस्था को अपंग किये बिना वर्षों या दशकों के भीतर भी प्रित्वी के तापमान को कम करने की उम्मीद कर सकते हैं। एक दिन ऐसा भी आ सकता है जब हमारे पास कोई विकल्प न हो। उस दिन के लिए अभी से तैयारी करना सबसे अच्छा है। नोट छोड़ें। 1CGIAR ने अंतरराश्ट्रिय क्रिशी अनुसंधान के लिए सलाहकार समूह के रूप में जीवन शुरू किया। आप देख सकते हैं कि यह संक्षिप्त नाम से क्यों जाने लगा। 2 आयोग को 34 आयुकतों द्वारा निर्देशित किया जाता है, जिसमें सरकार, व्यवसाय, गैरलाबकारी और वैग्यानिक समुदाय के नेता शामिल हैं, और 19 संयोजक देश, विश्व के सभी क्षेतरों का प्रतिनिधित्व करते हैं। अनुसंधान भागीदारों और सलाहकारों का एक वैश्विक नेटवर्क आयोग का समर्थन करता है। यह अनुकूलन पर वैश्विक केंद्र और विश्व संसाधन संस्थान द्वारा संचालित है। 3 यदि आप गणित जानना चाहते हैं, सूरे का प्रकाश प्रित्वी द्वारा लगभग 240 वाट प्रतिवर्ग मीटर की दर से अवशोशित किया जाता है। लगभग 2 वाट प्रती वर्ग मीटर की उसत दर से गर्मी को अवशोशित करने के लिए अब वातावरण में परियाप्त कार्बन है इसलिए हमें सूरे को 2240 या 0.83 प्रतिशत कम करने की आवशेक्ता है हाला कि क्योंकि बादल सौर्भू अभियांत्रिकी में समायोजित हो जाएंगे हमें वास्तव में सूरे को आने वाली धूप के लगभग 1 प्रतिशत तक थोड़ा और मंद करने की आवशेक्ता होगी यदि वातावरण में कार्बन की मात्रा दो गुनी हो जाती है तो यह लगभग 4 वाट प्रतिवर्ग मीटर की दर से गर्मी को अवशोशित करेगा और हमें डिमिंग को दो गुना करके लगभग 2 प्रतिशत करना होगा अध्याय टेन सरकार की नीतियां क्यों मायने रखती हैं मैं 1943 में दुईतिय विश्व युद्ध की उचाई पर दुएं का एक घना बादल उत्रा लॉस एंजिल्स पर यह इतना जहरीला था कि इससे रहवासियों की आंखे नम हो गई और नाक बहने लगी ग्राइवर सडक के नीचे तीन से अधिक ब्लॉक नहीं देख सके कुछ स्थानिय लोगों को डर था कि जापानी सेना ने रासायनिक हतियारों से शहर पर हमला किया है एलय पर हमला नहीं किया गया था हालां कि कम से कम एक विदेशी सेना द्वारा नहीं वास्तविक अपराधी स्मोग था जो वायू प्रदूशन और मौसम की स्थिती के दुर्भागे पूर्ण संयोजन द्वारा बनाया गया था लगभग एक दशक बाद दिसंबर 1952 में पांच दिनों के लिए लंदन भी स्मोग से अपंग हो गया था बसों और एम्बुलेंस का चलना बंद हो गया द्रिशेता इतनी कम थी यहां तक की बंद इमारतों के भीतर भी सिनेमा घर बंद कर दिये गए थे पुलिस को किसी भी दिशा में चंद फीट से ज्यादा की दूरी दिखाई नहीं दे रही थी इसलिए लूट पार्ट जोरों पर थी यदि आप नेटफलिक्स सीरीज धक्राउन के प्रशन सक हैं जैसा की मैं हूँ तो आपको सीजन वन में एक मनोरंजक एपिसोड याद होगा जो इस भयानक घटना के दौरान हुआ था जिसे अब लंदन के ग्रेट स्मोग के रूप में जाना जाता है कम से कम 4-0-0-0 मारे गए लोग इस तरह की घटनाओं के लिए धन्यवाद 1950 और 1960 के दशक ने संयुक्त राजे अमेरिका और यूरोप में वायू प्रदूशन के आगमन को सारवजनिक चिंता का एक प्रमुख कारण के रूप में चिहनित किया और नीती निर्माताओं ने तुरंत प्रतिक्रिया दी कांग्रेस ने 1955 में समस्या और संभावित उप्चार में अनुसंधान के लिए धन उपलब्ध कराना शुरू किया अगले वर्ष, ब्रिटिश सरकार ने स्वच्च वायू अधिनियम को अधिनियमित किया जिसने पूरे देश में धूम्रपान नियंतरन शेत्र बनाये जहां केवल कलीन रजलने वाले इंधन का उप्योग किया जा सकता था साथ साल बाद, अमेरिका के स्वच्च वायू अधिनियम ने यूनाइटेड में वायू प्रदूशन को नियंतरित करने के लिए आधुनिक नियामक प्रणाली की स्थापना की राजे, यह वायू प्रदूशन को नियंतरित करने के लिए सबसे व्यापक कानून है और सबसे प्रभावशाली में से एक है जो सारवजनिक स्वास्थे को खत्रे में डाल सकता है 1970 में राश्ट्रपती निक्सन ने इसे लागू करने में मदद करने के लिए परियावरन संग्रक्षन एजेंसी की स्थापना की 1952 में लंदन के ग्रेट स्मोग के दोरान इस पुलिस अधिकारी को या तायात को निर्देशित करने के लिए फ्लेयर का इस्तेमाल करना पड़ा US Clean Air Act ने वही किया जो उसे करना चाहिए था, हवा से जहरीली गैसों को बाहर निकालना और 1990 के बाद से अमेरिकी उत्सर्जन में Nitrogen Dioxide के स्तर में 56 प्रतिशत, Carbon Monoxide में 77 प्रतिशत और Sulfur Dioxide में 88 प्रतिशत की गिरावट आई है अमेरिकी उत्सर्जन से लेड लगभग गायब हो गया है जबकि हमारे पास अभी भी काम करने के लिए है, हमने यह सब पूरा किया, भले ही हमारी अर्थवेवस्था और जनसंख्या बढ़ी लेकिन आपको ऐसे उदाहरणों के लिए इतिहास देखने की जरूरत नहीं है, कि कैसे स्मार्ट नीतिया वायू प्रदूशन जैसी समस्या को हल करने में मदद करती है यह अभी हो रहा है 2014 से शुरू होकर, चीन ने शहरी केंद्रों में बिगड़ते स्मोग और खत्रनाक वायू प्रदूशकों के आसमान छूते स्तर के जवाब में कई कारेक्रम शुरू किये सरकार ने वायू प्रदूशन को कम करने के लिए नए लक्षे निर्धारित किये सबसे प्रदूशित शहरों के पास नए कोयले से चलने वाले संहंत्रों के निर्मान पर प्रतिबंद लगा दिया और बड़े शहरों में गैराई लेक्ट्रिक कारों को चलाने पर सीमाएं लगा दी कुछ वर्षों के भीतर बीजिंग कुछ प्रकार के प्रदूशन में 35 प्रतिशत की गिरावट की रिपोर्ट कर रहा था और 11 मिलियन लोगों का शहर पाउडिंग 38 प्रतिशत की गिरावट की रिपोर्ट कर रहा था हालांकी वायू प्रदूशन अभी भी बीमारी और मृत्यू का एक प्रमुख कारण है इससे हर साल 70 लाख से अधिक लोगों की मौत हो सकती है हमने जो नीतियां बनाई हैं उन्होंने निससंदेह संख्या को और अधिक होने से बचाए रखा है उन्होंने कम करने में भी मदद की है ग्रीन हाउस कैसे थोड़ी सी भले ही वह उनका मूल उद्देशे नहीं था आज वे जलवायू आपदा से बचने के लिए सरकार की नीतियों की प्रमुख भूमिका के साथ साथ कुछ भी बताते हैं मैं मानता हूँ की नीती एक असपष्ट नीरस लगने वाला शब्द है एक नई प्रकार की बैटरी जैसी बड़ी सफलता उन नीतियों की तुलना में अधिक कामुक होगी जिनके कारण कुछ रसायनग्यों ने इसका आविशकार किया लेकिन यह सफलता सरकार द्वारा अनुसंधान पर कर डॉलर खर्च किये बिना भी मौजूद नहीं होगी उस शोध को प्रयोगशाला और बाजार से बाहर निकालने के लिए तैयार की गई नीतिया और ऐसे नियम जिन्होंने बाजार बनाए और बड़े पैमाने पर तैनात करना आसान बना दिया इस पुस्तक में मैं उन आविशकारों पर जोर दे रहा हूं जिन्हें हमें शूने पर लाने की आवशेक्ता है बिजली के भंडारन के नए तरीके, स्टील बनाना और इसी तरह लेकिन नवाचार केवल नए उपकरनों को विक्सित करने का मामला नहीं है यह नई नीतियों को विक्सित करने का भी मामला है ताकि हम उन आविशकारों को बाजार में जितनी जल्दी हो सके प्रदर्शित और तैनात कर सकें सवभाग्य से इन नीतियों को विक्सित करने में हम एक खाली स्लेट से शुरुआत नहीं कर रहे हैं हमें उर्जा को नियंतरित करने का बहुत अनुभव है वास्तव में यह संयुक्त राजे अमेरिका और दुनिया भर में अर्थवेवस्था के सबसे अधिक विनियमित क्षेत्रों में से एक है स्वच्च हवा के अलावा स्मार्ट उर्जा नीतियों ने हमें निमनलिखित दिये हैं विद्यूतीकरण 1910 में केवल 12 प्रतिशत अमेरिकियों के घरों में बिजली थी 1950 तक 90 प्रतिशत से अधिक ने किया बांधों के लिए संगिये वित्व पोशन, उर्जा को विनियमित करने के लिए संगिये एजेंसियों के निर्मान और ग्रामीन क्षेत्रों में बिजली लाने के लिए एक विशाल सरकारी परियोजना जैसे प्रयासों के लिए धन्यवाद उर्जा सुरक्षा 1970 के दशक के तेल जटकों के जवाब में संयुक्त राजे अमेरिका ने विभिन उर्जा स्रोतों से घरेलू उत्पादन बढ़ाने के लिए निर्धारित किया संगिये सरकार ने 1974 में अपनी पहली प्रमुक अनुसंधान और विकास परियोजनाय शुरू की अगले वर्षकारों के लिए इंधन दक्षतामान को सहित उर्जा संग्रक्षन से संबंधित प्रमुक कानून देखे गए दो साल बाद उर्जा विभाग का निर्मान हुआ फिर 1980 के दशक में तेल की कीमतें गिर गई और हमने इन में से कई प्रयासों को छोड़ दिया जब तक कि 2000 के दशक में कीमतें फिर से बढ़ने लगी निविश और विनियमन की एक नई लिहर को जन्म दिया इन और अन्य प्रयासों के परिणाम स्वरूप 2019 में अमेरिका ने लगभग 70 वर्षों में पहली बार आयात की तुलना में अधिक उर्जा का निर्यात किया आर्थिक पुनेह प्राप्ती 2008 की महान मंदी के बाद सरकारों ने अक्षे उर्जा, उर्जा दक्षता, बिजली के बुनियादी धांचे और रेलमार्ग में पैसा लगाकर रोजगार पैदा किया और निवेश को बढ़ावा दिया 2008 में, चीन ने डॉलर 584 बिलियन का आर्थिक प्रोट साहन पैकेज लॉंच किया, जिसका एक बड़ा हिस्सा हरित परियोजनाओं में चला गया 2009 में, अमेरिकन रिक्टवरी इंड री इन्वेस्टमेंट एक्ट ने अर्थवेवस्था को किनारे करने और उत्सरजन को कम करने के लिए टैक्स क्रेडिट, संगीय अनुदान, रिन गारंटी और आर इंड डी फंडिंग का इस्तेमाल किया यह अमेरिकी इतिहास में स्वच्च उर्जा और उर्जा दक्षता में सबसे बड़ा निवेश था, लेकिन यह नीती में एक स्थाई बदलाव नहीं, बलकि एक बार का इंजेक्शन था अब समय आ गया है कि हमारे नीती निर्मान के अनुभव को चुनौती की ओर मोर दिया जाए, हमारे ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन को शूने करना दुनिया भर के राष्ट्रिय नेताओं को एक दृष्टी को उन्स पष्ट करने की आवशेक्ता होगी कि वैश्विक अर्थवेवस्था कैसे शून्य कार्बन में परिवर्तन करेगी यह दृष्टी, बदले में, दुनिया भर के लोगों और व्यवसायों के कारियों का मार्गदर्शन कर सकती है सरकारी अधिकारी इस बारे में नियम लिख सकते हैं कि कार्बन पावर प्लांट, कारों और कारखानों को कितना उत्सरजन करने की अनुमती है वे विनेमों को अपना सकते हैं, जो वित्य बाजारों को आकार देते हैं, और निजी और सारवजनिक क्षेतरों के लिए जलवाईू परिवर्तन के जोखिमों को स्पष्ट करते हैं वे वैग्यानिक अनुसंधान में मुख्य निवेशक हो सकते हैं जैसा कि वे अभी हैं और नियम लिखते हैं जो यह निर्धारित करते हैं कि नए उत्पाद कितनी जल्दी बाजार में आ सकते हैं और वे कुछ समस्याओं को ठीक करने में मदद कर सकते हैं जिनसे निपटने के लिए बाजार स्थापित नहीं है जिसमें छिपी हुई लागतें शामिल हैं जो कार्बन उत्सर्जक उत्पाद पर्यावरन और मनुशियों पर लगाते हैं इनमें से कई फैसले राष्ट्रिये स्तर पर किये जाते हैं लेकिन राजे और स्थानीय सरकारों की भी बड़ी भूमिका होती है कई देशों में उपराश्ट्रिये सरकारे बिजली बाजारों को नियंतरित करती हैं और इमारतों में उर्जा के उप्योग के लिए मानक निर्धारित करती हैं वे बड़े पैमाने पर निर्मान परियोजनाओं की योजना बनाते हैं, बांध, पार्गमन प्रनाली, पुल और सडकें, और चुनते हैं कि ये परियोजनाएं कहां और किन सामगरियों से बनाई जाएंगी. वे पुलिस की कारे और दमकल वाहन, स्कूल लंच और लाइट बल्ब खरीदते हैं. हर एक कदम पर किसी न किसी को यह तै करना होगा कि हरे विकल्पों के साथ जाना है या नहीं. यह विडम बनापूर्ण लग सकता है कि मैं और अधिक सरकारी हस्तक्षेप की मांग कर रहा हूँ. जब मैं माइक्रोसोफ्ट का निर्मान कर रहा था, मैंने वाशिक्तन, डी सी और दुनिया भर के नीती निर्माताओं से अपनी दूरी बनाए रखी, यह सोचकर कि वे हमें अपना सर्वश्रेष्ट काम करने से ही रोकेंगे. आंशिक रूप से, वन नाइन नाइन जीरो के दशक के अंत में माइक्रोसोफ्ट के विरुद्ध यू एस, सरकार के अविश्वास के मुक्दमे ने मुझे यह महसूस कराया कि हमें नीती निर्माताओं के साथ हमेशा जुड़ते रहना चाहिए था. मैं यह भी जानता हूँ कि जब बड़े उपक्रमों की बात आती है, चाहे वह राष्ट्रिय राजमार्ग प्रनाली का निर्मान करना हो, दुनिया के बच्चों का टी काकरन करना हो, या वैश्विक अर्थ वेवस्था को डी कार्बोनाईज करना हो, हमें सही प्रोथ साहन बनाने और समगर प्रनाली सुनिश्चित करने में सरकार की बड़ी भूमिका निभाने की आवश्यक्ता है, सबके लिए काम करेगा, बेशक, व्यवसायों और व्यक्तियों को भी अपनी भूमिका निभानी होगी, अध्याय ग्यारह और बारह में, मैं सरकार, व्यवसाय और व्यक्ति द्वारा उठाए जा सकने वाले विशिष्ट कदमों के साथ शूने पर पहुंचने की योजना का प्रस्ताव दूंगा लेकिन चूंकी सरकारे इतनी बड़ी भूमिका निभाएंगी इसलिए पहले मैं साथ उच्चस्तरिय लक्षियों का सुझाव देना चाहता हूँ जिनका लक्षे उन्हें होना चाहिए वन इन्वेस्टमेंट गैप को ध्यान में रखें पहला माईक्रोवेव ओवन वन नाइन फाइव फाइव में बाजार में आया इसकी कीमत आज के डॉलर में लगभग 12000 डॉलर है आज आप डॉलर 50 के लिए पूरी तरह से अच्छा प्राप्त कर सकते हैं माईक्रोवेव इतने सस्ते क्यों हो गए क्योंकि यह उपभोकताओं के लिए तुरंत स्पष्ट था कि आप ऐसा कुछ क्यों चाहते हैं जो आपके पारमपरिक ओवन में लगने वाले समय के एक अंश में भोजन को गर्म कर सके माईक्रोवेव की बिक्री बढ़ी तेजी से जिसने बाजार में प्रतिसपर्धा को बढ़ा दिया जिससे सस्ते और सस्ते उपकरनों का उत्पादन हुआ अगर केवल उर्जा बाजार उसी तरह काम करता है बिजली माईक्रोवेव ओवन की तरह नहीं है जहां सबसे अच्छी सुविधाओं वाला उत्पाद जीत जाता है एक गंदा इलेक्ट्रोन आपकी रोशनी के साथ साथ एक साथ भी चलाएगा परिणाम स्वरूप, कुछ नीतिगत हस्तक शेप के बिना जैसे की कार्बन पर कीमत या मानक जिसके लिए बाजार में शूने कार्बन इलेक्ट्रोनों की एक निश्चित मात्रा की आवशेक्ता होती है इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि जो कमपनी आपको स्वच्च इलेक्ट्रोन भेजने में निवेश करती है वह वास्तव में पैसा कमाएगी और इसमें काफी जोखिम है क्योंकि उर्जा एक अत्यधिक विनियमित और पूंजी गहन उद्योग है तो आप देख सकते हैं कि निजी शेत्र उर्जा पर अनुसंधान एवग विकास में व्यवस्थित रूप से कम निवेश क्यों करता है उर्जा व्यवसाय में कमपनिया अपने राजस्व का ओस्तन केवल 0.3 प्रतिशत उर्जा अनुसंधान एवग विकास पर खर्च करती हैं इसके विप्रीत, इलेक्ट्रोनिक्स और फार्मासियोटिकल उद्योग क्रमशह लगभग 10 प्रतिशत और 13 प्रतिशत खर्च करते हैं अंतर को पाटने के लिए हमें सरकारी नीतियों और वित्व पोशन की आवशेक्ता होगी विशेश रूप से उन क्षेत्रों में जहां हमें नई शूने कारबन प्रोध्योगिकियों का आवशकार करने की आवशेक्ता है जब कोई विचार अपने शुरुआती चरण में होता है जब हम सुनिश्चित नहीं होते हैं कि यह काम करेगा या नहीं और सफलता बैंकों या उद्यम पूंजी इपतियों की प्रतीक्षा करने से अधिक समय ले सकती है सही नीतियां और वित्व पोशन यह सुनिश्चित कर सकता है कि इसे पूरी तरह से खोजा जा सके यह एक बड़ी सफलता हो सकती है लेकिन यह एक हलचल हो सकती है इसलिए हमें कुछ पूर्ण विफलताओं को सहन करने की आवशेक्ता होगी सामाने तोर पर सरकार की भूमिका आरेंडड़ी में निवेश करने की होती है जब निजी शेत्र ऐसा नहीं करेगा क्योंकि यह नहीं देख सकता कि यह कैसे लाब कमाएगा एक बार जब यह स्पष्ट हो जाता है कि कोई कमपनी कैसे पैसा कमा सकती है तो निजी शेत्र इसे संभाल लेता है वास्तव में हमें ऐसे उत्पाद मिलते हैं जिनका आप शायद हर दिन उप्योग करते हैं जिसमें इंटरनेट, जीवन रक्षक दवाई और ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम शामिल हैं जिसका उप्योग आपका स्मार्ट फोन शहर के चारों और नेविगेट करने में आपकी मदद करने के लिए करता है व्यक्तिगत कम्प्यूटर व्यवसाय जिसमें माइक्रोसोफ्ट भी शामिल है को कभी भी इतनी सफलता नहीं मिली होगी यदी यू इस सरकार ने छोटे तेज माइक्रो प्रोसेसरों पर शोध में पैसा नहीं लगाया होता कुछ क्षेत्रों में जैसे डिजिटल प्रोध्योगी की सरकार से कम्पनिय एंदोफ अपेक्षाग करित जल्दी होता है स्वच्च उर्जा के साथ इसमें अधिक समय लगता है और इसके लिए सरकार से और भी अधिक वित्तिय प्रतिबद्धता की आवश्यक्ता होती है क्योंकि वैग्यानिक और इंजीनिरिंग का काम इतना समय लेने वाला और महंगा है अनुसंधान में निवेश करने का एक और लाब है यह एक देश में ऐसे व्यवसाय बनाने में मदद कर सकता है जो अपने उत्पादों को दूसरों को निर्यात करते हैं देशवन उदाहरन के लिए एक सस्ता इलेक्ट्रो फ्यूल बना सकता है इसे अपने लोगों को बेच सकता है लेकिन इसे देशटू को निर्यात भी कर सकता है भले ही देश टू में इसके उत्सर्जन को कम करने की महत्वा कांक्षा की कमी हो फिर भी ऐसा करना समाप्त हो जाएगा सिर्फ इसलिए कि कोई और एक बेहतर सस्ते इंधन का आविशकार किया अंत में हालांकी आरेंडड़ी से अपने आप लाब मिलता है यह सबसे प्रभावी होता है जब आप इसे मांगपक्ष प्रोटसाहन के साथ जोडते हैं कोई भी व्यवसाई एक वैज्यानिक पत्रिका में प्रकाशित उस नए विचार को तब तक उत्पाद में बदलने वाला नहीं है जब तक कि उसे विश्वासन हो कि उसे इच्छुक खरीदार मिलेंगे विशेश रूप से शुरुआती चर्णों में जब उत्पाद महेंगा होगा तूखेल के मैदान को समतल करें जैसा कि मैंने विज्यापन इंफिनिटम और संभवतह विज्यापन मतली का तर्क दिया है हमें ग्रीन प्रीमियम को शुन्य तक कम करने की आवश्यक्ता है उनमें से कुछ को हम अध्याय फोर से एट में वरनित नवाचारों के साथ पूरा कर सकते हैं उदाहरन के लिए शुन्य कार्बन स्टील का उत्पादन करना सस्ता बना कर लेकिन हम जीवाश्म इंधन की कीमत भी बढ़ा सकते हैं इससे होने वाले नुकसान को उन कीमतों में शामिल कर सकते हैं जो हम उनके लिए चुकाते हैं आज जब व्यवसाई उत्पाद बनाते हैं या उपभोकता चीजें खरीदते हैं तो वे इसमें शामिल कार्बन के लिए कोई अतिरिक्त लागत नहीं उठाते हैं भले ही वह कार्बन समाज पर बहुत वास्तविक लागत लगाता है इसे ही अर्थशास्त्री बाहरता कहते हैं एक ऐसा खर्च जो समाज द्वारा व्यहन किया जाता है एनकि उस व्यक्ती या व्यवसाय के लिए जो इसके लिए जिम्मेदार है कार्बन टैक्स या कैपएंड ट्रेड का रेकरम सहित कई तरीके हैं यह सुनिश्चित करने के लिए कि इन में से कम से कम कुछ बाहरी लागतों का भुगतान उनके लिए जिम्मेदार है संक्षेप में हम कार्बन मुक्त चीजों को सस्ता जिसमें तकनीकी नवाचार शामिल है कार्बन उत्सरजक चीजों को और अधिक महंगा बनाकर जिसमें नीतिगत नवाचार शामिल है या दोनों में से कुछ करके ग्रीन प्रीमियम को कम कर सकते हैं लोगों को उनके ग्रीन हाउस कैसों के लिए दंदित करने का विचार नहीं है इसका प्रतिस्पर्धी कार्बन मुक्त विकल्प बनाने के लिए आविशकारकों के लिए एक प्रोटसाहन बनाने के लिए कार्बन की कीमत में उत्तरोत्तर वृद्धी करके इसकी वास्तविक लागत को प्रतिबिम्बित करने के लिए सरकारे उत्पादकों और उपभोकताओं को अधिक कुशल निर्नेयों की ओर ले जा सकती हैं और नवाचार को प्रोटसाहित कर सकती हैं जो ग्रीन प्रीमियम को कम करती है यदि आप जानते हैं कि यह कृत्रिम रूप से सस्ते गैसोलीन से कम नहीं होगा तो आप एक नए प्रकार के इलेक्ट्रो फ्यूल का आविशकार करने की कोशिश करने की बहुत अधिक संभावना रखते हैं त्री गैर बाजार बाधाओं पर काबू पाएं घर के मालिक कम उत्सर्जन वाले बिजली के विकलपों के पक्ष में जीवाश मैंधन से चलने वाली भट्टियों को छोड़ने के लिए अनिच्छुप क्यों हैं क्योंकि वे विकलपों के बारे में नहीं जानते हैं उन्हें प्रदान करने के लिए परियाप्त योगे रीलर और इंस्टॉलर नहीं हैं और कुछ जगहों पर यह वास्तव में अवैध है जमीनदार अपने भवनों को अधिक कुशल उपकरनों से अपग्रेड क्यों नहीं करते क्योंकि वे अपने किरायदारों को उर्जा बिलपास करते हैं जिन्हें अकसर अपग्रेड करने की अनुमती नहीं होती है और जो शायद लंबे समय तक लंबे समय तक लाब प्राप्त करने के लिए परियाप्त समय तक नहीं रहेंगे इन बाधाओं में से कोई भी आप देखेंगे लागत के साथ बहुत कुछ करना नहीं है वे मुखे रूप से सूचना या प्रशिक्षित कर्मियों या प्रोटसाहनों की कमी के कारण मौजूद हैं वे सभी शेत्र जिनमें सही सरकारी नीतियां एक बड़ा बदलाव ला सकती हैं फोर अप टू डेट रहें कभी कभी बड़ी बाधा उपभोकता जागरूकता या बाजार से बाहर नहीं होती है कभी कभी यह सरकार की नीतियां ही होती हैं जो इसे डी कार्बोनाईज करना मुश्किल बनाती है उदाहरन के लिए यदि आप किसी भवन में कंक्रीट का उप्योग करना चाहते हैं तो भवन कोड कष्टदाई विस्तार से बताएगा कि उस कंक्रीट को कितना अच्छा प्रदर्शन करना है यह कितना मजबूत होना चाहिए यह कितना वजन सहन कर सकता है और इसी तरह यह कंक्रीट की सटीक रासायनिक संग्रचना को भी परिभाशित कर सकता है जो आप कर सकते हैं उप्योग ये संग्रचना मानक अक्सर कम उत्सरजन वाले सीमिंट से इंकार करते हैं जिसका आप उप्योग करना चाहते हैं भले ही यह सभी प्रदर्शन मानकों को पूरा करता हो कोई भी इमारत और पुलों को दोशपूर्ण कंक्रीट के कारण ढहते नहीं देखना चाहता लेकिन हम यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि मानक प्रद्योगिकी में नवीनतम प्रगती और शूने तक पहुँचने की तातकालिकता को दर्शाते हैं फाइव एक न्याय पूर्ण परिवर्तन के लिए योजना कारबंत तस्थ अर्थवेवस्था में इतना बड़ा बदलाव विजेताओं और हारने वालों का उत्पादन करने के लिए बाध्य है सन्युक्त राजे अमेरिका में जिन राजियों की अर्थवेवस्थाएं जीवाश्म इंधन के लिए ड्रिलिंग पर बहुत अधिक निर्भर करती हैं उदाहरन के लिए टेकसास और नौर्थ डकोटा को भुगतान करने वाली नौकरियों के साथ साथ उनके द्वारा खोई गई नौकरियों को जोडने की आवशेकता होगी और उन्हें वर्तमान में कर राजस्व को बदलने की आवशेकता होगी स्कूलों, सडकों और अन्य आवशेक चीजों के लिए भुगतान करता है तो क्या नेबरास्का जैसे गो मांस उगाने वाले राज्य होंगे, अगर कृत्रिम मांस पारंपरिक मांस की जगह ले लेते हैं और कम आय वाले लोग जो पहले से ही अपनी आय का एक महत्व पूर्ण हिस्सा उर्जा पर खर्च करते हैं ग्रीन प्रीमियम का बोज सबसे अधिक महसूस करेंगे काश इन समस्याओं के आसान जवाब होते निश्चित रूप से कुछ ऐसे समुदाय हैं जहां उच्च भुगतान वाले तेल और गैस की नौकरियों को स्वाभाविक रूप से सौर उद्योग में नौकरियों के साथ बदल दिया जाएगा लेकिन कई अन्य लोगों को अपनी आजीविका के लिए जीवाश्म इंधन निकालने के अलावा किसी और चीज पर निर्भर रहने के लिए एक कठिन संक्रमन से गुजरना होगा चुनकी समाधान अलग-अलग जगों पर अलग-अलग होंगे इसलिए उन्हें स्थानिय नेताओं द्वारा आकार देने की आवशेक्ता होगी लेकिन संगी ये सरकार मदद कर सकती है शुने तक पहुँचने के लिए एक समगर योजना के हिस्से के रूप में वित्व पोशन और तकनीकी सलाह प्रदान करके और देश भर के समुदायों को जोड़कर जो समान समस्याओं का सामना कर रहे हैं ताकि वे जो काम कर रहे हैं उसे साज़ा कर सकें अंत में उन समुदायों में जहां कोईला या प्राकृतिक गैस निकालना स्थानिय अर्थवेवस्था का एक बड़ा हिस्सा है यह समझ में आता है कि लोग इस बात को लेकर चिंतित हैं कि संक्रमन कैसे उनके लिए अपनी जरूर्तों को पूरा करना कठिन बना सकता है तथे यह है कि वे उन चिंताओं को आवाज देते हैं जो उन्हें जलवाईू परिवर्तन से इनकार नहीं करते हैं आपको यह सोचने के लिए एक राजनीतिक वैग्यानिक होने की आवशेक्ता नहीं है कि राश्ट्रिय नेता जो शूने तक पहुंच रहे हैं वे अपने विचारों के लिए अधिक समर्थन पाएंगे यदि वे उन परिवारों और समुदायों की चिंताओं को समझें जिनकी आजीविका पर बुरा असर पड़ेगा और यदि वे उन चिंताओं को गंभीरता से लेते हैं शिक्स हार्ड्स तु भी करें बहुत सारे जलवायू परिवर्तन कारे उत्सर्जन को कम करने के अपेक्शाकरित आसान तरीकों पर ध्यान केंद्रित करते हैं जैसे इलेक्ट्रिक कार चलाना और सौर और पवन से अधिक शक्ती प्राप्त करना यह समझ में आता है क्योंकि प्रक्ती दिखाने और शुरुआती सफलता का प्रदर्शन करने से अधिक लोगों को बोर्ड पर लाने में मदद मिलती है और यह महत्व पूर्ण है हम अपेक्शाकरित आसान चीजे उस पैमाने पर नहीं कर रहे हैं जिसकी हमें आवश्यक्ता है इसलिए अभी बड़ी प्रक्ती करने के बहुत बड़े अवसर है लेकिन हम इस कम लटकने वाले फल के पीछे नहीं जा सकते अब जबकी जलवायू परिवर्तन को संबोधित करने का आंदोलन गंभीर हो रहा है हमें कठोर भागों पर भी ध्यान देने की आवश्यक्ता होगी बिजली भंडारन, स्वच्च इंधन, सीमेंट, स्टील, उर्वरक और इसी तरह और इसके लिए नीती निर्मान के लिए एक अलग द्रिष्टिकों की आवश्यक्ता होगी हमारे पास पहले से मौझूद उपकरनों को तैनात करने के अलावा हमें कठिन सामान पर आर इंडडी में और अधिक निवेश करने की आवश्यक्ता होगी और क्योंकि इसका अधिकांश हिस्सा हमारे भौतिक बुनियादी धांचे के लिए महत्व पूर्ण है जैसे कि सडके और इमारते इन सफलताओं को प्राप्त करने के लिए विशेश रूप से दिजाइन की गई नीतियों का उप्योग करें और बाजार में सीवन एक ही समय में प्राध्योगी की नीति और बाजार पर काम करें प्राध्योगी की और नीति के अलावा एक तीसरा पहलू है जिस पर हमें ध्यान देने की आवशेक्ता होगी वे कमपनिया जो नए आविशकार विक्सित करेंगी और सुनिश्चित करेंगी कि वे वैश्विक स्तर तक पहुचें साथ ही निवेशक और वित्तिय बाजार जो इन कमपनियों का समर्थन करेंगे बहतर शब्द की कमी के लिए मैं मोटे तोर पर इस समूह को बाजार कहूंगा बाजार, प्रोधयोगी की और नीती तीन लीवर की तरह हैं जिन्हें हमें जीवाश्म इंधन से खुद को छुडाने के लिए खींचने की जरूरत है हमें तीनों को खींचने की जरूरत है उन्हें एक ही समय में और एक ही दिशा में यदि आपके पास उत्सर्जन को खत्म करने की तक्नीक नहीं है या मानक को पूरा करने वाली कारों का निर्मान और विक्री करने के लिए कोई कमपनी तयार नहीं है तो बस एक नीती अपनाना, मान ले, कारों के लिए एक शूने उत्सर्जन मानक, बहुत अच्छा नहीं होगा दूसरी ओर, कम उत्सर्जन तकनीक वाले, जैसे, एक उपकरन जो कोईला संयंत्र के निकास से कार्बन को कैप्चर करता है अगर आप इसे स्थापित करने के लिए बिजली कमपनियों के लिए वित्तिय प्रोध साहन नहीं बनाते हैं, तो बहुत अच्छा नहीं होगा और कुछ कमपनियां शूने उत्सर्जन तकनीक का आविशकार करने पर दाम लगाएंगी यदि उनके प्रतियोगी उन्हें जीवाश मैंधन उत्पादों के साथ कम कर सकते हैं इसलिए बाजार, नीती और प्रोध्योगिकी को पूरक तरीके से काम करना होगा नीतियां, जैसे कि अनुसंधान एवं विकास पर अधिक खर्च, नई तकनीकों को जगाने और बाजार प्रणालियों को आकार देने में मदद कर सकती है जो सुनिश्चित करेगी कि वे लाखों लोगों तक पहुँचें लेकिन यह दूसरे तरीके से भी काम करता है, नीतियों को भी हमारे द्वारा विक्सित की जाने वाली तकनीकों द्वारा आकार दिया जाना चाहिए यदि उदाहरन के लिए हम एक सफल तरल इंधन के साथ आए, तो हमारी नीतियां इसे वैश्विक स्तर पर लाने के लिए निवेश और वित्व पोशन रन नीतियों को बनाने पर ध्यान के इंधरित करेंगी और हमें नए तरीके खोजने के बारे में ज्यादा चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं होगी उर्जा स्टोर करने के लिए मैं आपको कुछ उदाहरन दूंगा कि क्या होता है जब तीनों चीजे एक साथ काम करती हैं और जब नहीं उन नीतियों के प्रभाव को देखने के लिए जो प्रोध्योगिकी के अनुरूप नहीं है परमानू उर्जा उद्योग को देखें परमानू एक मात्र कारबन मुक्त उर्जा स्रोथ है जिसका उप्योग हम लगभग कहीं भी 24 घंटे एक दिन सप्ताह में सिवन दिन कर सकते हैं टेरा पौवर सहित कुछ मुठी भर कमपनिया उननत रियेक्टरों पर काम कर रही हैं जो आज आपके द्वारा देखे जाने वाले रियेक्टरों द्वारा उप्योग किये जाने वाले 50 साल पुराने डिजाइन की समस्याओं को हल करते हैं उनके डिजाइन सुरक्षित और सस्ते हैं और बहुत कम अप्शिष्ट पैदा करते हैं लेकिन बाजार के लिए सही नीतियों और सही द्रिश्टी कोंग के बिना इन उन्नत रियेक्तरों पर वैग्यानिक और इंजीनिरिंग का काम कहीं नहीं होगा कोई भी उन्नत पर्मानु संहंत्र तब तक नहीं बनाया जाएगा जब तक की डिजाइन को मानने नहीं किया जा सकता आपूर्ती श्रेरिंग खलाएं स्थापित नहीं की जा सकती और नए द्रिश्टिकों को प्रदर्शित करने के लिए एक पाइलट प्रोजेक्ट बनाया जा सकता है दुर्भाग्य से चीन और रूस जैसे कुछ अपवादों के साथ जो सीधे राज्य समर्थित उन्नत पर्मानु कमपनियों में निवेश कर रहे हैं अधिकांश देशों के पास ऐसा नहीं है इन चीजों को करने के व्यावहारिक तरीके यह मदद करेगा अगर कुछ सरकारे प्रदर्शन परियोजनाओं को चलाने और चलाने में मदद करने के लिए उन्में सहनिवेश करने को तैयार थीन जैसा कि यू इस सरकार ने हाल ही में किया है मुझे एहसास है कि यह आत्म सेवारत लग सकता है यह देखते हुए कि मैं एक उन्नत पर्मानू कमपनी का मालिक हूँ लेकिन यह एक मात्र तरीका है जिससे पर्मानू उर्जा को जलवायू परिवर्तन में मदद करने का मौका मिलेगा जैव इंधन का उदाहरण एक अलग चुनोती दिखाता है यह सुनिश्चित करना कि हम जानते हैं कि हम किस समस्या को हल करने का प्रयास कर रहे हैं और उसी के अनुसार अपनी नीतियों को समायोजित करना 2005 में तेल की बढ़ती कीमतो और कम तेल आयात करने की इच्छा के साथ कांग्रेस ने अक्षे इंधन मानक पारित किया जिसने लक्षे निर्धारित किया कि आने वाले वर्षों में देश कितना जैव इंधन का उप्योग करेगा बस इस कानून को पारित करने से परिवहन उद्योग को एक मजबूत संकेत मिला जिसने उस समय मौजूद जैव इंधन प्रोद्योगिकी में बहुत अधिक निवेश किया मकई आधारित इथेनोल मकई इथेनोल पहले से ही गैसोलीन के साथ काफी प्रतिसपर्धी था क्योंकि गैस की कीमते बढ़ रही थी और इथेनोल उतपादकों को एक दशक पुराने टैक्स क्रेडिट से फाइदा हुआ था नीती काम कर गई इथेनोल का उतपादन कांग्रेस द्वारा निर्धारित लक्षियों को शीगरता से पार कर गया आज संयुक्त राजे अमेरिका में बेची जाने वाली एक गैलन गैस में टेन प्रतिशक तक इथेनोल हो सकता है फिर 2007 में कांग्रेस ने एक अलग समस्या को हल करने के लिए जैव इंधन का उप्योग करना शुरू किया अब चिंता के वल तेल की बढ़ती कीमतों की नहीं थी यह जलवायू परिवर्तन भी था सरकार ने जैव इंधन के लक्षे को बढ़ा दिया और इसके अलावा संयुक्त राजे अमेरिका में बेचे जाने वाले सभी जैव इंधन का लगभग 60 प्रतिशत मकई से नहीं बलकी अनिस्टार से बनाया जाना चाहिए इस तरह से बने जैव इंधन पारमपरिक जैव इंधन की तुलना में उत्सरजन को तीन गुना कम करते हैं रिफाइनर ने पारमपरिक मकई आधारित जैव इंधन के लक्षे को जल्दी से पूरा कर लिया लेकिन उन्नत विकल्प अपने लक्षे से बहुत पीछे रह गए हैं क्यों? आंशिक रूप से क्योंकि उन्नत जैव इंधन का विज्ञान सिर्फ साधा कठिन है और तेल की कीमते अपेक शाकरित कम बनी हुई हैं जिससे बड़े निवेश को ऐसे विकल्प में उचित खहराना मुश्किल हो गया है जो अधिक महंगा होगा लेकिन एक बड़ा कारण यह है कि जो कमपनिया इन जैव इंधन का उत्पादन कर सकती हैं और जो निवेशक उन्हें वापस कर सकते हैं उन्हें बाजार के बारे में कोई निश्चित्ता नहीं है कारेकारी शाखा ने उन्नत जैव इंधन की आपूर्ती में कमी की उम्मीद की है इसलिए यह लक्षे कम करता रहता है 2017 में गिरा दिया गया लक्षे 5.5 बिलियन गैलन से 311 मिलियन गैलन तक और कभी कभी नए लक्षियों की घोशना साल में इतनी देर से की जाती है कि उत्पादकों को यह नहीं पता होता है कि वे बिक्री पर कितना भरोसा कर सकते हैं यह एक दुश्चक्र है, सरकार कोटा कम करती है क्योंकि वह कमी की उम्मीद करती है और कमी होती रहती है क्योंकि सरकार कोटा कम करती रहती है यहां सबक यह है कि नीती निर्माताओं को उस लक्षे के बारे में इस्पष्ट होना चाहिए जिसे वे हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं और उन प्रोध्योगिकियों से अवगत हैं जिन्हें वे बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं सन्युक्त राजे अमेरिका को आयात करने के लिए आवशेक तेल की मात्रा को कम करने के लिए जैव इंधन लक्षे निर्धारित करना एक अच्छा तरीका था क्योंकि पहले से ही एक मौजूदा तकनीक थी मकई इथेनोल जो लक्षे को पूरा कर सकती थी इस नीती ने नवुनमेश को बढ़ावा दिया, बाजार का विकास किया और इसे आगे बढ़ाया लेकिन जैव इंधन लक्षे निर्धारित करना उत्सरजन को कम करने का एक विशेश रूप से प्रभावी तरीका नहीं था क्योंकि नीती निर्माताओं ने इस तथे के लिए जिम्मेदार नहीं है कि उप्यूक्त प्रोध्योगी की उन्नत जैव इंधन अभी भी प्रारंबिक चरण में है और उन्होंने निश्चित्ता नहीं बनाई है कि बाजार को इसे शुरुआती दोर से बाहर निकालने की जरूरत है अब आई ये एक सफलता की कहानी देखें जहां नीती प्रोध्योगी की और बाजारों ने एक साथ बेहतर धंग से काम किया 1970 के दशक की शुरुआत में जापान, संयुक्त राजे अमेरिका और यूरोपिये संग ने सूरज की रोशनी से बिजली पैदा करने के विभिन तरीकों में शुरुआती शोध के लिए धन देना शुरू किया 1990 के दशक की शुरुआत में, सौर प्रोध्योगी की में काफी सुधार हुआ था कि अधिक कमपनियों ने पैनल बनाना शुरू कर दिया था, लेकिन सौर अभी भी व्यापक रूप से अपनाया नहीं जा रहा था जर्मनी ने पैनल स्थापित करने के लिए कम ब्याज वाले रेन की पेशकश करके और अतिरिक्त सौर उर्जा उत्पन करने वाले किसी भी व्यक्ती को फीडेन टैरिफ नवीकरनी उर्जा द्वारा उत्पन बिजली की प्रती यूनिट एक निश्चित सरकारी भुगतान का बाजार को बढ़ावा दिया फिर 2011 में सन्युक्त राजे अमेरिका ने देश के पांच सबसे बड़े सौर सरनियों के वित्व पोशन के लिए रेन गारंटी का उप्योग किया सौर पैनलों को सस्ता बनाने के सरल तरीके खोजने में चीन एक प्रमुख खिलाडी रहा है पिछले एक दशक में स्थापित पवन क्षमता सालाना ओस्तन 20 प्रतिशत बढ़ी है और पवन तर्बाइन अब दुनिया की बिजली का लगभग 5 प्रतिशत प्रदान करते हैं हवा एक साधारन कारण से बढ़ रही है यह सस्ता हो रहा है चीन जो दुनिया की पवन जनित शक्ती का एक बड़ा और बढ़ता हुआ हिस्सा है ने कहा है यह जल्द ही तटवर्ती पवन परियोजनाओं को सबसेडी देना बंद कर देगा क्योंकि उनके द्वारा उतपादित बिजली पारंपरिक्स रोतों से मिलने वाली बिजली जितनी ही सस्ती होगी यह समझने के लिए कि हम इस बिंदू पर कैसे पहुँचे डेनमार्क को देखें वन नाइन सेवन जीरो के दशक के तेल जटकों के बीच डेनिश सरकार ने पवन उर्जा को बढ़ावा देने और कम तेल आयात करने की दिशा में कई नीतियां बनाई अन्य बातों के अलावा सरकार ने अक्षे उर्जा अनुसंधान एवग विकास में बहुत पैसा लगाया वे अकेले नहीं थे जिन्होंने ऐसा किया इस समय के आसपास संयुक्त राजे अमेरिका ने ओहियों में उपियोगिता पैमाने पर पवन तर्बाइन पर काम करना शुरू कर दिया लेकिन डेन ने कुछ असामानने किया उन्होंने अपने आर इंड डी समर्थन को फीडेन टेरिफ और बाद में कार्बन टेक्स के साथ जोड़ा डेनमार्क ने पवन उर्जा को और अधिक किफायती बनाने का मार्ग प्रशेस्ट करने में मदद की ये टर्बाइन सेमसो द्वीब पर हैं जैसे ही स्पेन जैसे देशों ने इसका अनुसरन किया पवन उद्योग ने सीखने की अवस्था को नीचे की ओर ले जाना शुरू कर दिया कमपनियों के पास अब बड़े रोटार और उच्चक्षमता वाली मशीने विक्सित करने के लिए प्रोटसाहन था ताकि प्रतेक तर्बाइन अधिक बिजली का उत्पादन कर सके और उन्होंने अधिक इकाया बेचना शुरू कर दिया समय के साथ पवन तर्बाइन की लागत में नाटकिय रूप से गिरावट आई तो क्या हवा से उत्पन बिजली की लागत डेनमार्क में यह 187 और 2001 के बीच आधे से गिर गया आज देश को अपनी आधी बिजली तत्वर्ती और अप्तटी पवन से मिलती है और यह दुनिया में पवन तर्बाइनों का सबसे बड़ा निर्यातक है सपष्ट होने के लिए इन कहानियों की बात यह नहीं है कि सौर और पवन हमारी सभी बिजली की जरूरतों का जवाब हैं वे हमारी कुछ बिजली की जरूरतों के दो जवाब हैं अध्याय फोर देखें, मुद्दा यह है कि जब हम तीनों चीजों पर ध्यान के इंद्रित करते हैं प्रोध्योगी की, नीतिया और बाजार हम नवाचार को प्रोधसाहित कर सकते हैं नई कमपनियों को जगा सकते हैं और नए उत्पादों को बाजार में तेजी से लाएं जलवायू परिवर्तन की किसी भी योजना को यह समझने की जरूरत है कि तीनों एक साथ कैसे काम करते हैं अगले अध्याय में, मैं एक ऐसा प्रस्ताव दूंगा जो ऐसा करता है नोट छोड़ें जंगल की आग, जैसे की 2020 में पश्चिमी संयुक्त राजे भर में बह गई, एक अलग लेकिन संबंधित मुद्दा है 2020 के जंगल की आग के दूएं ने लाखों लोगों के लिए बाहर जाना असुरक्षित बना दिया है अध्याय 11 शून्य करने की योजना जब मैं 2015 में पेरिस में जलवायू सम्मेलन के लिए था, तब मैं नहीं कर सकता था सोचने में मदद करें, क्या हम वाकई ऐसा कर सकते हैं दुनिया भर के नेताओं को एक साथ हाथे देखना प्रेरना दायक था जलवायू लक्षियों को अपनाएं क्यों की लगभग हर देश अपने उत्सरजन में कठोती करने के लिए प्रतिबध है लेकिन एक के बाद एक सरवेक्षनों से पता चलता है कि जलवायू परिवर्तन अभी भी एक मामूली राजनीतिक मुद्दा था सबसे अच्छा मुझे चिंता थीक की हमारे पास इस कठिन काम को करने की इच्छा शक्ती कभी नहीं होगी मुझे यह कहते हुए खुशी हो रही है कि जलवायू परिवर्तन में जनता की दिल्चस्पी मेरी सोच से कहीं अधिक बढ़ी है पिछले कुछ वर्षों में जलवायू परिवर्तन के बारे में वैश्विक बातचीत ने बेहतरी के लिए एक उलेखनिय मोड लिया है राजनीतिक इच्छा शक्ती हर स्तर पर बढ़ रही है क्योंकि दुनिया भर के मतदाता कारवाई की मांग करते हैं और शहर और राजे नाटकिये कटवती करने के लिए प्रतिबद्ध हैं जो उनके राष्ट्रिये लक्षियों का समर्थन करते हैं या जैसा कि सन्यूक्त राजे अमेरिका में है अब हमें इन लक्षियों को प्राप्त करने के लिए विशिष्ट योजनाओं के साथ जोडने की आवश्यक्ता है ठीक उसी तरह जैसे Microsoft के शुरुआती दिनों में Paul Allen और मेरा एक लक्षे था हर डेस्क पर और हर घर में एक कम्प्यूटर जैसा कि हम इसे कहते हैं और अगले दशक के निर्मान और उस तक पहुँचने की योजना को क्रियानवित करने में बिताया लोगों ने सोचा कि हम इतने बड़े सपने देखने के लिए पागल हैं लेकिन यह चुनोती जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए जो कुछ भी करेगी उसकी तुलना में कुछ भी नहीं थी एक बड़ा उपकरम जिसमें दुनिया भर के लोग और संस्थान शामिल होंगे अध्याय टेन उस लक्षे को प्राप्त करने में सरकारों की भूमिका के बारे में था इस अध्याय में मैं सरकार के नेताओं और नीती निर्माताओं द्वारा उठाए जा सकने वाले विशिष्ट कदमों पर ध्यान के इंद्रित करते हुए हम एक जलवायू आपदा से कैसे बच सकते हैं इसके लिए एक योजना का प्रस्ताव करेंगे आप नीचे दिये गए प्रतेक तत्व के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं सफलता उर्जा ओर जी अगले अध्याय में मैं यह बताऊंगा कि हम में से प्रतेक व्यक्ति इस योजना का समर्थन करने के लिए क्या कर सकता है हमें कितनी जल्दी शूने पर पहुँचना है विज्ञान हमें बताता है कि जलवायू आपदा से बचने के लिए अमीर देशों को 2050 तक शुद्धशूने उत्सरजन तक पहुँचना चाहिए आपने शायद लोगों को यह कहते सुना होगा कि हम 2030 तक और भी जल्दी जल्दी डिकार्बोनाईज कर सकते हैं दुर्भाग्य से जिन कारणों से मैंने इस पुस्तक में बताया है 2030 यह थार्थवादी नहीं है यह देखते हुए कि हमारे जीवन में मूलभूत जीवाश्म इंधन कैसे हैं एक दशक के भीतर व्यापक रूप से उनका उप्योग करना बंद करने का कोई तरीका नहीं है अगले दस वर्षों में हम क्या कर सकते हैं और करने की आवशेक्ता है उन नीतियों को अपनाना जो हमें 2050 तक गहरे डी कार्बोनाईजेशन के रास्ते पर लाएगी यह एक महत्व पूर्ण अंतर है हालांकि यह तुरंत स्पष्ट नहीं है वास्तव में ऐसा लग सकता है कि 2030 तक कम करें और 2050 तक शून पर पहुँचें पूरक हैं क्या 2030-2050 के रास्ते पर एक पड़ाव नहीं है? जरूरी नहीं 2030 तक गलत तरीके से कटवती करना वास्तव में हमें कभी भी शून होने से रोक सकता है क्यों? क्योंकि 2030 तक छोटी छोटी कटवती पाने के लिए हम जो चीजें करेंगे वे उन चीजों से मौलिक रूप से भिन हैं जिन्हें हम 2050 तक शून पर लाने के लिए करेंगे वे वास्तव में दो अलग अलग रास्ते हैं सफलता के विभिन उपायों के साथ और हमें इन में से किसी एक को चुनना है उन्हें 2030 के लिए लक्षे रखना बहुत अच्छा है जब तक कि वे 2050 तक शून के रास्ते पर मील के पत्थर हैं यहाँ पर क्यों? यदि हम 2030 तक उत्सर्जन को कुछ हद तक कम करने के लिए निर्धारित करते हैं तो हम उन प्रयासों पर ध्यान के इंद्रित करेंगे जो हमें उस लक्षे तक पहुचाएंगे भले ही वे प्रयास शूने तक पहुचने के अंतिम लक्षे तक पहुचने के लिए कठिन या असंभव बना दें उदाहरन के लिए यदि डू-जीरो-थ्री-जीरो तक कम करना सफलता का एक मातर उप्आय है तो कोईले से चलने वाले बिज्ली संध्रों को गैस से चलने वाले बिज्ली संध्रों से बदलना आकर शक होगा आखिरकार यह हमारे कार्बन डाय ओक्साइड के उत्सर्जन को कम करेगा लेकिन अब और 2030 के बीच निर्मित कोई भी गैस सहंयंत्र 2050 तक चालू रहेगा उन्हें बनाने की लागत की भरपाई के लिए उन्हें दशकों तक चलना होगा और प्राक्रितिक गैस सहंयंत्र अभी भी ग्रीन हाउस गैसों का उत्पादन करते हैं हम अपने 2030 तक कम करें लक्षे को पूरा करेंगे लेकिन कभी भी शून होने की बहुत कम उम्मीद है दूसरी और यदी हमारा 2030 तक कम करना लक्षे 2050 तक शून की और एक मील का पत्थर है तो कोईले से गैस पर स्विच करने में बहुत समय या पैसा खर्च करने का कोई मतलब नहीं है इसके बजाए हम दो रन्नीतियों का अनुसरन करने से बेहतर है एक ही समय में सबसे पहले शून कार्बन बिजली सस्ते और मजबूती से वित्रित करने के लिए बाहर जाना और दूसरा यथा संभव व्यापक रूप से विद्योती करन वाहनों से लेकर अध्योगिक प्रक्रियाओं और ताप पंपों तक यहां तक कि उन जगहों पर भी जो वर्तमान में अपनी बिजली के लिए जीवाश्म इंधन पर निर्भर हैं अगर हम सोचते हैं कि केवल एक चीज जो मायने रखती है वह है टू-030 तक उत्सरजन को कम करना तो यह द्रिष्टि कोंग विफल होगा क्योंकि यह एक दशक के भीतर केवल मामूली कटवती कर सकता है लेकिन हम दीर्ग कालिक सफलता के लिए खुद को स्थापित कर रहे हैं स्वच्च बिजली के उत्पादन, भंडारन और वितरन में हर सफलता के साथ हम शून्य के करीब और करीब पहुंचेंगे इसलिए यदि आप एक मापने वाली छड़ी चाहते हैं जिसके लिए जलवायू परिवर्तन पर कौन से देश प्रगती कर रहे हैं और कौन से नहीं तो केवल उन देशों की तलाश न करें जो उनके उत्सरजन को कम कर रहे हैं उन लोगों की तलाश करें जो शून्य तक पहुंचने के लिए खुद को स्थापित कर रहे हैं उनका उत्सरजन भले ही अब ज्यादा नहीं बदल रहा हो लेकिन वे सही रास्ते पर चलने के लिए श्रेय के पात रहें मैं एक बात पर 2030 अधिवक्ताओं से सहमत हूँ यह अत्यावशेक कारे है हम आज जलवायू परिवर्तन के साथ उसी बिंदू पर हैं जैसे हम कई साल पहले महामारियों के साथ थे स्वास्ते विशेशगे हमें बता रहे थे कि बड़े पैमाने पर प्रकोप लगभग अप्रिहारे था उनकी चेतावनियों के बावजूद दुनिया ने तैयारी के लिए परियाप्त प्रयास नहीं किया और फिर अचानक खोए हुए समय की भरपाई के लिए हाथा पाई करनी पड़ी हमें जलवायू परिवर्तन के साथ वही गलती नहीं करनी चाहिए यह देखते हुए कि हमें 2050 से पहले इन सफलताओं की आवशेक्ता होगी और जो हम जानते हैं कि नए उर्जासरोतों को विक्सित करने और रोल आउट करने में कितना समय लगता है हमें अभी शुरू करने की आवशेक्ता है यदि हम अभी शुरूात करते हैं विज्ञान और नवाचार की शक्ती का दोहन करते हुए और यह सुनिश्चित करते हैं कि समाधान सबसे गरीब लोगों के लिए काम करते हैं तो हम जलवायू परिवर्तन के साथ महामारी की तैयारी की गलतियों को दोहराने से बच सकते हैं यह योजना हमें उस रास्ते पर ले जाती है नवाचार और आपूर्ती और मांग का कानून जैसा कि मैंने शुरू में तर्क दिया था और जैसा कि मुझे आशा है कि बीच के अध्यायों में स्पष्ट हो गया है किसी भी व्यापक जलवायू योजना को कई अलग अलग विश्यों में टैप करना होगा जलवायू विज्यान हमें बताता है कि हमें इस समस्या से निपटने की आवशेक्ता क्यों है लेकिन यह नहीं कि इस से कैसे निपटा जाए उसके लिए हमें जीव विज्यान, रसायन विज्यान, भौतिकी की आवशेक्ता होगी राजनीती विग्यान, अर्थशास्त्र, इंजीनीरिंग और अन्य विग्यान ऐसा नहीं है कि हर किसी को हर विशे को समझने की जरूरत है पॉल और मैंसे कहीं ज्यादा जब हमने शुरुआत की थी तब हम मार्केटिंग, व्यवसायों के साथ साजेदारी या सरकारों के साथ काम करने के विशेश गय थे Microsoft को क्या चाहिए था और जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए हमें अभी क्या चाहिए एक ऐसा द्रिष्टिकों है जो कई अलग अलग विश्यों को हमें सही रास्ते पर लाने की अनुम्ती देता है उर्जा, सौफ्टवेर और लगभग हर दूसरी खोज में केवल सक्त, तकनीकी अर्थों में नवाचार के बारे में सोचना एक गलती है नवाचार केवल एक नई मशीन या कुछ नई प्रक्रिया के आविश्कार की बात नहीं है यह व्यापार मोडल, आपूर्ती श्रिंग खला, बाजार और नीतियों के लिए नए द्रिष्टिकों के साथ भी आ रहा है जो नई आविश्कारों को जीवन में आने और वैश्विक स्तर तक पहुँचने में मदद करेगा नवाचार नई उपकरण और चीजों को करने के नई तरीके दोनों है उन प्रावधानों को ध्यान में रखते हुए मैंने अपनी योजना के विभिन तत्वों को दो श्रेनियों में विभाजित किया है यदि आपने अर्थशास्त्र 101 लिया है तो ये श्रेनिया परिचित होंगी एक में नवाचारों की आपूर्ती का विस्तार करना शामिल है नवाचारों की संख्या जो परिक्षन किये जाते हैं और दूसरे में नवाचारों की मांग में तेजी लाना शामिल है पुशेंडपुल फैशन में दोनों हाथ से काम करते हैं नवाचार की मांग के बिना आविशकार को और नीती निर्माताओं के पास नए विचारों को आगे बढ़ाने के लिए कोई प्रोथ साहन नहीं होगा, नवाचारों की निरंतर आपूर्ती के बिना, खरीदारों के पास वे हरे उत्पाद नहीं होंगे जिनकी दुनिया को शूने तक पहुंचने की आवश्यक्ता है। के लिए नवाचार पर जोर देने की जरूरत है और साथ ही इसकी मांग भी बढ़ानी होगी। और माइक्रोसोफ्ट में हमने एक बड़ा समूह बनाया जिसने शोध के अलावा कुछ नहीं किया, जिस पर मुझे आज भी गर्व है। अनिवारे रूप से उनका काम नवाचारो की आपूर्ती बढ़ाना है। हमने गराहकों को सुनने में भी काफी समय बिताया, जिन्होंने हमें बताया कि वे हमारे सोफ्ट वेर से क्या चाहते हैं, यही नवाचार मांग पक्ष है और इसने हमें महत्व पूर्ण जानकारी दी जिसने हमारे शोध प्रयासों को आकार द देखते हैं, जिनकी हमें आवशेकता होती है। यह देपी हमारे पास आज कई लागत्व प्रतिसपर्धी कम कार्बन समाधान हैं, फिर भी हमारे पास वेश्विक स्तर पर शूने उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए आवशेक सभी प्रोध्योगि किया नहीं हैं। अध्याय 4-9 में मैंने सबसे महत्व पूर्ण लोगों का उलेक किया है, जिनकी हमें अभी भी आवशेकता है। त्वरित संदर्भ के लिए यहां फिर से सूची दी गई है। आप सूची में प्रतेक आइटम में मध्यम आयवाले देशों को खरीदने के लिए पर्याप्त स शब्ड डाल सकते हैं। लाने के लिए सरकारों को निमनलिखित करने की आवशेकता है। अगले दशक में त्विन्टुपल स्वच्च उर्जा और जलवायू संबंधी अनुसंधान एवग विकास। अनुसंधान और विकास में प्रतेक्ष सारवजनिक निवेश सबसे महत्व पूर्ण चीजों मे से एक है जो हम जलवायू परिवर्तन से लड़ने के लिए कर सकते हैं लेकिन सरकारे इसे लगभग परियाप्त नहीं कर रही हैं। कुल मिलाकर स्वच्च उर्जा अनुसंधान एवग विकास के लिए सरकारी वित्व पोशन लगभग 22 बिलियन डॉलर प्रती वर्ष है जो वैश्विक अर्थवेवस्था का केवल 0.02 प्रतिशत है। अमेरिकी एक महीने में इससे ज्यादा पेट्रोल पर खर्च करते हैं। सन्यूक्त राजे, जो अब तक स्वच्च उर्जा अनुसंधान में सबसे बड़ा निवेशक है, प्रती वर्ष केवल 7 बिलियन खर्च करता है। हमें कितना खर्च करना चाहिए। मुझे लगता है कि राश्ट्रिय स्वास्थे संस्थान, NIH, एक अच्छी तुलना है। NIH, प्रती वर्ष लगभग 3-7 बिलियन के बजट के साथ, जीवन रक्षक दवाय और उपचार विक्सित किये हैं, जिन पर अमेरिकी और दुनिया भर के लोग हर दिन भरोसा करते हैं। यह एक महान मोडल है, और जलवायू परिवर्तन के लिए हमें जिस महत्वा कांक्षा की आवश्यक्ता है, उसका एक उदाहरन है। और यह देपी एक R&D बजट को क्विन्टूप करना बहुत सारे पैसे की तरह लगता है, यह चुनोती के आकार की तुलना में कमजोर है, और यह एक शक्तिशाली संकेतक है, कि सरकार कितनी गंभीरता से समस्या लेती है। उच्च जोखिम, उच्च इनाम वाली R&D परियोजनाओं पर बड़ा दाम लगाएं। सवाल यह नहीं है, कि सरकारें कितना खर्च करती हैं। वे इसे मामलों पर भी क्या खर्च करते हैं। पहले स्वच्च उर्जा में निवेश करके सरकारें जल चुकी हैं। यदि आपको अनुसमारक की आवशेकता है, तो सोलिंद्र कांड, देखें, और नीती निर्माता यह नहीं देखना चाहते हैं, कि वे करदाताओं का पैसा बरबाद कर रहे हैं। लेकिन विफलता का यह दर R&D पोर्टफोलियो को अदूर दर्शी बना देता है। वे सुरक्षित निवेश की ओर जुकाव रखते हैं, जो निजी शेत्र द्वारा वित्त पोशित किया जा सकता है, और होना चाहिए। आरेंडड़ी में सरकारी ने तृत्व का वास्तविक मूले यह है, कि यह ऐसे साहसिक विचारों पर जोखिम उठा सकता है, जो विफल हो सकते हैं, या तुरंत भुगतान नहीं कर सकते हैं। यह उन वैग्यानिक उद्धेमों के लिए विशेश रूप से सठ है, जो निजी शेत्र के लिए अध्याय दस में बताए गए कारणों को पूरा करने के लिए बहुत जोखिम भरा है। यह देखने के लिए कि क्या होता है, जब सरकारें सही तरीके से बड़ा दाम लगाती हैं। और चीन, इस परियोजना में 13 साल और 80 डॉलर लगे, लेकिन इसने दरजनों आनुवनशिक स्थितियों के लिए नए परेक्षणों या उपचारों का मार्ग प्रशेस्ट किया है, जिसमें विरासत में मिला कोलन कैंसर, अलजाइमर रोग और पारिवारिक स्थन कैंसर शाम डॉलर 141 उत्पन किया, उसी तरह हमें सरकारों को मेगा स्केल परियोजनाओ, सेकडो मिलियन या अर्बो डॉलर की सीमा में के वित्पोशन के लिए प्रतिबद्ध होना चाहिए, जो स्वच उर्जा के विज्ञान को आगे बढ़ा सकते हैं, खास कर उन क्षेतरों में जिन वाले वर्षों के लिए उनके पास समर्थन का एक स्थिर प्रवाह होगा, थ्री हमारी सबसे बड़ी जरूरतों के साथ हार इंड डी का मिलान करें, उपन्यास वैग्यानिक अवधारनाओं, जिसे बुनियादी शोध भी कहा जाता है, में नीले आकाश के शोध और वैग्य अगर अलग चीजे हैं, यह सोचना एक गलती है, जैसा कि कुछ शुधतावादी करते हैं, कि बुनियादी विज्ञान को इस बात पर विचार करके कलंकित नहीं किया जाना चाहिए कि यह कैसे एक उप्योगी वानिजेक उत्पाद को जन्म दे सकता है, कुछ बेहतरीन आव परित्व किया और पाश्चुरीकरन हमें अधिक सरकारी कारेक्रमों की आवश्यक्ता है, जो उन क्षेत्रों में बुनियादी और अनुप्रयुक्त अनुसंधान को एकी कृत करते हैं, जहां हमें सफलताओं की सबसे अधिक आवश्यक्ता है अमेरिकी उर्जा विभाग की संशोट पहल इस बात का एक अच्छा उदाहरण है, कि यह कैसे काम कर सकता है 2011 में, कारेक्रम के नेताओं ने दशक के भीतर सौर उर्जा की लागत को 0.06 प्रती किलोवाट घंटे तक कम करने का लक्षे निर्धारित किया उन्होंने प्रारंबिक चरण के आरैंदड़ी पर ध्यान के नदरित किया, लेकिन उन्होंने निजी कमपनियों, विश्वविद्यालियों और राष्ट्रिय प्रयोगशालाओं को सौरा उर्जा प्रणालियों की लागत को कम करने, नौकरशाही बाधाओं को दूर करने और सौरा उर्जा प्रणाली के वित्व पोशन के लिए इसे सस्ता बनाने जैसे प्रयासों पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए प्रोच साहित किया इस एकी कृत द्रिष्टिकों के लिए धन्यवाद संशोट ने 2017 में अपने लक्षे को निर्धारित समय से तीन साल पहले पूरा किया उद्योग के साथ शुरू से काम करें एक और कृत्रिम अंतर जो मैंने देखा है वह यह है कि प्रारंबीक चरंण का नवाचार सरकारों के लिए है और बाद के चरंण का नवाचार उद्योगों के लिए है ऐसा नहीं है कि यह वास्तव में कैसे काम करता है खास कर जब उर्जा में हमारे सामने कठिन तक्नीकी चुनोतियों की बात आती है जहां किसी भी विचार के लिए सफलता का सबसे महत्व पूर्ण उपाय राश्ट्रियर या वैश्विक स्तर तक पहुंचने की क्षमता है प्रारंभिक चरण में साजेदारी उन लोगों को लाएगी जो यह जानते हैं कि यह कैसे करना है बाधाओं को दूर करने और नवाचार चक्र को गती देने के लिए सरकारों और उद्योग को मिलकर काम करने की आवशेक्ता होगी व्यवसाय नई तकनीकों के प्रोटोटाइप में मदद कर सकते हैं बाजार में अंतर दृष्टी प्रदान कर सकते हैं और परियोजनाओं में सहनिवेश कर सकते हैं और जाहिर है वे वही हैं जो प्रोटोगी की कव्यावसाई करन करेंगे इसलिए उन्हें जल्दी लाने के लिए समझ में आता है नवाचार की मांग में तेजी लाना आपूर्ती पक्ष की तुलना में मांग पक्ष थोड़ा अधिक जटिल है इसमें वास्तव में दो चरण शामिल है प्रूफ चरण और स्केल अप चरण प्रयोग शाला में एक द्रिष्टी कोंग का परीक्षन करने के बाद इसे बाजार में साबित करने की आवशेक्ता है तकनीक की दुनिया में यह सबूत चरण त्वरित और सस्ता है यह प्रदर्शित करने में देर नहीं लगती की नया स्मार्ट फोन मोडल काम करता है और ग्राहकों को पसंद आएगा लेकिन उर्जा में यह बहुत कठिन और अधिक महेंगा है आपको यह पता लगाना होगा कि क्या प्रयोगशाला में काम करने वाला विचार अभी भी वास्तविक दुनिया की परिस्थितियों में काम करता है हो सकता है कि आप जिस क्रिशी अप्षिष्ट को जैव इंधन में बदलना चाहते हैं वह आपके द्वारा प्रयोगशाला में उप्योग किये गए सामान की तुलना में बहुत अधिक गीला है और इसलिए उतनी उर्जा का उत्पादन नहीं करता जितना आपने उमीद की थी आपको जल्दी अपनाने की लागत और जोखिमों को भी कम करना होगा आप उर्ती श्रिंग खला विक्सित करें, अपने व्यवसाय मोडल का परीक्षन करें और उपभोकताओं को नए के साथ सहज होने में मदद करें प्रोध्योगी की वर्तमान में प्रूफ चरण में विचारों में निम्न कार्बन सीमेंट अगली पीड़ी के परमान उविखंदन, कार्बन कैप्चर और सीक्वेस्ट्रेशन, अप्तटिय पवन सेल्यूलोसिक इथेनोल, उन्नत जैव पींधन का एक प्रकार और मान्स के विकल्प शामिल है सबूत चरण मौत की घाटी है एक ऐसी जगह जहां अच्छे विचार मर जाते हैं अकसर, नए उत्पादों के परीक्षन और उन्हें बाजार में पेश करने के साथ आने वाले जोखिम बहुत अधिक होते हैं निवेशक डर जाते हैं यह निम्नकारबन प्रोध्योगिकियों के लिए विशेश रूप से सठ है जिसके लिए बहुत अधिक पूंजी की आवशेक्ता हो सकती है और उपभोकताओं को अपने विवहार को काफी हद तक बदलने की आवशेक्ता हो सकती है सरकारे, साथ ही बड़ी कमपनिया, उर्जा स्टार्ट अप को घाटी से बाहर निकालने में मदद कर सकती हैं क्योंकि वे बड़े पैमाने पर उपभोकता हैं यदि वे हरे रंग को खरीदने को प्रात्मिक्ता देते हैं तो वे निश्चित्ता पैदा करके और लागत कम करके अधिक उतपादों को बाजार में लाने में मदद करेंगी खरीद शक्ती का प्रयोग करें सभी स्तरों पर सरकारें, राष्ट्रिय, राजे और स्थानिय, भारी मात्रा में इंधन, सीमिंट और स्टील खरीदती हैं वे विमानों और ट्रकों और कारों का निर्मान और संचालन करते हैं और वे गीगावाट की बिजली की खपत करते हैं यह उन्हें अपेक्षाकरित कम लागत पर बाजार में उभरती प्रोध्योगिकियों को चलाने के लिए सही स्थिती में रखता है, खास कर यदि आप इन प्रोध्योगिकियों को बड़े पैमाने पर लाने के सामाजिक लाभों में कारक हैं। रक्षा विभाग विमानों और जहाजों के लिए कुछ कम कार्बन वाले तरल इंधन खरीदने के लिए प्रतिबद्ध हो सकते हैं। जिन बाहरी चीजों के बारे में बात की थी, उनकी लागत का आकलन कैसे किया जाए। वैसे, यह कोई विशेश रूप से नया विचार नहीं है। शुरुआती दिनों में इंटरनेट ने इस तरह से उडान भरी, निश्चित रूप से सारवजनिक R&D फंडिंग थी, लेकिन एक प्रतिबद्ध खरीदार अमेरिकी सरकार दूसरे छोर पर प्रतीक्षा कर रही थी। ऐसे प्रोटसाहन बनाएं जो लागत कम करें और जोखिम कम करें। साथ ही साथ सुसंगत और अनुमानित सरकारी नीतियों से आने वाले विष्वास की भी आवश्यक्ता होगी। सरकारे शुन्ने कार्बन नीतियों को अपना कर और इन परियोजनाओं के लिए बाजारों को आकरशित करने के तरीके को आकार देकर एक बड़ी भूमिका निभा सकती है कुछ सिध्धान्त, सरकारी नीतियां प्रोध्योगी की तटस्थ होनी चाहिए, कुछ पसंदीदा लोगों के बजाए उत्सर्जन को कम करने वाले किसी भी समाधान को लाभानवित करना, पूरवानु में नियमित रूप से समाप्त होने और फिर विस्तारित होने के बूनिदी धान्चे का निरमान करें जिससे बाजार में नई प्रोध्योगी कीयां आएंगी यहां तक कि लागत प्रतिसपर्धी कम कार्बन प्रोध्योगिकिया भी बाजार हिस्सेदारी हासिल करने में सक्षम नहीं होंगी यदि बुनियादी धांचा उन्हें पहले स्थान पर बाजार में लाने के लिए नहीं है सभी स्थरों पर सरकारों को उस बुनियादी धांचे के निर्मान में मदद करने की आवशेक्ता है इसमें पवन और सौर के लिए ट्रांसमिशन लाइने, इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए चार्जिंग स्टेशन और कैप्चर किये गए कार्बन डाई ओक्साइड और हाइडरोजन के लिए पाइपलाइन शामिल है नियम बदले ताकि नई प्रोध्योगिकियां प्रतिसपर्धा कर सकें एक बार बुनियादी धांचे के निर्मान के बाद हमें नए बाजार नियमों की आवशेक्ता होगी जो नई तकनीकों को प्रतिसपर्धी बनाने की अनुमती दें वीइन सदी की तकनीकों के आसपास दिजाइन किये गए बिजली बाजार अकसर वीइन सदी की प्रोध्योगिकियों को नुकसान में डालते हैं उदाहरन के लिए अधिकांश बाजारों में लंबी अवधी के भंडारन में निवेश करने वाली उप्योगिताओं को उस मूले के लिए उचित रूप से मुआवजा नहीं दिया जाता है जो वे ग्रेड को प्रदान कर रहे हैं विनियम कारों और ट्रकों में अधिक उन्नत जैव इंधन का उप्योग करना कठिन बनाते हैं और जैसा कि मैंने अध्याय दस में उलेक किया है कम कार्बन कंक्रीट के कुछ नए रूप पुराने सरकारी नियमों के कारण प्रतिसपरधा नहीं कर सकते इस अध्याय में अब तक मैं विकास के चरण को कवर कर रहा हूँ ऐसी नीतियां जो उर्जा की सफलताओं के निर्मान और अपनाने को बढ़ावा दे सकती हैं अब आई ये स्केल अप चरण की ओर मुडे, तीवर, बड़े पैमाने पर परिनियोजन आप इस तरपर तभी पहुंच सकते हैं, जब लागत काफी कम हो, आपकी आपूर्ती श्रेरिंग खलाए और व्यवसाय मॉडल अच्छी तरह से विक्सित हों, और उपभोकताओं ने दिखाया हो कि वे वही खरी देंगे जो आप बेच रहे हैं तटवर्ती पवन, सौर उर्जा और इलेक्ट्रिक वाहन सभी बड़े पैमाने पर चरण में हैं, लेकिन उन्हें बढ़ाना आसान नहीं होगा हवा, सौर और स्वच्च उर्जा के अनरूपों से आने वाले अधिकांश नए इलेक्ट्रोनों के साथ, हमें कुछ ही दशकों में बिजली की मात्रा को तीन गुना से अधिक करने की आवश्यक्ता है हमें इलेक्ट्रिक वाहनों को उतनी ही तेजी से अपनाने की जरूरत है, जितनी तेजी से हमने कपड़े सुखाने वाले और रंगीन टीवी उपलब्ध होने पर खरीदे हमें सडकों, पुलों और भोजन की आपूर्ती जारी रखते हुए चीजों को बनाने और विक्सित करने के तरीके को बदलने की जरूरत है, जिस पर हम सभी निर्भर हैं सभाग्य से, जैसा कि मैंने अध्याय टेन में उलेख किया है, हम उर्जा प्रोध्योगिकियों को बढ़ाने के लिए अजनबी नहीं हैं हमने ग्रामीन विद्योती करण को आगे बढ़ाया और नीती और नवाचार को एक साथ जोड़कर जीवाश्म इंधन के घरेलू उत्पादन का विस्तार किया आप उन नीतियों में से कुछ पर विचार कर सकते हैं, जैसे तेल कमपनियों के लिए विभिन्न कर लाभजी वाश्म इंधन के लिए सबसेड़ी, लेकिन वे वास्तव में एक ऐसी तकनीक को तैनात करने के लिए एक उपकरण हैं, जिसे हमने मूलेवान माना था याद रखे कि वन नाइन सेवन जीरो के दशक के अंत तक, जब जलवायू परिवर्तन की अवधारना ने पहली बार राश्ट्रिय बहस में प्रवेश किया था, यह व्यापक रूप से स्विकार किया गया था कि जीवन की गुनवत्ता बढ़ाने और आर्थिक विकास को फै लगू कर सकते हैं, व्यवहार में इसका क्या अर्थ है? कार्बन पर एक कीमत रखो, चाहे वह कार्बन टैक्स हो या कैपेंड ट्रेड सिस्टम, जहां कमपनियां कार्बन उत्सर्जन का अधिकार खरीद और बेच सकती हैं, उत्सर्जन पर कीमत लगाना सबसे महत्व पूर चीजों में से एक है, जो हम ग्रीन प्रीमियम को खत्म करने के लिए कर सकते हैं, निकट भविशे में, कार्बन मूले का मूले यह है, कि जीवाश्म इंधन की लागत बढ़ा कर, यह बाजार को बताता है, कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का उत्सर्जन करने वाले उत्पा कई अर्थशास्त्रियों का तर्ख है, कि उर्जा की कीमतों में परिणामी वृद्धी को कवर करने के लिए उपभोकताओं या व्यवसायों को पैसा वापस किया जा सकता है, हालांकि एक मजबूत तर्ख यह भी है, कि इसे जलवायू परिवर्तन को हल करने में मदद करने क के लिए अनुसंधान एवग विकास और अनिप्रोथ साहनों पर जाना चाहिए, लंबी अवधी में, जैसे जैसे हम शुद्धशूने उत्सरजन के करीब आते हैं, कार्बन की कीमत सीधे हवा पर कबजा करने की कीमत पर निर्धारित की जा सकती है, और राजस्व का उप्य कार्बन को हवा से बाहर निकालने के लिए किया जा सकता है, यद्धेपी यह मूले निर्धारन के सामान के बारे में हमारे सोचने के तरीके में एक मौलिक बदलाव होगा, कार्बन मूले की अवधारना को अर्थशास्त्रियों के बीच विचार के कई स्कूलों और राजनी कितिक रूप से कठिन होने वाला है, क्या लोग अपने गैसोलीन और अपने जीवन में हर दूसरे उत्पाद के लिए इतना अधिक भुगतान करने को तैयार होंगे जिसमें ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन शामिल है, जो कि उन सभी के लिए बहुत अधिक है, मैं यह नहीं बताऊंगा कि समाधान कैसा दिखना चाहिए, लेकिन मुखे उत्देशे यह सुनिश्चित करना है, कि हर कोई अपने उत्सर्जन की सही लागत का भुगतान करें। आवशेक्ता होती है। ये लचीले, बाजार आधारित तंत्र हैं, उदाहरन के लिए अधिक नवीक्रनिये संसाधनों तक पहुंच वाली उप्योगिताएं कम वाले लोगों को क्रेडिट बेच सकती हैं। लेकिन आज जिस तरह से इस द्रिष्टिकों को अंजाम दिया जा लिमित करता है और इसमें परमानू ऊर्जा और कार्बन कैप्चर जैसे विकल्प शामिल नहीं हैं। यह प्रभावी रूप से उत्सर्जन को कम करने की समगर लागत को बढ़ाता है। स्वच्च बिजली मानक जिसे अब बड़ी संख्या में राजे अपनाना चाह रहे हैं, जाने का एक बेहतर तरीका है। विशेश रूप से अक्षै स्रोतों पर जोर देने के बजाए, वे किसी भी स्वच्च उर्जा प्रोध्योगी की प्रमानू और कार्बन कैप्चर सहित को मानक को पूरा करने की अनुमती देते हैं। यह एक लचीला लागत प्रभावी तरीका है। स्वच्च इंधन मानकों कारों और इमारतों के साथ साथ बिजली सहंत्रों से उत्सरजन को कम करने के लिए लचीले प्रदर्शन मानक के इस विचार को अन्यक शेत्रों में भी लागू किया जा सकता है। उदाहरन के लिए परिवहन शेत्र में लागू एक स्वच्च इंधन मानक इलेक्ट्रिक वाहनों, उन्नत जैव इंधन, विद्यूत इंधन और अन्यकम कार्बन समाधानों की तैनाती में तेजी लाएगा। एक स्वच्च बिजली मानक के साथ यह प्रोध्योगी की तटस्थ होगा, और विनियमित संस्थाओं को क्रेडिट का व्यापार करने की अनुमती दी जा सकती है, जिससे उपभोकताओं की लागत कम हो जाती है। कैलिफोर्निया ने इसके लिए अपने लो कार्बन फ्यूल स्टेंडर्ड के साथ एक मॉडल तैयार किया है। यह जलवायू परिवर्तन को संबोधित करने में इसे एक शक्तिशाली उपकरन बना देगा। यूरोप ये संग का अक्षे उर्जा निर्देश यूरोप में एक समान अवसर प्रदान करता है। स्वच उत्पाद मानकों प्रदर्शन मानक कम उत्सरजन वाले सीमेंट, स्टील, प्लास्टिक और अन्यकारबन गहन उत्पादों की तैनाती में तेजी लाने में भी मदद कर सकते हैं। सरकारे अपने खरीद कारेक्रमों में मानक निर्धारित करके और लेबलिंग प्रोग्राम बनाकर प्रक्रिया शुरू कर सकती हैं, जो सभी खरीदारों को इस बारे में जानकारी देती हैं, कि विभिन आपूर्ति करता कितनी स्वच्च हैं। फिर हम इनहें बाजार में बेचे जाने वाले सभी कारबन सघन सामानों को कवर करने वाले मानकों तक विस्तारित कर सकते हैं, नकी केवल सरकारों द्वारा जो कुछ भी खरीदा जा रहा है। आयातित वस्तों को भी अरहता प्राप्त करनी होगी जो देशों की चिंताओं को दूर करेगा कि उनके विनिर्मान क्षेतरों से उत्सरजन कम करने से उनके उत्पाद अधिक महंगे हो जाएंगे और उन्हें प्रतिसपर्धी नुकसान में डाल दिया जाएगा पुराने के साथ बाहर जितनी जल्दी हो सके नई तकनीक को रोल आउट करने के अलावा सरकारों को अक्षम, जीवाशमेंधन वाले उपकरन चाहे बिजली संयंत्र या आटो मोबाइल को अन्नेथा की तुलना में तेजी से सेवानिवरित्त करने की आवशेक्ता होगी बिजली संयंत्रों के निर्मान में बहुत खर्थ होता है और वे जो उर्जा पैदा करते हैं वह केवल तभी सस्ती होती है जब आप निर्मान की लागत को उनके उप्योगी जीवन काल में फैला सकते हैं नतीज तन उप्योगिता कंपनिया और उनकी नियामक एजेंसिया एक पूरी तरह से अच्छे परिचालन संयंत्रों को बंद करने के लिए तैयार हैं जिसके आगे दशकों का उप्योगी जीवन हो सकता है नीती आधारित प्रोटसाहन या तो टैक्स कोड या उप्योगिता विनेमन के माध्यम से इस प्रक्रिया को तेज कर सकते हैं पहले कौन है? कोई भी एक सरकारी निकाय पूरी तरह से एक योजना को लागू नहीं कर सका जैसा कि मैंने रेखांकित किया है निरने लेने का अधिकार बस बहुत फैला हुआ है हमें स्थानिय परिवहन योजना कारों से लेकर राष्ट्रिय विधाईकाओं और परियावरन नियामकों तक सरकार के सभी स्तरों पर कारवाई की आवशेक्ता होगी सटीक मिश्रन एक देश से दूसरे देश में भिन्न होगा लेकिन मैं कुछ सामानने विश्यों पर बात करूंगा जो आज अधिकांश स्थानों पर सत्य है स्थानिय सरकारे यह निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं कि इमारतों का निर्मान कैसे किया जाता है और वे किस प्रकार की उर्जा का उप्योग करते हैं क्या बसे और पुलिस की कारे बिजली से चलती हैं, क्या इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए चार्जिंग का बुनियादी धांचा है, और कच्रे का प्रबंधन कैसे किया जाता है। अधिकांश राजे या प्रांतिय सरकारों की बिजली को विनियमित करने, सडकों और पुलों जैसे बुनियादी धांचे की योजना बनाने और इन परियोजनाओं में जाने वाली सामगरियों के चैन में केंद्रिय भूमिका होती है। राश्ट्रिय सरकारे आमत और पर राजे या अंतर राश्ट्रिय सीमाओं को पार करने वाली गतिविधियों पर अधिकार रखती हैं, इसलिए वे ऐसे नियम लिखती हैं, जो बिजली बाजारों को आकार देते हैं, प्रदूशन नियमों को अपनाते हैं, और वाहनों और प्रींधन के लिए मानक बनाते हैं, उनके पास भारी खरीद शक्ती भी है, वे राजकोशिय प्रोत साहन का प्रात्मिक स्रोत हैं, और आमत और पर सरकार के किसी भी अनिस्तर की तुलना में अधिक सारवजनिक अनुसंधान एवब विकास को निधी देते हैं, संक्षेप मे प्रतेक राष्ट्रिय सरकार को तीन कारे करने की आवशेक्ता होती है, सबसे पहले इसे 2050 तक अमीर देशों के लिए शूने तक पहुंचने का लक्षे बनाएं, और 2050 के बाद जितनी जल्दी हो सके मध्यम आएवाले देशों के लिए, दूसरा, उन लक्षियों को पूरा कर पहुंचने के लिए विशिष्ट योजनाय विक्सित करें, 2050 तक शूने पर पहुंचने के लिए, हमें 2030 तक नीती और बाजार धांचे को स्थापित करने की आवशेक्ता होगी, और तीसरा, कोई भी देश जो अनुसंधान को निधी देने की स्थिती में है, उसे यह पहुंच सकें, आपको यह दिखाने के लिए कि यह सब एक साथ कैसे काम कर सकता है, यहां बताया गया है कि सन्युक्त राजे अमेरिका में नवाचार को तेज करने के लिए एक संपूर्ण सरकारी द्रिष्टि कों कैसा दिख सकता है, संगीय सरकार अमेरिकी सरकार किसी और की तुलना में उर्जा नवाचार की आपूर्ती को चलाने के लिए और अधिक करती है, यह अनुसंधान में शामिल त्विल्व विभिन संगीय एजेंसियों के साथ, उर्जा अनुसंधान और विकास का सबसे बड़ा फंदर और प्रदर्शन करता ह उर्जा विभाग का अब तक का सबसे बड़ा हिस्सा है, इसमें उर्जा अनुसंधान एवं विकास की दिशा और गती के प्रबंधन के लिए सभी प्रकार के उपकरण हैं, अनुसंधान अनुदान, रेन कारेक्रम, करप्रोत साहन, प्रयोगशाला सुविधाई, पाइलट कारेक्रम, सारवजनिक निजी भागीदारी और बहुत कुछ, संगिये सरकार हरित उतपादों और नीतियों की मांग को बढ़ाने में भी केंद्रिय भूमिका निभाती है, यह राजे और स्थानिये सरकारों द्वारा निर्मित सडकों और पुलों को निधी देने में मदद करता है, पारेशन लाइनों, पाइप लाइनों और राजमारगों जैसे क्रोसस्टेट इंफ्रास्ट्रिक्चर को नियंतरित करता है, और बहुराजे बिजली और इंधन बाजारों के लिए नियम निर्धारित करने में मदद करता है, और यह सबसे अधिक कर राजस्व एकत करता है, जिसका अर्थ है कि परिवर्तन को चलाने में संगिये वित्तिय प्रोच साहन सबसे प्रभावी होंगे, जब नई तकनीकों को बढ़ाने की बात आती है, तो संगिये सरकार किसी की भी सबसे बड़ी भूमिका निभाती है, यह अंतर राजे ये वानिजे को नियंतर करता है, और अंतर राश्ट्रिय व्यापार और निवेश नीती पर प्रात्मिक अधिकार रखता है, जिसका अर्थ है कि हमें संगिये नीतियों की आवशेकता होगी ताकि उत्सर्जन के किसी भी सरोत को कम किया जा सके जो राजे की रेखाओं या अंतर राश्ट्रिय को पार करता है, दे एकोनोमिस्ट के अनुसार, मेरी पसंदीदा पत्रिकाओं में से एक युएस उत्सर्जन लगभग 8 प्रतिशत अधिक होगा यदि आप उन सभी उत्पादों को शामिल करते हैं, जो अमेरिकी उपभोग करते हैं, लेकिन कहीं और बनाये जाते हैं, ब्र स्वच इंधन मानकों और स्वच उत्पाद मानकों को राजय स्तर पर अपनाया जाना चाहिए, यदि वे पूरे देश में लागू होते हैं, तो वे अधिक प्रभावी होंगे। इस बीच, कारेकारी शाखा में, उर्जा विभाग आंतरिक अनुसंधान करता है, और अन्यकारे भी करता है, यह एक संगीय स्वच बिजली मानक को लागू करने में केंद्रिय भूमिका निभाएगा। करता है, को एक योजना के बुनियादी धांचे और बाजार तत्वों को विनियमित करने की आवशेक्ता होगी। सूची चलती जाती है। हम किसी भी सटीकता के साथ नहीं जान सकते हैं, कि समय के साथ शूने तक पहुंचने में कितना खर्च आएगाए नवाचार की सफलता और गती और तैनाती की प्रभावशीलता पर निर्भर करेगा लेकिन हम जानते हैं, कि इसके लिए बड़े पैमाने पर निवेश की आव पर शेकता होगी। में उदाहरन के लिए निजी बाजार इतने मजबूत नहीं हैं, लेकिन वे अभी भी जलवायू परिवर्तन के लिए बड़े सारवजनिक निवेश कर सकते हैं, और बहु पक्षिये बैंक, जैसे विश्व बैंक और एशिया, अफरीका और यूरोप में विकास बैंक भी अ माटकिये रूप से और लंबी दोड के लिए रैंप की आवशेकता होगी, मेरे लिए इसका मतलब है कि सरकारों और बहु पक्षिये बैंकों को निजी पूंजी का दोहन करने के लिए बेहतर तरीके खोजने होंगी, उनके खजाने इतने बड़े नहीं हैं कि अपने दम पर ऐसा कर सकें, दूसरा, जलवायू निवेश के लिए समय सीमा लंबी है और जोखिम अधिक हैं, इसलिए सारवजनिक शेत्र को अपनी वित्तिय ताकत का उपयोग निवेश क्षितिज को लंबा करने के लिए करना चाहिए, इस तथे को दर्शाता है कि रिटर्न कई वर्षो तक नहीं आ सकता है, और इन निवेशों के जोखिम को कम करता है। इतने बड़े पैमाने पर सारवजनिक और निजी धन को मिलाना मुश्किल होगा, लेकिन यह जरूरी है। हमें इस समस्या पर काम करने के लिए वित्त में अपने सरवश्रेष्ट दिमाग की जरूरत है। जो टू जीरो टू फाइव तक उत्सरजन को कम से कम 26 प्रतिशत कम करने के पेरिस समझाते के लक्षियों को पूरा करने के लिए प्रतिबध हैं। हालांकि यह राश्ट्रव्यापी उत्सरजन को कम करने के लिए उतना ही परियाप्त नहीं है जितना हमें चाहिए यह है और कम उत्सर्जन वाले सीमिंट को बाजार में लाने के लिए अपनी उप्योगिताओं और सडक निर्मान परियोजनाओं का उप्योग करना देश भर में लागू करने से पहले राजे कार्बन मूले निर्धारन, स्वच्च बिजली मानकों और स्वच्च इंधन मानकों जैसी नीतियों का परिक्षन कर सकते हैं और वेक्षेत्रिय गठबंधनों में एक साथ शामिल हो सकते हैं, जिस तरह से कैलिफोर्निया और अन्य पश्चिमी राजे अपने ग्रेड में शामिल होने की सोच रहे हैं और जैसा कि पूर्वोत्तर के कुछ राजियों ने उत्सर्जन को कम करने के लिए कैपेंड ट्रेड कारेकरम के साथ किया है US Climate Alliance और इसके साथ गठबंधन करने वाले शहर US अर्थवेवस्था के 60 प्रतिशत से अधिक का प्रतिनिधित्व करते हैं जिसका अर्थ है कि उनके पास बाजार बनाने और यह दिखाने की असाधारन क्षमता है कि हम नए विचारों को कैसे प्राप्त कर सकते हैं राजे विधाईकाई राजे अस्तरिय कार्बन मूले निरधारन प्रनाली, स्वच्च उरजा मानकों और स्वच्च इंधन मानकों को अपनाने के लिए जिम्मेदार होंगी वे राजे एजेंसियों और सारवजनिक उपियोगिता या सेवा आयोगों को अपनी खरीद नीतियों को बदलने के लिए भी निर्देशित करेंगे ताकि वे उन्नत कम उत्सरजन प्रोध्योगिकियों को प्रात्मिक्ता दें राजे एजेंसियां विधाई का और राजे पाल द्वारा निर्धारित लक्षियों को पूरा करने के लिए जिम्मेदार हैं वे उर्जा दक्षता और इमारतों से संबंधित नीती की देखरेख करते हैं राजे परिवहन से संबंधित नीती और निवेश का प्रबंधन करते हैं, प्रदूशन मानकों को लागू करते हैं, और क्रिशी और भूमी के अन्वे उप्योगों को नियंतरित करते हैं, अपरत्याशित घटना में की कोई आपके पास दोड़ता है और मांग करता है, जलवा कर सकते हैं, नाम अलग-अलग राजियों में अलग-अलग होता है, अधिकांश लोगों ने कभी भी PUC या PSC के बारे में नहीं सुना है, लेकिन वे संयुक्त राजे में बिजली से संबंधित कई नियमों के लिए वास्तव में जिम्मेदार हैं, उदाहरन के लिए वे अधियुत उपयोगिताओं द्वारा प्रस्तावित निवेश योजनाओं को मनजूरी देते हैं, और उस कीमत का निर्धारन करते हैं, जिसके लिए उपभोकता भुगतान करते हैं बिजली और वे और अधिक महत्व पूर्ण हो जाएंगे क्योंकि हम बिजली के साथ अपनी उर्जा की अधिक जरूर्तों को पूरा करते हैं स्थानिय सरकार सन्युक्त राजे अमेरिका और दुनिया भर के मेर उत्सर्जन को कम करने के लिए प्रतिबध हैं 12 प्रमुक अमेरिकी शहरों ने 2050 तक कार्बन नियूटरल होने का लक्षे निर्धारित किया है और 300 से अधिक नेवपेरिस समझोते के लक्षियों को पूरा करने का संकल्प लिया है राजियों और संगीय सरकारों के रूप में शहरों का उत्सर्जन पर उतना प्रभाव नहीं है लेकिन वे शक्तिहीन हैं हालांकि वे अपने स्वयम के वाहन उत्सर्जन मानकों को निर्धारित नहीं कर सकते हैं उदाहरन के लिए वे इलेक्ट्रिक बसे खरीद सकते हैं इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए अधिक चार्जिंग स्टेशनों को निधी दे सकते हैं घनत्व बढ़ाने के लिए जोनिंग कानूनों का उप्योग कर सकते हैं ताकि लोग काम और घर के बीच कम यात्रा कर सकें और संभावित रूप से उनकी पहुंच को प्रतिबंधित कर सकें जीवाश्म इंधन से चलने वाले वाहनों द्वारा सड़कें वे हरित भवन नीतियां भी स्थापित कर सकते हैं अपने वाहन बेडे का विद्योती कर सकते हैं और नगरपाली का के स्वामित्व वाले भवनों के लिए खरीद दिशा निर्देश और प्रदर्शन मानक निर्धारित कर सकते हैं और कुछ शहर सियेटल, नैश्विले और ओस्टिन उदाहरन के लिए स्थानी उपियोगिता कंपनी के मालिक हैं उन्हें इस बात की निगरानी करते हैं कि क्या वे स्वच्च स्रोतों से अपनी बिजली प्राप्त करते हैं इस तरह के शहर शहर की जमीन पर स्वच्च उर्जा परियोजनाओं के निर्मान की अनुमती भी दे सकते हैं नगर परिशदे राजे विधान सभाओं और यूएस कांग्रेस के समान कारवाई कर सकती हैं जलवायू नीती की प्राथमिक्ताओं को वित्व पोशित करती हैं और स्थानिय सरकारी एजेंसियों को कारवाई करने की आवशेक्ता होती हैं स्थानी एजेंसिया अपने राजे और संगीय समकक्षों की तरह विभिन नीतिगत प्रात्मिक ताओं की देखरेख करती हैं भवन निर्मान विभाग दक्षता आवशेक ताओं को लागू करते हैं पारगमन एजेंसिया बिजली से जा सकती हैं और सडकों और पुलों में प्रयुक्त सामगरी को प्रभावित कर सकती हैं अपशिष्ट प्रबंधन एजेंसिया बड़े वाहन बेडे का संचालन करती हैं और लेंदफिल से उत्सरजन पर प्रभाव डालती हैं एक अंतिम बिंदू के लिए वापस संगी ये स्तर पर कैसे अमीर देश फ्री राइडर समस्या को खत्म करने में मदद कर सकते हैं इस तथे को गन्ना करने का कोई तरीका नहीं है कि शूने पर पहुँचना मुफ्त में नहीं आएगा हमें अनुसंधान में अधिक पैसा लगाना है और हमें ऐसी नीतियों की आवश्यक्ता है जो बाजारों को स्वच्च उर्जा उत्पादों की ओर ले जाएं जो अभी उनके ग्रीन हाउस कैसा उत्सरजक समकक्षों की तुलना में अधिक महंगे हैं लेकिन बाद में बेहतर जलवायू के बदले में अब उच्च लागत लगाना कठिन है ग्रीन प्रीमियम देशों और विशेश रूप से मध्यम और निम्न आयवाले देशों को अपने उत्सरजन में कठोती का विरोध करने के लिए एक प्रमुख प्रोथ साहन देता है करती है कि वे गैसोलीन के लिए अधिक भुगतान नहीं करना चाहते हैं, हीटिंग तेल और अन्यमूल बातें समस्या यह नहीं है कि इन देशों के लोग चाहते हैं कि जलवायू गर्म हो समस्या यह है कि वे इस बात से चिंतित हैं कि समाधान की कीमत उन्हें कितनी होगी तो हम फ्री राइडर समस्या को कैसे हल करते हैं? यह महत्वा कांक्षी लक्षियों को निर्धारित करने और उन्हें पूरा करने के लिए प्रतिबध होने में मदद करता है जिस तरह से दुनिया भर के देशों ने 2015 के पेरिस समझोते के साथ किया था अंतरराश्ट्रिये समझोतों का मजाक उड़ाना आसान है लेकिन वे प्रक्ति कैसे होती हैं, इसका हिस्सा है यदि आप ओजोन परत रखना पसंद करते हैं तो आप मौन्ट्रियल प्रोटोकॉल नामक एक अंतरराश्ट्रिये समझोते का धन्यवाद कर सकते हैं एक बार जब ये लक्षे निर्धारित हो जाते हैं तो COP21 जैसे फोरम होते हैं, जहाँ देश अपनी प्रक्ति पर रिपोर्ट करने के लिए एक साथ हाते हैं और जो काम कर रहा है, उसे साज़ा करते हैं और वे राश्ट्रिये सरकारों को अपना काम करने के लिए दबाव डालने के लिए एक तंतर के रूप में कारे करते हैं जब दुनिया की सरकारे इस बात पर सहमत होती हैं कि उत्सर्जन को कम करने में मूल लहे तो यह कठिन हो जाता है, हालांकि असंभव से बहुत दूर, जैसा कि हमने देखा है, जो कहता है, मुझे परवाह नहीं है मैं ग्रीन हाउस कैसों का उत्सर्जन जारी रखूंगा उन लोगों के बारे में जो साथ जाने से इनकार करते हैं किसी देश को उसके कारबन उत्सर्जन जैसी किसी चीज के लिए जवाब दे खहराना बेहद मुश्किल है लेकिन यह सवाल से बाहर नहीं है उदाहरन के लिए, जो सरकारे कारबन पर एक मूले को अपनाती हैं, वे सीमा समायोजन कहलाती हैं यह सुनिश्चित करते हुए कि किसी उत्पाद पर कारबन मूले का भुगतान किया जाता है चाहे वह उत्पाद बनाया गया हो घरेलू या कहीं और से आयातित उन्हें कम आई वाले देशों के उत्पादों के लिए भत्ते बनाने की आवशेक्ता होगी जहां प्रात्मिक्ता आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है न कि उनके पहले से ही बहुत कम कारबन उत्सरजन को कम करना और यहां तक कि बिना कारबन टैक्स वाले देश भी यह स्पष्ट कर सकते हैं कि वे व्यापार समझोते नहीं करेंगे और किसी ऐसे व्यक्ती के साथ बहुपक्षिय साजेदारी नहीं करेंगे जिसने ग्रीन हाउस गैसों को कम करने को प्रात्मिक्ता नहीं दी है और इसे पूरा करने के लिए नीतियों को अपनाया है फिर से भत्तों के साथ कम आयवाले देश संक्षेप में सरकारे एक दूसरे से कह सकती हैं यदि आप हमारे साथ व्यापार करना चाहते हैं तो आपको जलवायू परिवर्तन को गंभीरता से लेना होगा अंत में और मेरे विचार से सबसे महत्वपूर्ण हमें ग्रीन प्रीमियम को कम करना होगा मध्यम और निमनाय वाले देशों के लिए अपने उत्सरजन को कम करना और अंततह शूने तक पहुंचना आसान बनाने का यही एक मात्र तरीका है और यह तभी होगा जब अमीर देश विशेश रूप से सन्युक्त राजे अमेरिका, जापान और यूरोपिय राष्ट्र ने त्रित्व करेंगे आखिरकार यही पर दुनिया के अधिकांश नवाचार होते हैं और यह वास्तव में एक महत्व पूर्ण बिंदु है दुनिया द्वारा भुगतान किये जाने वाले ग्रीन प्रीमियम को कम करना दान नहीं है सन्युक्त राजे अमेरिका जैसे देशों को स्वच्च उर्जा अनुसंधान एवग विकास में निवेश कोशेश विश्व के लिए केवल एक एहसान के रूप में नहीं देखना चाहिए उन्हें इसे वैग्यानिक सफलताओं के अवसर के रूप में भी देखना चाहिए जो प्रमुख नई कमपनियों से बने नए उद्योगों को जन्म देगा, रोजगार पैदा करेगा और एक ही समय में उत्सरजन को कम करेगा राश्ट्रिये स्वास्थे संस्थान द्वारा वित्थ पोशित चिकित्सा अनुसंधान से आने वाली सभी अच्छाईयों के बारे में सोचें NIH अपने परिणाम प्रकाशित करता है ताकि दुनिया भर के वैग्यानिक काम से लाभानवित हो सकें लेकिन इसके वित्थ पोशन से अमेरिकी विश्व विद्यालियों में भी क्षमता का निर्मान होता है जो बदले में स्टार्ट अप और बड़ी कमपनियों दोनों से जुड़े होते हैं परिणाम एक अमेरिकी निर्यात उन्नत चिकित सा विशेश गेता जो घर पर बहुत अधिक वेतन वाली नौकरियां पैदा करती है और दुनिया भर में लोगों की जान बचाती है यह प्रोध्योगिकी में एक समान कहानी है जहां रक्षा विभाग द्वारा शुरुआती निवेश ने इंटरनेट और माइक्रो चिप्स का निर्मान किया जो व्यक्तिगत कम्प्यूटर क्रान्ती को संचालित करते थे और ऐसा ही स्वच्च उर्जा में भी हो सकता है कम लागग, शुने कार्बन सीमेंट या स्टील या शुद्ध शुने तरल इंधन का आविशकार करने के लिए अर्बों डॉलर के बाजार इंतजार कर रहे हैं जैसा कि मैंने दिखाने की कोशिश की है, इन सफलताओं को हासिल करना और उन्हें बड़े पैमाने पर हासिल करना कठिन होगा लेकिन अवसर इतने बड़े हैं कि बाकी दुनिया के सामने बाहर निकलने लायक है कोई इन तकनीकों का आविशकार करेगा यह सिर्फ एक सवाल है कि कौन और कितनी जल्दी इस एजेंडे में तेजी लाने के लिए व्यक्ति स्थानी स्तर से लेकर राष्ट्री स्तर तक बहुत कुछ कर सकता है हम इसे अगले और अंतिम अध्याय में कवर करेंगे अध्याय 12 हम में से प्रतेक क्या कर सकता है जल्वायू जैसी बड़ी समस्या का सामना करने में मुझे शक्तिहीन महसूस करना आसान है परिवर्तन लेकिन आप शक्तिहीन नहीं है और फर्ट करने के लिए आपको राजनेता या परोपकारी होने की जरूरत नहीं है एक नागरिक, एक उपभोकता और एक करमचारी या नियोकता के रूप में आपका प्रभाव है एक नागरिक के रूप में जब आप खुद से पूछते हैं कि आप जल्वायू परिवर्तन को सीमित करने के लिए क्या कर सकते हैं तो इलेक्ट्रिक कार चलाने या कम मांस खाने जैसी चीजों के बारे में सोचना स्वाभाविक है इस प्रकार की व्यक्तिगत कारवाई उन संकेतों के लिए महत्व पूर्ण है जो यह बाजार को भेजता है उस बिंदू पर अधिक जानकारी के लिए अगला भाग देखें लेकिन हमारे उत्सरजन का बड़ा हिस्सा उन बड़ी प्रनालियों से आता है जिनमें हम अपना दैनिक जीवन जीते हैं जब कोई नाश्टे के लिए टोस्ट चाहता है तो हमें यह सुनिश्चित करने की आवशेक्ता होती है कि एक ऐसी व्यवस्था हो जो वातावरन में ग्रीन हाउस कैसों को शामिल किये बिना टोस्टर को चलाने के लिए ब्रेड, टोस्टर और बिजली पहुँचा सके हम लोगों को टोस्ट नखाने के लिए कहकर जलवायू समस्या का समाधान नहीं करने जा रहे हैं लेकिन इस नई उर्जा प्रणाली को स्थापित करने के लिए ठोस राजनीतिक कारवाई की आवशेक्ता है इसलिए राजनीतिक प्रक्रिया में शामिल होना सबसे महत्वपूर्ण एकल कदम है जो जीवन के हर शेत्र के लोग जलवायू आपदा से बचने में मदद के लिए उठा सकते हैं राजनेताओं के साथ अपनी बैठकों में मैंने पाया है कि यह याद रखने में मदद करता है कि केवल जलवायू परिवर्तन ही उनकी थाली में नहीं है सरकारी नेता शिक्षा, नौकरी, स्वास्थे देखभाल, विदेश नीती और हाल ही में COVID19 के बारे में भी सोच रहे हैं और उन्हें चाहिए उन सभी चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है लेकिन नीती निर्माता एक साथ इतनी सारी समस्याओं का ही सामना कर सकते हैं और वे तै करते हैं कि क्या करना है, क्या प्रात्मिकता देना है, इस आधार पर कि वे अपने घटकों से क्या सुन रहे हैं दूसरे शब्दों में, निर्वाचित अधिकारी जलवायू परिवर्तन के लिए विशिष्ट योजनाओं को अपनाएंगे यदि उनके मतदाता इसकी मांग करते हैं। दुनिया भर के कारे करताओं के लिए धन्यवाद हमें मांग उत्पन करने की आवशेकता नहीं है। लाखों लोग पहले से ही कारवाई की मांग कर रहे हैं। हाला की हमें इन कॉल्स फॉर एक्षन को दबाव में बदलने की जरूरत है जो राजनेताओं को उत्सरजन को कम करने के अपने वादों को पूरा करने के लिए कठिन विकल्प और ट्रेड ओफ को आवशेक बनाने के लिए प्रोथसाहित करता है। आपके पास जो भी अनिस अंसाधन हों, परिवर्तन को प्रभावित करने के लिए आप हमेशा अपनी आवाज और अपने वोट का उप्योग कर सकते हैं। यह पुराने जमाने का लग सकता है, लेकिन आपके निर्वाचित अधिकारियों को पत्र और फोन कॉल का वास्तविक प्रभाव हो सकता है। यह निर्धारित करने में मदद करेगा कि आप कैसे मतदान करते हैं। अध्याय इलीवन से स्वच उर्जा अनुसंधान एवं विकास, एक स्वच उर्जा मानक, कार्बन पर मूले या किसी अन्यनीती के लिए अधिक धन की मांग करें। स्थानिय के साथ साथ राष्ट्रिय स्तर पर भी देखें। राजे पालों, महापौरों, राजे विधान सभाओं और नगर परिशदों द्वारा राजे और स्थानिय स्तर पर बहुत से प्रासंगिक निर्ने किये जाते हैं। ऐसे स्थान जहां व्यक्तिगत नागरिकों का संगिय स्तर की तुलना में भी बड़ा प्रभाव हो सकता है। संयुक्त राजे अमेरिका में उदाहरन के लिए बिजली को मुख्य रूप से राजे व्यापी सारवजनिक उपियोगिता आयोगों द्वारा नियंतरित किया जाता है, जो निर्वाचित या नियुक्त आयुक्तों से बना होता है। जाने की आपके प्रतिनिधी कौन हैं और उनके संपर्क में रहें। ओफिस जाएं। अमेरिकी कांग्रेस के लिए दोड़ना एक लंबा करम है। लेकिन आपको वहां शुरू करने की जरूरत नहीं है। आप राजे या स्थानिय कार्याले के लिए दोड़ सकते हैं, जहां आप। शायद वैसे भी अधिक प्रभाव पड़ता है। हमें सारवजनिक कार्याले में सभी नीतिगत स्मार्ट, साहस और रचनात्मक्ता की आवशेकता है, जो हमें मिल सकती है। एक उपभोकता के रूप में बाजार पर आपूर्ती और मांग का शासन होता है और एक उपभोकता के रूप में आप समीकरन के मांग पक्ष पर भारी प्रभाव डाल सकते हैं। यदि हम सभी अपनी खरीदारी और उप्योग में व्यक्तिगत परिवर्तन करते हैं, तो यह बहुत कुछ जोड सकता है, जब तक हम उन परिवर्तनों पर ध्यान के इंद्रित करते हैं, जो सार्थक हैं। उदाहरन के लिए, यदि आप घर पर नहीं होने पर अपनी उर्जा खपत को कम करने के लिए एक स्मार्ट थर्मो स्टेट स्थापित करने का जोखिम उठा सकते हैं, तो हर तरह से ऐसा करें। आप अपने उपियोगिता बिल और अपने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कठोती करेंगे, लेकिन अपने स्वयम के कार्बन उत्सर्जन को कम करना सबसे शक्तिशाली काम नहीं है, जो आप कर सकते हैं। आप बाजार को एक संकित भी भेज सकते हैं, कि लोग जीरो कार्बन विकल्प चाहते हैं, और उनके लिए भुगतान करने को तैयार हैं। जब आप इलेक्ट्रिक कार, हीट पंप या प्लांट आधारित बर्गर के लिए अधिक भुगतान करते हैं, तो आप कह रहे हैं, इस सामान के लिए एक बाजार है। हम इसे खरीद लेंगे, यदि परियाप्त लोग एक ही संकेत भेजते हैं, तो कमपनियां जवाब देंगी, मेरे अनुभव में बहुत जल्दी। वे कम उत्सरजन वाले उत्पाद बनाने में अधिक पैसा और समय लगाएंगे, जिससे उन उत्पादों की कीमतों में कमी आएगी, जिससे उन्हें बड़ी संक्या में अपनाने में मदद मिलेगी। यह निवेशकों को नई कमपनियों के वित्व पोशन के बारे में अधिक आश्वस्त करेगा जो सफलता हासिल कर रही हैं, जो हमें शूने तक पहुँचने में मदद करेंगी। उस मांग संकेत के बिना, सरकारे और व्यवसाय जिन नवाचारों में निवेश करते हैं, वे शेल्फ पर रहेंगे, या वे पहले स्थान पर विक्सित नहीं होंगे, क्योंकि उन्हें बनाने के लिए कोई आर्थिक प्रोथ साहन नहीं है। यहां कुछ विशिष्ट कदम उठाए जा सकते हैं, अपनी विद्यूत उपयोगिता के साथ हरित मूले निर्धारन कारेकरम के लिए साइन आप करें। कुछ उपयोगिता कम्पनियां घरों और व्यवसायों को स्वच्च स्रोतों से बिजली के लिए अतिरिक्त भुगतान करने की अनुमती देती हैं। थर्टीन राजियों में उपयोगिताओं को इस विकल्प की पेशकश करने की आवशेक्ता है। आप देख सकते हैं कि आपका राजे C2ES Center for Climate and Energy Solutions www.c2es.org.documint.grain-pracing-progrims पर green pricing programs map की जाच करके करता है या नहीं इनमें से ग्राहक। कारेक्रम अक्षे उर्जा की अतिरिक्त लागत को कवर करने के लिए अपने बिजली बिल पर प्रीमियम का भुगतान करते हैं। औस्तन एक से दो सेंट प्रती किलोवाट घंटे या विशिष्ट अमेरिकी घर के लिए $9 से $18 प्रती माह। जब आप इन कारेक्रमों में भाग लेते हैं, तो आप अपनी उप्योगिता कमपनी को बता रहे हैं कि आप जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए और अधिक भुगतान करने को तैयार हैं। यह एक महत्व पूर्ण बाजार संकित है। लेकिन ये कारेक्रम जो नहीं करते हैं, वह उत्सर्जन को रद्द कर देता है या ग्रेड पर अक्षे उर्जा की मात्रा में सार्थक वृद्धी करता है। केवल सरकारी नीतिया और बढ़ा हुआ निवेश ही ऐसा कर सकता है। अपने घर के उत्सर्जन को कम करें। आप कितना पैसा और समय बचा सकते हैं। इस पर निर्भर करते हुए आप अपने गर्मागरम लाइट बल्ब को LED से बदल सकते हैं। एक स्मार्ट थर्मोस्टेट स्थापित कर सकते हैं, अपनी खिडकियों को इंसुलेट कर सकते हैं, कुशल उपकरन खरीद सकते हैं, या अपने हीटिंग और कूलिंग सिस्टम को हीट पंप से बदल सकते हैं, जब तक आप रहते हैं, ऐसे माहौल में जहां वे काम कर सकें। यदि आप अपना घर किराय पर देते हैं, तो आप अपने नियंतरन में परिवर्तन कर सकते हैं, जैसे कि लाइट बल्ब को बदलना और अपने मकान मालिक को बाकी काम करने के लिए प्रोथ साहित करें। प्रतिबिम्बित इंसुलेशन और नीम्व इंसुलेशन का उप्योग करके घर को और अधिक कुशल बना सकते हैं। यह उन जगों में से एक है, जहां उपभोकता व्यवहार का बहुत बड़ा प्रभाव हो सकता है। यदि लोग उन में से बहुत से खरीदते हैं, तो कमपनियां उन में से बहुत कुछ बनाती हैं। मैं मानता हूँ कि वेजी बर्गर का स्वाद हमेशा अच्छा नहीं होता है, लेकिन नई पीड़ी के पौधे आधारित प्रोटीन विकल्प अपने पूर्ववर्तियों की तुलना में मांस के स्वाद और बनावट के बहतर और करीब हैं। आप उन्हें कई रेस्तरा, किराने की दुकानों और यहां तक की फास्ट फूर्ड जोड़ों में पा सकते हैं। इन उत्पादों को खरीदने से एक स्पष्ट संदेश जाता है, कि इन्हें बनाना एक बुद्धिमानी भरा निवेश है। इसके अलावा, सप्ताह में केवल एक या दो बार मांस का विकल्प, या केवल मांस नहीं खाना, खाने से आपके द्वारा जिम्मेदार उत्सरजन में कमी आएगी। वही डेरी उत्पादों के लिए जाता है। एक करमचारी या नियोकता के रूप में, एक करमचारी या शेहरधारक के रूप में, आप अपनी कमपनी को अपना काम करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। बेशक, इनमें से कई क्षेत्रों में बड़ी कमपनियों का सबसे बड़ा प्रभाव होगा, लेकिन छोटी कमपनियां भी बहुत कुछ कर सकती हैं, खास कर अगर वेस्थानिय चेमबर्स ओफ कॉमर्स जैसे संगठनों के माध्यम से मिलकर काम करती हैं, कुछ कदम दूसरों की तुलना में आसान होते हैं, आसान चीजे मायने रखती हैं, उदाहरन के लिए उत्सरजन की भरपाई के लिए पेड लगाना, परियावरन और राजनीतिक कारणों से एक अच्छी बात है, यह दर्शात्ता है कि आप जलवायू परिवर्तन की परवाह करते हैं, लेकिन केव आसान काम करने से समस्या का समाधान नहीं होगा, निजी शेत्र को भी कड़े कदम उठाने होंगे, एक बात के लिए इसका मतलब है कि अधिक जोखिम स्वीकार करना, उदाहरन के लिए ऐसी परियोजनाओं का वित्त पोशन करना जो विफल हो सकती हैं, लेकिन एक पलता में बदल सकती हैं, शेरधार को और बोर्ड के सदस्यों को इस जोखिम में हिस्सा लेने के लिए तैयार रहना होगा, जिससे अधिकारियों को यह स्पष्ट हो जाएगा कि वे स्मार्ट निवेश का समर्थन करेंगे, भले ही वे अंततह समाप्त नहों, कम्पनियों औ और उनके नेताओं को उन दाम लगाने के लिए पुरस्कृत करने की आवश्यक्ता है, जो हमें जलवायू परिवर्तन पर आगे बढ़ा सकते हैं, कम्पनिया सबसे कठिन जलवायू चुनोतियों की पहचान करने और उन्हें हल करने का प्रयास करने के लिए एक दूसरे के स साथ भी काम कर सकती हैं, इसका मतलब है कि सबसे बड़े ग्रीन प्रीमियम की तलाश करना और उन्हें कम करने की कोशिश करना, अगर दुनिया के सबसे बड़े निजी शेतर के स्टील और सीमिन्ट जैसी सामगरी के उपभोगता एक साथ मिलते हैं और ट्लीनर विकल्प की म मांग करते हैं और उन्हें बनाने के लिए आवशेक बुनियादी धांचे में निवेश करने के लिए प्रतिबध हैं, तो यह अनुसंधान में तेजी लाएगा और बाजार को सही दिशा में स्थानां तरित करेगा, अंत में निजी शेतर इन कठिन विकल्पों को बनाने की वकालत कर सकता है, उदाहरन के लिए इन बाजारों को विक्सित करने के लिए अपने संसाधनों का उपयोग करने के लिए सहमत होकर और मांग करके कि सरकारे नियामक संग्रचनायन स्थापित करें जिसमें नई प्रोध्योगिकियां सफल हो सकें, क्या राजनीतिक नेता उत सरजन के सबसे बड़े स्रोतों और सबसे कठिन तकनीकी चुनोतियों पर ध्यान के इंद्रित कर रहे हैं, क्या वे ग्रेडस के लूर्जा भंडारन, विद्यूत इंधन, परमान उसंगलेन, कार्बन कैप्चर और शूने कार्बन सीमेंट और स्टील के बारे में बात कर रह हैं, यदि नहीं, तो वे हमें 2050 तक शूने उत्सरजन के रास्ते पर लाने में मदद नहीं कर रहे हैं, यहां कुछ विशिष्ट कदम हैं, जो निजी शेत्र इन पंक्तियों के साथ उठा सकते हैं, एक आंतरिक कार्बन टैक्स स्थापित करें, कुछ बड़ी कमपनिया अब अपने प्रतेक डिवीजन पर कार्बन टैक्स लगाती हैं, यह कमपनिया उत्सरजन को कम करने के लिए लिप सर्विस नहीं दे रही हैं, वे उत्पादों को प्रयोगशाला से बाहर और बाजार में लाने में मदद कर रहे हैं, क्योंकि आंतरिक करों से राजस्व सीधे उन गतिविधियों में जा सकता है, जो ग्रीन प्रीमियम को कम करते हैं, और स्वच्छूर्जा उत्पादों के लिए एक बाजार बनाने में मदद करते हैं, जिनकी उन फर्मों को आवशेक्ता होगी, कर्मचारी, निवेशक और ग्राहक इस द्रिष्टिकों की वकालत कर सकते ह इसे लागू करने के लिए जिम्मेदार अधिकारियों को कवर दे सकते हैं, कम कार्बन समाधान में नवाचार को प्रात्मिकता दें, नए विचारों में निवेश करना अधिकांश उद्योगों के लिए गर्व का विशे हुआ करता था, लेकिन कॉर्पोरेट अनुसंधान एवं विकास के गौर्वशाली वर्ष चले गए हैं, आज एरोस्पेस, सामगरी और उर्जा उद्योगों में कम्पनिया अपने राजस्व का ओस्तन 5 प्रतिशत से भी कम R&D पर खर्च करती हैं, सोफ्टवेर कम्पनिया 15 प्रतिशत से अधिक खर्च करती हैं, कम्पनियों को अपने अनुसंधान एवं विकास कारे को प्रात्मिक्ता देनी चाहिए, विशेश रूप से निम्न कार्बन नवाचारों पर, जिनमें से कई के लिए दीर घकालिक प्रतिबधताओं की आवशेक्ता होगी, अनुसंधान प्रयासों में व्यावहारिक व्यावसाइक कर सकती हैं, कि वे नई तकनीकों को अपनाने में तेजी लाने के लिए बहुत सारे उत्पाद खरीदती हैं, अन्य बातों के अलावा, इसमें कॉर्पोरेट बेडे के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों का उप्योग करना, कंपनी की इमारतों के निर्मान या नवीनीकरन के एक निश्चित मात्रा में स्वच्च बिजली का उप्योग करना शामिल हो सकता है, Microsoft, Google, Amazon और Disney सहित दुनिया भर में कई कमपनियां अपने संचालन के एक बड़े हिस्से के लिए अक्षे उर्जा का उप्योग करने के लिए प्रतिबध हैं, शिपिंग कमपनी MIRSK ने कहा है कि वह 2050 तक अपने शुद्ध उत्सरजन को शूनि कर देगी, भले ही इन प्रतिबधताओं को पूरा करना कठिन हो, वे शूनिय कार्बन द्रिष्टिकोंग विक्सित करने के मूले के बारे में महत्वपूर्ण बाजार संकेत भेजते हैं, कमपनिया सरकार के साथ काम करने से नहीं डर सकती, सरकारों से ज्यादा कमपनियों के साथ काम करने से डरना चाहिए, व्यवसायों को शूनिय पर पहुंचना चाहिए और बुनियादी विग्यान और अनुप्रयुक्त अनुसंधान एवग विकास कारे क्रमों के लिए वित् सरकार द्वारा वित्व पोशित अनुसंधान से जुड़ें व्यवसायों को सरकारी अनुसंधान एवग विकास कारे क्रमों की सलाह देनी चाहिए ताकि बुनियादी और अनुप्रयुक्त अनुसंधान उन विचारों पर केंद्रित हो जो उत्पादों में बदलने का सबसे अच्छा शोट है कोई नहीं जानता कि हर दिन उत्पादों का विकास और विपनन करने वाली कमपनियों से बेहतर क्या है या सफल होने की संभावना नहीं है उद्योग सलाहकार बोर्डों में शामिल होना और नियोजन अभ्यास में भाग लेना सरकारी आर इंड़ी कारेक्रमों को सूचित करने के कम लागत वाले तरीके हैं कमपनिया लागत साजाकरन समझोतों और संयुक्त अनुसंधान परियोजनाओं के माध्यम से आरें डड़ी को निधी देने में भी मदद कर सकती हैं सारवजनिक निजी सहयोग की तरह जिसने हमें गैस तरबाइन और उन्नत डीजल इंजन दिये प्रारंभिक चरण के नवप्रवर्तन करताओं को मौत की घाटी से पार पाने में मदद करें कई शोध करता अपने आशाजनक विचारों को कभी भी उत्पादों में नहीं बदलते क्योंकि यह प्रक्रिया बहुत जोखिम भरी या बहुत महंगी होगी स्थापित व्यवसाई अपनी परीक्षन सुविधाओं तक पहुँच प्रदान करके और लागत मीट्रिक जैसे डेटा प्रदान करके मदद कर सकते हैं यदि वे और अधिक करना चाहते हैं तो वे उद्देमियों के लिए फेलोशिप और उश्मायन कारेक्रमों की पेशकश कर सकते हैं नई तकनीक में निवेश कर सकते हैं व्यावसाईक डिवीजन बना सकते हैं जो विशेश रूप से कम कार्बन नवाचार पर के इंद्रित हैं और नई कम उत्सरजन परियोजनाओं को वित्त पोशित कर सकते हैं एक आखिरी विचार दुर्भाग्य से जलवायू परिवर्तन के बारे में बातचीत अनावशेक रूप से ध्रूवी करित हो गई है नक की परसपर विरोधी सूचनाओं और भ्रमित करने वाली कहानियों से गिरी हुई हमें बहस को और अधिक विचारशील और रचनात्मक बनाने की आवशेक्ता है और सबसे बढ़कर हमें इसे शून्य पर लाने के लिए ये थार्थवादी विशिष्ट योजनाओं पर केंद्रित करने की आवशेक्ता है काश कोई जादू का आविशकार होता जो बातचीत को अधिक उत्पादक दिशा में ले जा सके बेशक ऐसा कोई उपकरण मौजूद नहीं है इसके बजाए यह हम में से प्रतेक पर निर्भर है मेरी आशा है कि हम अपने जीवन में लोगों के साथ तथियों को साज़ा करके बातचीत को स्थानान तरित कर सकते हैं हमारे परिवार के सदसे, मित्र और नेता और नहीं केवल वे तथे जो हमें बताते हैं कि हमें कारे करने की आवशेक्ता क्यों है बलकि वे भी जो हमें ऐसे कारे दिखाते हैं जो सबसे अच्छा करेंगे इस पुस्तक को लिखने का मेरा एक लक्षे इन वारतालापों को और अधिक चिंगारी देना है मुझे यह भी उम्मीद है कि हम उन योजनाओं के पीछे एक जुट हो सकते हैं जो राजनीतिक विभाजन को पाटती हैं जैसा कि मैंने प्रदर्शित करने की कोशिश की है यह उतना भोला नहीं है जितना यह लग सकता है जलवायू परिवर्तन के प्रभावी समाधान के लिए किसी ने भी बाजार पर कबजा नहीं किया है चाहे आप निजी शेत्र में विश्वास रखते हों या सरकारी हस्तक्षेप या सक्रियता या कुछ सन्योजन में एक व्यावहारिक विचार है जिसे आप पीछे छोड़ सकते हैं जहां तक उन विचारों का संबंध है जिनका आप समर्थन नहीं कर सकते आपको बोलने के लिए मजबूर होना पड़ सकता है और यह समझ में आता है लेकिन मुझे आशा है कि आप जिस किसी चीज के खिलाफ हैं उसका विरोध करने के बजाए आप जिस चीज के पक्ष में हैं उसका समर्थन करने में अधिक समय और उर्जा खर्च करेंगी हम पर जलवायू परिवर्तन के खत्रे के साथ भविश्य के बारे में आशानवित होना कठिन हो सकता है लेकिन जैसा कि मेरे मित्र हैं रोसलेंग दिवंगत वैश्विक स्वास्थे अधिवक्ता और शिक्षक ने अपनी अदभूत पुस्तक फैक्टफुलनेस में लिखा है जब हमारे पास एक तथे आधारित विश्वदरिष्टी होती है तो हम देख सकते हैं कि दुनिया उतनी बुरी नहीं है जितनी लगती है और हम देख सकते हैं इसे बेहतर बनाने के लिए हमें क्या करना होगा जब हमारे पास जलवायू परिवर्तन के बारे में तथे आधारित द्रिश्टी कोन होता है तो हम देख सकते हैं कि जलवायू आपदा से बचने के लिए हमारे पास कुछ चीजे हैं लेकिन उनमें से सभी नहीं हैं हम देख सकते हैं कि हमारे पास मौझूद समाधानों को लागू करने और हमें आवशेक सफलताओं को विक्सित करने के रास्ते में क्या है और हम उन सभी बाधाओं को दूर करने के लिए किये जाने वाले सभी कारियों को देख सकते हैं मैं आशावादी हूँ क्यों की मुझे पता है की तकनीक क्या हासिल कर सकती है और क्यों की मुझे पता है की लोग क्या हासिल कर सकते हैं। मैं इस समस्या को हल करने के लिए विशेश रूप से युवा लोगों के बीच मेरे द्वारा देखे गए सभी जुनून से गहराई से प्रेरित हूँ यदि हम बड़े लक्षे पर नजर रखते हैं, शूने तक पहुँचना और हम उस लक्षे को प्राप्त करने के लिए गंभीर योजनाय बनाते हैं, तो हम एक आपदा से बच सकते हैं हम सभी के लिए जलवायू को सहने योगे रख सकते हैं, करोडों गरीब लोगों को उनके जीवन का अधिक्तम लाब उठाने में मदद कर सकते हैं, और आने वाली पीडियों के लिए ग्रह को संगरक्षित कर सकते हैं अन्त भाशन मैंने इस पुस्तक पर सबसे अधिक उठल पुथल वाले वर्ष के अंत में काम करना समाप्त किया हाल की स्मृति जैसा कि मैंने इसे नवंबर 2020 में लिखा था, C.O.V.I.D.19 ने दुनिया भर में 1.4 मिलियन से अधिक लोगों को मार डाला है और मामलों और मौतों की एक और लिहर में प्रवेश कर रहा है महामारी ने हमारे काम करने, जीने और मेल जोल करने के तरीके को बदल दिया है वहीं 2020 जलवायू परिवर्तन को लेकर आशावान रहने के नई कारण भी लेकर आया राष्ट्रपती के रूप में जो बिडेन के चुनाव के साथ, संयुक्त राजे अमेरिका इस मुद्दे पर एक प्रमुख भूमिका फिर से शुरू करने के लिए तैयार है चीन 2060 तक कारबन नियूट्रल होने के महत्वा कांक्षी लक्षे के लिए प्रतिबध है 2021 में संयुक्त राष्ट्र जलवायू परिवर्तन पर एक और प्रमुख शिखर सम्मेलन के लिए स्कॉटलेंड में इकठा होगा बेशक इसमें से कोई भी गारंटी नहीं देता है कि हम प्रगती करेंगे लेकिन अवसर है मैं 2021 में अपना अधिकांश समय जलवायू परिवर्तन और C.O.V.I.D.19 दोनों के बारे में दुनिया भर के नेताओं के साथ बात करने में बिताने की उम्मीद करता हूँ मैं उनके सामने यह मामला बनाऊंगा कि महामारी से कई सबक और मूले और सिध्धान्त जो हमारे दृष्टिकों को निर्देशित करते हैं जलवायू परिवर्तन पर भी लागू होते हैं इस पुस्तक में पहले से खुद को दोहराने के जोखिम पर मैं उन्हें यहा संक्षेप में प्रस्तूत करूगा सबसे पहले हमें अंतरराष्ट्रिय सहयोग की आवशेकता है वाक्यांश हमें एक साथ काम करना है एक ट्लिच के रूप में खारिज करना आसान है लेकिन यह सथ है जब सरकारों, शोध करताओं और दवा कमपनियों ने CEOV ID19 पर एक साथ काम किया तो दुनिया ने उलेखनिय प्रक्ति की, उदाहरन के लिए, रिकॉर्ड समय में टीकों का विकास और परीक्षन और जब हमने एक दूसरे से कुछ नहीं सीखा और इसके बजाए अन्य देशों का प्रदर्शन किया या यह स्वीकार करने से इंकार कर दिया की मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग वाइरस के प्रसार को धीमा करते हैं हमने दुख को बढ़ाया जलवायू परिवर्तन के लिए भी यही सच है यदि अमीर देश केवल अपने उत्सरजन को कम करने की चिंता करते हैं और स्वच प्रोद्योगिकियों को सभी के लिए व्यावारिक बनाने के लिए काम नहीं करते हैं तो हम कभी भी शून्य पर नहीं पहुँचेंगे उस अर्थ में दूसरों की मदद करना केवल परोपकार का कारें नहीं है यह हमारे स्वार्थ में भी है हम सभी के पास शूने तक पहुचने और दूसरों को भी ऐसा करने में मदद करने के कारण है टेकसास में तापमान बढ़ना बंद नहीं होगा जब तक कि भारत में उतसर्जन बढ़ना बंद नहीं हो जाता दूसरा हमें विज्ञान को वास्तव में कई अलग अलग विज्ञानों को हमारे प्रयासों का मार्गदर्शन करने की आवश्यक्ता है COVID-19 के मामले में हम जीव विज्ञान, विशानू विज्ञान और अशद विज्ञान के साथ साथ राजनीती विज्ञान और अर्थशास्त्र की ओर देख रहे हैं आखिरकार, यह तै करना की टीकों को समान रूप से कैसे वित्रित किया जाए, यह एक स्वाभाविक राजनीतिक कार्य है और जिस तरह महामारी विज्ञान हमें COVID-19 के जोखिमों के बारे में बताता है, लेकिन इसे रोकने के तरीके के बारे में नहीं जलवाईू विज्ञान हमें बताता है कि हमें पाठेकरम बदलने की आवशेक्ता क्यों है, लेकिन यह नहीं कि इसे कैसे करना है उसके लिए हमें इंजीनिरिंग, भौतिकी, पर्यावरन विज्ञान, अर्थशास्त्र और बहुत कुछ परध्यान देना चाहिए तीसरा, हमारे समाधानों को उन लोगों की जरूर्तों को पूरा करना चाहिए जो सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं COVID-19 के साथ, जो लोग सबसे अधिक पीडित होते हैं, उनके पास सबसे कम विकल्प होते हैं, उदाहरन के लिए घर से काम करना, या अपने या अपने प्रियेजनों की देखभाल के लिए समय निकालना, और उनमें से ज़्यादातर रंग के लोग और कम आई वाले लोग हैं सन्यूक्त राजे अमेरिका में, अश्वीत लोगों और लैटीनक्स लोगों के कोरोना वाइरस से अनुबंधित होने और इससे मरने की अनुपाथीन रूप से संभावना है काले और लेटिनक्स छात्रों के भी अपने गोरे साथियों की तुलना में ओनलाइन स्कूल जाने में सक्षम होने की संभावना कम है मेडिकेर प्राप्त करने वालों में गरीब लोगों के लिए C.O.V.I.D.19 मृत्यू दर चार गुना अधिक है सन्युक्त राजे अमेरिका में वाइरस को नियंत्रित करने के लिए इन अंतरालों को बंद करना महत्व पूर्ण होगा विश्वस्तर पर C.O.V.I.D.19 ने गरीबी और बीमारी पर दशकों की प्रगती को पूर्ववत कर दिया है जैसे जैसे सरकारे महामारी से निपटने के लिए आगे बढ़ी उन्हें लोगों और धन को टीकाकरण कारे क्रमों सहित अन्य प्रात्मिकताओं से दूर करना पड़ा Institute for Health Matrix and Evaluation के एक अधेयन में पाया गया कि 2020 में ठीकाकरण की दरवन 990 के दशक में अन्तिम बार देखे गए स्तरों तक गिर गई हमने लगभग 25 हफ्तों में 25 साल की प्रगती खो दी अमीर देशों जो पहले से ही वैश्विक स्वास्थे के लिए उदार हैं को इस नुकसान की भरपाई के लिए और अधिक उदार होने की आवश्यक्ता होगी वे जितना अधिक दुनिया भर में स्वास्थे प्रणालियों को मजबूत करने में निवेश करें हम अगली महामारी के लिए उतने ही अधिक तयार होंगे उसी तरह हमें एक शून्ने उत्सर्जन भविशे के लिए एक उचित संक्रमन की योजना बनाने की आवश्यक्ता है जैसा कि मैंने अध्याय नौ में तर्क दिया था गरीब देशों के लोगों को एक गर्म दुनिया के साथ तालमेल बिठाने में मदद की जरूरत है और धनी देशों को यह स्वीकार करने की आवश्यक्ता होगी कि उर्जा संक्रमन उन समुदायों के लिए विगतनकारी होगा जो आज की उर्जा प्रनालियों पर निर्भर है वे स्थान जहां कोईला खनन मुख्य उद्योग है जहां सीमेंट बनाया जाता है स्टील को पिगलाया जाता है या कारों का निर्मान किया जाता है इसके अलावा बहुत से लोगों के पास ऐसी नौक्रिया है जो परोक्ष रूप से उन उद्योगों पर निर्भर है जब घूमने के लिए कोईला और एंधन कम होगा तो ट्रक ड्राइवरों और रेलकर्मियों के लिए कम नौक्रिया होंगी मजदूर वर्ग की अर्थवेवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा प्रभावित होगा और उन समुदायों के लिए एक संक्रमन योजना होनी चाहिए अन्त में हम उन चीजों को कर सकते हैं जो दोनों अर्थवेवस्थाओं को C.O.V.I.D. आपदा से बचाएंगे और जलवायू आपदा से बचने के लिए नवाचार को बढ़ावा देंगे स्वच्छूर जा अनुसंधान और विकास में निवेश करके R.N.D. सरकारे आर्थिक सुधार को बढ़ावा दे सकती हैं जो उत्सरजन को कम करने में भी मदद करती हैं हालांकि यह सथ है कि R.N.D. खर्च का दीर घावधी में सबसे बड़ा प्रभाव पढ़ता है इसका ततकाल प्रभाव भी होता है यह पैसा जल्दी से रोजगार पैदा करता है 2018 में अनुसंधान और विकास के सभी क्षेत्रों में अमेरिकी सरकार के निवेश ने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष रूप से 1.6 मिलियन से अधिक नौकरियों का समर्थन किया जिससे श्रमिकों के लिए आय में डॉलर 126 बिलियन और संगिये और राजे कर राजस्व में डॉलर 39 बिलियन का उत्पादन हुआ R&D एक मात्र ऐसा शेत्र नहीं है जहां आर्थिक विकास जीरो कार्बन नवाचार से जुड़ा है सरकारे ऐसी नीतियों को अपना कर स्वचूर्जा कमपनियों को बढ़ने में मदद कर सकती हैं जो ग्रीन प्रीमियम को कम करती हैं और हरित उत्पादों के लिए अपने जीवाश्म आधारित प्रतिसपर्धियों के साथ प्रतिसपर्धा करना आसान बनाती हैं और वे अपने COVID राहत पैकेजों से प्राप्त धन का उप्योग नवी क्रणी उर्जा के उप्योग का विस्तार करने और एकिकरित बिजली ग्रेड के निर्मान जैसी चीजों के लिए कर सकते हैं साल 2021 एक बहुत बड़ा और दुख जटका था लेकिन मैं आशावादी हूँ कि हम 2021 में COVID19 को नियंतरन में कर लेंगे और मैं आशावादी हूँ कि हम जलवायू परिवर्तन पर वास्तविक प्रक्ती करेंगे क्योंकि दुनिया इस समस्या को हल करने के लिए पहले से कहीं अधिक प्रतिबद है जब 2001 में वैश्विक अर्थवेवस्था गंभीर मंदी में चली गई तो जलवायू परिवर्तन पर कार्रवाई के लिए जनता का समर्थन कम हो गया लोग बस नहीं देख सके हम एक ही समय में दोनों संकटों का जवाब कैसे दे सकते हैं इस बार अलग है भले ही महामारी ने वैश्विक अर्थवेवस्था को बरबाद कर दिया है जलवायू परिवर्तन पर कार्रवाई के लिए समर्थन उतना ही अधिक है जितना 2019 में था ऐसा लगता है कि हमारा उत्सर्जन अब कोई समस्या नहीं है जिसे हम सडक पर लाने के लिए तैयार है अब सवाल यह है कि हमें इस गती का क्या करना चाहिए मेरे लिए उत्तर स्पष्ट है हमें अगले दशक को प्रोध्योगिकियों नीतियों और बाजार संग्रचनाओं पर ध्यान के इंद्रित करते हुए बिताना चाहिए जो हमें 2050 तक ग्रीन हाउस कैसों को खत्म करने की राह पर ले जाएंगे अगले 10 साल खुद को समर्पित करने की तुलना में एक दैनिये 2020 के लिए बेहतर प्रतिक्रिया के बारे में सोचना मुश्किल है इस महत्वा कांक्षी लक्षे के लिए